सफल सोच का सफल जादू। DAVID जे स्वार्ट्स। अध्याय एक। सफल जीवन की शुरुआत एक सपने से होती है। सफल लोग अपनी वर्तमान नौकरी, परिवार, सेहत या आमदनी की तरफ़ नहीं देखते। वे भीड़ से आगे निकल जाते हैं और एक छोटा परंतु महत्वपूर्ण काम करते हैं। वे जीवन को उस तरह नहीं देखते जैसा वह है, बल्कि उस तरह देखते हैं जैसा वह हो सकता है। वे देखते हैं कि जीवन कैसा होगा जब वे इसमें मैं जीतूँगा के लगनशील व बुद्धिमत्तापूर्ण प्रयास भर देंगे। किसी काम में प्रगति तभी हो सकती है जब उसकी संभावनाओं को देखा जाए। प्रगति उस स्थिति में नहीं हो सकती जब हम सिर्फ़ वास्तविकता को ही देखें। महान आर्किटेक्ट, भवन निर्माता और निवेशक बड़े शहर की झुग्गियों और खंडरों की वास्तविकता को नहीं देखते। वे उन झुग्गियों को नई बस्तियों में बदलने की संभावनाओं को देखते हैं, जहाँ लोग रहें, काम करें और जीवन का आनंद लें। हर कंपनी, स्कूल, संस्था और इमारत एक सपना है, जिसे किसी ने देखा और हकीकत में बदला। महान जीवन हमेशा एक सपने से शुरू होता है। हर इंसान के पास दो तरह की दृष्टि होती है, नेत्र दृष्टि और मस्तिष्क दृष्टि। नेत्र दृष्टि हमें बताती है कि हमारे चारों तरफ़ कौन सी वस्तुएँ हैं। नेत्र दृष्टि वृक्षों, लोगों, इमारतों, पहाड़ों, पानी, सितारों और अन्य भौतिक व मूर्त वस्तुओं की तस्वीर बनाती है। नेत्र दृष्टि भौतिक है। मस्तिष्क दृष्टि नेत्र दृष्टि से अलग है। मस्तिष्क दृष्टि यह देखने की शक्ति नहीं है कि क्या मौजूद है, बल्कि यह देखने की शक्ति है कि इंसान की बुद्धि के प्रयोग के बाद क्या संभव हो सकता है। मस्तिष्क दृष्टि सपने देखने की शक्ति है। मस्तिष्क दृष्टि भविष्य की तस्वीरें बनाती है। वह घर जिसका हम ख्वाब देखते हैं, वे पारिवारिक संबंध जो हम चाहते हैं, वह आमदनी जिसका हम आनंद लेंगे, वे छुट्टियाँ जो हम मनाएँगे, या वह दौलत जो भविष्य में हमारे पास होगी। नेत्र दृष्टि पूरी तरह भौतिक है और सिर्फ़ वास्तविकता देखती है। मस्तिष्क दृष्टि पूरी तरह मानसिक है और सिर्फ़ संभावनाएँ देखती है। मस्तिष्क दृष्टि वह दिखाती है जो अभी वास्तविक या भौतिक नहीं है। हम सपने देखने की अपनी मस्तिष्क दृष्टि को किस तरह चुनते हैं?
इससे हमारी सफलता, हमारी संपत्ति और हमारा सुख तय होता है। लोगों की नेत्र दृष्टि एक सी होती है। बहुत कम उम्र में ही सभी बच्चे वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, जैसे लोग, इमारतें, सितारे और पानी। परंतु लोगों की मस्तिष्क दृष्टि में बहुत अंतर होता है, यानी उन चीज़ों की मानसिक तस्वीर देखने में, जो अभी वास्तविक या भौतिक नहीं है। ज़्यादातर लोग भविष्य को मुश्किलों से भरा देखते हैं। नौकरी या बिज़नेस के क्षेत्र में वे एक औसत, कम तनख्वाह के काम में खुद को ज़िंदगी गुजारते देखते हैं। सामाजिक जीवन में उनकी मस्तिष्क दृष्टि बहुत कम खुशी देख पाती है और यहाँ उन्हें बहुत बोरियत तथा बड़ी समस्याएँ दिखती है। और पारिवारिक जीवन में भी वे ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ़ एक उबाऊ, सामान्य और समस्याओं से भरा जीवन देखते हैं। दूसरी ओर, सफलता की ओर बढ़ रहे कुछ स्वप्नदर्शी भविष्य को चुनौतियों से भरा देखते हैं। वे काम को प्रगति और प्रतिष्ठा की राह के रूप में देखते हैं, जिस पर आगे चलकर बड़े पुरस्कार मिलेंगे। रचनात्मक स्वप्नदर्शी सामाजिक संबंधों को उत्साहवर्धक, प्रेरक और खुशनुमा नज़रिए से देखते हैं। पारिवारिक जीवन में वे रोमांच, रोचकता और खुशी देखते हैं। वे एक सुखद और अच्छे जीवन का सपना देखने का विकल्प चुनते हैं। हम अपनी ज़िंदगी को विजेताओं की तरह जिएँगे या पराजितों की तरह यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम अपनी मस्तिष्क दृष्टि का प्रयोग किस तरह करते हैं। हम क्या देखने या किस चीज़ के सपने देखने का विकल्प चुनते हैं। हम में से हर एक के पास इस जीवन को स्वर्ग या नरक बनाने की शक्ति है, जो इस बात पर निर्भर करती है कि हम इसके बारे में किस तरह से सपने देखने का विकल्प चुनते हैं। जो लोग जीवन को स्वर्ग की तरह देखते हैं, वे विजेता होते हैं। जो लोग जीवन को नरक की तरह देखते हैं, वे पराजित होते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि उनका भविष्य तकदीर या किस्मत से तय होता है। ये लोग सोचते हैं कि दौलत, सफलता और अच्छा जीवन पासे फेंकने, पहिए के घूमने या लॉटरी में खुलने वाले नंबर पर निर्भर होता है। कितनी मूर्खतापूर्ण बात है। आंकड़ों के हिसाब से लॉटरी में 10 लाख डॉलर जीतने की संभावना करोड़ों में एक है। लॉटरियाँ उन लोगों को आकर्षित करती हैं जो मानते हैं कि सिर्फ़ कुछ डॉलर के निवेश से दौलत हासिल की जा सकती है। लॉटरी या किसी तरह का जुआ उन्हीं लोगों को फंसाने के लिए चलाया जाता है जो सोचते हैं कि वे तकदीर या किस्मत के सहारे अमीर बन सकते हैं। चाहने और सपने देखने में अंतर होता है। चाहना निष्क्रिय होता है। चाहना एक आलसी मनोरंजन है। इसके पीछे न तो बुद्धि होती है, न ही प्रयास। परंतु सपने देखने के पीछे परिणाम हासिल करने की कार्य योजना या एक्शन प्लान होता है।
जिम चाहता है कि उसे प्रमोशन मिले, परंतु जिम कभी स्वेच्छा से अतिरिक्त काम करने की पहल नहीं करता। वह अपने जरूरतमंद सहकर्मियों की मदद करने से बचता है। वह कभी अपनी तरफ़ से इस तरह का कोई नया सुझाव नहीं देता। हम इसे क्यों नहीं आजमाते? क्या जिम की अधिक धन कमाने की इच्छा कभी हकीकत में बदल पाएगी? ज़ाहिर है नहीं। मैरी चाहती है कि वह उस अकाउंटिंग फर्म में पार्टनर बन जाए, जहाँ वह काम करती है। परंतु उसके पास एडवांस अकाउंटिंग कोर्स करने का समय ही नहीं है। जब दिन में 12 या 14 घंटे काम करने की ज़रूरत होती है, तब वह अपनी तरफ़ से मदद करने का कोई प्रस्ताव नहीं रखती। वह फर्म के ग्राहकों को टैक्स बचाने के सुझाव देने में बिल्कुल भी मेहनत या कोशिश नहीं करती। परिणाम परिणाम, मैरी की इच्छा कभी पूरी नहीं हो पाती। टिम और सूजन चाहते हैं कि उनका अपना सफल बिज़नेस हो, परंतु वे वीकेंड के मनोरंजन को प्राथमिकता देते हैं। उनका सारा समय पार्टियों, सैर सपाटे और मनोरंजन में ही गुजर जाता है और उनकी चाहत सिर्फ़ चाहत ही बनी रहती है। देखिए, कोई भी कुछ भी चाह सकता है, परंतु सपने देखने वाला जब कुछ चाहता है तो वह उसे हासिल करने के लिए मेहनत करता है। आप अपने परिचितों को दो श्रेणी में बांट सकते हैं, विजेता और पराजित। विजेता सक्रिय स्वप्न दृष्टि होते हैं, वे अपने सपनों को सकारात्मक व भौतिक उपलब्धियों में बदलने के लिए मेहनत करते हैं। पराजित निष्क्रिय दोषदर्शी होते हैं। वे यह मानते हैं कि सिस्टम उनके खिलाफ है और भविष्य भाग्य द्वारा तय होता है। पराजित लोग दूसरों की बुराई करते हैं। जून को प्रमोशन इसलिए मिला क्योंकि उसने बॉस के साथ थोड़ा अतिरिक्त काम करवाया। फ्रेड को बड़ा ऑफ़र इसलिए मिला क्योंकि उसने खरीदार को रिश्वत दी। पीट और सारा के पास नई मर्सिडीज है, पर शायद उन्हें पाँच साल तक इसकी किस्तें चुकानी पड़ेंगी। विजेता सद्भावनाओं से भरे होते हैं। मैं जोन की उपलब्धि पर खुश हूँ। वह कड़ी मेहनत करता है और उसे पुरस्कार मिलना ही चाहिए। बेट्टी का प्रमोशन यह साबित करता है कि जब कोई बहुत अच्छा काम करता है तो उसे इसका इनाम मिलता है। पराजित लोग निराशावादी होते हैं। अर्थव्यवस्था चौपट हो चुकी है। देश कर्ज में डूबा है। व्यापारिक असंतुलन के चलते मंदी के बुरे दिन आने वाले हैं। इसलिए भविष्य के लिए निवेश करने की झंझट में मत फंसो। जो बड़े सपने देखते हैं, वे सोचते हैं, इस समय अर्थव्यवस्था कितनी ही अच्छी या बुरी हो, यह बेहतर हो जाएगी। ऐसा हमेशा होता है। मैं एक महान भविष्य की कल्पना कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं देश की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित नहीं कर सकता, परंतु मैं अपनी अर्थव्यवस्था को तो नियंत्रित कर सकता हूँ।
विजेता उदार होते हैं। पैसे कमाने में मैं दूसरों की जितनी मदद करूँगा, बदले में मुझे उतने ही ज़्यादा पैसे मिलेंगे। दूसरे लोगों के लिए किए गए अच्छे कामों का पुरस्कार हमेशा मिलता है। पराजित लोग बिना कुछ दिए सब कुछ हासिल करना चाहते हैं। मैं एक बड़ी कंपनी के लिए काम करता हूँ। मुझे ज़्यादा तनख्वाह मिलनी चाहिए। मैं यहाँ पर दस साल से हूँ। कंपनी को मुझे ज़्यादा तनख्वाह देना चाहिए। एक्सपेंस अकाउंट में गड़बड़ी करो, सभी ऐसा करते हैं। हालाँकि मैं बीमार नहीं हूँ, फिर भी मैं तीन दिन की बीमारी की छुट्टी ले लूँगा। यह मेरा अधिकार है। विजेता जानते हैं कि दुनिया में मुफ़्त में कुछ नहीं मिलता। त्याग का मतलब है अपने और अपने प्रियजनों के सुखद भविष्य के लिए निवेश करना और कड़ी मेहनत इंसान को सुखी बनाती है। जब हम लोगों को अधिकांश संभावनाओं को विकसित करने में उनकी मदद करते हैं तो यह अपने आप में एक बड़ा पुरस्कार होता है। कई मैनेजर मुझे बता चुके हैं, लोगों को औसत ज़िंदगी से बचाने और उन्हें सफलता का रास्ता दिखाने में मुझे बहुत संतोष मिलता है। सेल्समैन बताते हैं कि किस तरह वे ग्राहक की मदद करते हैं ताकि वह अपने बिज़नेस को नया आयाम देकर उसे लाभदायक बना सके। खेल प्रशिक्षक बताते हैं कि किस तरह वे किसी खिलाड़ी को साहस व दिशा देते हैं और फिर उसे मशहूर होते देखते हैं। हाल ही में मैंने पांचवीं कक्षा के एक स्कूल टीचर के सम्मान में आयोजित समारोह में भाग लिया। यह असामान्य बात थी, क्योंकि अधिकांश वयस्क अपनी पांचवीं कक्षा की टीचर की परवाह नहीं करते। कई बार तो वे उसे पूरी तरह भूल जाते हैं, परंतु इस समारोह में सैकड़ों लोग मौजूद थे। इन लोगों ने मिस बावर का आभार माना कि उन्होंने उनके लिए कितना कुछ किया था। समारोह के बाद मैंने मिस बावर से पूछा, आपने बच्चों के लिए क्या किया? उन्होंने सोचते हुए जवाब दिया, मैंने बच्चों को कभी बच्चा नहीं माना। मैंने अपने मस्तिष्क को इस तरह प्रशिक्षित किया ताकि मैं यह देख सकूँ कि ये बच्चे वयस्कता की मंजिल की ओर बढ़ रहे यात्री हैं। ये बच्चे ऐसे पौधे हैं जो धीरे धीरे परंतु निश्चित रूप से विशाल वृक्ष में विकसित हो रहे हैं। मैंने अपनी शैक्षणिक जिम्मेदारियों को तीन आयामों से देखा। अच्छे माता पिता अच्छे नागरिक और अच्छे कर्मचारी बनने में उनकी मदद करना। इसी मुख्य विचार ने मुझे राह दिखाई कि मैं उन्हें किस तरह और क्या पढ़ाऊं। कितना अद्भुत उदाहरण है। यह उससे तो बहुत बेहतर है कि बच्चों को सिर्फ़ बच्चा ही माना जाए और यह सोचा जाए कि शिक्षा देना सिर्फ़ एक नौकरी है। मिस बावर ने बच्चों में छुपी संभावनाओं को देखा और उस संभावना को हकीकत में बदलने के लिए मार्गदर्शन देने की अपनी ज़िम्मेदारी समझी।
सपने को किस तरह बड़ा करें? किसी दूसरे की गतिविधियों को नजरअंदाज करने के लिए इस तरह की बात कहना आसान है कि उनकी किस्मत अच्छी थी, उसमें बेहतर खेलने की क्षमता है, वह पैदाइशी जीनियस है, उसने यह फर्श पर लेटकर हासिल किया। या किसी और तरीके से यह बताना कि सफलता किस्मत की वजह से मिली। बहरहाल सच तो यह है कि सफलता, दौलत और खुशी किस्मत की वजह से नहीं मिलते। सभी उपलब्धियाँ उन सपनों की वजह से पैदा होती हैं, जिन्हें साहसी लोग हकीकत में बदल देते हैं। हम जिन बड़ी बड़ी इमारतों में रह रहे हैं, जो कृषि उत्पादक हमें अनाज खिला रहे हैं, जो उद्योग हमारा मनोरंजन कर रहे हैं, जो संस्थाएँ शिक्षा दे रही है और प्रेरित कर रही है, वे रचनात्मक व्यक्तियों के विचारों और सपनों से विकसित हुई है। जब आप किसी सफल बिज़नेस, स्कूल, सांस्कृतिक या राजनैतिक संस्था को देखते हैं तो आप किसी इंसान के सपने को देख रहे हैं, जो हकीकत में बदल चुका है। रचनात्मक सपनों की बदौलत ही सुखी परिवार संभव होता है। जीवन को बगीचे की तरह माने। एक समय था जब कैलिफ़ोर्निया की वादियाँ रेगिस्तान थीं, परंतु स्वप्नदर्शियों ने इस बेकार भूमि को संचित क्षेत्र के रूप में देखा, जहाँ लोगों के लिए उपयोगी अनाज उगाया जा सकता था। जिन्होंने यह ज़मीन खरीदी, वे अपने सपने पर मेहनत करके मालामाल हो गई। सफल लोग वे होते हैं जो अपने सपने को दूसरों द्वारा चाही जाने वाली सेवा और सामान में बदल देते हैं। किसी सपने को सफलता तक विकसित करना बगीचे को विकसित करने की तरह है। इसमें छह कदम शामिल हैं। नंबर एक, अपने सपने का बीज चुनिए। नंबर दो, उस बीज को स्वीकार करने के लिए अपने मस्तिष्क को तैयार कीजिए। नंबर तीन, अपने सपने का बीज बोइए। नंबर चार, अपने सपने के बीज को खाद पानी दीजिए। नंबर पाँच, अपनी ऊर्जा को एकाग्र कीजिए। मैं करके दिखाऊँगा का प्रयोग कीजिए। नंबर छह, समय से अपने लिए काम करवाइए। पहला कदम, अपने सपने का बीज चुनिए। जिस तरह अच्छी खेती के लिए मक्का का बीज सावधानी से चुनना महत्वपूर्ण है, उसी तरह अच्छे जीवन के लिए सपने का बीज समझदारी से चुनना चाहिए। बीज हमेशा अपनी तरह के फल देते हैं। गेहूँ के बीज से हमेशा गेहूँ की फ़सल मिलती है, मक्का की नहीं। नींबू के बीजों से नींबू के पेड़ मिलते हैं, आड़ू के नहीं।
सपने का बीज भी अपनी प्रकृति के फल देता है। किस सपने का बीज बोया जाए, यह फैसला करते समय आपको खुद से दो अहम सवाल पूछना चाहिए। मैं क्या करना चाहता हूँ? इसमें कितने लाभ की संभावना है? दूसरों की सेवा के बदले में मिलने वाला लाभ आपका पुरस्कार है। बिज़नेस में हम अच्छे सामान और सेवाओं को उचित कीमत पर देकर लाभ कमाते हैं। बिज़नेस के अतिरिक्त, जैसे स्कूलों और सेवाभावी संस्थाओं में लाभ के मायने बदल जाते हैं। लाभ का मतलब यह हो सकता है कि कितने लोगों को सिखाया गया था या बेहतर ढंग से जीने में उनकी मदद की गई। किसी चर्च के लिए लाभ का मतलब यह हो सकता है कि उसने कितने लोगों की मदद की। किसी परोपकारी संस्था के लिए लाभ का मतलब यह हो सकता है कि उसने कितने गरीबों को भोजन कराया। किसी ट्रेड एसोसिएशन के लिए लाभ का मतलब यह हो सकता है कि उसने अपने सदस्यों की कितनी सेवा की। लाभ हमेशा हमारे द्वारा की जाने वाली भलाई का पैमाना है। आपका सपना चाहे जो भी हो, यह बात तो तय है कि आप अधिकतम लाभ की फ़सल पाना चाहते हैं, क्योंकि लाभ से ही परिणाम तोले जाते हैं। संभावना बहुत महत्वपूर्ण है। हर व्यक्ति में कई योग्यताएँ होती हैं। अच्छे जीवन की एक कुंजी है आपकी श्रेष्ठतम योग्यता को चुनना और उसे विकसित करना। दुखी जीवन का रास्ता वह काम करना है जिसके बारे में हम जानते हैं कि वह गलत है। कोई महिला चित्रकार किसी पेंटिंग के बदले में 25 डॉलर हासिल करके बहुत खुश हो सकती है, क्योंकि वह जानती है कि उसकी मेहनत से दूसरे की आत्मा को सुख मिलेगा। जब आप सपने का चुनाव करें तो खुद से पूछें, मेरा सपना पूरा होने से दूसरों को कितनी संतुष्टि मिलेगी? याद रखें, पैसा अपने आप में न तो अच्छा होता है, न ही बुरा। पैसा सिर्फ़ एक माध्यम है जो मानवीय गतिविधियों को ऊर्जा व दिशा देता है और स्कोर रखने का तरीका है। एक तरफ़ पैसा स्कूल तथा अस्पताल बनवाता है और हमारी सरकारें चलाता है। दूसरी तरफ़ पैसा अपराध बढ़ाता है, विश्वस्त पदों पर बैठे लोगों को रिश्वतखोर बनाता है और सरकार, शिक्षा तथा चर्च के कुछ सदस्यों को भ्रष्ट करता है। मैं क्या करना चाहता हूँ? सफलता बहुत आसान होती है। अगर हम किसी स्टोर में जाकर दुकानदार से यह कह सकते, ऐसे सपने का बीज दीजिए जो मुझे गारंटी से सफल और अमीर बना दे। परंतु हम ऐसा नहीं कर सकते। सपनों के बीज बाज़ार में नहीं बिकते, न ही उन्हें विरासत में हासिल किया जा सकता और ना ही उधार लिया जा सकता, ना ही किसी दूसरे को हस्तांतरित किया जा सकता है। दोस्त माता पिता और शिक्षक लक्ष्य के बारे में सुझाव दे सकते हैं, परंतु सिर्फ़ आप ही इस सवाल का जवाब दे सकते हैं, मेरे लिए कौन सा सपना सबसे अच्छा है?
अक्सर मुझसे पूछा जाता है, मैं किस बिज़नेस में ढेर सारी दौलत कमा सकता हूँ? यह सवाल किसी रोशनी भरे दिन में यह पूछने की तरह है, सूरज की रोशनी कहाँ है? या समुद्र में किसी जहाज़ के डेक पर खड़े होकर यह पूछने की तरह है, पानी कहाँ है? पैसा कहाँ है? इस सवाल का जवाब है हर तरफ़। अमेरिका में नौकरियों में अमीर बनने की बहुत संभावना है। ज़्यादातर संगीतकारों की आमदनी कम है, परंतु कुछ संगीतकार हर साल करोड़ों कमाते हैं। इसी तरह आमतौर पर पादरियों को कम वेतन मिलता है, परंतु कुछ को बहुत अधिक धन मिलता है। कई छोटे बिज़नेस मालिक बहुत कम कमाते हैं, परंतु कुछ अमीर बन जाते हैं और उन्हें आशा से अधिक पुरस्कार मिलते हैं। आर्थिक अवसर के संदर्भ में कहा जाए तो कोई व्यवसाय किसी इंसान को अमीर नहीं बनाता। इंसान खुद अपने आप को अमीर बनाता है। सपने का सबसे अच्छा बीज वह है जिसे आप अपने दिमाग से बाहर न निकाल सकें। ऐसा विचार जो कभी आपका साथ न छोड़े। ऐसा उद्देश्य या काम जिसमें आप डूब जाएँ और दीवानगी की हद तक पहुँच जाएँ। आदर्श सपने का बीज वह काम है जिसे किए बिना आप रह ना सकें। दूसरा कदम, उस बीज को स्वीकार करने के लिए अपने मस्तिष्क को तैयार कीजिए। हर माली जानता है कि बीज बोने से पहले ज़मीन को कितनी अच्छी तरह से तैयार किया जाएगा, बीज उतने ही अच्छे उगेंगे। जिस तरह ज़मीन पौधे के लिए है, उसी तरह आपका मस्तिष्क सपने के लिए है। सपने के बीज को स्वीकार करने के लिए आपका मस्तिष्क जितनी अच्छी तरह से तैयार होगा, आपके सपने की जड़ें उतनी ही अच्छी तरह से जमेंगी। अच्छी तरह से तैयार ज़मीन कहती है, मैं बीज को स्वीकार करती हूँ। सपने के लिए तैयार मस्तिष्क कहता है, मैं सपने को स्वीकार करता हूँ, मैं इसके लिए तैयार हूँ। अपनी स्वपन मशीन पर गर्व कीजिए। आपका मस्तिष्क, जहाँ आप अपने सपने को बोते और पालते हैं, अनूठा है। पूरी सृष्टि में ऐसा कोई नहीं है जो आपकी तरह दिखता, बोलता, चलता और सोचता हो। इस बात पर खुश हों। अनूठे होने का अर्थ यह है कि जिस सपने को आप हकीकत में बदलना चाहते हैं, उसके लिए आपके पास सर्वश्रेष्ठ स्वपन मशीन है। कुछ लोग कहते हैं, काश अपने बॉस, किसी अमीर आदमी, अपने भाई या बहन, अमेरिका के राष्ट्रपति जैसे किसी सत्ताधारी व्यक्ति की जगह होता। जो लोग ऐसा कहते हैं, वे अपने महान उपहार को नजरअंदाज कर रहे हैं, अनूठापन। यह हो सकता है कि आप अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ उसका पद बदलना चाहें, परंतु आप निश्चित रूप से ज़िंदगी की अदला बदली नहीं करना चाहेंगे। अपने जीवन को पसंद करना एक अच्छी बात है। आपके उद्देश्यों के लिए आपके पास सर्वश्रेष्ठ स्वपन मशीन है।
अपने मस्तिष्क को पीएमए पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड यानी सकारात्मक मानसिक नज़रिए के द्रव्य से धोएँ। आपके हाथ और चेहरा धूल, कीचड़ और ग्रीस की वजह से गंदे हो जाते हैं। कुछ समय बाद हताशा, हार और निराशा की वजह से आपके मस्तिष्क में भी गंदगी जमा हो सकती है। जिस तरह भोजन करने से पहले हमें अपने हाथ धोने की ज़रूरत है, उसी तरह सपने पर काम करने से पहले हमें अपना मस्तिष्क धोने की ज़रूरत होती है। अपने सपने की जड़ों को मज़बूत करने के लिए आपको उन यादों को धोकर साफ़ कर देना चाहिए जो आपको पीछे धकेल रही है। जैसे वह समय जब आपने कोई काम करने की असफल कोशिश की थी, जिस वजह से आप मूर्ख साबित हुए और अपमानित हुए, या वह समय जब आपने बिज़नेस, विवाह या निवेश में हार का सामना किया हो। अपने मस्तिष्क को साफ़ करने के लिए उस पर पीएमए द्रव्य छिड़कें, यानी अपनी सफलताओं और उपलब्धियों के सकारात्मक मानसिक नज़रिए के विचार सोचें। वह प्रशंसा याद करें जो आपको अपने पसंदीदा लोगों से मिली, या वह जीत जो आपने हासिल की। अपनी पराजय की तरफ़ सिर्फ़ सबक सीखने के लिए देखें, फिर उसे भूल जाएँ। नकारात्मक यादों को धोकर मिटा दें। अपना सपना निरोगी भूमि में बोए। अपने सपने की सैर का ब्रोशर तैयार कर लें। कल्पना करें कि कोई दोस्त आपको और आपकी पत्नी को मॉस्को की यात्रा पर चलने का सुझाव दे रहा है, परंतु वहाँ जाने में आपकी कोई दिलचस्पी नहीं है। उसकी कोई वजह नहीं है। आप बस यूँ ही नहीं जाना चाहते। फिर आपका दोस्त आपको मास्को के इतिहास, संस्कृति रीति रिवाज मनोरंजन और सामाजिक समस्याओं की तस्वीर दिखाता है और कुछ समय बाद आप जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम किसी चीज़ के बारे में जितना अधिक जानने लगते हैं, उसके बारे में हमारी जिज्ञासा उतनी ही बढ़ जाती है। हमारा मस्तिष्क भी हमारे सपनों को इसी तरह से स्वीकार करता है। आपके पास अपने सपने की तस्वीर जितनी स्पष्ट होगी, आप उसके बारे में उतने ही अधिक उत्साही होंगे। सपने को स्वीकार करने के लिए मस्तिष्क को तैयार करने का एक ज़रूरी हिस्सा है अपनी भौतिक दृष्टि से सपने को पूरी स्पष्टता से देखना। अगर आप किसी विशेष घर का सपना देख रहे हैं तो पड़ोस में अक्सर घूमें और अपने सपने के घर को देखें। अपने बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का सपना देख रहे हैं, उस विश्वविद्यालय या स्कूल का भ्रमण करें जहाँ आपका सपना सच होगा।
अपने दम पर कोई नया करियर या बिज़नेस शुरू करने का सपना देख रहे हैं। इसके बारे में जितना संभव हो उतना अध्ययन करें। उस करियर या बिज़नेस में काम कर रहे लोगों से बात करें। अपनी योजना को कागज़ पर लिख लें। पहले तो बड़ी तस्वीर, इसके बाद विस्तृत विवरण। अपनी मस्तिष्क दृष्टि का प्रयोग करके अपने मस्तिष्क को तैयार करें ताकि वह महान सपने के बीज को विकसित कर सके। तीसरा कदम, अपने सपने का बीज बोइए। सावधानी से चुने गए बेहतरीन टमाटर के बीज के बारे में सोचिए। इस छोटे से बीज में 25 पौंड फल देने की संभावना छुपी है। एक बीज आसानी से अपने वज़न से 10 लाख गुना अधिक वज़न के फल पैदा कर सकता है। बहरहाल, इतनी संभावनाओं के बावजूद वह एक भी टमाटर नहीं देगा जब तक कि उसे बोया न जाए। यही महान सपनों के साथ होता है। धन कमाने, बिज़नेस खड़ा करने, सामाजिक समस्याएँ सुलझाने या जीवन को बेहतर बनाने के लिए दुनिया के सर्वश्रेष्ठ विचार भी व्यर्थ हैं जब तक कि उन्हें बोया न जाए। और जब अच्छी तरह से तैयार किसी मस्तिष्क में महान विचार बोए जाते हैं तो अद्भुत परिणाम मिलते हैं। मैकडोनाल्ड से लेकर फोर्ड तक और हर्षे की कैंडी से लेकर कोका कोला तक हर महान व्यवसायी कभी सिर्फ़ एक विचार था जिसे बोया गया। इनकी दौलत एक विचार से पैदा हुई जिस पर मेहनत की गई। हमारे चारों तरफ़ ऐसे लोग हैं जो काश मैंने ऐसा किया होता कि बीमारी के सामने हार मान लेते हैं। यह बीमारी कई रूपों में मिलती है। निवेश के बारे में चर्चा करते समय लोग कहते हैं, काश मैंने दस साल पहले अमुक शेयर खरीद लिए होते। मेरी छठी इंद्री ने मुझे फला कंपनी में निवेश करने को कहा था, परंतु मैंने ऐसा नहीं किया। जिन लोगों ने अपने सपने को नहीं बोया, वे बिज़नेस शुरू करने की बात करते समय कहते हैं, मैं 1980 में अपना बिज़नेस शुरू करना चाहता था, परंतु मेरे सामने कुछ परेशानियाँ थी। या जब मैं पीछे पलट कर देखता हूँ तो मैं अमुक अवसर का लाभ न उठाने के लिए खुद को लानत भेजता हूँ। करियर के बारे में चर्चा करते समय आप अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुन सकते हैं कि किस तरह उन्होंने अपने सपने की संभावनाओं को मर जाने दिया। मैं अपना खुद का बिज़नेस खड़ा करना चाहता था, परंतु मुझे रास्ता साफ़ नज़र नहीं आ रहा था। या बहुत पहले मैं दरअसल कंप्यूटर लाइन में जाना चाहता था, परंतु फिर मैंने सोचा कि कंप्यूटर का फ़ैशन सिर्फ़ कुछ समय तक ही रहेगा। काश मैंने ऐसा किया होता कि बीमारी उतनी ही आम है जितनी कि जुकाम।
बुद्धिमानी से भरी एक पुरानी कहावत है, बोले या लिखे जाने वाले दुखद शब्दों में सबसे दुखद शब्द है, ऐसा हो सकता था। इसकी वजह से उन लोगों का जीवन निराशाजनक हो जाता है, जिनके पास महान विचार तो होते हैं, परंतु वे उन्हें मर जाने देते हैं। सपनों को हकीकत में बदलने के लिए यहाँ पर दो योजनाएँ हैं। नंबर एक, सपना बोइए, कर्म कीजिए, अभी शुरू कीजिए। आज मुझे एक कार डीलर ने फ़ोन करके आग्रह किया कि मैं उसकी कंपनी के सर्वश्रेष्ठ वर्ष के समारोह में उसके सेल्स स्टाफ के सामने भाषण दूँ। उसने मुझसे कहा, आठ साल पहले मैं पुलिस अफसर था, नौकरी ठीक ठाक थी, परंतु कम तनख्वाह, राजनीतिक और नकारात्मक माहौल मुझ पर बुरा असर डाल रहे थे। एक वीकेंड में मैंने आपकी पुस्तक the magic of thinking big पढ़ी और अध्याय दस, काम में जुटने की आदत डालिए का एक वाक्य पढ़ा। सोमवार की सुबह मैं अपने बॉस से मिलने गया और अपना इस्तीफा दे दिया। मैंने फैसला कर लिया कि अगर मुझे इस जीवन का आनंद लेना है तो मुझे अभी शुरू करना होगा। मैंने ऐसा ही किया और सिर्फ़ आठ साल में ही मैं आर्थिक रूप से स्वतंत्र हो गया। जब हम अपने सपने को सच करने के लिए मेहनत करते हैं, तब ऐसा ही होता है। कॉलेज जाकर डिग्री हासिल करना चाहते हैं, अभी शुरू कीजिए। आपको लग रहा है कि आप अपनी नौकरी में प्रगति नहीं कर रहे हैं, अभी अपने वरिष्ठ अधिकारी से बात करें। कर्ज में गले तक डूबे हैं, अभी हाल अपनी आर्थिक स्थिति का विश्लेषण करें। नंबर दो, अपने सपने को बोने के लिए आदर्श स्थिति का इंतज़ार न करें। बचपन में खेती करते समय मैंने जब सीख लिया था कि बुआई की स्थितियाँ कभी आदर्श नहीं होती। बीज बोने के लिए मौसम या तो ज़रूरत से थोड़ा नम होता था या फिर थोड़ा ज़्यादा सूखा, या तो यह थोड़ा जल्दी होता था या फिर थोड़ी देर हो चुकी होती थी। मुझे याद है, एक बसंत में मेरे पिताजी ने कहा था, हमने आज तक मक्का इतनी देर में कभी नहीं बोई है और हमें शायद अच्छी फ़सल न मिले, परंतु हमने इस समय मक्का नहीं बोई तो हमें बिल्कुल भी फ़सल नहीं मिलेगी। इसलिए जब के पलायनवादी वाक्यों पर सावधानी से गौर करें, जैसे मैं अपने सपने पर काम करना तब शुरू करूँगा जब अर्थव्यवस्था सुधर जाएगी, या जब मैं कर्ज से बाहर निकल जाऊँगा, या जब छुट्टियाँ खत्म हो जाएगी, या जब अमुक ऐसा काम कर लेगा। याद रखें, एक वक्त ऐसा आएगा जब आप आगे होंगे। चौथा कदम, अपने सपने के बीज को खाद पानी दीजिए।
अपने टमाटर के बीज के बारे में थोड़ा और सोचिए। बीज बेहतरीन है, ज़मीन अच्छी तरह से तैयार है और आपने बीज बो भी दिया है, पर अच्छे स्वाद वाले टमाटर उगे और ढेर सारे उगे। इसके लिए इस बीज को पोषण की ज़रूरत है, सूरज की रोशनी, खाद और पानी की। आपके सपने के बीज को भी पोषण, कल्पना, प्रोत्साहन और विचार की ज़रूरत है, ताकि वह विकसित हो सके और आपको दौलतमंद बना सके। सरकारी आंकड़ों के अनुसार हर साल 20 लाख बिज़नेस शुरू होते हैं, परंतु इनमें से बहुत थोड़े ही सफल हो पाते हैं। किसी न किसी तरह से इसका प्रमुख कारण है लापरवाही। मैं आपको एक दंपति टॉम और सूजन के बारे में बता दूँ, जो एक मल्टी लेवल मार्केटिंग बिज़नेस में आर्थिक स्वतंत्रता और समृद्धि के अपने सपने को विकसित कर रहे हैं। सूजन ने इसे इस तरह से बताया। हमने फैसला किया कि इस मूलभूत विचार में, जिसे आपने सपने का बीज कहा है, वे सारी संभावनाएँ थी जो हम चाहते थे। हमने दूसरे लोगों को इसमें सफल होते देखा और वे हमसे ज़्यादा स्मार्ट या बेहतर नहीं थे, इसलिए हमने फैसला किया। नहीं, हमने संकल्प किया कि हम अपने बिज़नेस को सफल बनाएँगे। हमने हर रात को तीन घंटे बिज़नेस के लिए अलग निकाल कर रख लिए और हर वीकेंड में आठ घंटे। समय निकालने के लिए हमें त्याग करना पड़ा। वे हँसते हुए आगे बोली, हमें टीवी, बॉलिंग आदि छोड़नी पड़ी, जिसमें हमें वैसे भी कोई मज़ा नहीं आ रहा था। हम इस बिज़नेस में सप्ताह में कम से कम एक बार लोगों से आमने सामने मिले और अपने ग्रुप लीडर से फ़ोन पर बातें की, जितनी बार कर सकते थे। हमें उन लोगों से बहुत उपयोगी विचार मिले जो इस बिज़नेस में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे। जब भी हमारे सामने कोई समस्या आती थी, हम मदद मांग लेते थे और इसमें हमें थोड़ी सी उम्मीद की रोशनी और प्रोत्साहन दिया, जिसकी हमें ज़रूरत थी। हमने अपने खाली समय का एक एक मिनट बिज़नेस फैलाने में लगाया। हमने बैठकों व सेमिनारों में भाग लिया और अपने बिज़नेस को उतनी ही सावधानी से पाला पोसा, जितनी सावधानी से हम अपने दो बच्चों को पालते हैं। टॉम ने मुझे बताया कि बिज़नेस के पहले साल में उन्हें इकतीस हज़ार डॉलर की कमाई हुई, परंतु मुख्य मुद्दा यह है कि वे अपने बिज़नेस को सफल बना रहे थे, इसकी देखभाल करके, इसे पोषण देकर, ताकि यह सफल बन सके। सबक, एक बार सपने को बोने के बाद इसे पोषण दें, सेमिनारों में भाग लें, अगर ज़रूरी हो तो कॉलेज जाएँ, ट्रेड एसोसिएशन के सदस्य बने, सफल लोगों से बात करें, पढ़ें।
सफलता की मानसिकता वाले दूसरे लोगों की मदद लें। मानवीय स्वभाव का एक पुराना नियम है, एक जैसे पंख वाले पक्षी इकट्ठे उड़ते हैं। यह नियम हमेशा सही है। इसलिए अगर आप बहुत कमाना चाहते हैं और दौलतमंद बनना चाहते हैं तो ऐसे लोगों के साथ जुड़ें जिनकी आमदनी बहुत ज़्यादा हो और जो इससे भी अधिक दौलत हासिल करना चाहते हो। जिस तरह के लोगों के साथ आप हर दिन उठते बैठते हैं, देर सवेर आप उन्हीं की तरह बन जाते हैं। अगर आपके दोस्तों के समूह में ऐसे लोग हैं जो औसत ज़िंदगी से संतुष्ट हैं, जिनके जीवन की फिलासफी है, जो किस्मत में होगा वही मिलेगा, तो समय के साथ आप भी वैसा ही बन जाएँगे। आपका सपना मर जाएगा, आपकी दृष्टि धुंधली हो जाएगी और आपकी आध्यात्मिक मृत्यु हो जाएगी। इसका उदाहरण देखिए। मान लीजिए आप अपने औसत मित्रों को बताते हैं कि पाँच साल के भीतर आप हर साल दो लाख डॉलर कमाने जा रहे हैं। आपके साधारण दोस्त आप पर हंसेंगे। वे आपको बताएँगे कि आप नादान हैं, मूर्ख हैं। यही नहीं, वे अपने दूसरे दोस्तों को भी मज़े लेकर बताएँगे कि आप कितने मूर्ख हैं। जो सोच रहे हैं कि आप इतना सारा पैसा कमा सकते हैं, परंतु अगर आप उन लोगों को अपनी योजना बताएँगे जो दो लाख डॉलर प्रति वर्ष कमा रहे हैं, तो वे कहेंगे, बहुत बढ़िया, यह बहुत अच्छी बात है, मैं इसमें आपकी किस तरह मदद कर सकता हूँ। इस बात का ध्यान रखें, जो लोग सफल नहीं हो पा रहे हैं वे यह नहीं चाहते कि आप सफल हों। वे चाहते हैं कि आप औसत ज़िंदगी जिएँ, क्योंकि इससे उन्हें अपने बारे में कोई शिकायत नहीं होगी। दुख में संगी साथी अच्छे लगते हैं, इसलिए हम कहीं नहीं जा रहे। सोचने वाले दोस्त तो यही चाहेंगे कि आप भी औसत बने रहें। आपके नकारात्मक सहयोगी चाहते हैं कि आप असफल हो जाएँ। अगर आप सफल हो जाएँगे, पैसे कमाएँगे और अच्छे जीवन का आनंद लेंगे, तो इससे वे असहज हो जाएँगे। ऐसा करके आप उनके समूह के साथ विश्वासघात करेंगे, जबकि अगर आप असफल होंगे तो आपके औसत मित्र आपके बारे में बेहतर महसूस करेंगे। दूसरी तरफ़ आपके परिचित दौलतमंद लोग यह चाहते हैं कि आप सफल हों। दौलतमंद और सफल लोग जानते हैं आपस में बांटने के लिए बहुत कुछ है। अपने सपने को बड़ा करते समय अपने आप को सकारात्मक लोगों से घेर लें। सकारात्मक लोग चाहते हैं कि आप जीतें, सफलता हासिल करें, अच्छे जीवन का आनंद लें, वास्तविक संतुष्टि प्राप्त करें और दूसरों के जीवन में योगदान दें। दूसरी तरफ़ नकारात्मक लोग चाहते हैं कि आप जीवन में अपनी वर्तमान स्थिति को स्वीकार करें, बोरियत और औसत दर्जे के साथ संतुष्ट रहें, कम आमदनी में गुजारा करें और उन पुरस्कारों से वंचित रहें जो दूसरों की मदद करने के लिए मिलते हैं। खरपतवार और इल्लियों को दूर रखें।
आइए हम दोबारा आपके टमाटर के पौधे की तरफ़ चलते हैं। अगर सूर्य की ऊर्जा, पानी और पोषण के लिए इसे खरपतवार से मुकाबला करना पड़े तो इसकी फ़सल कमज़ोर होगी और मौका पाते ही इल्लियाँ इसे कुतर जाएँगी और नष्ट कर देंगी। आर्थिक स्वतंत्रता का आपका सपना भी खरपतवार और इल्लियों को अपनी तरफ़ आकर्षित करेगा। यह काम नहीं करेगा। तुम अपना समय बर्बाद कर रहे हो। जैसी बातें कहकर आपके नकारात्मक दोस्त खरपतवार के बीज बो देंगे। इतने बड़े सपने देखने पर कुछ मित्र आपका मज़ाक उड़ाएँगे। कई लोग आपकी तरफ़ आज के लिए जियो का प्रलोभन भी उछालेंगे। आपके सपने को खतरे में डालने के लिए इल्लियाँ भी आ जाएँगी। हो सकता है कि किसी दोस्त के मन में आपसे पैसा उधार लेने की इच्छा जाग जाए, या फिर वह आपको किसी बेहतर अवसर की खोज करने के लिए प्रेरित कर दे। इसके अलावा मीडिया की तरफ़ से भी खरपतवार और इल्लियाँ आएँगी। इस बात के लिए तैयार रहें कि आप पर नकारात्मक खबरों की बमबारी होगी और यह खबरें बिज़नेस, अर्थव्यवस्था, व्यापारिक असफलताओं, संसद की जाँच और टैक्स कानून में परिवर्तन के बारे में होगी। नकारात्मक लोगों से खुद को अलग करने के लिए बहुत कोशिश करनी पड़ेगी, परंतु यह लगभग तय है कि अगर आप सफलता की मानसिकता वाले लोगों के साथ जुड़ेंगे तो आप दौलतमंद बन जाएँगे। इसलिए किसी समय यह फैसला करें कि जिन लोगों के साथ जुड़ें, आप उनकी हर दिन जाँच करेंगे। ऐसे लोगों से खुद को दूर कर लें जो हर चीज़ के बारे में बुरी बात करते रहते हैं और आपके सपने की मौत चाहते हैं। पांचवा कदम, अपनी ऊर्जा को एकाग्र कीजिए। मैं करके दिखाऊँगा का प्रयोग कीजिए। फुटबॉल मैच के कोच विंस लामर्डी का प्रसिद्ध कथन है, आदर्श रूप से अनुशासित इच्छा शक्ति को कोई भी ताकत नहीं रोक सकती। उनके जीतने के रिकॉर्ड ने एक कहावत में गहरा अर्थ भर दिया, जहाँ चाह वहाँ राह। कोच लामार्डी का उत्कर्ष योगदान यह था कि उन्होंने यह दिखाया कि इच्छा शक्ति क्या कर सकती है। यह न सिर्फ़ फुटबॉल मैच जीत सकती है, बल्कि ज़िंदगी के मैच भी जीत सकती है। जीत आती है जब आप सोचते हैं, मैं जो चाहता हूँ पाकर रहूँगा। जीत तब नहीं आती जब आप सोचते हैं, मैं कुछ पाना चाहूँगा। देखिए, किसी इंसान का सबसे सशक्त संकल्प होता है, मैं करके दिखाऊँगा। जब आप ठान लेते हैं, मैं करके दिखाऊँगा तो आपका मस्तिष्क दो आश्चर्यजनक काम करता है। पहला, यह आपको बताता है कि किस तरह अपने सपने को सच किया जाए, और दूसरा, मैं करके दिखाऊँगा का संकल्प आपको आवश्यक शक्ति देता है।
इसे इस तरह से देखें, आपकी सारी मस्तिष्क शक्ति, आपकी सारी मानसिक शक्ति मैं करके दिखाऊँगा वाले मानसिक हिस्से में है। आप अपने सपने को जितनी गहराई से अपने मस्तिष्क में रोपेंगे, उनका साकार होना उतना ही तय है। अगर आप सोचते हैं, मैं जो घर चाहता हूँ, उसे खरीद कर दिखाऊँगा तो पैसे का स्रोत अपने आप प्रकट हो जाएगा। अगर आप सोचते हैं, मैं अपने बिज़नेस के विचार को हकीकत बनाकर दिखाऊँगा तो इसे करने का तरीका अपने आप सामने आ जाएगा। अगर आप सोचते हैं, मैं नौकरी में प्रमोशन लेकर दिखाऊँगा तो आपके सामने यह स्पष्ट हो जाएगा कि आपको क्या करना है। एक बार मैं करके दिखाऊँगा कि इच्छा शक्ति आपके पूरे नियंत्रण में आ जाए तो फिर मैच जीतना, पैसे कमाना, आपका पसंदीदा जीवन साथी पाना, चुनाव जीतना, यानी आप जो चाहते हैं उसे पाना आपके लिए आसान हो जाएगा। हर इंसान के मस्तिष्क में दो पहलू होते हैं, मैं कोशिश करूँगा का पहलू और मैं करके दिखाऊँगा का पहलू। जब कोई कहता है, मैं कोशिश करूँगा तो इसका मतलब होता है, मैं प्रक्रिया तो पूरी करूँगा, परंतु मुझे यकीन है कि मैं असफल हो जाऊँगा। मैं कोशिश करूँगा वाले लोग अवचेतन मन से हार के बारे में पहले से सोच रहे हैं। वे हारने के बाद बचाव के रास्ते या अच्छे से बहाने के बारे में सोच रहे हैं। जो सेल्समैन अपने मैनेजर से कहता है, मैं मिस्टर ब्राउन से मिलने की कोशिश करूँगा, पर मुझे नहीं लगता कि मैं ऐसा कर पाऊँगा। वह मिस्टर ब्राउन से नहीं मिल पाएगा, परंतु जो सेल्समैन कहता है, मैं मिस्टर ब्राउन से मिलूँगा, मैं नहीं जानता कि कैसे, परंतु मैं यह करके दिखाऊँगा। वह न सिर्फ़ मिस्टर ब्राउन से मिलेगा, बल्कि मिस्टर ब्राउन को कुछ बेचकर भी आएगा। सबक। किसी भी सपने, दौलत, प्रशंसा, बिज़नेस में सफलता को हासिल करने के लिए लक्ष्य के प्रति पूर्ण समर्पण की आवश्यकता होती है। एकाग्र ऊर्जा तय करती है कि कौन जीतेगा। किसी चैंपियनशिप मैच में दो टेनिस खिलाड़ियों पर विचार करें। दोनों खिलाड़ियों का रिकॉर्ड शानदार है। दोनों के पास ही लगभग बराबर अनुभव है। दोनों ही बहुत अच्छी शारीरिक स्थिति में है और दोनों ही समान उम्र के हैं। कौन जीतेगा? वह खिलाड़ी जिसमें अधिक संकल्प शक्ति होगी। कोलंबस ने नई दुनिया खोजी। क्यों? उस समय कम से कम सौ समुद्री कप्तान उतने ही योग्य थे। उनमें से कई तो अनजान समुद्र में पश्चिम की ओर यात्रा करने के बारे में विचार भी कर रहे थे। फ़र्क सिर्फ़ यह था कि कोलंबस ने फार ईस्ट का शॉर्टकट खोजने का दृढ़ संकल्प कर लिया।
दो दशक से भी अधिक समय तक उसने अपनी ऊर्जा को समुद्री अभियान पर जाने पर एकाग्र किया। चार्ल्स लिंडबर्ग पहला पायलट नहीं था जिसने मन में अंटार्कटिका को बिना रुके अकेले पार करने का विचार पाया, पर उसकी सपने की मशीन, उसकी उड़ने वाली मशीन से कहीं बेहतर थी। उसके संकल्प ने उसे पहला पायलट बनाया और उसका नाम दुनिया में मशहूर हो गया। बान ब्रान सबसे स्मार्ट या सबसे उच्च शिक्षित रॉकेट इंजीनियर नहीं था, परंतु वह सबसे समर्पित, निष्ठावान और प्रेरित रॉकेट इंजीनियर था और उसने चंद्रमा पर हमारी विजय में मुख्य भूमि और उसने चंद्रमा पर हमारी विजय में मुख्य भूमिका अदा की। अमेरिकी झंडा चंद्रमा पर हमेशा रहेगा, क्योंकि उसके सपने ने दूसरे इंजीनियरों की कल्पना और अंततः विश्व की और अंततः विश्व की कल्पना को प्रेरित किया। कौन जीत रहा है, टीपी या जेई? दो लोगों पर विचार करें, टेड पी और जॉन ई। दोनों की दोनों की ही उम्र 35 के लगभग है। किसी भी पारंपरिक पैमाने से टेड का आईक्यू चोटी के एक प्रतिशत लोगों के बराबर है। उच्च शिक्षित टेड के पास पीएचडी की डिग्री है। वह आकर्षक और स्वस्थ है, अपने विवाह से खुश है और उसकी एक प्यारी सी बेटी है। टेड की रुचियाँ भौतिकी से बास्केटबॉल और विश्व की राजनीति तक फैली हुई है। ऐसा लगता है जैसे यह असाधारण रूप से सफल व्यक्ति का वर्णन हो। गलत। टेड एक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर है जिसने छह साल में चार नौकरियाँ बदली है। टेड कहीं नहीं जा रहा। हर नौकरी से निकाले जाने का कारण एक ही होता है। टीपी बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट में शामिल हो जाता है। टेड बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स में शामिल हो जाता है। कभी किसी प्रोजेक्ट को पूरा करके नहीं दिखाता। अद्भुत इंसान, परंतु वह गेंद को गोल में नहीं डाल पाता। समस्या, टेड अपनी ऊर्जा को एकाग्र नहीं करता। उसका मस्तिष्क कभी पूरी तरह एक जगह नहीं रहता। दूसरी तरफ़ जॉन ई ऊपर से टेड की तुलना में बहुत कम योग्य नज़र आता है। जॉन की सामान्य बुद्धि है, उसके पास कोई डिग्री नहीं है, उसका वज़न ज़्यादा है और वह बहुत कम पढ़ता है। ऐसा लगता है जैसे जॉन साधारण होगा। गलत। जॉन और उसका परिवार खुश है। जॉन का अपना खुद का बिज़नेस है। वह डीलरों को खेल की नौकाएँ बेचता है और हर साल ढाई लाख डॉलर से अधिक का नगद मुनाफा कमाता है। जॉन की सफलता का रहस्य क्या है? उसे नावों से प्रेम है। वे किस तरह बनाई जाती हैं, वे क्या कर सकती हैं, उनका प्रयोग कैसे करना चाहिए, और उसका विश्वास है कि हर आदमी के पास कम से कम एक नाव होनी चाहिए। जान के घर के हर कमरे में आपको ऐसा फर्नीचर, लैंप या पेंटिंग मिल जाएँगी जिससे नावों के प्रति उसका प्रेम प्रकट होता हो।
टेड और जान के बीच मुख्य अंतर क्या है? टेड अपनी ऊर्जा को बर्बाद करता है, जबकि जॉन अपनी ऊर्जा को एकाग्र करता है। टेड दूर के कई लक्ष्यों पर अपनी पेलेट गन से निशाना लगाता है। जॉन अपनी ऊर्जा को राइफल में एकाग्र करता है और पास के एक लक्ष्य पर निशाना साधता है। यह करें, अपने सपने को हकीकत में बदलने के लिए ज़ीरो इन करें। अपने काम को इकट्ठा करें, मैं करके दिखाऊँगा कि अपनी ऊर्जा को एकाग्र करें और संकल्प लें। छठा कदम, समय से अपने लिए काम करवाएँ। किसी बच्चे के लिए यह समझना बहुत मुश्किल होता है कि सब्ज़ी के बीज से फल उगने में कई सप्ताह या महीने लग जाएँगे, या फिर यह समझाना कि छोटे देवदार के पौधे को विशाल वृक्ष बनने में कई दशक लग सकते हैं। दरअसल किसी भी उम्र के किसी भी व्यक्ति के लिए यह समझना मुश्किल है कि समय से अपने लिए काम करवाना कितना ज़रूरी और समझदारी का काम है। करियर बनाने के लिए समय का निवेश करें। आप अपने सपने के बीच से जो लाभ चाहते हैं, उसे मिलने में समय लगता है। मैं आपको रशेल के बारे में बता दूँ, जो मेरे एक दोस्त की 20 वर्षीय बेटी है। वह सचमुच दुविधा में थी। उसने मुझसे कहा, मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। मेरे नंबर इतने अच्छे हैं कि मुझे पाँच सबसे अच्छे मेडिकल कॉलेजों में से एक में प्रवेश मिल जाएगा। मैंने जवाब दिया, मुझे ऐसा नहीं लगता कि इसमें कोई समस्या है। मेडिकल कॉलेजों का स्टैंडर्ड बहुत ऊँचा होता है। वे दस में से नौ आवेदकों को अस्वीकार कर देते हैं। मैं जानती हूँ, रसेल ने सहमत होते हुए कहा, पर मेडिकल कॉलेज जाने का मतलब है बिना आमदनी के दस साल तक बहुत ज़्यादा मेहनत करना और अगले दस साल मेरे जीवन के बेहतरीन साल हैं। मैं घूमना फिरना चाहती हूँ, बहुत से लोगों से मिलना चाहती हूँ, ज़्यादातर युवा लोग जो करते हैं, मैं वह करना चाहती हूँ, मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा, काम इंसान के जीवन का एक प्रमुख हिस्सा होता है। अगर तुम्हें लगता है कि तुम कोई और काम करने के बजाय डॉक्टर बनना चाहती हो तो फिर डॉक्टर बन जाओ। दस साल बहुत लंबे दिखते हैं, परंतु तुम्हें इस अनुभव में आनंद आएगा और इसके बाद भी प्रैक्टिस के लिए तुम्हारे पास चालीस साल का समय बचा रहेगा। सपनों की परीक्षा देने वाली यह चुनौती सबके सामने आती है। क्या मैं भविष्य के अधिक बड़े पुरस्कार के लिए अभी समय और योग्यता का निवेश करूँ, या मैं अपने समय का निवेश ज़्यादातर लोगों की तरह करूँ और सिर्फ़ आज के लिए जीऊं? धन कमाने के लिए समय का निवेश कीजिए।
आप अक्सर कहावत सुनते हैं, बहुत सा पैसा कमाने के लिए बहुत से पैसे की ज़रूरत होती है। एक और पुरानी कहावत है, जो सच नहीं है, अमीर लोग अधिक अमीर बनते हैं और गरीब लोग अधिक गरीब। दरअसल निवेश में धन की मात्रा से अधिक महत्वपूर्ण होता है समय। एक डॉलर अधिक नहीं होता, परंतु 12 प्रतिशत की दर से निवेश किए जाने पर चक्रवर्ती ब्याज के हिसाब से यह 30 साल में 32 डॉलर कमाएगा 60 साल में 1024 डॉलर और 90 साल में बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ डॉलर। चक्रवर्ती के सिद्धांत का सीधा सा अर्थ है कि आपको अपने निवेश से जो लाभ मिलता है, आप भविष्य में ज़्यादा लाभ कमाने के लिए उसका दोबारा निवेश कर सकते हैं। इस उदाहरण की तरफ़ देखें कि चक्रवर्ती का ज़बरदस्त जादू समय बीतने पर किस तरह दौलत प्रदान करता है। जेन और जिल दोनों की उम्र 25 साल है। दोनों ही एक बार 1000 डॉलर का निवेश करती हैं, जिनमें 18 प्रतिशत की दर से लाभांश मिलेगा। 12 महीने के बाद जेन फैसला करती है कि वह अपने 180 डॉलर के लाभांश से अपने लिए कुछ ऐसा खरीदे जो वह सचमुच चाहती है। जिल अपने 180 डॉलर को अपने 1000 डॉलर के मूल निवेश में जोड़ने का फैसला करती है। इस तरह एक साल के अंत में जेन के पास 1000 डॉलर का निवेश है और 180 डॉलर का वह सामान जिसके पीछे वह पागल थी। जिल के पास 1000 डॉलर और 180 डॉलर है जो उसके लिए काम कर रहे हैं, यानी कुल मिलाकर उसका निवेश 1180 डॉलर। अगर जेन अपने लाभ को हर वर्ष खर्च करती रही और जिल अपने लाभ का लगातार निवेश करती रही तथा ब्याज की दर 18 प्रतिशत बनी रही तो उनके धन की तस्वीर कैसी होगी? 40 साल के अंत में जब जेन और जिल पैंसठ की हो जाएँगी तो यह रहे परिणाम। जेन के पास अब भी उनके एक हज़ार डॉलर और 40 तोहफे होंगे, जो उसने 180 डॉलर प्रति वर्ष के हिसाब से खरीदे होंगे, यानी कुल मिलाकर बहत्तर सौ डॉलर के तोहफे, जबकि जील के पास 10 लाख डॉलर से अधिक होंगे। जील का निवेश चक्रवृद्धि के जादू से जील का निवेश हज़ार गुना बढ़ गया। अगर जील का धन सिर्फ़ पंद्रह प्रतिशत की दर से ही चक्रवृद्धि हो रहा होता तो भी उसके पास पैंसठ साल की उम्र में तीन लाख डॉलर से अधिक होते। निवेश के बारे में आपको जो सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत मालूम होना चाहिए, वह है चक्रवृद्धि का सिद्धांत। इस पर विचार करें। हर महीने 12 प्रतिशत के ब्याज पर सिर्फ़ 100 डॉलर का निवेश करने से आपके पास 30 साल बाद तीन लाख आठ हज़ार सतानवे डॉलर हो जाएँगे। हर महीने 100 डॉलर की रकम 50 साल में 30 लाख डॉलर हो जाएगी। याद रखें, तीन चीज़ें तय करती हैं कि दौलतमंद बनाने वाली योजना आपको कितना अमीर बनाएँगी।
आपने कितनी रकम का निवेश किया है, किस ब्याज दर पर निवेश किया है, और आप अपने धन को कितने लंबे समय तक अपने लिए काम करने देते हैं। बहत्तर के नियम को जानें। यह जानने के लिए कि आपका पैसा कितनी तेज़ी से दुगुना होगा, सिर्फ़ बहत्तर की संख्या को ब्याज दर से भाग दें। अगर आपका धन 9 प्रतिशत पर निवेश किया गया है तो यह आठ साल में दुगुना होगा। बहत्तर को नौ से भाग दें। अगर आपका धन 18 प्रतिशत ब्याज कमा रहा है तो यह सिर्फ़ चार साल में दुगना हो जाएगा। बहत्तर को 18 से भाग दें। जरा देखें, दस हज़ार डॉलर का एक मुश्त निवेश बारह, अठारह और चौबीस प्रतिशत के चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से आपके लिए कितना कुछ कर सकता है। बशर्ते आप समय को अपने लिए काम करने का मौका दें। आप जो भी चाहते हो, एक समय में एक कदम से आप उसे पा लेंगे। सफलता, दौलत और खुशी हमेशा कदम दर कदम हासिल की जाती है, न कि एक बार में छलांग लगाकर। इन उदाहरणों पर विचार कीजिए। एक नवजात शिशु के लिए महँगी कॉलेज शिक्षा का सपना सिर्फ़ 50 डॉलर प्रति माह के समझदारीपूर्ण निवेश से पूरा किया जा सकता है। आकर्षक शरीर का अर्थ है हेल्थ सेंटर और जॉगिंग ट्रैक की बार बार यात्रा। वज़न एक बार में एक पौंड करके ही कम किया जा सकता है। कोई लड़की राष्ट्रीय ब्यूटी क्वीन बन सकती है एक बार में एक सौंदर्य प्रतियोगिता जीतकर और प्रतियोगिताओं के बीच में कोचिंग तथा अनुशासन से। कोई फुटबॉल टीम चैंपियनशिप जीत सकती है अगर वह एक अच्छे मैच के बाद दूसरा अच्छा मैच खेले तथा उसके बाद एक और अच्छा match. Pete Rose baseball hit करने की संख्या में सर्वाधिक लीडर बने। उन्होंने एक बार में एक हिट करके यह रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने अपने सामने के तत्कालिक लक्ष्य पर पूरा ध्यान एकत्रित किया। हिट करना और बड़ा सपना, नया रिकॉर्ड बनाना सच हो गया। जो अभिनेता एक बार में एक दृश्य पर ध्यान केंद्रित करते हैं, महान अभिनेता बन जाते हैं। एक पैर वाला एक आदमी देश के इस छोर से उस छोर तक तीन हज़ार बहत्तर मील दौड़ा, ताकि अपने इस सपने को सच कर सके कि अपंगता सिर्फ़ मस्तिष्क में होती है। उसने एक बार में एक कदम दौड़कर ऐसा किया। एक मैनेजर कंपनी में एक के बाद एक प्रमोशन पाकर चोटी पर पहुँचा, न कि अचानक ऊपर की तरफ़ एक ही छलांग में पहुँचा। लाखों रॉकेट प्रक्षेपणों के बाद जाकर यह पूरी तरह समझ में आया कि चंद्रमा तक पहुँचने और वहाँ से लौटने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है।
इस पुराने नीति सूत्र को याद रखिए। लंबी से लंबी यात्रा भी एक कदम से शुरू होती है। महान दौलत की शुरुआत सिर्फ़ कुछ डॉलरों से होती है। सुखी जीवन एक बार में एक दिन में बनाया जाता है। इन सिद्धांतों को अमल में लाइए। अभी। पहला, दृढ़ता से अपनी शक्तिशाली तस्वीरें बनाइए कि आप क्या हो सकते हैं या क्या हासिल कर सकते हैं और किन चीज़ों के स्वामी बन सकते हैं। सफलता एक सपना है जिस पर मेहनत की गई हो। दूसरा, जीवन को एक बगीचे की तरह मानिए। हमें वही पौधे मिलते हैं जिनके बीज हमने लगाए हैं। तीसरा, बीज हमेशा अपनी तरह की फ़सल देता है। पूछिए, मैं कौन से बीज की फ़सल काटना चाहता हूँ और मेरे सपने से लाभ की संभावना क्या है? चौथा, अपने महान विचार को स्वीकार करने के लिए अपने मस्तिष्क को तैयार कीजिए। धूल, कीचड़ और ग्रीस को धोकर साफ़ कीजिए। इसे महान विचार स्वीकार करने के लिए तैयार कीजिए। पांचवा, एक महान सपना बोइए। दौलत सिर्फ़ एक विचार है जिस पर मेहनत की गई है। आदर्श परिस्थितियों का इंतज़ार मत कीजिए। छठा, अपने सपने के बीज को कल्पना, प्रोत्साहन और विचारों द्वारा पोषण दीजिए। सफलता की मानसिकता वाले लोगों को अपनी मदद करने दीजिए। सातवां, मैं करके दिखाऊँगा के नज़रिए से अपनी ऊर्जा को एकाग्र करें। आप सफल होंगे, विजेता बनने की सिर्फ़ कोशिश नहीं करें। आठवां, समय का लाभ लें। करियर बनाने में समय का निवेश करें। दौलत बनाने में इसका प्रयोग करें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय दो की तरफ़, जो है काम करते समय सीटी बजाई। दोस्तों, उम्मीद है आपने मेरे इस चैनल लिस्ट थर्टीन को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन को दबाएँ ताकि आपको हर वीडियो तुरंत उपलब्ध हो सके। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू। अध्याय दो। काम करते समय सीटी बजाई। बीस साल पहले एक कॉलेज के डीन रिटायर हो रहे थे। मैंने उनके विदाई समारोह में भाग लिया। उन्होंने संक्षिप्त धन्यवाद भाषण दिया और उसमें इस शानदार आदमी ने अपनी फिलोसफी बताई कि सफल जीवन की राह क्या है। उन्होंने कहा, मित्रों, सुख की सिर्फ़ दो राहें हैं, एक है प्रेम और दूसरा है काम।
जीवन में वास्तविक संतुष्टि हासिल करने के लिए दो कदम उठाइए। पहला, हर मानवीय संबंध में प्रेम का समावेश कीजिए। दूसरा, ऐसा काम खोजिए जिसमें आपको आनंद आए और फिर उसे अच्छी तरह से करने में अपनी शत प्रतिशत ऊर्जा लगा दीजिए। सबसे प्रेम करें और काम करने का आनंद लें। अगर आप ऐसा कर लें तो यह बात तय है कि आप सुखी और अमीर होंगे। वह विद्वान सही था। प्रेम करिए और अपने काम का आनंद लीजिए। जब आप ऐसा करते हैं तो सुख, समृद्धि तथा सफलता सुनिश्चित हो जाती है। मैं कई लोगों से बात करता हूँ जो अपने करियर से असंतुष्ट हैं। जब हमारी चर्चा इस सवाल पर आती है कि अगर आप इतने ही दुखी हैं तो दूसरी नौकरी क्यों नहीं तलाश करते? तो मुझे कई बहाने सुनने को मिलते हैं। वे लोग इन्हें कारण कहते हैं। वे अपनी खुद की ओढ़ी हुई नौकरी की गुलामी में क्यों पड़े हुए हैं? ये रही वे जंजीरें जिनके द्वारा लोग अपने आप को उस नौकरी से बाँध लेते हैं, जिसे वे पसंद नहीं करते। नौकरी की पहली जंजीर। नौकरी बदलने के लिए मैं ज़्यादा बूढ़ा हूँ या ज़्यादा छोटा हूँ। बहुत से लोग 40 घंटे प्रति सप्ताह की अपनी नौकरी की जेल में सिर्फ़ इसलिए कैद रहते हैं क्योंकि वे सोचते हैं कि उनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है। उन्हें लगता है कि वे इतने बूढ़े हो चुके हैं कि वे बाहर जाकर अपना मनचाहा काम नहीं कर सकते। जो लोग इस तरह से सोचते हैं, उन्हें यह याद रखना चाहिए कि अमेरिका के पहले बिलीनियर हेनरी फोर्ड सिर्फ़ एक शेड ट्री मैकेनिक थे। दुनिया भर में मशहूर मैकडोनाल्ड्स की स्थापना करने से पहले पचास की उम्र तक रे क्राक कम आमदनी वाले सेल्समैन थे। जब कर्नल सैंडर्स ने केंटकी फ्राइड चिकन स्टोर शुरू किया तो उनकी उम्र साठ से अधिक थी और जब राष्ट्रपति रीगन को पहली बार राष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई गई तो वे सत्तर के थे। उम्र के दूसरे छोर पर एप्पल कंप्यूटर्स और कैबेज पैच डोल्स के संस्थापक ने जब अपना बिज़नेस शुरू किया, तब उनकी उम्र लगभग 25 साल की थी। किसी करियर को शुरू करने या बदलने की सबसे अच्छी उम्र क्या है? वही जो इस वक्त आपकी है। सफल लोग नौकरी संबंधी निर्णय लेते समय उम्र को अनदेखा कर देते हैं। नौकरी की दूसरी जंजीर। परंतु मेरी वर्तमान नौकरी में ठीक ठाक पैसा मिल रहा है, कम आमदनी में मेरा गुजारा नहीं हो पाएगा। पिछले महीने मैंने अटलांटा के एक अच्छे रेस्तरा में लंच किया। वेटर ने मेरा नाम लेकर मेरा अभिवादन किया और फिर बताया कि वह मेरा पूर्व विद्यार्थी था। आप शायद मुझे भूल गए होंगे, पर चार साल पहले आपने मुझे पढ़ाया है। दो साल पहले मैंने फाइनेंस में एमबीए की डिग्री ली थी। यह स्पष्ट था कि वेटर मुझसे बात करना चाहता था।
जब मैंने लंच खत्म कर लिया तो उसने मुझसे कहा, आपको शायद हैरानी हो रही होगी कि एमबीए की डिग्री होने के बाद भी मैं वेटर का काम क्यों कर रहा हूँ। मैं बताता हूँ। मुझे जो सबसे अच्छी नौकरी मिल रही थी, वह थी बाईस हज़ार पाँच सौ डॉलर की। यहाँ पर मैं हर साल लगभग तीस हज़ार डॉलर कमा लेता हूँ। मैं एक अच्छा वेटर हूँ और इस रेस्तरा में बहुत अच्छी टिप मिलती है। जब नौकरियों में फाइनेंस के एमबीए के लोगों की मांग और तनख्वाहें बढ़ेंगी, तब मैं वह नौकरी पाने की कोशिश करूँगा, जहाँ मैं अपनी शिक्षा का प्रयोग कर सकूँ। मैंने जवाब दिया, देखो, तुम्हें यहाँ देखकर मुझे आश्चर्य हो रहा है, पर मैं तुम्हें आश्वस्त कर दूँ, ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि तुम जैसा कुछ लोग कहते हैं, सिर्फ़ एक वेटर हो। फिर मैंने बताया कि मैं भी एक वेटर था और ड्राइवर, होटल क्लर्क, खेत में काम करने वाला मजदूर घर घर जाकर सामान बेचने वाला सेल्समैन भी, और यह सारे काम मैंने अच्छी तरह से मन लगाकर किए थे। मैंने उसे यह समझाने की कोशिश की कि हर काम महत्वपूर्ण होता है और उसका सम्मान किया जाना चाहिए। मैंने अपने मित्र को बताया कि अगर वह सचमुच रेस्तरा बिज़नेस को पसंद करता है तो उसे यहीं पर रुके रहना चाहिए। हर काम सम्मानजनक होता है, परंतु अगर उसे इस उद्योग में अपना भविष्य नहीं दिखता तो उसे कम आमदनी को स्वीकार करना चाहिए और फाइनेंस की नौकरी कर लेनी चाहिए। मैंने इस मुद्दे पर ज़ोर दिया कि लंबे समय में लोग वह काम करके सबसे अधिक पैसा कमाते हैं जो उन्हें चुनौती देता है। कई लोग यह गलती करते हैं कि वे सिर्फ़ शुरुआती तनख्वाह पर विचार करते हैं और भविष्य की आमदनी को नज़रअंदाज कर देते हैं। दो सप्ताह बाद मेरे पास इस पूर्व विद्यार्थी का फ़ोन आया। मैं फाइनेंस में नौकरी खोज रहा हूँ। मैं सचमुच यही काम करना चाहता हूँ। सबक। संभावना पर विचार कीजिए। लंबे समय के बारे में सोचिए। काम की संतुष्टि के बारे में सोचिए। कुछ समय के तात्कालिक पुरस्कारों को देखकर लालच मत कीजिए। नौकरी की तीसरी जंजीर। पर मेरा परिवार मुझसे उम्मीद करता है कि मैं अमुक काम करूँ। आप निश्चित रूप से ऐसी महिलाओं को जानते होंगे जो कोई करियर शुरू करना चाहती हैं, परंतु ऐसा इसलिए नहीं कर पाती क्योंकि उनके पति आपत्ति करते हैं। और शायद आप ऐसे पतियों को भी जानते होंगे जो दूसरी संभावनाओं का पीछा करना चाहते होंगे, परंतु ऐसा इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनकी पत्नियाँ मना कर देती हैं। और कुछ बच्चे जब व्यवसाय चुनते हैं तो ऐसा अपनी इच्छाओं से नहीं करते, बल्कि इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके माता पिता ऐसा करने के लिए उन पर दबाव डाल रहे हैं।
जब कोई अपने जीवन साथी को उसकी पसंद की नौकरी या करियर चुनने से रोकता है तो उसका व्यवहार स्वार्थपूर्ण होता है। इस तरह से रोकने से अक्सर गहरा संघर्ष छिड़ जाता है। रिश्तों में हर व्यक्ति को दूसरे की रुचियों को ध्यान में रखते हुए उदारतापूर्ण कार्य करने चाहिए और साझे लाभ के लिए त्याग करने का इच्छुक रहना चाहिए। जब दोनों ही एक दूसरे के प्रति उदारतापूर्ण व्यवहार करेंगे और इच्छा से त्याग करेंगे तो नतीजा निश्चित रूप से सुखद होगा। आदर्श स्थिति में पति पत्नी दोनों को एक साझे आर्थिक लक्ष्य का पीछा करना चाहिए। जब अमेरिका मूलतः एक कृषि प्रधान समाज था, तब पति पत्नी के रिश्ते सबसे मधुर थे। क्यों? क्योंकि जिस आर्थिक लक्ष्य तक पहुँचने की वे कोशिश कर रहे थे, वह एक ही था। एक दूसरे पर निर्भर होने के कारण दंपति आध्यात्मिक रूप से भी एक ही सूत्र में बंधे रहते हैं। आज बहुत कम परिवार आर्थिक दृष्टि से परस्पर निर्भरता के लाभों का आनंद उठा पाते हैं। वह आनंद जो साझा लक्ष्यों को हासिल करने के लिए इकट्ठे काम करने में आता है। परंतु कई पति पत्नी अपने रिटेल स्टोर्स, रेस्तराओं, डे केयर सेंटर्स, कानूनी दफ्तरों, मेडिकल क्लिनिक्स और सर्विस एंटरप्राइजेस में इकट्ठे काम करके बहुत सुख हासिल कर रहे हैं। कई माता पिता चाहते हैं कि बच्चे उनके नक्शे कदम पर चलें, खासकर चिकित्सा और कानून जैसे व्यवसायों में या खानदानी बिज़नेस में। परंतु मम्मी या डैडी के मनपसंद काम करने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना गलत है, जब तक कि बच्चों को उस व्यवसाय से प्रेम न हो। मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा। लगभग पंद्रह साल पहले मेरे दो विद्यार्थी थे। दोनों ही अंत्येष्टि करने वाले निर्देशकों के बेटे थे। इस बिज़नेस में लंबे समय से यह परंपरा चली आ रही थी कि पुत्र खानदानी बिज़नेस संभालेगा। संयोग से दोनों ही पुत्रों ने अपने परिवार का बिज़नेस संभाला। एक युवक को अंत्येष्टि का निर्देशक बनने का विचार बहुत पसंद था और इस वजह से उसका बिज़नेस फला फूला। दूसरे युवक ने अपने पिता का अंत्येष्टि बिज़नेस संभाला, परंतु सिर्फ़ परिवार के प्रबल दबाव की वजह से चार साल बाद उसका बिज़नेस चौपट हो गया और इस बिज़नेस को इसके वास्तविक मूल्य से कम कीमत पर बेचना पड़ा। किसी बच्चे को अपने माता पिता के बिज़नेस में जाने के लिए विवश करना या उस पर दबाव डालना तीन कारणों से गलत है। नंबर एक, जब तक पुत्र या पुत्री उस बिज़नेस को पसंद नहीं करे, तब तक वह अपने माता या पिता के बिज़नेस में सफल नहीं हो सकता। नंबर दो, बच्चे अपने जीवन में माता पिता के हस्तक्षेप से चिढ़ जाएँगे। नंबर तीन माता पिता उन दोयम दर्जे की उपलब्धियों से निराश होंगे जो निश्चित रूप से मिलेंगी। समझदार माता पिता जानते हैं कि बच्चों को उनकी मनपसंद के क्षेत्र में सफल होते देखना बहुत संतोषजनक अनुभव होता है। नौकरी की चौथी जंजीर। परंतु मैं जिस क्षेत्र में जाना चाहता हूँ, वहाँ बहुत भीड़ है।
मैं आपको एक बात जितनी प्रबलता से बता देना चाहता हूँ, इसे दो बार पढ़ें, ताकि आगे बढ़ने से पहले यह आपके अवचेतन में समा जाए। जिस व्यक्ति में सफल होने की प्रबल इच्छा है, उसके लिए कोई भी बिज़नेस कभी बहुत योग्य लोगों से भरा नहीं रहा है, न ही भविष्य में भरा रहेगा। वकालत को ही लें। वकालत में रुचि और सही नज़रिया रखने वाले अच्छे लोगों को एक दशक तक यह बताया गया, वकालत से बचो, यहाँ बहुत भीड़ है। हर साल सात हज़ार वकील वकालत छोड़ देते हैं। जापान की तुलना में हमारे यहाँ बीस गुना वकील हैं। अगर तुम वकील बनने की कोशिश करोगे तो भूखे मर जाओगे। इसके अलावा वकालत अब सम्मानजनक पैसा नहीं रह गया है। यकीन न हो तो अखबारों में वकीलों के विज्ञापन पढ़ लो। यह सच है कि संख्या के हिसाब से वकालत के पैसे में भीड़ दिखती है। पर जब आप न्यायविदों, प्रख्यात कानूनी फर्मों के पार्टनरों और कानूनी विद्वानों से बात करेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि गुणवत्ता के स्तर पर वकालत के पैसे में बिल्कुल भीड़ नहीं है। समस्या यह है कि जो लोग वकालत कर रहे हैं, उनमें से कई यह काम गलत कारणों से कर रहे हैं। पहला, मैं इसमें आसानी से बहुत से पैसे कमा सकता हूँ। दूसरा, यह राजनीति में जाने का एक अच्छा रास्ता है। और तीसरा, मैं कानून न जानने वाले लोगों के अज्ञान का लाभ उठा सकता हूँ। परंतु जो सही कारण से वकालत का पैसा चुनते हैं, उनके लिए इसमें बहुत संभावनाएँ हैं। इस पेशे में जाने के सही कारण है। नंबर एक, मुझे यह चुनौतीपूर्ण लगता है। नंबर दो, समाज जितना जटिल होता जाएगा, योग्य वकीलों की मांग उतनी ही बढ़ती जाएगी। और नंबर तीन, कानून तथा न्याय हमेशा एक सम्मानजनक पेशा रहेगा। यह क्षेत्र भीड़ भरा हुआ है कि सलाह अब उन लोगों को दी जाती है जो चर्च, कॉलेज प्रशिक्षण, चिकित्सा, अभिनय, पत्रकारिता और बिज़नेस में जाने के बारे में विचार कर रहे हैं। सच तो यह है कि किसी भी पेशे में ऐसे लोगों की भीड़ नहीं है जिनमें व्यवसाय के प्रति श्रेष्ठ नज़रिया हो और अच्छा प्रदर्शन करने की प्रबल इच्छा हो। यह ध्यान रखें कि सभी भविष्यवक्ताओं की तरह करियर के भविष्यवक्ता भी अक्सर गलत होते हैं। उदाहरण के तौर पर, जब सरकार राष्ट्रीय रक्षा पर अधिक ज़ोर देती है तो इंजीनियरों के सुनहरे भविष्य की भविष्यवाणी की जाती है, परंतु जब रक्षा व्यय में कटौती होती है तो लोगों को इंजीनियरिंग से बचने की सलाह दी जाती है। रोज़गार के अवसर हमेशा बदलते रहते हैं। जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ तो किसी ने कंप्यूटरों की ज़बरदस्त मांग की भविष्यवाणी नहीं की। टेलीविज़न, सड़क निर्माण, जेट एयरक्राफ्ट और लॉजिंग उद्योग, जो आज रोज़गार के ज़बरदस्त स्रोत हैं, उस वक्त छोटे उद्योग थे। आज बहुत कम लोग जेनेटिक्स, यात्रा और मनोरंजन के नए प्रकारों में लोगों की ज़बरदस्त भावी मांग की भविष्यवाणी कर रहे हैं।
सबक, अगर आप समझदारी से करियर चुनना चाहते हो तो सिर्फ़ उसी क्षेत्र के बारे में विचार कीजिए जिसमें जाने की आपकी धधकती हुई प्रबल इच्छा हो। नौकरी की पांचवी जंजीर, वह काम मत करो जिसमें आगे रास्ता बंद है। पूरे देश में फास्ट फ़ूड रेस्तराओं, दवा की दुकानों, फोटोग्राफी स्टूडियो, सुपरमार्केट और कार गैरेजों, हर तरह के रिटेल और सर्विस बिज़नेस में कर्मचारी चाहिए के साइन बोर्ड टंगे हुए हैं और प्रत्येक उद्योग व व्यवसाय में हर दिन अखबारों के वर्गीकृत रोज़गार पृष्ठों में नौकरियों के अवसर उपलब्ध हैं। रोज़गार की मांग रोज़गार की पूर्ति से बहुत ज़्यादा है। इसके बाद भी सत्तर लाख से लेकर एक करोड़ लोग हर समय बेरोजगार रहते हैं। क्यों? एक कारण तो यह है कि बेरोजगारी के लाभ कुछ ज़्यादा ही उदार हैं। परंतु मुख्य समस्या यह है कि कई लोग उपलब्ध नौकरियों को बंद रास्ते वाली मानते हैं या अपने स्तर से हीन समझते हैं। कई लोग अवसरों के प्रति अंधे होते हैं और वे जल्दी ही इस निष्कर्ष पर पहुँच जाते हैं कि कई नौकरियाँ कहीं नहीं ले जाती। सच तो यह है कि मुक्त समाज में बंद रास्ते वाली कोई नौकरी नहीं होती। सिर्फ़ बंद रास्ते वाले लोग होते हैं जो अवसरों के प्रति अंधे होते हैं। मुझे उदाहरण देने दें। हमारे घर के अलावा पंद्रह हज़ार अन्य घरों का कचरा उठाने वाली फर्म के मालिक ने 18 साल की उम्र में हेल्पर के रूप में काम शुरू किया था। 12 साल बाद आज वह मल्टी मिलेनियर है, जहाँ दूसरों ने सिर्फ़ एक गंदा, बदबूदार, घटिया से भी घटिया काम देखा, वहीं उसने सेवाओं को सुधारने, उत्पादकता बढ़ाने, लागत कम करने और इस प्रक्रिया में पैसा कमाने की संभावना को देखा। सबक। हर काम में भविष्य होता है, हर काम खुले रास्ते वाला होता है। अपने काम को उस तरह देखें जिस तरह यह हो सकता है, न कि उस तरह जिस तरह वह वर्तमान में है। स्मार्ट लोग उस काम को नहीं देखते जो इस समय उनके पास है, बल्कि यह देखते हैं कि यह उन्हें कहाँ ले जा सकता है। यह न देखें कि क्या है, बल्कि यह देखें कि क्या हो सकता है। हमारे सबसे बड़े संगठनों के बहुत से प्रमुख ऐसे हैं जिन्होंने कंपनी में अपने निचले स्तर से काम शुरू किया और एक एक सीढ़ी चढ़कर वे कंपनी के मैनेजमेंट की चोटी तक पहुँचे। मैंने हाल में ओरेगन में एक ऐसे ही प्रमुख से बात की। इस आदमी की औपचारिक शिक्षा हाई स्कूल से अधिक नहीं थी। मैं कंपनी में आया, तब मैं 20 साल का था। उसने बताया, मुझे असेंबली लाइन का काम दिया गया। ईमानदारी से कहूँ तो मुझे उस काम से नफरत थी, परंतु मैंने उसे एक अवसर की तरह देखा। अगर मैं अच्छा काम करूँगा तो मेरा प्रमोशन हो जाएगा। मैंने जल्दी से काम सीखा और फिर इस बारे में सुझाव देना शुरू किए कि हम पुर्जों के असेंबल करने के तरीके में किस तरह सुधार कर सकते हैं।
जल्दी मुझे तरक्की मिल गई और अगले काम में निपुण होने के बाद मैंने सवाल पूछना और सुझाव देना शुरू किया, जिसका परिणाम यह हुआ कि मुझे तेज़ी से प्रमोशन मिले। जब मैं 48 साल का था तो बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर ने मुझे प्रेसिडेंट बना दिया। मैंने टिप्पणी की, आपको खुद पर बहुत गर्व होना चाहिए। मुझे है, मेरे मित्र ने जवाब दिया, पर मैं अभी भी अपने सभी कर्मचारियों में ऊपर उठने की इच्छा जागृत करने में सफल नहीं हो पाया हूँ। जैसा आप जानते हैं कि कंपनी कर्मचारियों की शिक्षा का खर्च उठाती है, हमारी अतिरिक्त सुविधाएँ बहुत अधिक हैं और हम लगभग हमेशा कंपनी के लोगों को ही प्रमोशन देते हैं। जो लोग रूटीन काम करते हैं, वे कम से कम उतने खुश हैं जितने की वेस्ट कोस्ट पर किसी भी अन्य फर्म के उनके साथी। मैं असंतुष्ट हूँ, उन्होंने कहा, क्योंकि हमारे बहुत कम कर्मचारी खुद को ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं। मैंने अपने संगठन के ढांचे को इस तरह तैयार किया है ताकि हर कर्मचारी के पास ऊपर उठने की संभावना रहे। फिर भी निचली पायदान के अधिकांश लोग सोचते हैं कि वे जो काम कर रहे हैं, उसमें प्रगति नहीं हो सकती और इसलिए वे आगे बढ़ने के लिए कोई प्रयास नहीं करते। याद रखें, ऐसे लोग होते हैं जो प्रगति नहीं करते। ऐसा कोई काम नहीं होता जिसमें प्रगति नहीं होती। डेल्टा एयरलाइंस हो या आईबीएम या बैंक ऑफ़ अमेरिका, हर महान बिज़नेस कभी छोटा बिज़नेस था, परंतु इस बिज़नेस का मार्गदर्शन उन साधारण लोगों ने किया जिनके पास असाधारण लक्ष्य और दृष्टि थी। चेक अकाउंट काउंटर को चलाना, होटल के आगंतुकों का नाम रजिस्टर में लिखना, टेबलों पर वेटर का काम करना, अस्पताल में अर्दली होना, टैक्सी चलाना और पैकेट इधर से उधर पहुँचाने जैसे महत्वहीन काम सीखने के अवसर हैं। लगातार यह देखा जा सकता है कि एग्जीक्यूटिव भावी मैनेजर के रूप में ऐसे उम्मीदवार चाहते हैं जो हर तरह का काम जानते हों और जिनके पास जमीनी अनुभव हो। काम की दुनिया में जो चीज़ सचमुच महत्वपूर्ण है, वह है काम करके हासिल किया गया ज्ञान। न कि पाठ्य पुस्तकों में काम के बारे में दी गई जानकारी पढ़कर हासिल किया गया ज्ञान। बेहतर सेहत चाहिए? अपने काम का आनंद लीजिए। हर आदमी बेहतर सेहत चाहता है। यह बहुत अच्छी बात है। हम एक अद्भुत संसार में रह रहे हैं और हमारी अवधि बहुत सीमित है। अगर आप इसका आनंद ले सकते हैं तो आपको यह जीवन बहुत ही छोटा लगेगा। परंतु हम जिस बहुमूल्य सवाल का सामना करते हैं, वह है कैसे। हर साल हम नए रिकॉर्ड बनाते हैं कि हमने विशेष आहार, दवाइयों, जॉगिंग, हेल्थ क्लब की फ़ीस पर कितना पैसा खर्च किया। छुट्टियों पर जाने, बेहतर दिखने, बेहतर अनुभव करने, बेहतर सोने और जीवन को लंबा करने की कोशिश पर कितना खर्च किया। सेहतमंद जीवन की अपनी खोज में हमने अनजाने में ही सेहतमंद तथा सुखी जीवन के लिए आवश्यक सबसे महत्वपूर्ण तत्व खो दिया है।
वह काम जिसका हम आनंद लें। अधिक आयु और चुनौतीपूर्ण कार्य में एक सीधा संबंध होता है। अगर आपको काम में मज़ा आ रहा है तो यह लंबे, सुखी और स्वस्थ जीवन की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है। नेशन बिज़नेस पत्रिका ने एक सर्वे में अपने पाठकों से कहा कि वे अमेरिका के दस शीर्षस्थ बिजनेसमैनों की सूची बनाई, जो अमेरिका की स्वतंत्रता प्राप्ति की शुरुआती 200 वर्षों में रहे। कोई भी यही सोचेगा कि इस तरह के व्यक्ति को बहुत चिंता, कड़ी मेहनत, कुंठा और काम धंधे संबंधी अन्य मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा, तभी वह इतना महान बन पाया होगा। सर्वे में पाठकों ने एडिसन, बेल और फोर्ड जैसे लोगों के नाम लिखे। चोटी के सभी दस व्यक्ति लाखों कर्मचारियों की जीविका के लिए उत्तरदायी थे। इनमें से प्रत्येक ने बिलियनों डॉलर उगाए और खर्च किए थे और ये सब अत्यंत प्रतियोगी उद्योगों में थे, जिसे स्वास्थ्य पत्रिकाएँ अक्सर जल्दी होने वाली मौत का कारण मानती है। इन महान उपलब्धि हासिल करने वालों की औसत आयु कितनी थी? अट्ठासी वर्ष। इस सदी के महान राजनेता विंस्टन चर्चिल ने बहुत शराब पी, हर दिन दर्जन भर सिगार पिए और कभी न तो जॉगिंग की, न ही जिम गए, न ही कोई व्यायाम किया और चर्चिल ने हर मनपसंद चीज़ मनचाही मात्रा में खाई। उन्होंने ब्रिटेन का सबसे कठिन समय में नेतृत्व किया, पुस्तकें लिखी, हर अवसर पर बोले और असंख्य मुश्किल निर्णय लिए। चर्चिल ने अच्छी सेहत के बारे में नियमों की अवहेलना की, सिवाय उस एक नियम के जिसे हम नजरअंदाज कर देते हैं। उन्होंने अपने काम का आनंद लिया। चर्चिल इक्यानवे साल तक जिए। बहुत कम लोग बॉब होप और जॉर्ज बर्न्स जितनी कड़ी मेहनत करते हों और ये लोग अस्सी पार करने के बाद भी बहुत मज़बूत हैं। इन्हें पैसे या प्रशंसा की ज़रूरत नहीं है। उन्हें हज़ारों सम्मान मिल चुके हैं। उनके चलने का कारण क्या है? उन्हें कौन सी चीज़ सेहतमंद बनाती है? वे जो करते हैं, उन्हें उससे प्रेम है। कुछ साल पहले देश के एयरक्राफ्ट कंट्रोलर हड़ताल पर गई। यूनियन ने सामान्य मांगे रखी थी। अधिक धन, बेहतर अतिरिक्त सुविधाएँ और काम करने के कम घंटे। यूनियन लीडर ने अपनी मांग के समर्थन में सबसे मुख्य दलील यह दी कि कंट्रोलर को भयानक तनाव झेलना पड़ता है। कंट्रोलर की शिकायत थी कि हवाई अड्डे में ट्रैफ़िक को अंदर जाने और बाहर जाने देने की प्रक्रिया मानसिक रूप से इतनी तनावपूर्ण होती है कि इससे कई लोग मदिरापान, मादक द्रव्य और नर्वस ब्रेकडाउन के शिकार हो चुके हैं। उनका यह भी कहना था कि हवाई यातायात को नियंत्रित करने का असामान्य तनाव, हृदय रोग, हाई ब्लड प्रेशर, बच्चों पर हिंसा और तलाक के लिए भी जिम्मेदार था। इन सभी तनाव संबंधी समस्याओं के इलाज के लिए यूनियन ने जो सुझाव दिए थे, उनकी मूल बात यह थी कि उन्हें अधिक धन दिया जाए।
कुछ मनोवैज्ञानिकों और मनोविश्लेषकों ने काम संबंधी तनाव की सबसे ज़्यादा शिकायत करने वाले हड़ताली कंट्रोलर्स के एक समूह की जाँच की। इस जाँच में यह महत्वपूर्ण परंतु सीधी सी बात सामने आई। तनाव के शिकार कंट्रोलर अपने काम को पसंद नहीं करते थे। उन्हें कभी एयरक्राफ्ट कंट्रोलर बनना ही नहीं चाहिए था। मस्तिष्क की जाँच करने वालों ने एक और चीज़ खोजी। जो कंट्रोलर हड़ताल पर नहीं गए थे और जो तनाव की शिकायत नहीं कर रहे थे, वे अपने काम की चुनौती, ज़िम्मेदारी और रोमांच का आनंद लेते थे। मैं एक कंट्रोलर को जानता हूँ जो दुनिया के सबसे व्यस्त हवाई अड्डे, अटलांटा हवाई अड्डे पर काम करता है। उसने मुझे बताया कि वह सचमुच अपने काम को पसंद करता है, परंतु समूह के दबाव के कारण भी वह हड़ताल पर चला गया। मेरे दोस्त ने मुझसे एक दिलचस्प बात कही। उसने कहा, आप जानते हैं, मुझे हड़तालियों की उस मूर्खतापूर्ण लाइन में चलकर जाने में बहुत अधिक तनाव महसूस हुआ। इतना तनाव मुझे उस समय महसूस नहीं होता था, जब मैं हर मिनट 300 से 500 यात्रियों को ज़मीन से उड़ाने या ज़मीन पर उतारने का काम करता था। यात्रियों को यह बताने के लिए साइन बोर्ड उठाना मुझे अजीब लग रहा था कि हमारी जिंदगियाँ तनाव की वजह से बर्बाद हो रही हैं, जबकि मैं जानता था कि मेरे मामले में यह सच नहीं था। चूँकि हवाई यातायात राष्ट्र के लिए अनिवार्य है और सरकारी कर्मचारियों की हड़तालें गैरकानूनी है, इसलिए राष्ट्रपति रीगन ने कंट्रोलर से कह दिया, अपने काम पर वापस जाइए, वरना आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा। उनमें से कईयों ने नौकरी से निकलने का विकल्प चुना। यूनियन ने भविष्यवाणी की थी कि बहुत सी हवाई दुर्घटनाएँ होंगी, परंतु यह भविष्यवाणी सच नहीं हुई। और हर साल लाखों मील हवाई यात्रा करने वाले व्यक्ति के रूप में मुझे यह जानकर राहत मिली कि उन कंट्रोलर्स की जगह अब नए कंट्रोलर्स रख लिए गए हैं, जिन्हें हवाई यातायात को नियंत्रित करने में आनंद आता था। इस बात की संभावना है कि आप ऐसे लोगों को जानते होंगे जो तनाव की शिकायत करते होंगे। इनमें से कुछ अपनी समस्या को अधिक तीखेपन से परिभाषित करते हुए बर्नआउट की संज्ञा देते हैं, जो तेज़ी से लोकप्रिय हो रही है एक नई मनोवैज्ञानिक शब्दावली। गलतफहमी ना पालें, तनाव बहुत वास्तविक दिखता है। लोग हर साल अपनी समस्याओं के इलाज के लिए दवाइयों, आहार, व्यायाम और डॉक्टरी खर्च में बिलियनों डॉलर खर्च करते हैं। परंतु दवा, जॉगिंग, वज़न उठाने और डॉक्टरों की सलाह लेने से तनाव का इलाज नहीं होता। असली इलाज इतना आसान है कि उसकी तरफ़ हमारा ध्यान ही नहीं जाता। तनाव का इलाज करने के लिए आपको इसके कारण पर आक्रमण करना चाहिए और तनाव का कारण है वह काम करना जो आपको आनंददायक, चुनौतीपूर्ण और अपने या दूसरों के लिए लाभकारी न लगता हो। जो लोग काम संबंधी तनाव की शिकायत करते हैं, वे मिसफिट होते हैं।
संक्षेप में वे अपने काम को पसंद नहीं करते। उन्हें लगता है कि वे अयोग्य हैं, ऊब चुके हैं, गलत जगह पर हैं, अक्षम हैं, उनके साथ दुर्व्यवहार होता है, उन्हें धमकियाँ दी जाती है और उनकी कभी प्रशंसा नहीं होती। एक डॉक्टर ने तनाव के लिए यही इलाज सुझाया, अपने काम को पसंद करो। दो साल पहले मुझे अपने बाएँ पैर में एक बड़ा ऑपरेशन करवाना पड़ा। अगले दिन डॉक्टर यह देखने के लिए मेरे पास आई कि योजना के अनुसार मेरी हालत में सुधार हो रहा था या नहीं। मैंने सफल ऑपरेशन के लिए डॉक्टर को धन्यवाद दिया। फिर मैंने पूछा कि हर सप्ताह पाँच या छह ऑपरेशन करने के तनाव को आप, आप कैसे झेल पाते हैं? जिसमें ऑपरेशन के बाद के काम और मरीजों के रिश्तेदारों से निपटना शामिल है। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं अपने काम से प्रेम करता हूँ। मैंने आपका जिस तरह का ऑपरेशन किया है, उस क्षेत्र में मैं देश के सबसे अच्छे सर्जनों में से एक हूँ। अब अगर मुझे वह करना पड़े जो आप करते हैं तो मेरी हालत बहुत खराब हो जाएगी। मैं भाषण देने के डर से मर जाऊँगा। देखिए, डॉक्टर ने आगे कहा, मुझे अपने काम पर गर्व है। मैं जानता हूँ कि मैं बहुत योग्य हूँ। अधिक सुखद जीवन जीने में लोगों की मदद करना और कई मामलों में तो ज़िंदा रहने में उनकी मदद करना बहुत बड़ा पुरस्कार है। आधे घंटे बाद मैं एक बहुत दुखद ऑपरेशन करने जा रहा हूँ। मुझे एक मरीज़ का दाहिना पैर काटना है। इसके बाद भी मैं उसके बचने की गारंटी नहीं दे सकता, परंतु ऑपरेशन के बाद मैं प्रार्थना करूँगा और ईश्वर को धन्यवाद दूँगा कि उसने मुझे वह योग्यता, सहन शक्ति दी कि मैं उस आदमी को बचाने का प्रयास कर सकूँ और उसके इलाज के लिए संघर्ष कर सकूँ। मैंने पूछा, ऐसा लगता है जैसे यह बहुत गंभीर ऑपरेशन है डॉक्टर। अगर मरीज़ मर जाए तो आपको कैसा लगेगा? डॉक्टर का जवाब था, मैं तब भी गहरी नींद सोऊँगा, क्योंकि मैंने अपनी तरफ़ से सर्वश्रेष्ठ प्रयास किया है। मैं जानता हूँ कि अगर मैंने ऑपरेशन नहीं किया तो मरीज़ तीन चार दिन में मर जाएगा। मुझे विश्वास है कि ईश्वर यही चाहता है कि इंसान अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करे, मैं वही करूँगा, बाकी सब उसके ऊपर है। अगर आप अपने काम को पसंद करते हैं तो तनाव होता ही नहीं है। डॉक्टर के साथ चर्चा के बाद मुझे दूसरे कमरे में पहुँचा दिया गया। अपनी खिड़की से मैंने देखा कि मजदूर अस्पताल के लिए एक और भवन बना रहे थे। उस काम को देखते समय मैंने गौर किया कि मजदूर ज़मीन से 11 मंजिल ऊपर बने 12 इंच चौड़े स्टील गार्डर पर आराम से और शांति से चल रहे थे। एक गलत कदम का मतलब था निश्चित मृत्यु। हम में से ज़्यादातर लोग अक्सर ऐसी स्थिति में काम करें तो हमें सचमुच तनाव हो जाएगा। परंतु मजदूर अपने काम को पसंद करते थे, इसलिए उन्हें बिल्कुल तनाव नहीं होता था। कोई भी काम तनावपूर्ण हो सकता है, अगर उसे करने वाले व्यक्ति को उसमें मज़ा नहीं आ रहा हो।
शिक्षण कार्य में जिसकी रुचि न हो, वह स्कूल में पढ़ाने में पागल हो जाएगा। अगर हमें किसी महत्वपूर्ण फुटबॉल मैच में निर्णायक मैदानी गोल दागने के लिए कहा जाए तो हम में से बहुत से लोगों के होश उड़ जाएँगे। जब विद्यार्थी किसी विषय को सिर्फ़ मजबूरी में पढ़ता है तो उसे बहुत तनाव होता है, परंतु अपना मनपसंद विषय पढ़ते समय उसे तनाव होने की संभावना कम होगी। मैंने हाल ही में उन कामों की सूची बनाई, जो मेरे लिए सबसे तनाव भरे होंगे। अगर आप भी ऐसी सूची बना लें तो शायद आपको भी लाभ पहुँचे। यह रही मेरी सूची। पहला, न्यूयॉर्क में टैक्सी चलाना। दूसरा, पुलिस वाले के रूप में काम करना। तीसरा, इनकम टैक्स रिटर्न तैयार करना। चौथा, तलाक के मामलों का वकील होना। पांचवा, ड्राफ्ट्समैन के रूप में काम करना। सबक, जिस काम में आपको सचमुच आनंद आता है, वह काम करना सुख, सफलता और समृद्धि की कुंजी है। जिस नौकरी को आप पसंद नहीं करते हो, उसे करके अच्छे जीवन की संभावना को कमज़ोर मत बनाइए। मैनेजमेंट के सेमिनारों में कई सालों तक मैंने प्रतियोगियों को दो संख्याएँ लिखने को कहा। पिछले साल उन्होंने बीमारी की वजह से कितने दिन छुट्टी ली और उनके अधीनस्थ औसत कर्मचारियों ने बीमारी की वजह से कितने दिन छुट्टी ली। उत्तर हैरान करने वाले थे। औसत मैनेजर लगभग दो दिन बीमार रहा, जबकि औसत कर्मचारी अट्ठारह दिन बीमार रहा था, यानी कि मैनेजर की तुलना में नौ गुना अधिक। क्यों? मुख्य स्पष्टीकरण यह है कि मैनेजर कर्मचारियों की तुलना में अपने काम से अधिक संतुष्ट रहते हैं। जो लोग अपनी नौकरी से खुश नहीं रहते, उनके हर अवसर पर बीमार पड़ने की संभावना अधिक होती है, जब तक कि बीमारी की छुट्टियों की संख्या यूनियन के समझौते या कंपनी द्वारा निर्धारित छुट्टियों से ज़्यादा न हो जाए। यही नहीं, जो कर्मचारी अपने काम को पसंद नहीं करते, वे पहला, कंपनी का माल ज़्यादा चुराते हैं, दूसरा, ज़्यादातर झगड़े और नोकझोंक का कारण बनते हैं, तीसरा, अफवाह फैलाते हैं, जिससे कामकाज में रुकावट आती है, और चौथा, कम उत्पादकता का मूल कारण होते हैं। मद्यपान का असली कारण क्या है? मेरा एक मित्र, जो एक प्रसिद्ध अल्कोहल रिहेबिलिटेशन सेंटर चलाता है, सेंटर का आंशिक मालिक और मैनेजिंग डायरेक्टर है। उसकी सेवाओं की बहुत ज़रूरत है। 20 वर्ष की अधिक आयु की जनसंख्या के कम से कम 10 प्रतिशत हिस्से को अल्कोहलिक माना जाता है। और अल्कोहलिज्म की लागत दुर्घटनाएँ, काम से अनुपस्थिति, काम में गलतियाँ, गलत निर्णय और टूटे घर हमारे राष्ट्रीय रक्षा के खर्च से कम से कम दुगनी होती है। मैंने अपने मित्र से शराब के आदी होने के असली कारण पूछे। वह धीमे से हंसा और बोला, इंसान शराब का आदी तब होता है जब वह बहुत ज़्यादा शराब पीने लगता है। परंतु गंभीरता से कहा जाए तो ज़्यादा शराब पीना समस्या नहीं है। यह तो समस्या का सिर्फ़ एक लक्षण है।
उसने स्पष्ट किया, हमारे सेंटर में हम सावधानी से रिकॉर्ड रखते हैं और पूरे मनोवैज्ञानिक परीक्षण करते हैं। हमने पाया है कि हम जिन लोगों का उपचार करते हैं, उनमें से सत्तर प्रतिशत लोग मूलतः अपनी नौकरी से असंतुष्ट होते हैं। असंतोषजनक नौकरी के दर्द को भुलाने के लिए वे शराब पीते हैं। फिर अल्कोहल रिहेबिलिटी सेंटर के डायरेक्टर ने एक ऐसी बात कही जो हम सभी के लिए महत्वपूर्ण है। पिछले पंद्रह वर्षों में हमने 114 पादरियों की शराब की लत का इलाज किया। हमारे विश्लेषण के अनुसार दस में से सात को धार्मिक उपदेशक का काम करने में आनंद नहीं आता। उनमें से अधिकांश धार्मिक उपदेशक इसलिए बने क्योंकि उन्हें लगा कि उनका परिवार ऐसा करने के लिए उन पर दबाव डाल रहा है। हमने पाया है कि सिर्फ़ शराब ही नहीं, बल्कि मादक द्रव्यों की अधिकांश समस्याओं के पीछे का मूल कारण काम की असंतुष्टि ही है। इसलिए हमारी चिकित्सा के हिस्से के रूप में हम अपने मरीजों के रोज़गार संबंधी मार्गदर्शन देने पर बहुत ज़ोर देते हैं, ताकि वे ऐसा काम खोज सकें जिसमें उन्हें आनंद आए। आपके मरीजों के ठीक होने की दर क्या है? मैंने पूछा। मुझे लगता है कि जो लोग इलाज करवाते होंगे, उनमें से ज़्यादातर देर सवेर दोबारा पीना शुरू कर देते होंगे। आप ठीक कह रहे हैं, परंतु हमने यह भी पाया है कि जो लोग हमारे करियर परामर्श के सुझाव को मान लेते हैं, उनके ठीक होने की दर बहुत अधिक होती है, बजाय उन लोगों के जो अपने काम को नापसंद करने के बावजूद उसे करते रहते हैं। त्याग करने में आनंद लीजिए। त्याग सफलता में निवेश है। एपी गथी ने एक बार लिखा था, बिना जोखिम के लाभ कमाना, बिना खतरे के अनुभव पाना और बिना काम किए पुरस्कार पाना लगभग उतना ही असंभव है जितना कि बिना पैदा हुए ज़िंदा रहना। इस प्रेरणादायी कथन में हमें सफल जीवन की एक अनिवार्य शर्त मिलती है। संक्षेप में, बिना त्याग के सफलता नहीं मिलती। परंतु क्या त्याग करना बुरा है? हमारी भाषा के कई शब्दों की तरह त्याग शब्द को भी गलत समझा जाता है। अधिकांश लोगों के लिए त्याग का मतलब होता है समय या पैसा देना, मुश्किलें झेलना या कोई अप्रिय काम करना। हालाँकि यह सच है कि त्याग के यह सब अर्थ हो सकते हैं, परंतु यह परिभाषा का सिर्फ़ आधा हिस्सा है। इस परिभाषा का दूसरा हिस्सा भी है, जिसे हमेशा लगभग नज़रअंदाज कर दिया जाता है। त्याग किसी अधिक मूल्यवान वस्तु को प्राप्त करने के लिए भी किया जा सकता है। इसलिए त्याग की पूरी परिभाषा है कि किसी मूल्यवान वस्तु, धन, समय या ऊर्जा को देना ताकि बदले में अधिक मूल्यवान वस्तु, अधिक धन, अधिक ऊँचा जीवन स्तर, बच्चों की बेहतर शिक्षा या अन्य मूल्यवान वस्तुएँ प्राप्त हों। या बहुत आसान शब्दों में कहें तो त्याग का अर्थ है बाद में बहुत कुछ हासिल करने के लिए अभी थोड़ा देना।
इस तरह से देखा जाए तो त्याग का अर्थ है निवेश। हम आज कुछ देते हैं ताकि हमें कल कोई चीज़ अधिक मात्रा में मिले। मैं आपको अपने एक परिचित एग्जीक्यूटिव का उदाहरण दूँ। डब्ल्यू जेरोम ने अपनी पत्नी, चार बच्चों और खुद के लाभ के लिए त्याग किया। मैं जेरोम को 25 साल से जानता हूँ। उस समय वह एक प्रसिद्ध होम प्रोडक्शन कंपनी में सेल्स मैनेजर था। कंपनी में उसकी सफलता उल्लेखनीय थी। उसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनने के एक महीने बाद मैंने उसके साथ लंच किया। मैंने जेरोम से पूछा कि उसने, उसकी पत्नी और उसके परिवार ने जो त्याग किए थे, उनकी एवज में यह पुरस्कार पाना क्या लाभ का सौदा था? वह सबसे बड़ा पुरस्कार जो उसने हासिल किया था। जेरोम ने एक पल सोचा और फिर उसने एक गहरी बात कही। कंपनी में अपना करियर शुरू करते समय मैं इस पुरानी कहावत की बुद्धिमत्ता को समझ गया था कि शिकार करने के बजाय पीछा करने में अधिक आनंद आता है। मैंने इसका यह मतलब निकाला कि चोटी पर पहुँचने में जितना आनंद आएगा, कम से कम उतना आनंद तो मुझे चोटी तक पहुँचने की कोशिश में आना चाहिए। देखिए, जीरोम ने आगे कहा, जीवन एक यात्रा है और हम सभी के लिए मौत आखिरी मंजिल है। मुझे लगता है कि सब इस बात पर सहमत होंगे कि रोमांचक जीवन जीना तीस या चालीस साल तक बोरियत की मुर्दा ज़िंदगी जीने से कहीं अधिक आनंददायक है। इसलिए मेरी पत्नी मैरी और मैंने शुरू में ही यह तय कर लिया था कि मैं इस कंपनी के शिखर पर पहुंचूँगा और मुझे यह कहने में कोई संकोच नहीं है कि शुरुआत से ही मैं शिखर पर पहुँचना चाहता था। एक महान रोमांचक अभियान। पिछले 25 सालों में आपने कितनी बार शहर बदले? मैंने पूछा। जीरोम का जवाब था, सात। इसका मतलब था सात घर बेचना, सात घर खरीदना, चार बच्चों को सात अलग अलग जगह के स्कूल सिस्टम में डालना और सात अलग अलग समुदायों के साथ तालमेल बैठाना। मैंने बीच में कहा, अधिकांश लोग कहेंगे कि यह करियर के लिए बहुत ज़्यादा त्याग था। जेरोम ने स्पष्ट किया, मैंने और मैरी ने हर तबादले को रोमांच की तरह देखा। हमने अपने बच्चों को सिखाया कि वे हर तबादले को नए दोस्त बनाने, देश को ज़्यादा अच्छी तरह से देखने अलग अलग रीति रिवाजों, मौसमों और लोगों के तौर तरीकों को जानने के अवसर की तरह देखें। निश्चित रूप से बच्चे अपने दोस्तों को कुछ समय तक याद रखते थे, परंतु छोटी उम्र में लोग खुद को जल्दी ही नए माहौल में ढाल लेते हैं और मुझे कई दूसरी तरह की कीमतें भी चुकानी पड़ी। मुझे इस प्रक्रिया में अलग अलग मैनेजरों के साथ तालमेल बैठाना पड़ा। उनमें से कुछ बहुत अच्छे थे, कुछ अच्छे नहीं थे। कई बार मेरे अधीनस्थ सही तरह के नहीं थे। दो बार तो मेरे सहयोगियों ने मेरी गलत छवि बनाकर मेरे करियर की प्रगति में बाधा डालने की कोशिश की, परंतु मैंने इन अनुभवों का स्वागत किया। उनसे मैं अधिक मज़बूत हुआ।
जेरोम ने जो किया, वह दरअसल यह था। त्याग करना अक्सर एक मानसिक अवस्था होती है। ज़्यादातर लोग यह मानते हैं कि तबादला होने का अर्थ त्याग करना है। परंतु जेरोम और मैरी ने तबादलों को रोमांच की तरह लिया। अगर त्याग करने से पुरस्कार मिलता है तो लोग इससे बचने के लिए दूर क्यों भागते हैं? लोग भविष्य में और अधिक संतुष्टि हासिल करने के लिए आज के आनंद को क्यों नहीं छोड़ना चाहते? शायद ऐसा उस नज़रिए की वजह से है जो युद्ध के दौरान सैनिकों में लोकप्रिय था। खाओ, पियो और मौज करो, क्योंकि कल तुम मर सकते हो। या शायद यह है, अभी की पीढ़ी की बची हुई निशानी है जो चाहती है कि उसकी मांगे तत्काल पूरी हो। ठीक उसी तरह जैसे कोई बच्चा तत्काल संतुष्टि चाहता है, जो भी अधिकतम सफलता हासिल करना चाहते हैं, उसे बाद में मिलने वाले पुरस्कारों के लिए वर्तमान में त्याग करने या निवेश करने का इच्छुक होना चाहिए। इस बिंदु के पक्ष में आप आगे दी गई बातों पर विचार करें। पहला, पैंसठ साल की उम्र तक पहुँचने वाले ज़्यादातर लोगों की बचत, निवेश या अन्य जायदाद कम होती है और यह तब होता है जब वे दुनिया के सबसे अमीर समाज में 45 वर्ष का वयस्क जीवन बिता चुके हैं। अगर गरीबी और गरीबी के निकट रह रहे इन लोगों में अपने कमाए धन का सिर्फ़ 10 प्रतिशत ही सैकड़ों सुरक्षित निवेशों में से किसी एक में निवेश किया होता तो उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी होती और सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था धीरे धीरे पूरी तरह खत्म हो सकती थी। दूसरा, कई युवा महसूस करते हैं कि उन्हें सप्ताह में सिर्फ़ 35 से 40 घंटे तक ही काम करना चाहिए। इससे अधिक काम करने के लिए कहा जाना उन्हें इतना बड़ा त्याग लगता है कि वे दूसरी नौकरी खोजने लगते हैं। तीसरा, लाखों लोग ऐसी नौकरियाँ कर रहे हैं जिनमें रोबोट और कंप्यूटर तेज़ी से उनकी जगह ले रहे हैं। ये लोग सोचते हैं कि अधिक मांग वाले क्षेत्र में संबंधित नई योग्यताएँ सीखना बहुत बड़ा त्याग है। चौथा, अपनी कमाई का एक हिस्सा निवेश करने के बजाय करोड़ों लोग प्रलोभन के सामने हार मान लेते हैं और अभी नगद नहीं 48 महीनों की आसान किस्तों में जैसी योजना पर चीज़ें खरीद लेते हैं। पांचवा, और लाखों विद्यार्थी किसी विषय को सचमुच सीखने के लिए त्याग करना पसंद नहीं करते, पास होने के लिए पढ़ने की बजाय वे बाकी सभी संभव तरीकों पर विचार करते हैं। सकारात्मक पहलू से सोचा जाए तो हर उम्र में कुछ लोग इतने समझदार होते हैं कि वे त्याग करने के इच्छुक रहते हैं।
समाज में डॉक्टरों का बहुत सम्मान होता है, क्योंकि डॉक्टर बनने के लिए बहुत अधिक त्याग करना पड़ता है। डॉक्टर बनने के लिए प्री मेडिकल कॉलेज में बहुत अच्छे नंबर लाना पड़ते हैं और फिर मेडिकल कॉलेज की तेल निकालने वाली पढ़ाई करना पड़ती है। फिर असली त्याग आता है रेजिडेंट या प्रशिक्षु के रूप में किसी अस्पताल में अनुभव हासिल करने के लिए काम करना। कम तनख्वाह पर प्रशिक्षु एक सप्ताह में सौ या इससे अधिक घंटे काम करता है। बिना आराम या नींद के लगातार 36 घंटे गुजारता है और एक महीने में सिर्फ़ उसे एक दिन छुट्टी मिलती है। डॉक्टरों को प्रशिक्षित करने वाले विशेषज्ञ कहते हैं कि काम की यह असाधारण दिनचर्या आवश्यक है, ताकि नए डॉक्टरों में उस अनुशासन और ज़िम्मेदारी का एहसास विकसित हो सके, जिसकी उनसे अपेक्षा की जाती है। डॉक्टर लाइन में बूट कैंप में सेवा करना कठिन है, परंतु जो डॉक्टर अपने प्रशिक्षण काल में पास हो जाते हैं, उन्हें अपनी उपलब्धि पर बहुत गर्व होता है। मेरे एक युवा डॉक्टर मित्र जॉन वाई एक उदाहरण है। मैं उन्हें तब से जानता हूँ जब उन्होंने दस साल पहले प्री मेडिकल किया था। हाल ही में उन्होंने मुझे बताया, जब से मैंने मेडिकल कॉलेज में पढ़ना शुरू किया है, तब से मैं सप्ताह में सात दिन, हर दिन बारह से सोलह घंटे तक काम करता हूँ। त्याग करने में मुझे दिक्कत नहीं होती। जल्दी मैं डॉक्टरों की प्रैक्टिस करने लगूँगा और अधिकांश लोगों के हिसाब से मेरी आमदनी अच्छी खासी होगी। इसके बाद बरसों से नौ से पाँच बजे तक काम करने वाले मेरे पुराने दोस्त मुझसे जलेंगे, क्योंकि मेरी जीवन शैली उनसे बेहतर हो जाएगी। जॉन की बातें सुनकर मैं उन परिचित युवकों के बारे में सोचने लगा, जो कल बेहतर परिणाम पाने के लिए आज त्याग कर रहे हैं। डब्ल्यू पीट कंप्यूटर सर्विसमैन के रूप में काम करता है। उसका पेजर हर सप्ताह एक सौ अड़सठ घंटे उसके पास रहता है। वह सेवा के कॉल्स पर खुशी खुशी जाता है, क्योंकि यह मेरा काम है। मैं इसमें अच्छा हूँ और मेरी कंपनी ग्राहकों को संतुष्ट रखने में विश्वास रखती है। मैं एक बत्तीस वर्षीय महिला को भी जानता हूँ। वह सेक्रेटरी के रूप में फुल टाइम काम करती है और वेटर के रूप में पार्ट टाइम, सिर्फ़ इसलिए ताकि वह अपनी छोटी बहन की मदद कर सके, जो किडनी की लाइलाज बीमारी से पीड़ित है। उसके इलाज में बहुत खर्च होता है। त्याग एक निवेश है और इसका अर्थ सिर्फ़ पैसा ही नहीं होता, इसका अर्थ उससे बहुत आगे होता है। त्याग का अर्थ होता है इस दुनिया में खुशी खोजने में दूसरों की मदद करना, ताकि उनको गहरी संतुष्टि प्राप्त हो।
आपको एपी गथी का वह वाक्य याद है जो मैंने पहले बताया है। बिना जोखिम के लाभ कमाना, बिना खतरे के अनुभव पाना और बिना काम किए पुरस्कार पाना लगभग उतना ही असंभव है जितना कि बिना पैदा हुए ज़िंदा रहना। मैं आपके सामने एक पुरानी कहानी फिर से दोहरा दूँ। एक बहुत अमीर राजा संक्षेप में यह जानना चाहता था कि सफल होने के लिए क्या जानना ज़रूरी है। उसने अपने राज्य के सबसे समझदार लोगों से यह रहस्य खोजने को कहा। मैं आप लोगों को जवाब खोज कर लाने के लिए दस साल का समय देता हूँ। दस साल बाद समझदार लोग लौटे और उन्होंने राजा की टेबल पर चौबीस पुस्तकें रख दी। यह रहस्य बहुत जटिल दिख रहा है, राजा ने कहा। संक्षिप्त जवाब खोजने के लिए आप दस साल और मेहनत करें। दस साल बाद विद्वान दोबारा लौटे। इस बार उन्होंने राजा की मेज पर सिर्फ़ एक पुस्तक रखी। राजा ने कहा, यह अब भी थोड़ा जटिल लग रहा है। मैं आपको दस साल और देता हूँ ताकि आप सफलता का संक्षिप्त सिद्धांत पता कर सकें। दस साल और गुजर गए। समझदार लोग अब अधिक बूढ़े और थके थे। इस बार उन्होंने राजा की मेज पर सिर्फ़ एक कागज़ रख दिया। इस पर लिखा था, दुनिया में कोई चीज़ मुफ़्त में नहीं मिलती। राजा ने बहुत खुश होकर समझदार लोगों को बधाई देते हुए कहा, आखिरकार आपने सफलता का सिद्धांत खोज ही लिया। दुनिया में कोई चीज़ मुफ़्त में नहीं मिलती। सिर्फ़ त्याग के द्वारा मुझे दोस्त, सुख, उपलब्धि, धन, तरक्की, पुरस्कार, प्रेम, अन्य मूल्यवान वस्तुएँ मिली हैं। त्याग करने का आनंद उठाइए। त्याग सफलता की ओर ले जाता है। अधिक सफलता चाहिए, अधिक त्याग की आदत डालिए। कई लोग मानते हैं कि प्रोफेशनल खिलाड़ियों को बहुत अधिक पैसा मिलता है, खासकर फुटबॉल खिलाड़ियों को। परंतु अगर त्याग के बारे में विचार किया जाए तो शायद उन्हें कम पैसा मिलता है। प्रोफेशनल बनने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत, अभ्यास और त्याग की आवश्यकता होती है। हाई स्कूल के बारह हज़ार खिलाड़ियों में से एक फुटबॉल खिलाड़ी के नाम पर विचार किया जाता है। जब खिलाड़ी को कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है तो इससे भी बड़े त्याग की ज़रूरत होती है। अभ्यास बहुत ज़्यादा त्याग माँगता है। टीवी पर तो आप जो एक पास देखते हैं, वह पास देने के लिए क्वार्टर बैक ने सौ पास देने का अभ्यास किया होगा। किसी मैच में कोई तकनीक आजमाने से पहले उसे पचास बार अभ्यास किया गया होगा। कई अन्य त्याग भी शामिल है, जैसे अपने परिवार से दूर रहना, कष्टकारी यात्राएँ, चोटें, और जब प्रदर्शन आशा के अनुरूप न हो तो अह को चोट पहुँचना और दर्शकों की गालियाँ। बहुत से त्याग करने के बाद ही खिलाड़ी प्रोफेशनल बनते हैं।
सफल लोगों के बेहतरीन प्रदर्शन बहुत आसान दिखते हैं। जिस वक्ता के भाषण पर ज़बरदस्त तालियाँ बजाई जाती है, जिस कलाकार की पेंटिंग ऊँचे दाम पर बिकती है, जो एग्जीक्यूटिव शिखर पर पहुँच जाता है, जो सेल्समैन राष्ट्रीय पुरस्कार जीतता है, वे सब बिना स्पष्ट प्रयास के सफलता हासिल करते दिखते हैं। परंतु सफल लोगों के साथ पर्दे के पीछे जाइए और आप पाएँगे कि उन्होंने बहुत अधिक तैयारी की थी। जो पियानो वादक श्रोताओं को मंत्रमुग्ध कर देता है, उसने हर घंटे के प्रदर्शन के लिए दस घंटे या इससे अधिक अभ्यास किया होगा। महान फुटबॉल खिलाड़ी अपने खेले जाने वाले हर मिनट का बीस गुना समय अभ्यास में लगाते हैं। शीर्षस्थ लोगों के काम सहज लगते हैं और संगीत के कार्यक्रमों में कई श्रोताओं को यह लगता है कि वाद्य यंत्र बजाना बहुत आसान है या वादकों में मधुर सुर निकालने की स्वाभाविक प्रतिभा है। देखने वाले यह नहीं जान पाते कि शीर्षस्थ लोगों को हर दिन अपनी योग्यताओं को विकसित करने में कितना समय देना पड़ता है या कितनी मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप किसी डॉक्टर, संगीतकार या वक्ता को सहजता से काम करते देखें तो दरअसल आप एक ऐसे व्यक्ति को देख रहे हैं जिसने सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए बहुत से त्याग किए हैं। एक पुरानी कहावत बताती है कि प्रोफेशनल्स लोग अधिक धन क्यों कमाते हैं। एक कंपनी में एक मशीन थी जो खराब हो गई। कर्मचारियों ने अपनी तरफ़ से इसे ठीक करने की पूरी कोशिश की। आखिरकार मैनेजर ने एक सलाहकार को बुलवाया। विशेषज्ञ ने मशीन को कुछ मिनट तक देखा, अपनी किट में से एक रबड़ का हथौड़ा निकाला, मशीन में एक खास जगह पर धीमे से हथौड़ा मारा और लो, मशीन अच्छी तरह से चल गई। जल्दी मैनेजर को 300 डॉलर का बिल मिला। मैनेजर हैरान था। सलाहकार ने मशीन पर सिर्फ़ एक हथौड़ा मारा था, इसलिए उसने सलाहकार से अपना बिल वस्तुवार देने को कहा। सलाहकार ने यह बिल भेजा। मशीन पर हथौड़ा मारना एक डॉलर। यह जानना कि हथौड़ा कहाँ मारा जाए, दो सौ निन्यानवे डॉलर, कुल तीन सौ डॉलर। कोई किस तरह प्रोफेशनल बनता है? सिर्फ़ अभ्यास अभ्यास और अधिक अभ्यास से। और किसी व्यक्ति को कब प्रोफेशनल समझा जा सकता है? कितने अभ्यास की आवश्यकता होती है? क्या कॉलेज में कुछ समय गुजारने भर से ही कोई व्यक्ति प्रोफेशनल बन जाता है? यह रहा एकमात्र अर्थपूर्ण मापदंड। व्यक्ति तब प्रोफेशनल बनता है जब उसका काम इतना आसान, इतना सहज, इतना सरल दिखने लगे कि उसे कोई भी कर सके।
वह नर्स प्रोफेशनल है, जो किसी मरीज़ की मुश्किल से मिलने वाली नस में से खून निकाल ले और उसे दर्द न हो। इसी तरह वह गोताखोर भी प्रोफेशनल है, जो साठ फुट ऊपर से कूदे और पानी बिल्कुल न उछले। और वह शिक्षक प्रोफेशनल है, जो आठ साल के बच्चों को गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत इस तरह समझाए कि वे समझ जाएँ। हर व्यवसाय में प्रोफेशनल लोगों की ज़रूरत है। ऐसे लोग जो अपने काम को कुशलता, विशेषज्ञता और निष्ठा के साथ करें। फास्ट फ़ूड रेस्तरा और दांत की सर्जरी से लेकर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग तक हर क्षेत्र में प्रोफेशनल लोगों को ही सर्वाधिक पुरस्कार मिलते हैं। क्या अनुभव किसी व्यक्ति की योग्यता का सूचक है? एक रोज़गार विशेषज्ञ ने मुझे बताया कि उसके व्यवसाय में लोगों को एक समस्या यह आती है कि लोगों और नौकरियों में तालमेल कैसे बैठाया जाए। वे कहती हैं, आजकल अधिकांश बायोडाटा विशेषज्ञों द्वारा फ़ीस लेकर तैयार किए जाते हैं। ज़्यादातर बायोडाटा जिस तरह दिखते हैं और उनमें जो लिखा जाता है, उसकी वजह से किसी व्यक्ति के वास्तविक योग्यता समझ पाना दिनों दिन मुश्किल होता जा रहा है। हम रोज़गार से जुड़े लोग इस महत्वपूर्ण बिंदु को अब अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि अनुभव और योग्यता के बीच अक्सर कोई तालमेल नहीं होता। मैंने उनसे इसे स्पष्ट करने को कहा। उन्होंने कहा, देखिए, अनुभव कई बार बहुत भ्रामक हो सकता है। उदाहरण के तौर पर, पाँच साल के अनुभव का अर्थ यह भी हो सकता है कि इस व्यक्ति ने पाँच साल तक नौकरी तो की, परंतु उसने पिछले चार साल कुछ भी नहीं सीखा। अनुभव को नौकरी के वर्षों से नापा जाता है, परंतु दरअसल इससे किसी व्यक्ति की योग्यता के बारे में जरा भी पता नहीं चलता। मेरे मित्र ने आगे कहा, ऐसा अक्सर होता है कि दो साल के अनुभव वाला व्यक्ति दस साल के अनुभव वाले व्यक्ति से अधिक मूल्यवान हो। आज ऊपर बढ़ने के लिए दरअसल महत्वपूर्ण यह है कि नौकरी करते समय आदमी ने कितना सीखा, सिर्फ़ समय की मात्रा महत्वपूर्ण नहीं है। सबक, अगर आप सर्वश्रेष्ठ आर्थिक और मनोवैज्ञानिक पुरस्कार पाना चाहते हैं तथा अभ्यास करके निष्ठा से आगे बढ़ना चाहते हैं तो यह जान लें कि यदि आप किसी नौकरी में बिना विकास के समय गुजारते हैं तो अंततः आप उस समय को बर्बाद कर रहे हैं। बिजनेसमैन भी त्याग करते हैं। अधिकांश मिलेनियर्स स्वनिर्मित हैं। अधिकांश मिलेनियर्स को दौलत विरासत में नहीं मिली। अमेरिका के 10 लाख मिलीनियर्स में से इक्यासी प्रतिशत ने अपनी दौलत अपने खुद के बिज़नेस से कमाई है और अपने खुद के बिज़नेस में सफल होने के लिए त्याग की ज़रूरत होती है। जब कोई आम आदमी किसी स्वनिर्मित मिलेनियर को देखता है तो वह जलते हुए सोचता है कि किस्मत की वजह से वह आदमी अमीर होगा।
उसका यह सोचना सही हो सकता है, बशर्ते किस्मत से उसका यह मतलब है, कुछ समय तक अच्छे घर, शानदार कारों, महँगी छुट्टियों के बिना रहना, हर सप्ताह सत्तर से लेकर सौ घंटे तक काम करना, अपनी बचत को बिज़नेस में गंवाने का जोखिम उठाना, अधिक धन उधार लेना और टीवी, पढ़ने और दोस्तों के साथ समय गुजारने जैसे आनंदों को छोड़ना। सही करियर कैसे चुने? आप शायद जीवन में जितना समय काम करने में गुजारते हैं, उतना किसी अन्य चीज़ को करने में नहीं गुजारते और आपके काम के जीवन की गुणवत्ता आपके घरेलू जीवन की गुणवत्ता को प्रभावित करती है, जो आप अपने जीवन साथी, बच्चों और मित्रों के साथ गुजारते हैं। आप अपने काम को जितना पसंद करते हैं, आप समय को भी उसी अनुपात में पसंद करते हैं। यही नहीं, आपकी सफलता, दौलत, सुख और सेहत भी बहुत हद तक आपके काम पर निर्भर करती है। सही करियर खोजने के दो मुख्य प्रश्न। पहला, क्या पुरस्कार मार्गदर्शन पर आधारित है? दूसरा, क्या आपकी योग्यता के विस्तार के साथ नौकरी का विस्तार होता है? क्या पुरस्कार प्रदर्शन पर आधारित है? किसी नौकरी को चुनते समय एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह है, क्या मेरे पुरस्कारों, तनख्वाह, बोनस, अतिरिक्त सुविधाएँ, प्रमोशन का आधार मेरा प्रदर्शन होगा? दूसरे शब्दों में, अगर आप बहुत अच्छा काम करते हैं तो क्या आपको सिर्फ़ अच्छा काम करने की तुलना में अधिक धन मिलेगा? कॉमन सेंस हमें बताता है कि तनख्वाह की सभी योजनाएँ इस बात पर आधारित होनी चाहिए कि कर्मचारी कितनी अच्छी तरह काम करता है। परंतु अक्सर ऐसा होता नहीं है। मैं आपको एक उदाहरण दे दूँ और इस बात की संभावना है कि आपने भी ऐसा कुछ देखा होगा। जिल, बॉब और फ्रेन एक सुपरमार्केट में कैशियर का काम करते हैं। उनके काम एक जैसे हैं। ग्राहकों का मुस्कुराकर अभिवादन करना, सामान की कीमत जोड़ना, पैसे लेना, सामान को थैले में डालना और खुशी खुशी धन्यवाद कहना। जिल में उत्साह और ऊर्जा भरी है तथा वह अपनी शिफ्ट में डेढ़ सौ ग्राहकों की सेवा करती है। वो हर तरह से औसत है, वह सिर्फ़ औसत प्रयास करता है और सौ ग्राहकों की सेवा करता है। फ्रेंड का नज़रिया है, मैं यहाँ सिर्फ़ इसलिए हूँ क्योंकि मुझे अपना पेट पालना है और वह सिर्फ़ पचास ग्राहकों की सेवा करता है। फिर तनख्वाह का दिन आता है। अब जरा सोचिए, किसे कितनी तनख्वाह मिलेगी? तीनों को बराबर तनख्वाह मिलती है? यह अन्यायपूर्ण लगता है, परंतु सच तो यह है कि ज़्यादातर लोगों को अपने काम के बदले में पर्याप्त पुरस्कार नहीं मिल रहे हैं। इस उदाहरण में जील ने इतना काम किया था, जितना बॉब और फ्रेन दोनों ने मिलकर किया था। कमीशन सेल्स के क्षेत्र में पुरस्कार प्रदर्शन के अनुसार मिलते हैं।
कमीशन सेल्समैन को भुगतान इस आधार पर मिलता है कि उसने कितना सामान बेचा। बिजनेसमैन को भी इस बात के लिए पुरस्कार मिलता है कि वे अपनी कंपनी के लिए आमदनी जुटाने और लागत कम करने में कितनी सक्षम है। क्या यह खोजने में समझदारी नहीं दिखती कि जब आप किसी के लिए काम करने जाएँ तो पहले यह पता लगा लें, क्या आपके अतिरिक्त प्रयास के बदले में पुरस्कार मिलेगा? दो क्षेत्रों में पुरस्कार और प्रदर्शन के बीच किसी तरह का कोई संबंध नहीं है। अगर है भी तो बहुत कम। ये क्षेत्र हैं सरकार और शिक्षा। शायद आप कुछ निष्ठावान सरकारी कर्मचारियों को जानते होंगे, जो अपने सर्वश्रेष्ठ प्रोफेशनल प्रयास करते होंगे, परंतु बदले में उन्हें अपने उन सहयोगियों जितना धन नहीं मिलता, जो लगभग कुछ नहीं करते। यही शिक्षकों के बारे में सच है। सरकार और शिक्षा दोनों ही तंत्रों में अक्सर सेवा के वर्षों के लिए पुरस्कार दिए जाते हैं, बजाय इसके कि किए गए काम की गुणवत्ता के आधार पर पुरस्कार दिया जाए। जब तक अन्य तत्व आर्थिक पुरस्कार से बहुत वजनदार न हो, तब तक बुद्धिमान व्यक्ति दूसरे क्षेत्रों में अपने करियर का विकल्प चुनना चाहेंगे। क्या यह नौकरी आपकी योग्यता का विस्तार करती है? किसी नौकरी को करने से पहले खुद से पूछें, क्या मैं आज से छह महीने या एक साल या तीन साल बाद अधिक मूल्यवान बन जाऊँगा? अगर आप अपनी वर्तमान नौकरी छोड़ने के बारे में सोच रहे हैं तो पूछें, क्या मैंने वर्तमान नौकरी में कुछ उपयोगी सीखा है? अगर पहले सवाल का जवाब नहीं है तो वह नौकरी न करें। अगर दूसरे सवाल का जवाब नहीं है तो जितनी जल्दी हो सके नई नौकरी ढूंढ लें। अपना प्रशिक्षण काल सर्वश्रेष्ठ मार्गदर्शक के साथ गुजारें। हर व्यक्ति को प्रशिक्षण केंद्र की आवश्यकता होती है, जहाँ ज्ञान, योग्यताएँ और तकनीकें हासिल की जाती हैं, ताकि वह व्यक्ति अपने मनचाहे काम को करने के लिए तैयार हो जाए। जो स्मार्ट फुटबॉल खिलाड़ी प्रोफेशनल बनना चाहते हैं, वे ऐसे कॉलेज को चुनते हैं, जिनमें से अधिकांश खिलाड़ी चुने जाते हैं। महत्वाकांक्षी डॉक्टर सबसे सम्माननीय मेडिकल कॉलेजों को चुनते हैं और कंप्यूटर के क्षेत्र में अंदर और बाहर की बात सीखने के इच्छुक लोग किसी शीर्षस्थ कंप्यूटर कंपनी में प्रशिक्षण लेते हैं। किसी नौकरी को चुनने का मूलभूत विचार शुरुआती तनख्वाह न होकर यह होना चाहिए कि क्या आप वहाँ कुछ ऐसा सीखते हैं जो ऊपर उठने में आपकी मदद करेगा या आपका अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए आपको तैयार करेगा। अधिकांश कानूनी और अकाउंटिंग पार्टनरशिप, एडवर्टाइजिंग एजेंसियों, मेडिकल प्रैक्टिस और परामर्शदाता संस्थाएँ ऐसे लोगों द्वारा शुरू की गई है जिन्होंने किसी दूसरी फर्म के लिए काम करके आवश्यक योग्यताएँ सीखी हैं। किसी नौकरी के अवसर का मूल्यांकन करते समय महत्वपूर्ण सवाल यह होता है, मैं यहाँ क्या सीख सकता हूँ जो मुझे अपने बिज़नेस या इस क्षेत्र में ऊपर की तरफ़ प्रमोशन के लिए तैयार करेगा।
कई लोग कॉलेज से निकलकर जल्दबाजी में किसी ऐसी जगह प्रशिक्षण लेने लगते हैं, जहाँ वे बहुत कम या बिल्कुल नहीं सीख पाते, जिसका प्रयोग वे केवल बढ़ने में कर सकें। कुछ नए सीखना सबसे बुरी बात होती है। कोई कोच या मार्गदर्शक ढूंढें जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिखा सके। महान अभिनेता महान निर्देशकों के अधीन काम करके अपनी योग्यताओं को निखारते हैं। बहुत कम फुटबॉल खिलाड़ी महान कोच के बिना शिखर पर पहुँच पाते हैं। बेहतरीन सेल्समैनों को मूलभूत तकनीकें बेहतरीन सेल्स मैनेजर सिखाते हैं। इस बात को याद रखें, अगर आप पहले से ही अपने बॉस से ज़्यादा जानते हैं तो आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। बूट कैंप में जाने के लिए खुशी खुशी तैयार रहें। नए लोगों को सिखाने के लिए मिलिट्री में बूट कैंप का इस्तेमाल किया जाता है। प्रशिक्षण और अनुशासन बहुत कड़ा होता है। बूट कैंप के मुख्य उद्देश्य है मूलभूत प्रशिक्षण देना और भविष्य के काम के लिए व्यक्ति का मूल्यांकन करना। परंतु एक और महत्वपूर्ण लक्ष्य यह निर्धारित करना होता है कि क्या रंगरूट झेल सकता है। कुछ लोग नहीं झेल सकते और उन्हें मुक्त कर दिया जाता है। सिविलियंस के लिए भी बूट कैंप होते हैं। मैं इस समय साउथ वेस्टर्न कंपनी के बारे में सोच रहा हूँ। नेशविले की वह कंपनी जो बाइबल साहित्य बेचने के लिए गर्मियों में कॉलेज के युवा विद्यार्थियों को नियुक्त करती है। नेशविले में कुछ दिनों के गहन प्रशिक्षण के बाद उन्हें सामान बेचने के लिए देश भर में भेजा जाता है और यह कड़ी मेहनत का काम होता है। वे सुबह जल्दी शुरू करते हैं और देर रात तक ग्राहकों को सीधे सामान बेचने का काम करते हैं। युवा सेल्स मैनेजर कमीशन पर काम करते हैं और ऑर्डर मांगते समय वे जितनी बार हाँ सुनते हैं, उससे कई गुना बार ना सुनते हैं, परंतु वे प्रभावी सेलिंग की मूलभूत बातें सीख जाते हैं। ठीक उसी तरह, जिस तरह बूट कैंप में नौ सैनिक यह सीखता है कि युद्ध में कैसे बचा जाए। मैं बहुत से साउथ वेस्टर्न प्रशिक्षुओं से मिला हूँ और लगभग हमेशा वे बिज़नेस में बहुत सफल हुए हैं। साउथ वेस्टर्न प्रतिनिधियों के रूप में उनकी गर्मियाँ उनके जीवन का चरम बिंदु होती है। वे सीखते हैं कि किस तरह बचा जाए और सफल हुआ जाए। सामान बहुत अच्छा होता है और लीडरशिप उत्कृष्ट होती है। फिर भी सफलता व्यक्ति पर निर्भर करती है। व्यक्ति को इसे अपने दम पर हासिल करना होता है। संक्षेप में, नंबर एक, करियर की गुलामी की जंजीरों को तोड़कर फेंक दीजिए। पहला, अगर आप नौकरी बदलना चाहते हैं तो आपकी वर्तमान उम्र सही है। दूसरा, वर्तमान की तनख्वाह से अधिक महत्वपूर्ण भविष्य की तनख्वाह है। तीसरा, आपके सबसे करीबी लोग चाहते हैं कि आप अपनी नौकरी में खुश रहें। चौथा, हर क्षेत्र ऐसे लोगों के लिए पूरी तरह खुला है जो अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हैं।
नंबर दो, बेहतर स्वास्थ्य चाहते हैं, अपने काम का आनंद लीजिए। नंबर तीन, अपने काम से प्रेम करें और तनाव व अन्य बीमारियों को हरा दें। नंबर चार, त्याग सफलता के लिए किया गया निवेश है, त्याग करने से पुरस्कार मिलते हैं। नंबर पाँच, नौकरी चुनते समय यह सुनिश्चित कर लें कि तनख्वाह और पुरस्कार प्रदर्शन के आधार पर मिलते हों। नंबर छः, ऐसी नौकरी चुनें जो आगे बढ़ने और आपकी योग्यताओं को अधिकतम करने में आपकी मदद करती हो। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय तीन की तरफ़, जो है बड़ी सोच का बड़ा जादू। दोस्तों, उम्मीद है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो मेरे इस चैनल लिस्ट थर्टीन को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपके पास जैसे ही वीडियो अपलोड हो तुरंत पहुँच जाए। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू, अध्याय तीन, बड़ी सोच का बड़ा जादू। जब मैं कॉलेज में था तो मैंने फैसला किया कि मैं एक साल तक हर वीकेंड पर एक अलग चर्च में जाऊँगा। मैंने संकल्प कर लिया था कि मैं अधिक से अधिक आस्थाओं, विश्वासों और अवधारणाओं के संपर्क में आऊँगा। मुझे आशा थी कि मैं वह खोज लूँगा जो हम सब खोजना चाहते हैं, काम आने वाली सफलता की एक प्रैक्टिकल फिलोसफी। एक रविवार मैं एक पूर्व निश्चित चर्च की तरफ़ जा रहा था। रास्ते में मैं एक और चर्च के पास से गुजरा। लॉन में बुलेटिन बोर्ड लगा था, जिस पर प्रवचन का शीर्षक लिखा था। शीर्षक इतना रोचक था कि मैंने यहीं रुकने का फैसला किया। प्रवचन का शीर्षक सचमुच आकर्षक था, सबसे बड़ा प्रलोभन। मैं युवा था और प्रलोभनों के बारे में पहले से ही बहुत कुछ जानता था। प्रवचन की शुरुआत में पादरी ने स्पष्ट किया कि सबसे बड़ा प्रलोभन वासना नहीं है, लोभ भी नहीं है, चोरी भी नहीं है और झूठ भी नहीं है। उन्होंने जन समुदाय को बताया कि सबसे बड़ा प्रलोभन है छोटी मानसिकता वाले ईर्ष्यालु और नकारात्मक लोगों के घटिया जीवन मूल्यों के सिस्टम को स्वीकार कर लेना। पादरी ने इस पर ज़ोर दिया कि अगर हम इस प्रलोभन को जीत लें तो बाकी प्रलोभनों से निपटना तुलनात्मक रूप से आसान हो जाएगा। उन्होंने बार बार इस बात पर ज़ोर दिया, अपने जीवन को सही फोकस में करें, इस बात पर ध्यान एकाग्र करें कि बाकी चीज़ों की तुलना में सचमुच बड़ा क्या है। आपका परिवार, आपका करियर, आपका धन और आपके लक्ष्य है। कई दशक बीत चुके हैं, परंतु मुझे आज भी वह प्रवचन याद है, जैसे मैंने उसे आज सुबह ही सुना हो। मुझे इसमें जो महान संदेश मिला, उसे मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ। पादरी ने समझदारी की जो बात मुझे बताई थी, उससे आपको भी सफलता, दौलत और सुख की यात्रा में मदद मिलेगी।
एक अच्छे केक में क्या खास बात होती है? ज़ाहिर है आइसिंग, अतिरिक्त मीठी आइसिंग, जो केक बन जाने के बाद उस पर लगाई जाती है। कुछ बेकरियों का केक का बिज़नेस अच्छा चल रहा है और वे ग्राहक की पसंद के हिसाब से उन्हें सजाती हैं। कुछ महीने पहले की बात है, मेरी पोती सारा बीमार थी। मैंने उसके लिए एक केक खरीदा और बेकरी में बैठी महिला से उस पर लिखवा दिया, सारा, मैं खुश हूँ कि तुम ठीक हो रही हो। वह केक एक टन दवा के बराबर था और जब सारा ने अपने लिए व्यक्तिगत रूप से सजाया गया केक देखा तो उसकी आँखों में चमक आ गई और आवाज़ की चहक से उसके दादाजी में भी नया जोश आ गया। केक पर आइसिंग लगाना सफलतापूर्वक धन कमाने का सिद्धांत है। दो साल पहले बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी। पाइप जमने की वजह से पानी नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने प्लम्बरों को फ़ोन करना शुरू किया। पहले पाँच प्लम्बरों ने साफ़ मना करते हुए कहा, हम जितना काम कर सकते हैं, हमारे पास उससे बहुत ज़्यादा काम है। हम आपके पास शायद 48 घंटे या इससे अधिक समय तक नहीं आ सकते। आखिरकार छठवें प्लम्बर ने कहा, देखिए, मैं लगातार 40 घंटे से काम कर रहा हूँ, पर मैं जानता हूँ कि आप कहाँ रहते हैं और मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। अगर आप बत्तियाँ जली रहने दें और मुझे बता दें कि चाबी कहाँ रखी है तो मैं रात को एक से दो बजे के बीच वहाँ पर आ जाऊँगा। जब प्लम्बर रात को दो बजे के कुछ समय बाद आया तो मैं काम कर रहा था। कुछ ही समय में पानी आने लगा और प्लम्बर चला गया। परंतु घटना यहीं पर खत्म नहीं हुई। चार दिन बाद जब ठंड कम हो गई तो मेरे पास प्लम्बर का फ़ोन आया। मैं सिर्फ़ यह पता करना चाहता हूँ कि पाइप ठीक तरह से काम कर रहे हैं और उनमें से पानी तो लीक नहीं हो रहा है। मैंने उसे बताया कि हर चीज़ ठीक तरह से काम कर रही थी। फिर उसने कहा, मुझे आपकी सेवा करके खुशी हुई। मिस्टर स्वार्ट, मेरा एयर कंडीशनिंग का बिज़नेस भी है। अगर आपको गर्मियों में सेवा की आवश्यकता हो तो सिर्फ़ मुझे फ़ोन कर दें और मैं सीधे आपके पास आ जाऊँगा। और किस्मत का खेल देखिए, सचमुच मेरा एयर कंडीशनिंग सिस्टम जून में खराब हो गया और ज़ाहिर था उसे सुधारने का काम उसी प्लम्बर को मिला जिसने जमे हुए पाइप को ठीक करने का समय निकाला था। क्यों? क्योंकि उसने ठंडे मौसम में पाइप ठीक करने के बाद मुझे फ़ोन किया था। सब कुछ ठीक तो है? प्लम्बर ने केक पर आइसिंग लगाई और इस वजह से उसे अधिक बिज़नेस मिला। कुछ समय पहले की बात है। मेरे 25 साल पुराने डेंटिस्ट ने मुझे बताया कि वह रिटायर हो रहा है। उसने अपनी प्रैक्टिस एक युवा दंत चिकित्सक को बेच दी थी, जिसने हाल ही में डेंटल कॉलेज से परीक्षा पास की थी। मेरे पुराने डेंटिस्ट ने मुझे आश्वस्त किया कि वह युवक बहुत योग्य था, इसलिए अगर उसे भविष्य में दांतों की तकलीफ़ हो तो मैं उसी से परामर्श लूँ।
कुछ समय बाद मेरे दांत में तकलीफ़ हुई और मैंने नए डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लिया। सच कहूँ तो मैं बहुत घबरा रहा था, परंतु मैंने पाया कि युवा डॉक्टर प्रोफेशनल था और उसमें बहुत आत्मविश्वास भी था। अगले दिन शनिवार को मेरे फ़ोन की घंटी बजी। मैं बिल विल्सन बोल रहा हूँ, आपके दांतों का डॉक्टर। मैंने सिर्फ़ यह जानने के लिए फ़ोन किया है कि आपके दांत ठीक तो हैं। फिर उसने मुझे दो एक सुझाव दिए और मुझे बताया कि मेरी सेवा करके उसे कितनी खुशी हुई है। कल्पना कीजिए, दांतों का डॉक्टर फ़ोन करके आपसे पूछ रहा है कि सब कुछ ठीक तो है। यह फ़ोन कॉल केक पर लगाई गई आइसिंग थी, जिसने यह साबित किया मेरे ठीक होने में दांतों के डॉक्टर को कितनी रुचि थी। तीन मिनट की उस फ़ोन कॉल ने इस बात को सुनिश्चित कर दिया कि मैं बरसों तक उसी नए दंत चिकित्सक के पास जाता रहूँगा। और इसके बाद जब भी कोई मुझसे पूछता था, क्या आप किसी अच्छे दंत चिकित्सक को जानते हैं? तो तत्काल मेरे दिमाग में उसी दंत चिकित्सक का नाम आ जाता था। वह एक फ़ोन कॉल उस दंत चिकित्सक को कई वर्षों में हज़ारों डॉलर की आमदनी प्रदान करेगा। कोई किस तरह सफल डेंटल प्रैक्टिस बनाता है, केक पर कुछ आइसिंग लगाएँ, सिर्फ़ एक काम करें, आशा से अधिक सेवा करें। सेवा को पहले रखें और पैसा अपने आप आ जाएगा। यह सफलता का बहुत ही सटीक नियम है, जितना कि गुरुत्वाकर्षण भौतिकी का। मेरी एक मित्र है जो रहवासी रियल एस्टेट बेचती है। हर बिक्री के बाद वे सद्भावनावश ग्राहक को फ़ोन करती है। उनका यह काम केक पर लगी आइसिंग की तरह है। वे कहती हैं, रियल एस्टेट बिज़नेस में ऐसा आमतौर पर नहीं किया जाता। ज़्यादातर एजेंट डरते हैं कि ग्राहक शिकायत करेगा। अक्सर लोगों को छोटी मोटी समस्याएँ होती है और मैं उन्हें सुलझा देती हूँ। मेरी प्रतिष्ठा के लिए और कोई चीज़ इतनी अच्छी नहीं होती जितनी की बिक्री के बाद की गई सेवा। जब लोग शिकायत करते हैं तो एक तरह से मुझे खुशी होती है। लोग जल्दी ही उस एजेंट को भूल जाते हैं जो सिर्फ़ मकान बेचता है, पर वे उस एजेंट को याद रखते हैं जो बिक्री के बाद उनकी सेवा करता है। और आपको यह जानकर आश्चर्य होगा। उन्होंने आगे कहा कि जिन लोगों को मैंने मकान बेचा था, वे अक्सर कुछ साल बाद मुझसे दोबारा संपर्क करते हैं और बताते हैं कि उनका ट्रांसफ़र हो गया है या वे किसी बड़े घर में जाना चाहते हैं। वे मुझसे उसी घर को दोबारा बेचने को कहते हैं जो उन्होंने मुझसे खरीदा था। मैं इस बिज़नेस में तेरह साल पहले आई थी और एक घर तो ऐसा है जिसे मैं तीन बार बेच चुकी हूँ। सेल के बाद की जाने वाली सेवा, यानी सौदे पर थोड़ी सी अतिरिक्त आइसिंग से लाभ होता है। लोग जितना पाने की उम्मीद करते हैं, मैं बस उससे थोड़ा ज़्यादा उन्हें दे देती हूँ।
होलसेल वस्त्र व्यवसाय में बहुत प्रतियोगिता है। कई बार तो ऐसा होता है कि छोटे रिटेलर के स्टोर में जितने ग्राहक आते हैं, उससे ज़्यादा संख्या में सेल्समैन होते हैं, जो सामान बेचने की कोशिश करते हैं। कपड़ों के बहुत कम सेल्समैन बड़ी सफलता हासिल कर पाते हैं, पर जॉन एस काफ़ी सफल हैं। एक दिन मैंने जॉन से पूछा कि वे बाकी होलसेल सेल्समैनों से दुगनी कमाई कैसे कर लेते हैं? जॉन ने एक पल के लिए सोचा और फिर कहा, शिक्षा। इस पर मैंने जॉन से कहा, यह सुनकर मैं हैरान हूँ। मैं जानता हूँ कि कई लोगों की उपलब्धियों में शिक्षा एक महत्वपूर्ण तत्व होता है, परंतु शायद ही कभी मैंने यह सुना है कि शिक्षा पहले स्थान पर आती है। जॉन हंसा और बोला, मैंने अपनी बात को ठीक तरह से स्पष्ट नहीं किया। मेरा मतलब यह नहीं कि मेरी शिक्षा की वजह से मेरी कमाई ज़्यादा हो रही है। मैं सिर्फ़ कुछ समय के लिए नाइट स्कूल गया हूँ। शिक्षा से मेरा मतलब दूसरा था। मैं अपने रिटेल ग्राहकों को यह शिक्षा देता हूँ कि उन्हें जो सामान बेचता हूँ, उसे वे अपने ग्राहक को किस तरह बेचे। देखिए, जॉन ने समझाया, मेरी बिक्री दरअसल तब तक पूरी नहीं होती जब तक कि व्यापारी मेरे सामान को खरीदने लें। यह बिक्री का सिर्फ़ आधा हिस्सा है। दूसरा आधा हिस्सा तब पूरा होता है जब उस व्यापारी के ग्राहक उससे वह सामान खरीदते हैं, जो मैंने उसे बेचा था। मेरे कई ग्राहक अच्छे व्यापारी नहीं हैं, वे नहीं जानते कि सामान किस तरह बेचा जाए। और अगर वे मुझसे खरीदे गए माल को नहीं बेच पाएँगे तो मेरा बिज़नेस जल्दी ठप हो जाएगा। इसलिए जब मैं अपने ग्राहकों को कोई नई रेंज देता हूँ तो मैं उन्हें बता देता हूँ कि उस कपड़े के लिए किस तरह की महिला सबसे अच्छी ग्राहक हो सकती है। उसकी उम्र, उसकी फ़ैशन की रुचि, उसकी आमदनी इत्यादि। फिर मैं यह समझाता हूँ कि कपड़े की किन विशेषताओं पर ज़ोर देना होगा, किस तरह उस कपड़े का प्रदर्शन करना है। सबसे महत्वपूर्ण बात, किस तरह ग्राहक की कल्पना को जकड़ना है। कल्पना को जकड़ने से आपका क्या मतलब है, मैंने पूछा। जॉन हंसा और उसने जवाब दिया, महिलाओं और पुरुषों के कपड़े बेचने वाले ज़्यादातर लोग सिर्फ़ कपड़ा बेचते हैं। यह सौ प्रतिशत ऊन से बना है या धोने पर यह कपड़ा नहीं सिकुड़ेगा, परंतु इस तरह की बातों से माल नहीं बिकता। यह बोलते समय व्यापारी सिर्फ़ वही दोहरा रहा है जो लेबल पर लिखा है। मैं अपने रिटेल व्यापारियों को यह सिखाता हूँ कि वे ग्राहक को यह बताएँ कि उनके कपड़े पहनने से ग्राहक ऑफ़िस में कितना अच्छा दिखेगा या लोग सोचेंगे कि यह कितनी महँगी ड्रेस है, जबकि दरअसल यह महँगी नहीं है। या यह कहना कि आप इस ड्रेस में बहुत दुबली दिख रही हैं, कल्पना से मेरा यही मतलब है। जब मैं कल्पना को अपने रिटेलर के दिमाग में डाल देता हूँ तो वे ज़्यादा कपड़े बेचते हैं और इस कारण मैं भी ज़्यादा बेचता हूँ। यह मूलभूत रूप से बहुत आसान है और मेरे अधिकांश प्रतिद्वंदी इस मुगालते में रहते हैं कि रिटेलर अपने आप सामान बेचने के तरीके खोज लेगा। मुझे लगता है कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा कि मैं सड़क पर काम कर रहे औसत सेल्समैन से दो गुना अधिक क्यों कमाता हूँ।
सेल्समैन ध्यान दें, अपने ग्राहकों के लिए केक पर थोड़ी आइसिंग लगाएँ, प्रोडक्ट बेचने में उनकी मदद करें ताकि वे आपसे सामान लें। एक प्रसूति विशेषज्ञ ने मुझे बताया कि जब डिलीवरी के बाद माँ अस्पताल से जाती है तो कुछ दिनों के बाद वह उसे फ़ोन क्यों करता है। यह पूरी तरह सद्भावना की फ़ोन कॉल होती है, क्योंकि माँ और शिशु की देखभाल अब दूसरे विशेषज्ञ करते हैं। परंतु इसके बावजूद मैं फ़ोन करता हूँ। इसके पीछे मेरा स्वार्थ होता है। मैं चाहता हूँ कि नई माँ अपनी गर्भवती सहेलियों को मेरे बारे में बताए। दावा निपटाने के बाद बीमा एजेंट अपने ग्राहक को फ़ोन करते हैं या उससे मिलते हैं ताकि यह सुनिश्चित कर सकें कि वह संतुष्ट हो गया है। और चूँकि ग्राहक अब यह जानता है कि बीमा कंपनी भुगतान करती है, इसलिए कॉल के लिए यह आदर्श समय होता है। इस समय ग्राहक बीमे की अपनी दूसरी जरूरतों पर विचार करता है। दावे का भुगतान करना अधिक बीमा बेचने का ज़बरदस्त अवसर है। सभी क्षेत्रों के स्मार्ट लोग जिस केक को बेचते हैं, उस पर थोड़ी सी अतिरिक्त आइसिंग लगा देते हैं, जो कंप्यूटर कंपनियाँ मार्केट में अधिक माल बेचना चाहती हैं। वे बिक्री के बाद यह जानकारी लेती है कि इंस्टॉलेशन ठीक तो हुआ है। मैं कपड़े के सेल्समैन को जानता हूँ, जो ग्राहक के सूट खरीदने के एक महीने बाद फ़ोन करके उनसे पूछता है कि सूट संतोषजनक तो है। कॉल के दौरान यह सेल्समैन ग्राहकों को उन नए कपड़ों के बारे में बताता है, जो स्टोर में हाल ही में आए हैं। बेटी एम बहुत सा घरेलू सामान बेचती है, detergent, silver polish, carpet cleaner, deodorant आदि। वह हर महीने अपने प्रत्येक ग्राहक को फ़ोन करके पूछती है कि सामान किस तरह काम कर रहा है। इसके बाद वह दूसरे सामान सुझाती है, जिनकी गृहिणी को ज़रूरत हो सकती है। उसका कहना है, निश्चित रूप से हमारे सामान सबसे अच्छे हैं। कुछ ग्राहक मेरे घर पर फ़ोन करके उनका ऑर्डर देते हैं, परंतु अपना बिज़नेस बढ़ाने के लिए मैं उन्हें फ़ोन करती हूँ। जो विद्यार्थी बेहतर अंक चाहते हैं, वे अपनी रिपोर्ट तैयार करते समय कुछ अतिरिक्त कार्य करते हैं, जैसे अच्छी टाइपिंग या सुंदर फोल्डर, और वे टीचर के नाम की स्पेलिंग सही लिखते हैं। केक पर आइसिंग लगाने का अर्थ यह है कि लोग जितना पाने की उम्मीद करते हैं, उन्हें उससे कुछ अधिक देना और यह छोटी छोटी चीज़ों से शुरू होता है, जैसे फ़ोन का जवाब देना। अक्सर ऐसा होता है कि जब आप किसी कंपनी में फ़ोन करते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे ऑपरेटर दरअसल यह कह रही हो, मैं अपने काम को पसंद नहीं करती, आप मुझे तंग क्यों कर रही हैं? अब आप क्या चाहते हैं? जवाब देने वाले व्यक्ति की आवाज़ की टोन उस व्यक्ति के नज़रिए को बताती है और साथ ही उस कंपनी के नज़रिए को भी।
स्मार्ट बिज़नेस मैनेजर कभी भी ग्राहकों के संपर्क में आने वाले पदों पर नकारात्मक लोगों को नियुक्त नहीं करते, जैसे telephone operator, receptionist, checkout stand cashier और टिकट बेचने वाले। कंपनी के ग्राहक कंपनी के प्रेसिडेंट या महत्वपूर्ण मैनेजर से शायद ही कभी मिलते हैं। वे कंपनी के बारे में सही या गलत विचार उसी व्यवहार से बनाते हैं, जिस तरह का व्यवहार उन्हें महत्वहीन लोगों से मिलता है। अनुभवी यात्री ऐसे होटलों में ठहरते हैं, जहाँ रिजर्वेशन करने वाले कर्मचारी विनम्र और सकारात्मक होते हैं। लोग वेटरों के व्यवहार के आधार पर रेस्तरा चुनते हैं। किसी रेस्तरा में बार बार जाने के पीछे सेवा अधिक महत्वपूर्ण होती है। भोजन का स्वाद कितना अच्छा है, यह हमेशा कम महत्वपूर्ण है और कुरियर कंपनियाँ जानती है कि सरकारी डाक सेवा को पछाड़ने में शिष्ट व दोस्ताना सेवा उनका सर्वश्रेष्ठ प्रतियोगी हथियार है, क्योंकि सरकारी डाक सेवा में काउंटर पर बैठे लोगों का नज़रिया आमतौर पर नकारात्मक होता है। प्लीज़, थैंक यू, और आज आप अच्छे दिख रहे हैं, मुफ़्त की आइसिंग है, जिससे सामान बिकता है और बिज़नेस बढ़ता है। मैनेजरों के लिए टिप्पणी। अपनी कंपनी या ऑफ़िस में फ़ोन करें। अगर आपको अच्छी आवाज़ में मुझे सचमुच खुशी है कि आपने फ़ोन किया, सुनाई न दे तो उस व्यक्ति को या तो सिखाएँ या फिर बदल दें। किसी मित्र से कहें कि वह आपकी कंपनी में आए, अगर उसे वहाँ पर अच्छी सेवा न मिले तो सुधार करने के कदम उठाएँ। सफलता चाहने वाले लोग पूछते हैं, लोग जितनी आशा करते हैं मैं उसे उससे अधिक किस तरह दे सकता हूँ? जिस केक को मैं बेच रहा हूँ, उस पर मैं किस तरह से आइसिंग लगा सकता हूँ? केक वह सामान या सेवा जो आप दे रहे हैं, सिर्फ़ बेक किया हुआ आटा है, परंतु अगर आप इस पर थोड़ी सी आइसिंग लगा देते हैं और सामान बेचने के बाद थोड़ी सी अतिरिक्त सेवा करते हैं तो आप उस आटे को जायकेदार बना देते हैं। इसे आजमा कर देखिए और पुरस्कारों का आनंद लीजिए। कुछ महीने पहले मैंने मिनीपोलिस में अपने युवा मित्र अलेक डब्ल्यू के साथ नाश्ता किया, जो अपनी मीटिंग प्लानिंग सेवा चलाता है। वह महत्वपूर्ण कॉरपोरेट मीटिंगों की योजना बनाता है और सुविधाओं, मनोरंजन, वक्ताओं, पुरस्कारों और भाग लेने वालों में आने जाने की व्यवस्था करता है। वे सारे विवरण जो किसी सफल मीटिंग का हिस्सा हैं, नाश्ते पर अलेक ने मुझसे कहा, अभी आपकी फ़्लाइट में तीन घंटे का वक्त है, मुझे एक संभावित ग्राहक से मिलने जाना है, क्या आप मेरे साथ चलेंगे? शायद आप सेल्स प्रस्तुति देने के संबंध में मुझे एक दो सुझाव दे सकें। मैंने कहा कि अगर मेरे जाने से कोई व्यवधान न हो तो मुझे ऐसा करने में खुशी होगी। अलेक ने बहुत अच्छी तरह से अपनी प्रस्तुति दी। उसने अपने संभावित ग्राहक से यह पूछा कि वह इस मीटिंग से जो सर्वश्रेष्ठ परिणाम चाहता है, उन्हें विस्तार से बताएँ।
अलेक ने कहा, मिस्टर ब्राउन, यह मान लें कि मीटिंग खत्म हो चुकी है और इसमें भाग लेने वाले घर जा रहे हैं। आप क्या चाहेंगे कि वे कंपनी को किस तरह देखें? अगले साल के आपके लक्ष्यों या प्रोडक्ट लाइन को किस तरह देखें? आदर्श स्थिति में आप मीटिंग में क्या हासिल करना चाहते हैं? अलेक ने अपनी पूरी प्रस्तुति इसी बात में लगा दी कि संभावित ग्राहक सर्वश्रेष्ठ परिणाम का वर्णन करे। जब अलेक ने सर्वश्रेष्ठ परिणाम के बारे में पता कर लिया तो उसने सावधानी से उन प्रमुख लक्ष्यों को दोहराया, जो संभावित ग्राहक मीटिंग से चाहता था। फिर उसने संभावित ग्राहक को धन्यवाद दिया और एक समय तय कर लिया, जब वह वापस आकर कॉरपोरेट मीटिंग के लिए एक विस्तृत योजना प्रस्तुत करेगा। बाद में अलेक ने समझाया, नए संभावित ग्राहकों के साथ मैं हमेशा दो इंटरव्यू की शैली का प्रयोग करता हूँ। पहले इंटरव्यू में मैं सिर्फ़ जानकारी इकट्ठी करता हूँ। मैं कभी भी संभावित ग्राहक को यह बताने की कोशिश नहीं करता कि मेरी सेवाएँ कितनी अच्छी है। इससे पहले मैं यह पता लगाता हूँ कि ग्राहक क्या चाहता है और उसकी ज़रूरतें क्या है। दूसरे इंटरव्यू में मैं बताता हूँ कि उसके लक्ष्यों को हासिल करने में मेरी सेवाएँ किस तरह उसकी मदद कर सकती है। घर लौटने वाली फ़्लाइट में मैं अलेक और उसकी अति प्रभावी सेल्स तकनीक को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाया। अलेक ने ग्राहक से यह नहीं कहा, यह आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा या आपके पास आपकी मीटिंग के लिए बहुत बढ़िया योजना है। इसके बजाय अलेक ने एक डॉक्टर की तरह व्यवहार किया। उसने अपने संभावित ग्राहक को यह बताने दिया कि वह मीटिंग में क्या हासिल करना चाहता है। इसके बाद अलेक ने एक आदर्श योजना प्रस्तुत की ताकि उसके संभावित ग्राहक के लक्ष्य हासिल हो जाए। नौकरी पाने के लिए सर्वश्रेष्ठ परिणाम की शैली का प्रयोग करें। नौकरी पाने के लिए बायोडाटा पर बहुत ज़ोर दिया जाता है, जबकि सच तो यह है कि बायोडाटा सिर्फ़ इंटरव्यू तक पहुँचाने में आपकी मदद करता है। यह आपको नौकरी नहीं दिलाता, नौकरी आपको व्यक्तिगत इंटरव्यू दिलाता है। और इंटरव्यू में आप अलेक के सर्वश्रेष्ठ परिणाम के तरीके का प्रयोग करके इसका लाभ उठा सकते हैं। इंटरव्यू की शुरुआत में इंटरव्यू लेने वाले से कुछ इस तरह की बात कहें। मैं जानता हूँ कि इस इंटरव्यू में आज हम इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि आप यह देखना चाहते हैं कि मैं आपके लिए ठीक हूँ या नहीं। और मैं यह देखना चाहता हूँ कि आपकी कंपनी मेरे लिए ठीक है या नहीं। हम यह देखने के लिए मिल रहे हैं कि क्या रोज़गार के संबंधों से हम दोनों को लाभ होगा। क्या आप इस आदर्श व्यक्ति का वर्णन करेंगे जो आप इस पद के लिए चाहते हैं? जब आप इस तरह खुलकर सच्ची बात कहते हैं तो आपके संभावित नियोक्ता इसके जवाब में इस तरह की बात कहेंगे।
हम जो व्यक्ति चाहते हैं, उसमें कई गुण होना चाहिए। ईमानदारी, योग्यता, पहल करने की शक्ति, सहयोग करने की इच्छा और महत्वाकांक्षा। जब आप यह जान जाएँ कि संभावित नियोक्ता कौन से गुण चाहता है तो आप यह स्पष्ट कर सकते हैं कि आप उसकी ज़रूरतों के हिसाब से किस तरह आदर्श हैं। इसके बाद आप उतने आदर्श स्तरों के अनुरूप अपनी योग्यता साबित कर सकते हैं। उसे यह बताकर अपनी ईमानदारी का परिचय दीजिए कि पुरानी कंपनी में आप पर विश्वास करके आपको धन का जिम्मा सौंपा गया था। आप निपुण हैं। यह बताने के लिए आप अपनी नौकरी का अनुभव, शिक्षा और प्राप्त हुए सम्मानों का उल्लेख करें। जब आप अपने नियोक्ता से सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार का वर्णन करने के लिए कहते हैं तो आप परिपक्व बुद्धि का परिचय देते हैं, क्योंकि इसके बाद आप अपने नियोक्ता की आवश्यकताओं के अनुरूप अपनी योग्यताओं का प्रदर्शन कर सकते हैं। आप अपने नियोक्ता के सामने यह भी साबित कर सकते हैं कि आप नौकरी के लिए आवेदन करने में बिजनेसमैन की तरह व्यवहार कर रहे हैं। अलेक ने सर्वश्रेष्ठ परिणाम की नीति का सफलतापूर्वक इस्तेमाल किया। यह देखने के लिए मैंने उस उपाय को सेलिंग क्लिनिकों में सिखाना शुरू किया और मैंने हमेशा यह उल्लेख किया कि मैंने इसे किससे सीखा है। लगभग 18 महीने बाद मैंने रियल एस्टेट एजेंटों के एक समूह के सामने सर्वश्रेष्ठ परिणाम बेचने की अवधारणा समझाई और वहाँ मैं लॉस एंजलिस के real estate agent Jack A से मिला। जैक ने मुझे बताया कि उसने किस तरह इस उपाय के अनुरूप काम किया। आपके सेमिनार के कुछ समय बाद ही मेरे पास पिट्सबर्ग से एक एग्जीक्यूटिव का फ़ोन आया। यह एग्जीक्यूटिव अपनी कंपनी की ब्रांच ऑफ़िस शुरू करने के लिए लॉस एंजलिस में रहने आ रहा था। मैंने सर्वश्रेष्ठ परिणाम वाली सेल्स नीति का प्रयोग करने का फैसला किया। मैंने उससे पाँच या दस मिनट तक शुरुआती बात की और उसे विश्वास दिलाया कि मैं उसे कुछ घरों के विस्तृत विवरण भेजूँगा। फिर मैंने उससे पूछा कि वह इस बारे में विस्तार से बताए कि वह किस तरह का घर चाहता है। फ़ोन पर एक घंटे की इस बातचीत के बाद मैं जान गया कि उसे अपना घर कितने एकांत में चाहिए था, किस तरह के पड़ोसी चाहिए थे और शॉपिंग सेंटर, स्कूल और गोल्फ कोर्स कितने पास चाहिए थे। मैंने वह हर चीज़ जान ली जो मेरे संभावित ग्राहक के हिसाब से महत्वपूर्ण थी। मैंने उससे वादा किया कि मैं 2160 घरों की अपनी सूची में उसके मनपसंद घर की तलाश शुरू करूँगा और उसे दो दिन में जवाब दूँगा। दो दिन बाद मैंने फ़ोन किया और संभावित ग्राहक को बताया कि मुझे चार घर मिले हैं जो उसकी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। मैंने उससे व उसकी पत्नी से अगले वीकेंड में लॉस एंजलिस की यात्रा करने का अनुरोध किया। मैं संभावित ग्राहक और उसकी पत्नी से शनिवार की सुबह हवाई अड्डे पर मिला। मैं उन्हें लंच के लिए शहर के उस हिस्से में ले गया जहाँ चारों घर स्थित थे। फिर मैंने उन्हें वे चारों घर दिखाई। तीन घंटे में पति पत्नी ने अपने लिए घर पसंद कर लिया और सेल पूरी हो गई।
परंतु आपने तो कहा था कि सर्वश्रेष्ठ परिणाम की तकनीक का प्रयोग करके आपने पंद्रह लाख डॉलर की जायदाद बेची। क्या उस आदमी ने एक घर की इतनी भारी कीमत दी थी? अरे नहीं, एजेंट ने मुस्कुराते हुए कहा। परंतु अगले छह महीनों में पाँच और परिवारों का यहाँ ट्रांसफ़र हुआ। चूँकि मैंने मालिक की इतनी अच्छी सेवा की थी, इसलिए यह स्वाभाविक था कि मालिक ने स्टाफ को सलाह दी कि वे घर खरीदने के बारे में मुझसे संपर्क करें। इस तरह मैं छह घर बेचने में सफल हुआ। मैंने अपने एक मित्र को भी सर्वश्रेष्ठ परिणाम की नीति समझाई, जो अपना मल्टी लेवल मार्केटिंग बिज़नेस करता है। उसके संगठन में लोग शुरुआत में पार्ट टाइम सामान बेचते हैं और दूसरे लोगों को अपने बिज़नेस में शामिल करने का आमंत्रण देते हैं। लोगों को शामिल करने के लिए वह उनसे पूछता है कि वे उस आदर्श पार्ट टाइम बिज़नेस का वर्णन करें, जिसके वे मालिक बनना चाहते हैं। मेरा दोस्त मुझे बताता है कि लोग अपने पार्ट टाइम बिज़नेस में जो चीज़ें चाहते हैं, वे है असीमित आमदनी, पारिवारिक हिस्सेदारी, काम के लचीले घंटे, कम लागत और ऐसा सामान जो सचमुच उपयोगी हो। मेरे मित्र ने स्पष्ट किया, जब मैं लोगों को इस बारे में संकल्प करवा लेता हूँ कि वे क्या चाहते हैं तो इसके बाद उन्हें यह दिखाना आसान होता है कि मेरा बिज़नेस किस तरह उनकी रुचियों के हिसाब से आदर्श है। सर्वश्रेष्ठ परिणाम की नीति काम करती है, इसका प्रयोग करें। एक प्रमुख सॉफ्टवेयर कंपनी अमेरिका और यूरोप के अपने 2000 ग्राहकों से अधिक बिज़नेस हासिल करने के लिए सर्वश्रेष्ठ परिणाम की नीति का प्रयोग करती है। साल में दो बार कंपनी एक सम्मेलन आयोजित करती है, जिसमें ग्राहकों को अपने खर्चे पर भाग लेने का आमंत्रण दिया जाता है। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य यह है कि ग्राहक सॉफ्टवेयर निर्माता को यह बता सके कि वे वर्तमान प्रोडक्ट में क्या परिवर्तन देखना चाहते हैं या उनके हिसाब से किन नए प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है। इस तरह से सॉफ्टवेयर कंपनी अपनी मार्केटिंग लागत कम कर लेती है और ग्राहकों की बहुत अधिक वफादारी हासिल करती है। सर्वश्रेष्ठ परिणाम की तकनीक का एक मुख्य हिस्सा यह है कि आप दूसरों को अपने विचार व्यक्त करने का अवसर दें। हर व्यक्ति के मन में बहुत से विचार होते हैं। कंपनी जो कर रही है, वह सही है या गलत? अर्थव्यवस्था के बारे में क्या अच्छा है, क्या बुरा? गवर्नर, मेयर, प्रेसिडेंट किस तरह काम कर रहे हैं और क्या सामाजिक सुरक्षा चलती रहेगी? हर कंपनी में बहुत से लोगों के पास इस बारे में विचार होते हैं कि कंपनी को बेहतर तरीके से कैसे चलाया जा सकता है। समस्या यह है कि अधिकांश कंपनियों में जो लोग काम करते हैं, उनसे यह कभी नहीं पूछा जाता। इस बारे में आपके क्या विचार हैं?
क्या आप जानते हैं कि इसे बेहतर तरीके से कैसे किया जा सकता है? और क्या आप कोई रास्ता सुझा सकते हैं जिससे इस काम को कम समय में किया जा सके? इसका परिणाम यह होता है कि समझदारी के बहुत से विचारों का कभी दोहन नहीं हो पाता। विचारशील व्यक्ति कुंठित महसूस करते हैं और कंपनी का प्रदर्शन प्रभावित होता है। फ्लोरिडा में मेरा एक दोस्त है, पीटर एफ़, जो स्टील फैब्रिकेशन बिज़नेस में है। पिछली मंदी के दौरान अधिकांश स्टील कंपनियों की समस्याएँ निराशाजनक थी, परंतु पीटर का बिज़नेस तरक्की कर रहा था। मैं पीटर से एक महीने पहले उसकी कंपनी के रिजोर्ट होटल में मिला। मैंने उससे पूछा कि जब उसके प्रतियोगी कष्ट में हैं तो उसका बिज़नेस क्यों तरक्की कर रहा है? मुझे लगता है कि इसके पीछे कई कारण हैं, परंतु सबसे महत्वपूर्ण कारण शायद यह है कि मैं कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अपने कर्मचारियों के विचार जान लेता हूँ। मैं नियमित रूप से द वॉल स्ट्रीट जर्नल और अन्य बिज़नेस प्रकाशन पढ़ता हूँ। परंतु जैसा मैंने सेना में सीखा, सर्वश्रेष्ठ ज्ञान अक्सर पैदल सिपाहियों से मिलता है। हम अपने स्टील को देश भर में इंस्टॉल करते हैं। मैं इस बात का विशेष ध्यान रखता हूँ कि इंस्टॉलेशन करने वाले लोगों से मेरी चर्चा होती रहे। मैं उनसे पूछता हूँ, हमारे ग्राहक आजकल क्या सोच रहे हैं? मैं विचारों का स्थायी प्रवाह बनाए रखता हूँ और हमारे इंस्टॉलेशन करने वाले लोगों और सेल्समैनों से जानकारी इकट्ठी करता हूँ। हम अपने ग्राहकों को बहुत से कस्टम डिज़ाइन वाले रेफ्रिजरेटेड स्टील वेयर हाउस की सप्लाई करते हैं। मैं हमेशा अपने वर्तमान ग्राहकों से पूछता हूँ कि वे अगली पीढ़ी के रेफ्रिजरेटेड स्टोरेज में किन अतिरिक्त सुविधाओं को देखना चाहते हैं। विचार सबके मन में आते हैं, सोचते सभी हैं। मेरे दोस्त ने कहा, इसलिए मैं उन्हें अपने विचार बताने के लिए प्रोत्साहित करता हूँ। जब मैं इंस्टॉल करने वालों, ट्रक ड्राइवरों, उत्पादन कर्मचारियों या ग्राहकों से उनके विचार पूछता हूँ तो मैं दो चीज़ें हासिल करता हूँ। मैं उनका सहयोग हासिल कर रहा हूँ, क्योंकि उनके पास मुझे अपने विचार बताने का अवसर है। दूसरी चीज़, मैं बहुत से अच्छे विचार हासिल करता हूँ, जिनसे मैं लाभ उठा सकता हूँ। मुझे अपने कुछ मैनेजरों को आपका क्या विचार है, तकनीक सिखाने में बहुत समस्या आई। उनमें से कुछ को तो पहले इस बात का प्रशिक्षण दिया गया था कि दूसरे लोगों के, खासकर अधीनस्थों के विचार पूछना कमज़ोरी की निशानी है। मेरा मानना है कि दूसरे लोगों के विचार सुनना दृढ़ता की निशानी है। सर्वश्रेष्ठ परिणाम की नीति का प्रयोग करें। आप जो चाहते हैं, उसे हासिल करने में यह चमत्कार कर देगी। सेल हो, बेहतर नौकरी हो, या फिर सहयोग व समर्थन हो।
पहला, पता लगाएँ कि सामने वाला क्या आदर्श लाभ हासिल करना चाहता है। दूसरा, अपने प्रस्ताव को इस तरह से रखें कि उसे वह आदर्श लाभ मिल सके। आप जो भी करते हो, उसमें सर्वश्रेष्ठ परिणाम का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप विद्यार्थी हैं और ए ग्रेड हासिल करना चाहते हो तो कोर्स के शुरू में शिक्षक से यह पूछ लें कि ए ग्रेड हासिल करने के लिए क्या आवश्यक है। अगर आप वकील हैं और किसी की वसीयत तैयार करने में मदद कर रहे हैं तो वसीयत बनाने से पहले यह ठीक ठीक जान लें कि ग्राहक वसीयत से क्या हासिल करना चाहता है। अगर आप आज से छह महीने बाद प्रमोशन पाना चाहते हैं तो अपने मैनेजर से यह पूछ लें कि इसे हासिल करने के लिए आपको क्या करना होगा। औसत लोगों और उत्कृष्ट लोगों में एक सूक्ष्म परंतु महत्वपूर्ण अंतर होता है। सफलता चाहने वाले लोग अपने हर काम में क्वालिटी को पहले नंबर पर रखते हैं, चाहे वह सामान खरीदना हो या दोस्त बनाना, जबकि औसत लोग क्वांटिटी या मात्रा पर ध्यान देते हैं। सफलता चाहने वाले लोग वास्तविक मूल्य की तलाश करते हैं। औसत लोग सिर्फ़ यह विचार करते हैं, इसकी कीमत कितनी है, यह कितनी बड़ी है और मूल कीमत क्या थी। सस्ता साइटिस से बचें। मैं कई वर्षों से एक छोटा प्रयोग करवा रहा हूँ। यह मूर्खतापूर्ण लग सकता है, परंतु इससे शिक्षा मिलती है। किसी क्लासरूम या सम्मेलन में भाग लेने वाली महिलाओं से मैं कहता हूँ कि वे एक कागज़ पर अपने पास मौजूद सैंडलों की संख्या लिख दें। औसत संख्या चौबीस है। फिर मैं एक और सवाल पूछता हूँ, आपने अपने जूतों में से पिछले छह महीने में कितने सैंडल पहने? औसत संख्या आमतौर पर चार या पाँच होती है। अंत में मैं पूछता हूँ, आपने इतने सारे सैंडल क्यों खरीदे जब आपको उन्हें पहनना ही नहीं था? जवाब लगभग वही मिलता है, वे सेल में मिल रहे थे और मुझसे खरीदे बिना रहा नहीं गया, या सैंडल स्टोर में बहुत अच्छे दिख रहे थे परंतु मुझे जल्दी ही पता चल गया कि मैं उन्हें पसंद नहीं करती, या उन पर पचास प्रतिशत की छूट थी। इस प्रयोग को करने से मैंने एक और सबक सीखा, जो सैंडल उन्हें खरीदने थे परंतु जिन्हें वे पहनती नहीं थी, वे खराब तरीके से बनाए गए थे, घटिया क्वालिटी के थे और वर्तमान फैशन तक सीमित थे। महिलाओं ने जिन सैंडलों को सबसे ज़्यादा पहना वे अच्छी क्वालिटी के थे, तुलनात्मक रूप से महँगे थे, उनकी फिटिंग अच्छी थी और वे आकर्षक थे। शर्ट और टाई को लेकर मैंने पुरुषों के साथ भी इस तरह के प्रयोग किए हैं। निष्कर्ष वही निकलता है। ज़्यादातर पुरुष अपने शर्ट और टाई के बहुत सीमित हिस्से को पहनते हैं। मैंने इसे इसलिए खरीदा क्योंकि यह सेल में मिल रहा था कि प्रेरणा भी मौजूद रहती है।
समझदार ग्राहकों के पास हर चीज़ तुलनात्मक रूप से कम रहती है। वे जानते हैं कि सचमुच मूल्यवान वस्तुएँ सेल में या सस्ती नहीं मिलती। स्मार्ट खरीदारी इस कहावत की बुद्धिमत्ता को पहचानते हैं। दुगनी कीमत दो और आधी संख्या खरीदो। आज खरीदी गई क्वालिटी ड्रेस आज से एक या दो दशक बाद भी फ़ैशन में रहेगी। अच्छी क्वालिटी की कार आज से पाँच या दस साल बाद भी उतनी ही मूल्यवान रहेगी और लोग उसकी प्रशंसा करेंगे, जबकि आज का सस्ता सौदा जल्द ही बेकार हो जाएगा। अच्छी क्वालिटी की ज्वेलरी समय गुजरने के साथ अधिक मूल्यवान बन जाती है, जबकि आज खरीदी गई भावताव वाली सस्ती ज्वेलरी की कल कोई कीमत नहीं रहेगी। आमतौर पर यह विशेष सेल में मिल रहा है का अर्थ होता है यह बहुत अच्छा नहीं है। कुछ लोगों का अनुमान है कि सेल में खरीदे गए भोजन का 30 प्रतिशत कचरे के डिब्बे में जाता है। कुछ डिटर्जेंट निर्माता एक बहुत ही आसान चाल चलते हैं और अपने सामान को थोड़े बड़े डिब्बे में पैक कर देते हैं ताकि वह काफ़ी सस्ता दिखे। चाहे आप कुछ भी खरीदें, कपड़े, उपकरण, कार, भोजन, यहाँ तक कि घर भी। अगर कोई चीज़ सेल में मिल रही हो तो उसे खरीदने के बारे में थोड़ा सावधान रहें। एक पैसा बचाने की समझदारी और एक रुपया गंवाने की मूर्खता। बेंजामिन फ्रैंकलिन द्वारा सुझाई गई यह अवधारणा आज भी सही है। इन दिनों एक बहुत नया उद्योग, मिनी वेयर हाउस विकसित हुआ है। इसका मुख्य उद्देश्य सामान रखने में उन लोगों की मदद करना है, जो सोचते हैं कि काश उन्होंने यह सामान नहीं खरीदा होता, परंतु उसे कूड़ेदान में फेंकने में उन्हें अपराध बोध का अनुभव होता है। छोटे घर और कांडोज समस्या नहीं है। समस्या तो उस प्रलोभन का प्रतिरोध करने की असमर्थता है, जिसकी वजह से हम घटिया और बेकार सामान खरीदते हैं। अधिक दोस्त या असली दोस्त। कुछ साल पहले मैं कोलोराडो के रिजॉर्ट में एक पूर्व सांसद से मिला। हम दोनों ने ही एक मानव संसाधन सम्मेलन को संबोधित किया। हमने जीवन के महान रहस्य यानी लोगों के बारे में दो घंटे तक बातें की। मेरे नए परिचित ने मुझे बताया, मैं बारह साल तक सांसद सदस्य था। उस दौरान मुझे लगता था कि मेरे हज़ारों दोस्त हैं। हर सप्ताह मुझे सैकड़ों चिट्ठियाँ मिलती थी। दर्जनों लोग मुझे फ़ोन करते थे। जब मैं अपने ज़िले में जाता था तो शुभ चिंतक मुझे घेर लेते थे। चुनाव खर्च के लिए पैसे जुटाने में कोई समस्या नहीं आती थी। फिर पूर्व सांसद ने कहा, मैं अपने सातवें चुनाव अभियान में हार गया और इसके कुछ घंटे बाद ही मैंने अपने जीवन का बहुत बड़ा सबक सीखा। मैंने पाया कि मेरे पास दुनिया में दस सच्चे दोस्त नहीं है। मैंने टिप्पणी की, आपके अनुभव से आपने कुछ सबक सीखा होगा। मेरे दोस्त ने स्पष्ट किया, बिल्कुल। इस बारे में सोच विचार के बाद मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचा कि दस सच्चे दोस्त होना बेहतर है, बजाय इसके कि आपके पास दस हज़ार लोग हों।
जो तभी तक आपके साथ रहें जब तक कि आप शिखर पर हों। परंतु जब आप नीचे गिर जाएँ तो उसी पल आपका साथ छोड़ दें, आपको नज़रअंदाज कर दें, यहाँ तक कि आपका तिरस्कार करने लगे। हर चीज़ की तरह दोस्तों को भी उनकी क्वांटिटी या संख्या के हिसाब से नहीं, बल्कि उनकी क्वालिटी या गुणवत्ता के हिसाब से तोला जाना चाहिए। इस बूढ़े सज्जन ने एक महत्वपूर्ण बात कही, जब दोस्तों की संख्या पर विचार करें तो उन्हीं को गिनें जो सचमुच आपकी परवाह करते हैं, आपकी मदद करना चाहते हैं और बदले में कुछ नहीं चाहते। उन लोगों को अपने दोस्तों में न गिने जो आपसे सिर्फ़ कोई लाभ चाहते हैं। रियल एस्टेट हमारी नज़रों में सबसे आदर्श निवेश या बिज़नेस है। रियल एस्टेट ही ऐसी इकलौती जायदाद है जो सचमुच स्थायी है, इसलिए इसे रियल कहा जाता है। यह और नहीं बनाई जा सकती। हम जो खाते हैं, पहनते हैं, प्रयोग करते हैं या जहाँ हम रहते हैं या काम करते हैं, रियल एस्टेट उन सब का स्रोत है। फिर भी जब रहवासी रियल एस्टेट को खरीदने या किराए पर लेने की बात आती है तो कई लोग कीमत को ऊपर रख देते हैं और वास्तविक मूल्य को नीचे, और इस वजह से वे नुकसान उठाते हैं। घर को चुनना एक लंबा, मुश्किल, यहाँ तक कि दर्दनाक अनुभव भी हो सकता है। और जब घर खरीदने का फैसला आखिरकार कर लिया जाता है तो कई खरीदार जल्द ही नाखुश हो जाते हैं। अक्सर इस तरह की चर्चाएँ उस दंपति के बीच होती है जिन्होंने हाल ही में कोई घर खरीदा है। पत्नी, यह मेरे सपनों का घर नहीं है, पर मुझे लगता है कि यह हमारी ज़रूरत के हिसाब से ठीक है। इसके अलावा हम दोनों की तनख्वाहें मिलकर भी बहुत ज़्यादा नहीं है और हमारी नौकरियों की कोई गारंटी नहीं है। हम वह घर भी खरीद सकते थे जिसे हम सचमुच खरीदना चाहते थे, पर एजेंट ने इस बात पर जोर दिया कि यह मकान सस्ता है। पति, मैं सहमत हूँ। सच कहूँ तो यह जगह बहुत अच्छी नहीं है और मुझे थोड़ा संकोच भी हो रहा है, पर अगर हमारी किस्मत अच्छी रही तो हमारी आमदनी बढ़ जाएगी और शायद चार या पाँच साल में हम किसी ऐसे घर में रहने लगेंगे जिसे हम ज़्यादा पसंद करते हों। पत्नी, मैं भी ऐसी ही आशा करती हूँ। जिम अभी सिर्फ चार साल का है, इसलिए मुझे लगता है कि तब तक पड़ोस उसके हिसाब से ठीक ही रहेगा। पति, शायद हम उस ज़्यादा अच्छे घर को खरीद सकते थे, परंतु हम इसी में संतुष्ट रहने की कोशिश करेंगे। आजकल समय का कोई भरोसा नहीं है। इन लोगों ने जो समझौता किया है, क्या वह फायदे का सौदा है? पति पत्नी घर को सचमुच पसंद नहीं करते, इसलिए वे इसकी कम देखभाल करेंगे और इसमें बहुत कम सुधार करेंगे। बच्चा उस उम्र में है जब आसपास का माहौल और दूसरे बच्चों का प्रभाव बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। चूँकि घर किसी अच्छे इलाके में नहीं है, इसलिए उसे उतनी सराहना नहीं मिलेगी जितनी कि अच्छे इलाके में रहने पर मिलती।
दरअसल इस घर की कीमत घट भी सकती है। जहाँ हम रहते हैं, वह जगह हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करती है। हमारे नज़रिए, हमारे आत्मविश्वास, हमारी मित्रताओं, यहाँ तक कि हमारे स्वास्थ्य को भी। जो लोग रियल एस्टेट चुनने में फ़र्स्ट क्लास चुनाव करते हैं, वे ज़्यादा सुखी रहते हैं, समय के साथ ज़्यादा दौलतमंद बनते हैं और उन लोगों से बेहतर महसूस करते हैं जो सस्ता खरीदते हैं और समझौता करो के मार्ग पर चलते हैं। पेपर क्लिप मानसिकता से बचें। प्रचुर दौलत इकट्ठी करने के लिए लोगों को सिर्फ़ दो मूलभूत सवालों का सही जवाब देना होता है। पहला है, हम किस तरह अपनी आमदनी बढ़ा सकते हैं? दौलत बढ़ाने वाला दूसरा सवाल है, हम किस तरह अपने खर्च को कम कर सकते हैं? व्यक्तिगत या बिज़नेस फाइनेंस में लिए गए हर निर्णय में इन दो सवालों का जवाब देना होता है। जब खर्च में कटौती करने की बात आती है तो कई लोग पेपर क्लिप मानसिकता अपना लेते हैं। दर्जनों बार मैंने देखा है कि बिज़नेस एग्जीक्यूटिव लागत कम करने या खर्च कम करने के तरीकों पर चर्चा कर रहे थे और बिना अपवाद के हर बार चर्चा तुलनात्मक रूप से महत्वहीन मुद्दों पर होने लगती थी, जैसे ऑफ़िस सप्लाई, कानूनी पैड, लिफाफे, पेपर क्लिप, यात्रा तथा गर्मियों में तापमान थोड़ा बढ़ा देना ताकि हर कर्मचारी थोड़ा अधिक गर्म रहे और जाड़े में तापमान को थोड़ा कम कर देना ताकि कर्मचारी थोड़े ज़्यादा ठंडे रहें। छोटे खर्चों में कटौती करने के ये प्रयास अक्सर खर्च के मुकाबले करने के बड़े तरीकों को अनदेखा कर देते हैं, जैसे लाभ इन प्रोडक्ट को बंद कर देना, कुछ डिपार्टमेंटों को मिला देना, कंप्यूटरों का बेहतर प्रयोग करना और नए वेंडर चुनना। यह कहा गया है, अमेरिकी हर चीज़ की कीमत जानते हैं, परंतु किसी चीज़ का मूल्य नहीं जानते। हम इस कहावत के उदाहरण हर दिन देखते हैं। बिज़नेस करने की पेनी वाइज पाउंड फुलिश नीति आम है। लोग अक्सर कार का बीमा सिर्फ़ प्रीमियम के आधार पर करवाते हैं तथा बाद में वे हैरान और गुस्सा होते हैं जब उन्हें पता चलता है कि कंपनी उनके दावे की किन किन चीज़ों का भुगतान नहीं करेगी। एक मित्र ने मुझे अपने सस्ते अकाउंटेंट का अनुभव बताया। मैंने छह साल तक जे जे से अकाउंटेंट का काम करवाया। मैं अकाउंटिंग के बारे में कुछ नहीं जानता। मैंने सुना था कि जे जे की प्रति घंटे फ़ीस बहुत कम थी। फिर मैं दूसरे शहर में चला गया और मैंने अकाउंटेंट बदलने का फैसला किया। मेरे अकाउंटेंट की फ़ीस ज़्यादा थी, परंतु मेरे पास समय कम था, इसलिए मैंने उसे अपने रिटर्न्स फ़ाइल करने के लिए दिए। उसने पिछले कुछ सालों के मेरे स्टेटमेंट्स का अवलोकन किया और मुझे बताया कि मुझे गलत सलाह दी गई थी। स्टेटमेंट में भारी गलतियाँ नहीं थी, परंतु उसने कहा कि कई निर्णय लेने में चूकें अवश्य थी।
जिनमें डिप्रिसिएशन, व्यापारिक खर्च, पेंशन तथा लाभ हिस्सेदारी योगदान और टैक्स रोकने के मामले शामिल थे। मैंने उससे पूछा कि मैंने कितना अधिक टैक्स चुकाया था, जिसे मैं बचा सकता था। उसने जवाब दिया, मैं बिना हिसाब किए आपको ठीक ठीक तो नहीं बता सकता, आपके निर्णय की चूक की वजह से जो अधिक भुगतान किया है, उसे वापस पाने के लिए अब बहुत देर हो चुकी है, परंतु मेरा अनुमान है कि कम से कम एक लाख डॉलर अधिक चुकाई हैं। छह साल के दौरान मेरे मित्र ने अकाउंटिंग की फ़ीस के रूप में शायद चार हज़ार या पाँच हज़ार डॉलर बचाए थे, परंतु बदले में उसने आवश्यकता से एक लाख डॉलर अधिक टैक्स दिया था। मेरे करियर के शुरुआत में मैंने एक एक पैसा बचाने वाले एक असली आदमी के लिए काम किया। मेरी एक ड्यूटी थी क्लर्कों की भर्ती करना। कई बार मैंने सुझाव दिया कि हम इस काम के लिए सबसे अच्छे लोगों को रखें। इसमें औसत कर्मचारियों से 10 या 20 प्रतिशत अधिक तनख्वाह देना पड़ती है, परंतु मेरे बॉस ने कम लागत करने वाले को ही प्राथमिकता दी, जो हमेशा ज़्यादा महँगा साबित हुआ, क्योंकि इन कर्मचारियों की उत्पादकता कम थी। इनसे गलतियाँ अधिक होती थी, ये कम दिन काम करते थे और बीमारी की छुट्टियाँ बहुत लेते थे। बड़े चिंतक छोटी चीज़ों पर भी ध्यान देते हैं। हार्वे एस फायरस्टोन कहते हैं, सफलता विवरण की पुत्री है। कितनी सच बात है। हम में से ज़्यादातर लोगों ने देखा होगा कि फुटबॉल मैच में कोई टीम सिर्फ़ इसलिए हार गई क्योंकि एक खिलाड़ी के सामने वाली टीम के खिलाड़ी को उस तरीके से कवर नहीं किया, जिस तरह से योजना बनाई गई थी। हमने कॉमेडियनों को फेल होते देखा है क्योंकि उनकी टाइमिंग एक सेकंड या इससे भी कम अंतर से गड़बड़ा गई और हमने कई सेल्समैनों को सेल गवाते देखा है क्योंकि ऑर्डर के लिए पूछते समय उनकी आवाज़ की टोन गलत हो गई। इस उदाहरण पर विचार करें। वोक्सवैगन सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में से एक है। लोग इसकी मजबूती और विश्वसनीयता की वजह से इस पर भरोसा करने लगे। डिटेल्स महत्वपूर्ण थे। फिर कंपनी ने इस कार को अमेरिका में बनाना शुरू किया। जल्दी ही बिक्री बहुत कम हो गई और इसका कारण सिर्फ़ यह था कि छोटी छोटी बातों की ओर ध्यान नहीं दिया गया। छोटी छोटी चीज़ें गड़बड़ होने लगी, दरवाजे के हैंडल गिरने लगे, क्लच गड़बड़ थे, एयर कंडीशन चलते नहीं थे, ब्रेक सिस्टम ठीक तरह से काम नहीं करते थे। सुरक्षा की समस्याओं की वजह से कई कारों को वापस लेना पड़ा। वोल्क्सवैगन ने अपने बाज़ार का एक बड़ा हिस्सा गवा दिया। इसलिए नहीं क्योंकि कार की मूलभूत योजना दोषपूर्ण थी, बल्कि इसलिए क्योंकि कार को असेंबल करने के विस्तृत निर्देशों का पूरी तरह से पालन नहीं किया गया था। परिणाम यह हुआ कि लाखों कार खरीदारों ने वोक्सवैगन को अनदेखा करना शुरू कर दिया, जब तक कि इसकी विश्वसनीयता एक बार फिर स्थापित नहीं हो गई। विवरण के प्रति असावधानी सिर्फ़ वोक्सवैगन की समस्या नहीं है। कुछ सालों में जितनी कारें वापस ली गई है, उनमें से ज़्यादातर के पीछे कारण लापरवाही थी, न कि निर्माण दोष।
एक सर्जन ने मुझे बताया कि उसने जो घुटने का ऑपरेशन किया, उसमें उसे तीन घंटे के बजाय पाँच घंटे का समय क्यों लगा। मैं एक मशीनी पुर्जे को घुटने के जोड़ में फिट करने वाला था। जिस व्यक्ति को इस पुर्जे का ऑर्डर देने की ज़िम्मेदारी दी गई थी, उसने गलत साइज़ के पुर्जे का ऑर्डर दे दिया। सही साइज़ का पुर्जा मंगवाने के लिए दो घंटे बर्बाद हो गई। वाशिंगटन नेशनल से बर्फीले तूफ़ान में उड़ान भर रहे हवाई जहाज़ की दुर्घटना में सौ से अधिक लोग मारे गए, क्योंकि पायलट ने सोचा कि डेनो पर सैकड़ों पाउंड बर्फ़ के होने से फ़र्क नहीं पड़ेगा, परंतु इस अतिरिक्त वज़न से फ़र्क पड़ा और कुछ ही सेकंडों में जहाज़ पोटोमैक में गिर गया। जब हम कोई बड़ी योजना बना लें, इसके बाद विवरण पर ध्यान देने से हमें बहुत लाभ होता है। मेरा एक मित्र न्यू ऑरलियंस में दो सफल रेस्तराओं का मालिक है। हर रेस्तरा बहुत पैसे कमाता है। मैंने अपने दोस्त से पूछा कि वह अपने रेस्तरा को इतना व्यस्त कैसे रख पाता है, जबकि अधिकांश रेस्तराओं का तो खर्च निकलना ही मुश्किल हो रहा है। मेरा दोस्त हंसा और उसने कहा, अपनी सफलता को स्पष्ट करने के लिए मेरे पास तीन रहस्य है, विवरण विवरण और विवरण। हम मीनू से शुरुआत करते हैं। हर सलाद, ब्रेड, ड्रिंक और डेजर्ट के नाम बहुत सोच विचार कर चुने गए हैं। पाँच डेकोरेटर से राय लेने के बाद मैंने सजावट की योजना चुनी। मैंने चालीस वायलिन वादनों को बजाते हुए सुना, तब जाकर उनमें से तीन को चुना। फूलों की सजावट, फर्नीचर, कुर्सियाँ, चांदी, हर चीज़ सावधानी से चुनी गई है। मैंने पूछा, और भोजन के बारे में? मेरे रेस्तरा मालिक मित्र ने कहा, यह पूरे मामले का सबसे आसान हिस्सा है। हम सिर्फ़ बेहतरीन क्वालिटी का मीट, सब्ज़ियाँ और फल खरीदते हैं। न्यू ऑरलियंस में सौ दूसरे रेस्तरा भी ऐसा ही करते हैं, परंतु फ़र्क यह है कि मेरे कर्मचारी जब भोजन तैयार करते हैं तो वे विवरण के प्रति ज़्यादा ध्यान देते हैं। एक बार फिर मेरा दोस्त हंसा और उसने कहा, विवरण विवरण और विवरण। यह था उस रेस्तरा मालिक का उदाहरण, जो अपने प्रतियोगियों से लगभग दुगनी कीमत वसूल करता है। उसका रेस्तरा हमेशा भरा रहता है और वह बहुत ज़्यादा पैसा सिर्फ़ इसलिए कमाता है क्योंकि उसने इस अवधारणा की बुद्धिमत्ता को पहचान लिया है। बड़े चिंतकों के लिए छोटी चीज़ें बहुत मायने रखती हैं। विवरण के प्रति थोड़ा ज़्यादा ध्यान हर काम में आपको लाभ पहुंचाता है। मैंने एक वस्त्र निर्माता से पूछा कि वह अपने सूट की कीमत अपने प्रतियोगियों की तुलना में 50 से 100 प्रतिशत ज़्यादा ऊँची रखने के बाद भी क्यों सफल है? उसने जवाब दिया, देखिए, मैं जानता हूँ कि आप एक बड़े चिंतक हैं। मैं भी हूँ, परंतु मैं एक छोटा चिंतक भी हूँ। मैंने पूछा, क्या आप इसका मतलब समझाएँगे? मुझे खुशी होगी। फिर उसने रैक पर से एक सूट निकाला और मुझे दिखाया कि वह सूट के साथ क्या करता है, जो घटिया और सस्ते दामों वाले उसके प्रतियोगी नहीं करते।
उसने मुझे सूट की सिलाई और बुनाई दिखाई, सूट को बनाने का तरीका बताया, लाइनिंग बताई, किस तरह बटन सिले गए थे, छोटी चीज़ें। उसके प्रदर्शन को देखने के बाद मैं समझ गया कि उसे अधिक कीमत क्यों मिलती है। द्वितीय विश्व युद्ध में शायद सबसे महत्वपूर्ण बात जर्मन युद्ध पोत बिस्मार्क का डूबना था। अगर बिस्मार्क को डुबाया न गया होता तो शायद ब्रिटेन हार गया होता। इसलिए चर्चिल ने पूरी तरह से मन बना लिया कि बिस्मार्क को डुबाना ही होगा। जहाज़ को डुबाने का आदेश देते समय चर्चिल ने नौसेना के सेनापतियों से बार बार कहा कि वे हर विवरण पूरी तरह से तय कर लें। कुछ दिनों में विवरण, कुछ दिनों में बिस्मार्क डूब गया। विवरण पर ध्यान देने से फ़र्क पड़ा। छोटी चीज़ों की तरफ़ ध्यान देने की वजह से ब्रिटेन को सुरक्षित रहने में मदद मिली। ट्रेड एसोसिएशनों, सेल्स व मैनेजमेंट सेमिनारों और अन्य समूहों के सामने बोलते रहने की वजह से मैं सप्ताह में कई बार खुद यह देखता हूँ कि विवरण के प्रति ज़्यादा ध्यान देना क्यों महत्वपूर्ण है। यह रही वे तीन गलतियाँ जो मैंने पिछले महीने की, जिनकी वजह से मीटिंग के उद्देश्य से ध्यान भटक गया। पहली स्थिति, कार्यक्रम के एक महत्वपूर्ण अतिथि के नाम की स्पेलिंग गलत छप गई। जो लोग प्रोफेशनल वक्ता होते हैं, उन्हें दुर्भाग्य से गलत स्पेलिंग की आदत डालना पड़ती है। मेरे नाम स्वार्ड्स की स्पेलिंग मीटिंग के कार्यक्रमों में अक्सर स्वार्ड, सुवार्ड, सवार्ड, शुआर्ड, सुवार्ज और यहाँ तक कि सोल्ज भी छपी है। परंतु आमंत्रित अतिथि आग बबूला हो गया, क्योंकि उसका सरनेम मियर की बजाय मेयर छप गया था। उसने गुस्से से एसोसिएशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, प्रेसिडेंट और स्टाफ से शिकायत की। श्रोताओं को संबोधित करते समय भी उसने अपने नाम की गलत स्पेलिंग को लेकर काफ़ी बातें की। यह सच है कि उसकी प्रतिक्रिया कुछ ज़्यादा ही तीखी थी। उसका गुस्सा बहुत ही ज़्यादा था। इससे एक छोटा परंतु बड़ा ही महत्वपूर्ण बिंदु उजागर होता है। लोगों के नाम की सही स्पेलिंग लिखें, मेमो पर, चिट्ठियों पर, आमंत्रण पत्रों पर और घोषणाओं पर। एक पुरानी कहावत है, किसी व्यक्ति का नाम भाषा का सबसे महत्वपूर्ण शब्द होता है। दूसरी स्थिति, एक पुरस्कार समारोह में बारह लोगों को असाधारण प्रदर्शन के लिए पुरस्कार दिया जाना था। अनजाने में सूची में से दो लोगों के नाम छूट गए। यह गलती एक सप्ताह तक पकड़ में नहीं आई। जिन लोगों को छोड़ दिया गया था, वे इतने संकोची थे कि यह नहीं कह पाई, अरे, मेरा पुरस्कार कहाँ है? परंतु नुकसान हो चुका था। जिन दो लोगों को सम्मान नहीं मिला, उन्हें लगा कि उन्हें दरकिनार कर दिया गया और महत्वहीन समझा गया। भविष्य में उनका सहयोग और समर्पण मिलना अब शायद संभव नहीं होगा।
सबक, जब आप पुरस्कार दे रहे हो तो यह पूरी तरह से सुनिश्चित कर लें कि हर उस व्यक्ति को पुरस्कार मिले जिसे पुरस्कार मिलना है। तीसरी स्थिति, खुशी का घंटा अधिक लंबा चलता है। किसी दावत के पहले खुशी का घंटा आयोजित करना अमेरिकी बैठक की परंपरा है। शराब उन्मुक्तता से बहती है और कुछ शामिल होने वाले इस अवसर का लाभ उठाकर शराब पीने के अपने पुराने रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। हाल ही में हुए एक समारोह में मीटिंग की योजना बनाने वालों ने फैसला किया कि वे दावत से पहले हर एक को फ़र्स्ट क्लास मूड में ले आएँगे। इसलिए खुशी का घंटा 60 मिनट से बढ़ाकर 90 मिनट का कर दिया गया। दावत में लगभग 500 लोगों ने भाग लिया। जब खाने का समय आया तो उनमें से एक तिहाई पूरी तरह नशे में धुत थे। एक तिहाई संयमित रूप से पिए हुए थे और बचे हुए एक तिहाई संजीदा थे। खुशी के घंटे को काफ़ी लंबा चलने की अनुमति देने के अलावा मीटिंग की योजना बताने वालों ने एक और छोटी गलती की। डिनर के दौरान भी बार खुले रखे ताकि शराबी खाने के साथ भी शराब पी सकें। आखिरकार वक्ता ने, जो अमेरिकी सीनेटर थे, अपना भाषण दिया। इसके बाद जो हुआ, वह बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था। सीनेटर को एक गंभीर भाषण देना था। उनके बोलना शुरू करने से कुछ ही समय बाद श्रोताओं में से एक नशे के धुत लोगों ने उनसे सवाल पूछ पूछ कर उन्हें परेशान करना शुरू कर दिया और उनके पूरे भाषण के दौरान कम से कम एक दर्जन लोग टॉयलेट की तरफ़ जाने के लिए खड़े हो रहे थे और एक दर्जन लोग वहाँ से हल्के होकर लौट रहे थे। जब सीनेटर ने बोलना खत्म किया तो वे गुस्सा नहीं थे, बल्कि पागल हो चुके थे। एसोसिएशन के लीडर्स शर्मिंदा थे और संजीदा श्रोता अपने शराबी साथियों के व्यवहार पर पूरी तरह विचलित थे। सबक, खुशी के घंटे को 30 मिनट से अधिक न बढ़ने दें, इतना पर्याप्त है। ज़्यादातर लोग हर दिन कई बार बहस करते हैं। वे काम सौंपने के ऊपर बहस करते हैं और उसे करने के तरीके पर भी। वे राजनीति और कंपनी के मामलों पर बहस करते हैं और इस बात पर भी कि कहाँ खाया जाए। वे बड़े और छोटे दोनों तरह के मुद्दों पर बहस करते हैं, परंतु लोग बहस में कभी नहीं जीतते। यह एक आश्चर्यजनक तथ्य है। आप बहस में जीत नहीं सकते। अपने जीवन साथी से किसी भी बात पर बहस कीजिए, डिनर के लिए कहाँ जाना है, छुट्टियों की योजना कैसे बनाना है, बच्चों के लिए कौन सा स्कूल चुनना है, और आप हार जाएँगे। झगड़ा शुरू हो जाएगा और पटाखों की लड़ की तरह झगड़ा चेन रिएक्शन की तरह होता है। इससे पहले कि आप यह जान पाएँ, एक महत्वहीन सी दिख रही बहस कई नए शाब्दिक विस्फोट कर देती है, जैसे मैं तुम्हारे दोस्तों और रिश्तेदारों को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम घर के खर्च के लिए ज़्यादा पैसे क्यों नहीं देते? तुम हर बार अपनी अपनी क्यों चलाना चाहते हो?
अगर आप किसी संभावित ग्राहक से अपने प्रतियोगी के प्रोडक्ट की तुलना में अपने प्रोडक्ट की तुलनात्मक लाभों के बारे में बहस करेंगे तो आप हार जाएँगे। किसी ट्रैफ़िक हवलदार से बहस करेंगे तो आपके जुर्माने में एक और अपराध जुड़ जाएगा। अंपायर या रेफरी से सचमुच गर्मा गर्म बहस करेंगे तो आपको मैच से बाहर कर दिया जाएगा, आप पर जुर्माना कर दिया जाएगा या आपको सस्पेंड कर दिया जाएगा। जब दो लोग बहस करते हैं तो दोनों ही अपनी बात सही साबित करने के लिए अपने मस्तिष्क की गहराइयों में सामग्री खोजते हैं। दो लोग किसी मुद्दे पर जितनी ज़्यादा देर तक बहस करते हैं, उन दोनों को उतना ही ज़्यादा विश्वास होता है कि वे सही हैं। इस छोटी सी महत्वहीन बहस पर विचार करें। बिल सोचता है कि जॉइंट्स का क्वार्टरबैक लीग में सर्वश्रेष्ठ है, परंतु जैक मानता है कि रेम्स का क्वार्टरबैक लीग सर्वश्रेष्ठ है। बिल और जैक एक घंटे तक बहस करते हैं और दोनों ही अपने आप को सही साबित करने की कोशिश करते हैं। सतही विश्लेषण से बहस जल्दी ही इस बात की तरफ़ मुड़ जाती है कि कितने प्रतिशत पास पूरे किए गए, कितनी बार क्वार्टरबैक को बाहर निकाला गया, फुटबॉल झपटने की योग्यताएँ, टचडाउन पासेज को पूरा किया जाना इत्यादि। अब यह रहा बहस का आश्चर्यजनक समापन। बिल को अब पहले से अधिक विश्वास हो गया कि वह सही है, क्योंकि बेहतरीन क्वार्टरबैक जायंट्स के पास है और जैक को अब पहले से ज़्यादा विश्वास हो चुका है कि सर्वश्रेष्ठ क्वार्टरबैक रेम्स के पास है। इसलिए इस नियम को याद रखना चाहिए, बहस जितनी लंबी और गहरी होती है, दोनों पक्ष उतना ही ज़्यादा विश्वास करेंगे कि वे सही हैं। बहस दोनों ही पक्षों को सुरक्षात्मक बना देती है और जब किसी व्यक्ति को अपने दृष्टिकोण की रक्षा करने के लिए विवश किया जाएगा तो वह और अधिक प्रमाण खोजेगा ताकि वह अपने आप को सही साबित कर सके। बहस से किसी की मानसिकता नहीं बदलती। राष्ट्रपतियों के वाद विवाद आज चुनावी प्रक्रिया का अपेक्षित हिस्सा है, परंतु क्या इन वाद विवादों से निश्चित जमीनी नियमों के मान से दिए गए इन औपचारिक तर्कों से लोगों की धारणाएँ बदलती हैं कि वे किस उम्मीदवार को पसंद करते हैं? चुनावी सर्वेक्षण करने वाले कहते हैं नहीं। राजनीतिक अभियान में विरोधी के साथ बहस करने के लिए उम्मीदवार अगर तैयार होते हैं तो इसके पीछे एकमात्र अच्छा कारण यह होता है कि वे अपने वर्तमान समर्थन को कायम रख पाएँगे। विरोधी के साथ वाद विवाद करने से इनकार करने से लगेगा उम्मीदवार डरपोक है और इस बात से उसके वोटर कम हो सकते हैं। किसी भी डेविड गोलियात की स्थिति में ज़्यादातर लोग डेविड या अंडरडॉग का साथ देते हैं, महत्वपूर्ण बिंदुओं को दोहराते हुए।
पहला, केक पर थोड़ी सी आइसिंग लगाएँ। लोग जितनी उम्मीद करें, उसे उससे अधिक दें। अधिक दें और बदले में आपको अधिक मिलेगा। दूसरा, लोगों को प्रभावित करने के लिए सर्वश्रेष्ठ परिणाम के बारे में सोचें। फिर जिस चीज़ की कल्पना वे आदर्श रूप से करते हों, वही उन्हें प्रदान करें। तीसरा, क्वालिटी के बारे में सोचें, क्वांटिटी के बारे में नहीं। याद रखें, क्वालिटी हर जगह फ़ायदा पहुंचाती है, जबकि क्वांटिटी हर जगह नुकसान पहुंचाती है, चाहे यह सामान खरीदना हो, दोस्त चुनना हो या अधिक धन कमाना हो। चौथा, बड़े चिंतक छोटी छोटी चीज़ों यानी विवरण पर ध्यान देते हैं। यह ध्यान रखें कि सफलता विवरण की पुत्री है। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय चार की तरफ़, जो है सफलता के लिए आत्मविश्वास कैसे लाएँ। दोस्तों, उम्मीद है आपने मेरे लिस्ट थर्टीन चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए वो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू। अध्याय चार, सफलता के लिए आत्मविश्वास कैसे लाएँ। परमाणु विध्वंस पर बनी एक फ़िल्म प्रसारित हुई, जिसमें एक महानगर के जीवन पर इसका प्रभाव दिखाया गया। इसके बाद मैंने सौ कॉलेज विद्यार्थियों से उनकी प्रतिक्रियाएँ पूछी। क्या पिछली रात को परमाणु बमों की चिंता की वजह से आपको नींद नहीं आई? क्या इस फ़िल्म की वजह से परमाणु निशस्त्रीकरण के बारे में आपके विचारों में कोई बदलाव आया? क्या आप परमाणु युद्ध की आशंका से सचमुच डरे हुए हैं? जवाब नकारात्मक थे। सिर्फ़ तीन विद्यार्थी परमाणु बम और मानव सभ्यता पर इसके प्रभाव को लेकर सचमुच चिंतित या परेशान नज़र आई। सबसे भयावह संभावित घटना, यानी परमाणु युद्ध की आशंका ज़्यादातर विद्यार्थियों को चिंतित नहीं कर पाई। परमाणु विध्वंस पर फ़िल्म दिखाने के बाद नींद की गोलियों या ट्रैंक्विलाइजर्स की बिक्री में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई। न ही आत्महत्याओं में कोई वृद्धि हुई, न ही बम शेल्टर्स, डिब्बाबंद भोजन, ताजे पानी की बोतलों की बिक्री बढ़ी। निष्कर्ष, सबसे भयावह संभावित घटना, ऐसी घटना जो दरअसल वह सब नष्ट कर सकती है जिसे इंसान ने हज़ारों सालों से हासिल किया है, लोगों के मन में डर नहीं जगा पाई। The New England Journal of Medical में छपी एक खबर पर गौर करें। अमेरिका में धूम्रपान की बीमारी की वजह से हर दिन एक हज़ार लोग समय से पहले ही मर जाते हैं। यह एक कटु सत्य है। धूम्रपान असमय मृत्यु का कारण है, क्योंकि यह हृदय रोग, फेफड़े, किडनी, ब्लैडर और बहुत सी अन्य बीमारियों का कारण है, जो जीवन को छोटा कर देती है।
परंतु क्या धूम्रपान करने वाले अपनी लत को छोड़ रहे हैं? शायद कुछ लोग ऐसा कर रहे हों, परंतु हर दिन औसतन 1100 युवक युवतियाँ इस आदत के शिकार हो रहे हैं। आप सोच सकते हैं कि प्रचुर उपलब्ध प्रमाण के बाद लोग धूम्रपान छोड़ने के लिए हर आवश्यक कदम उठाएँगे, परंतु अधिकांश धूम्रपान करने वालों का तर्क होता है, मैं ठीक रहूँगा। इससे दूसरे लोगों को बीमारियाँ हो सकती है, परंतु मुझे नहीं, या मैं इसे बाद में छोड़ दूँगा, या मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूँ जो रोज तीन पैकेट सिगरेट पीता था, फिर भी वह बानवे साल तक जिया। निष्कर्ष, दरअसल अधिकांश धूम्रपान करने वाले इस बात से कतई नहीं डरते कि यह लत उनका कितना नुकसान कर सकती है। एक अखबार की खबर के अनुसार अल्कोहल वह दूसरा सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से लोग कम आयु में ही मर जाते हैं। लोग इस खतरे से बचने के लिए क्या करते हैं? क्या वे सचमुच डर जाते हैं? ज़्यादातर मामलों में नहीं। शराब पीकर गाड़ी चलाने के नियमों और शराब पीने की उम्र बढ़ाने के बावजूद हर साल राजमार्गों पर पच्चीस हज़ार लोग शराब संबंधी दुर्घटनाओं की वजह से मरते हैं। दो लाख लोग स्थायी रूप से अपंग हो जाते हैं और 25 बिलियन डॉलर की संपत्ति नष्ट होती है। शराब संबंधी दुर्घटनाएँ 17 से 25 वर्ष के बीच की आयु के लोगों की मौत का सबसे बड़ा कारण है। पर गाड़ी चलाने और शराब पीने को लेकर कोई नहीं डरता। हमारे असली डर होते हैं नौकरी के लिए आवेदन करने का डर, तनख्वाह बढ़ाने की मांग करने का डर, सेल करने का डर, कोई ऐसा काम करने का डर जिसे हमारे दोस्त न पसंद करते हों, अपनी मनचाही चीज़ पाने का डर, और हमारे ये डर भावनाओं पर आधारित होते हैं। जो डर हमारी पहल करने की शक्ति को पंगु बना देते हैं, जो डर हमारे और सफलता या अच्छे जीवन के बीच में बाधा बनकर खड़े होते हैं, उनकी जड़ें दोषपूर्ण चिंतन में होती है। अब यह रही अच्छी खबर, हम इन डरों को जीत सकते हैं। हम उन मुश्किलों पर जीत हासिल करने का आनंद ले सकते हैं जो हमें सफलता, दौलत और सुख का आनंद लेने से रोकती है। आइए देखें कैसे। कर्म कीजिए, जिससे डर रहे हो वह काम कर दीजिए और डर गायब हो जाएगा। मिसेज फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट हालाँकि संपन्न परिवार में पैदा हुई थी, परंतु किशोरावस्था में उनमें असुरक्षा की प्रबल भावना थी। अपनी सहेलियों की तुलना में उनमें आत्मविश्वास की बहुत ज़्यादा कमी थी। परंतु बाद में एलिनोर डी रूजवेल्ट ने प्रबल आत्मविश्वास हासिल कर लिया। वे वक्ता, लेखिका और बीसवीं सदी की सबसे प्रभावशाली व प्रिय महिला बनी। कैसे?
लोगों के डर नाम की भयानक मनोवैज्ञानिक बीमारी को मिसेज रूजवेल्ट इसलिए जीत सकी क्योंकि उन्होंने यह समझ लिया कि इस बीमारी का इलाज किस तरह किया जा सकता है। उन्होंने अपनी पुस्तक यू लर्न बाय लिविंग में लिखा है, आप शक्ति, साहस और आत्मविश्वास ऐसे हर अनुभव से हासिल करते हैं जिसमें आप डर की आँखों में देखना सचमुच बंद कर देते हैं। आप इतने सक्षम बन जाते हैं कि खुद से कह सकें, मैं इस दहशत में जिया हूँ, मैं हर उस चीज़ का सामना कर सकता हूँ जो मेरे सामने आएगी। आपको हर वह काम करना चाहिए जो आप सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते। दूसरे शब्दों में, एलिनोर रूजवेल्ट ने कर्म करके डर को पराजित किया। उन्होंने डर का सामना किया और खुद को बताया, जिस काम से मैं डरती हूँ, मैं वह काम कर सकती हूँ और करूँगी। मैं अमेरिका के कुछ महानतम वक्ताओं के साथ मंच पर बोलता हूँ। जब हम अपने अनुभव और किस्से एक दूसरे को सुनाते हैं तो सभी इस बात पर सहमत होते हैं कि हज़ारों बार मंच पर बोलने के बाद भी वे नर्वस हो जाते हैं। हर बार भाषण देते समय वे थोड़े तनाव में होते हैं और फिर थोड़े डरे हुए। यही नहीं, सब लोग एक और बात पर भी सहमत होते हैं। भाषण देने से पहले घबराहट की वजह से एड्रेनलिन का बहाव तेज हो जाता है। वे अधिक चौकस हो जाते हैं और इसकी वजह से उन्हें प्रोत्साहन मिलता है कि वे अपनी बात को ज़्यादा अच्छी तरह से पेश कर पाएँ। नापसंद काम को कर दें, आपकी चिंता अपने आप कम हो जाएगी। हम में से हर एक के सामने ऐसे काम होते हैं जिनके बारे में हम सोचते हैं कि यह काम हमें न करना पड़े तो अच्छा है। हमारी ज़िंदगी में बहुत से डर होते हैं, जैसे किसी नए संभावित ग्राहक से मिलने जाने का डर, खराब आर्थिक स्थिति में कर्ज मांगने का डर, जब किसी नौकरी के मिलने की संभावना कम हो तो उसके लिए आवेदन करने का डर, अपनी पत्नी के साथ किसी समस्या पर विचार करने का डर, किसी गुस्सैल ग्राहक से बात करने के लिए फ़ोन उठाने का डर। यह रहा एक महत्वपूर्ण तथ्य है। आप दुखद काम को जितने लंबे समय तक टालेंगे, यह उतना ही ज़्यादा दुखद होता जाएगा। शायद आप अपनी तनख्वाह बढ़वाना चाहते हो, ट्रांसफ़र चाहते हो, काम के घंटे बदलवाना चाहते हो, परंतु यह ध्यान रखें कि आप अपनी नौकरी से संबंधित किसी चीज़ को मांगने में जितनी देर लगाएँगे, आपके सामने उतने अधिक कारण आ जाएँगे कि आपको यह मांग क्यों नहीं करना चाहिए। देर करने से आपका डर बढ़ता है, कर्म करने से डर खत्म होता है। एक दोस्त को उनके आँखों के डॉक्टर ने तीन साल पहले बताया, कि उसे मोतियाबिंद का ऑपरेशन करवा लेना चाहिए। सभी ऑपरेशन, चाहे उनमें जान जाने का खतरा हो या न हो, दुखद होते हैं। इसलिए मेरे मित्र ने इसे तीन साल तक टाला। आखिरकार जब वह एक आँख से लगभग अंधा हो गया तो उसने ऑपरेशन करवाया और छह घंटे में घर लौट आया। उसने मुझे बाद में बताया कि ऑपरेशन के डर की वजह से उसे तीन साल तक हर रात कम से कम दो घंटे तक नींद नहीं आई, यानी कुल मिलाकर दो हज़ार घंटों से भी अधिक की नींद। कर्म करने की असफलता की वजह से उसकी पढ़ने की क्षमता, टीवी देखने की सामर्थ्य और प्रकृति का आनंद लेने की क्षमता भी तीन साल तक काफ़ी प्रभावित हुई। यदि आवश्यक है तो इसे अभी कर दें। फिलोसफी ने मेरे दोस्त की चिंता के समय को बचा दिया होता। काम टालने से डर ताकतवर बनता है, कर्म करने से डर खत्म होता है। जिस काम से आप डर रहे हो, उसे कर दें और आपका डर गायब हो जाएगा। अपने बॉस के साथ किसी समस्या पर चर्चा करने से डर रहे हैं, उस पर चर्चा करें। किसी नौकरी के लिए आवेदन करने से घबरा रहे हैं, उसके लिए आवेदन दे दें। किसी व्यक्ति से डेटिंग के लिए पूछने से डर रहे हैं, उसे पूछ लें। मेरे एक दोस्त की हॉबी स्काई डाइविंग है। मैंने उससे पूछा कि उसने किस तरह पहली डाइविंग लगाने का साहस जुटाया। उसने कहा, मैंने दो काम किए। पहला, मैंने ज़मीन पर वे सारे निर्देश हासिल किए कि इसे किस तरह किया जाता है, और दूसरा, मैं कूद गया। टालने से हमारा आत्मविश्वास उसी तरह कम होता है जिस तरह बाढ़ भूमि का क्षरण करती है। आप किसी टालमटोल करने वाले मैनेजर के लिए काम करना पसंद नहीं करेंगे। और अगर आप निर्णय नहीं ले पाते तो आपके कर्मचारी भी आपके लिए काम नहीं करना चाहेंगे। जितने लंबे समय तक हम किसी अप्रिय मामले को टालते हैं, उतने ही लंबे समय तक वह हमें चिंतित करता है और हमें उतना ही अधिक दर्द सहन करना पड़ता है। किसी समस्या को शुरुआत में ही खत्म कर दीजिए। अगर घाव का इलाज नहीं किया जाए तो वह नासूर बन जाता है और हमारी जान ले सकता है। दूसरे लोग क्या सोचेंगे कि डर से कैसे निपटा जाए? हर आदमी दूसरों से प्रशंसा चाहता है। यह मानवीय स्वभाव की मूलभूत आवश्यकता है। किसी काम को करने से पहले, चाहे पहनने के कपड़े चुनना हो, घर सजाना हो, कार खरीदना हो या किसी ऑफ़िस में नौकरी करना हो, कई लोग खुद से पूछते हैं, मेरे दोस्त क्या कहेंगे? क्या उन्हें अच्छा लगेगा? क्या वे पीठ पीछे मुझ पर हंसेंगे? मेरा मज़ाक उड़ाएँगे? ज़्यादातर लोग वह काम करने से डरते हैं जिसकी वजह से दूसरों को सदमा लगे, बुरा लगे या वे विचलित हो जाएँ।
दूसरे लोग क्या सोचेंगे से निपटने का आसान तरीका, अगर आप डरेंगे तो आप स्वीकृत सामाजिक मानदंडों के अनुरूप काम करते रहेंगे। परंतु दूसरे लोगों की पसंद नापसंद और पूर्वाग्रहों के अनुसार अपनी ज़िंदगी गुजारने से आपका विकास कुंठित होता है। दूसरों के हिसाब से जीने वाले लोग अपनी प्रतिभा का गला घोंट देते हैं, जो सफलता का आनंद लेने के लिए एक अनिवार्य तत्व है। क्या दूसरे लोगों को यह अच्छा लगेगा कि डर को हराने के लिए यहाँ दो सुझाव दिए जा रहे हैं? पहला, आप जो काम करना चाहते हैं, अगर वह नैतिक और कानूनी दृष्टि से सही है तो उसे कर दें। आपका जीवन आपका है। जो दोस्त आपके अच्छे काम की आलोचना करते हैं, वे दरअसल आपके दोस्त नहीं हैं। संभावना इस बात की है कि जो लोग यह सोचते हैं कि आपका व्यवहार हमेशा उनके मानदंडों के अनुरूप होना चाहिए, वे लोग तब आपके साथ नहीं होंगे जब आपको धन, नौकरी या मदद की आवश्यकता होगी। जो लोग यह चाहते हैं कि आप भी उन्हीं की तरह सोचें, उन्हीं की तरह काम करें, उन्हें यह देखने में मज़ा आएगा कि आप असफल हो गए हैं या किसी तरह की मुश्किल में फंस गए हैं। यह याद रखें, जो लोग आपसे यह उम्मीद करते हैं कि आपका दृष्टिकोण उन्हीं जैसा हो, वे स्वयं बहुत असुरक्षित होते हैं। दूसरा, अगर आपको प्रशंसा ही चाहिए तो उनकी प्रशंसा चाहें जिनका आप सबसे अधिक सम्मान करते हो। एक मार्गदर्शक चुन लें। दूसरे लोग क्या सोचेंगे, यह पूछने के बजाय यह पूछें, जिस सबसे सफल व्यक्ति को मैं जानता हूँ, क्या वह मेरे मस्तिष्क में मौजूद विचार की सराहना करेगा? सफल लोग जिस तरह सोचते हैं और काम करते हैं, उसी तरह सोचें और काम करें। तैयारी करके डर को हराएँ। हर चार साल बाद अमेरिका में राष्ट्रपति पद का चुनाव होता है। इस पद के दो प्रमुख दावेदारों के बीच टेलीविज़न पर बड़ी बहस होती है। दस करोड़ या इससे भी अधिक लोग इस बहस को देखते हैं। चुनावी सर्वेक्षण में पीछे चल रहा उम्मीदवार इस बहस में बेहतर प्रदर्शन करके बराबरी करना चाहता है। जो उम्मीदवार आगे होता है, वह अपनी बढ़त बनाए रखने की कोशिश करता है। लाखों वोट और शायद पूरा चुनाव इस बात पर निर्भर करता है कि कौन सा उम्मीदवार देश की चुनौतियों को बेहतर तरीके से समझता है और किसके पास इन समस्याओं का सर्वश्रेष्ठ समाधान है और इसे समझने में कोई गलती नहीं करे। दोनों उम्मीदवार घबराए होते हैं, दोनों ही डरे होते हैं। महीनों और कई बार तो वर्षों की चुनावी तैयारी दांव पर लगी होती है। हर उम्मीदवार अपने स्वयंसेवियों की कड़ी मेहनत, चुनावी चंदे और सबसे बढ़कर देश के कल्याण के बारे में चिंतित होता है।
कोई उम्मीदवार ठीक ठीक यह नहीं जानता कि कौन से सवाल पूछे जाएँगे, परंतु उसे यह मालूम होता है कि किन मुद्दों के बारे में सवाल पूछे जा सकते हैं, जैसे आर्थिक मामले, विदेश मामले, विदेश व्यापार, राष्ट्रीय सुरक्षा और सामाजिक कल्याण। टीवी पर बहस या वाद विवाद के कुछ दिन पहले हर उम्मीदवार आमतौर पर चुनाव अभियान बंद कर देता है, एकांत में चला जाता है और तैयारी करता है। स्टाफ का एक सदस्य विरोधी उम्मीदवार की भूमिका निभाता है। स्टाफ के बाकी लोग रिपोर्टरों की भूमिका निभाते हैं और ऐसे सवाल पूछते हैं जो पत्रकार वास्तविक वाद विवाद में पूछ सकते हैं। वाद विवाद के इस विस्तृत अभिनय का उद्देश्य यह होता है कि उम्मीदवार का आत्मविश्वास बढ़ जाए और वह अपना प्रदर्शन सर्वश्रेष्ठ करने के लिए तैयार हो जाए। जब उम्मीदवार जनता के सामने जाते हैं तो जनता तत्काल भांप लेती है कि किसमें ज़्यादा आत्मविश्वास है और जनता ऐसा राष्ट्रपति चाहती है जिसमें आत्मविश्वास हो, दृढ़ता हो, निर्णय लेने की क्षमता हो और साथ में विनम्र भी हो। मतदाता ऐसा राष्ट्रपति चाहते हैं जिसे महत्वपूर्ण मुद्दों का ज्ञान हो। इमरसन ने लिखा है, डर हमेशा अज्ञान से पैदा होता है और मतदाता ऐसे उम्मीदवार का समर्थन नहीं करते जो अज्ञान की वजह से तैयार न हो। डर का प्रमुख कारण है अपूर्ण या अधूरा ज्ञान। पूरी तैयारी हो तो डर को हराने में मदद मिलती है। बॉक्सिंग मैच की प्रैक्टिस के लिए विजेता ऐसा पार्टनर चुनते हैं जिसकी बॉक्सिंग की शैली उनके प्रतिद्वंदी से मिलती जुलती हो। फुटबॉल का कोच बहुत अधिक तैयारी करवाता है ताकि टीम का आत्मविश्वास बढ़ जाए और डर दूर भाग जाए। विरोधी टीमों के खेल की फ़िल्मों की समीक्षा की जाती है, खास चालों की बार बार प्रैक्टिस की जाती है और खिलाड़ियों की व्यवधान पहुँचाने वाली गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि बराबरी की टक्कर में आत्मविश्वास ही निर्णायक तत्व होता है और आत्मविश्वास तैयारी से आता है। तैयारी नौकरी के इंटरव्यू में भी आत्मविश्वास बढ़ाती है। इंटरव्यू लेने वालों ने मुझे बताया कि नौकरी के लिए आवेदन करने वाले अधिकांश लोग, चाहे वे किशोर हों, हाल ही में निकले कॉलेज स्नातक हों या अधेड़ व्यक्ति हों, इंटरव्यू के दौरान डरे होते हैं और उनका डर साफ़ झलकता है। कुछ लोग तो इतने डरे होते हैं कि वे इंटरव्यू लेने वाले से नज़रें नहीं मिलाते। उनकी याददाश्त गड़बड़ा जाती है। वे कुर्सी के इधर उधर सरकते रहते हैं और उन्हें बहुत पसीना आता है। इस डर का प्रमुख कारण ज्ञान की कमी है। रोज़गार दिलाने वाले का बिज़नेस करने वाले एक मित्र ने मुझे बताया कि इंटरव्यू के डर को हराने के लिए किस तरह की तैयारी करना चाहिए।
पहला, जिस तरह का काम आप खोज रहे हैं, उसके बारे में जानें, अंदर से भी और बाहर से भी। दूसरा, यह जानें कि किस तरह आपकी योग्यता, आपका व्यक्तित्व और आपकी इच्छा नौकरी के अनुरूप है। यह जानें कि आप किस तरह योग्य हैं और आप नौकरी क्यों चाहते हैं। तीसरा, जिस कंपनी में आप जाना चाहते हैं, उसके बारे में जानकारी रखें। यह क्या करती है, इसका रिकॉर्ड कैसा है, इसे किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कंपनी और अपने संभावित काम के बारे में आपको जितना अधिक ज्ञान होगा, आप में उतना ही अधिक आत्मविश्वास होगा और आप में जितना अधिक आत्मविश्वास होगा, आपको नौकरी मिलने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। सेलिंग में आत्मविश्वास कैसे हासिल करें? लोगों को सबसे ज़्यादा डर सार्वजनिक रूप से बोलने में लगता है। ज़्यादातर लोगों को सार्वजनिक संभाषण के बाद अगर किसी बिज़नेस से सबसे ज़्यादा डर लगता है तो वह है सेलिंग। और मैं एक बार फिर दोहरा दूँ, सेल्स प्रेजेंटेशन देते वक्त लोगों को जो लकवा मार जाता है उसे दूर करने का उपाय है तैयारी। लोग इस बात से डरते हैं कि वे मूर्ख दिखेंगे, संभावित ग्राहक नहीं कह देगा, वे शर्मिंदा होंगे, वे भूल जाएँगे कि वे प्रोडक्ट के बारे में क्या क्या कहना चाहते थे। ऑर्डर के लिए पूछने का डर और सेल न कर पाने का डर। मेरे एक अच्छे दोस्त जॉन इवांस विश्व स्तरीय सेल्स प्रशिक्षक हैं। जॉन बताते हैं, सेलिंग का मूलभूत सिद्धांत है तैयारी। सेल्समैन में विनम्रता होना चाहिए, उसमें जोश होना चाहिए, परंतु बेचने के लिए उसे आत्मविश्वास का प्रदर्शन करना चाहिए। मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे प्रोडक्ट से आपकी आवश्यकताएँ पूरी होती हैं। अब जॉन आगे कहते हैं, अपने प्रोडक्ट को सफलतापूर्वक बेचने के लिए जिस प्रबल आत्मविश्वास की आवश्यकता होती है, उसे हासिल करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका दरअसल इकलौता तरीका है तैयारी। और तैयारी का अर्थ है ज्ञान। आप जो बेच रहे हैं उसका ज्ञान, आपके सामान से संभावित ग्राहक को मिलने वाले लाभ का ज्ञान और जिस व्यक्ति को आप सामान बेच रहे हैं उसका ज्ञान। अपने प्रोडक्ट या सेवा को जानिए, ठीक ठीक जानिए कि यह संभावित ग्राहक या प्रोस्पेक्टस के लिए क्या कर सकता है। इतनी अच्छी तरह तैयारी कीजिए कि आप किसी भी पूछे गए सवाल का जवाब दे सकें। निर्माण, आवश्यक मात्रा, गारंटी का ज्ञान रखिए, सीमाओं का ज्ञान रखिए, यानी आपको यह मालूम होना चाहिए कि प्रोडक्ट का प्रयोग कब नहीं करना चाहिए। दूसरी बात, यह जानकारी रखिए कि आपके प्रोडक्ट या सेवा से आपके प्रोस्पेक्टस को किस तरह मदद मिलेगी। आपका ग्राहक आत्मरुचि के नियम के हिसाब से काम करता है। जब कोई सेल्समैन प्रस्तुति देता है तो ग्राहक दरअसल यह जानना चाहता है, इसका मेरी समस्या से क्या संबंध है।
इससे मुझे क्या फ़ायदा होगा? आत्मविश्वास बढ़ाने वाला तीसरा तत्व है प्रोस्पेक्टस के बारे में ज्ञान। आप मशीनों को सामान नहीं बेच रहे हैं, आप लोगों को सामान बेच रहे हैं। जिस तरह परिचित लोगों के साथ रहने पर आप में आत्मविश्वास रहता है और आपको डर का अनुभव नहीं होता, उसी तरह प्रोस्पेक्टस के साथ रहने पर भी आप में तब आत्मविश्वास पैदा होता है जब आप उनकी व्यक्तिगत रुचियों, व्यक्तित्व, व्यक्तिगत जिम्मेदारियों, नौकरी की जिम्मेदारियों और परिवार के बारे में पर्याप्त जानकारी रखेंगे। इसलिए किसी सेल्स स्थिति में विश्वासपूर्ण कार्य करने के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। तीन चीज़ों का ज्ञान हासिल कीजिए। आप जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं उसका ज्ञान, इससे प्रोडक्ट को किस तरह लाभ पहुंचेगा इसका ज्ञान, और प्रोस्पेक्टस कौन है इसका ज्ञान। परंतु सेलिंग में आवश्यक आत्मविश्वास हासिल करने के लिए ज्ञान ही काफ़ी नहीं होता। एक चीज़ इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है और वह है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। अपने प्रेजेंटेशन की प्रैक्टिस ऐसे लोगों के साथ करें जो ग्राहक की भूमिका निभाएँ। शीशे के सामने प्रैक्टिस करें, या इससे भी अच्छा यह होगा कि आप किसी टीवी कैमरे से अपनी फ़िल्म बना लें, अपने हाव भाव देखें, अपनी आवाज़ पर ध्यान दें और अपनी बॉडी लैंग्वेज देखें। जब आप पूरी तरह तैयार होंगे तो आपके मन में सेलिंग का डर निकल जाएगा और आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। किसी भी काम में आत्मविश्वास उसी अनुपात में आता है जिस अनुपात में तैयारी होती है। सदियों से अधिकांश लोगों ने कॉलेज पूरा करने के बाद कभी विशेषज्ञ ज्ञान हासिल करने का कोई प्रयास नहीं किया। उन्होंने बिजनेस, मैनेजमेंट, सेलिंग या अपने प्रोफेशन के बारे में जो सीखा वह संयोग से और हिट और मिस आधार पर सीखा। परंतु अब जमाना बदल चुका है। आज सेमिनार, क्लिनिक, संक्षिप्त कोर्स और सम्मेलन आयोजित होते हैं, जिनमें आप किसी भी चीज़ के बारे में नवीनतम जानकारियाँ, तकनीकें और ज्ञान हासिल कर सकते हैं। विशेषज्ञ ज्ञान के ये स्रोत पारिवारिक शिक्षा की तुलना में तीन अतिरिक्त लाभ प्रदान करते हैं। इनमें विशेषज्ञ पढ़ाते हैं, न कि वे लोग जिनकी योग्यता सिर्फ डिग्री है। दूसरे, पढ़ाए जा रहे विषय का सीधा संबंध आपकी आवश्यकताओं से होता है और अनावश्यक जानकारी नहीं दी जाती। तीसरे, पढ़ाने वालों से आपको जितनी उपयोगी जानकारी मिलती है, उतनी ही उपयोगी जानकारी आप अपने सहभागियों से हासिल कर सकते हैं। विशेषज्ञ प्रशिक्षण बैठकें उन महत्वाकांक्षी लोगों को आकर्षित करती है जो ज़्यादा पैसे कमाने और ज़्यादा बड़ी सफलता का आनंद लेने के लिए उत्कृष्ट होते हैं। उत्साहवर्धक जानकारी पाने के लिए अपने पर्सनल कंप्यूटर की मेमोरी को प्रोग्राम कीजिए।
हम में से हर एक के साथ जो कुछ भी हुआ है, वह हमारी मेमोरी यानी याददाश्त में दर्ज है। हमारे दिमाग की याददाश्त और कंप्यूटर में स्टोर की हुई मेमोरी लगभग एक सी होती है। हमारे मेमोरी बैंक में दरअसल सैकड़ों बिलियन घटनाएँ हैं, जो बाहर आने के लिए आपके चेतन मस्तिष्क के इशारे का इंतज़ार कर रही है। बचपन के अनुशासन के विशिष्ट विवरण, दूसरे बच्चों की मदद, स्कूल में होने वाली घटनाएँ, लोगों के साथ बिताई पल, हर वह घटना जो आपके साथ हुई है या जिसमें आप शामिल हैं, वह आपकी मानसिक तिजोरी में सुरक्षित है। आपकी याददाश्त एक अद्भुत जगह है। इसमें बिलियनों चीज़ें भरी है। आपने जो चीज़ें देखी हैं, जो चर्चाएँ सुनी है, जिन वस्तुओं को स्पर्श किया है, जिन गंधों को सूंघा है, जिन खाद्य पदार्थों व द्रव्यों को चखा है, वे सब आपकी याददाश्त में सुरक्षित हैं और इसमें इससे भी ज़्यादा चीज़ें मौजूद हैं। आपकी आध्यात्मिक अनुभूतियाँ, आपके विचार और आपकी भावनाएँ भी आपके मस्तिष्क में है। आपका चेतन मस्तिष्क यह नहीं जानता कि आपकी याददाश्त की तिजोरी में कितना अद्भुत सामान भरा हुआ है, परंतु आपका अवचेतन मस्तिष्क यह बात जानता है। बहरहाल आपका चेतन चिंतन आपके अवचेतन मस्तिष्क के कार्यों को नियंत्रित करता है। आप चेतन रूप से उन घटनाओं का बहुत थोड़ा सा हिस्सा ही याद रख सकते हैं जिन्होंने आपको वर्तमान स्वरूप में ढाला है, परंतु आपका अवचेतन मस्तिष्क सब कुछ याद रखता है और आपके व्यवहार को प्रभावित करता है। आप वह इकलौते व्यक्ति हैं जो अपने लाभ के लिए अपने मस्तिष्क स्टोरेज बैंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपके विचारों पर डर हावी होने लगे, जब आपका आत्मविश्वास कम होने लगे, जब आपको महसूस हो कि आपकी दुनिया धराशायी हो रही है, तो आपके पास दो विकल्प होते हैं। पहला, आप अतीत के नकारात्मक, निराशाजनक, हताशा भरे विचार याद कर सकते हैं और उन्हें अपना मानसिक आहार बना सकते हैं। या दूसरा, आप प्रसन्नता के विचार, जीत के पल और अपने नियामतों को याद कर सकते हैं। आप अपनी मेमोरी बैंक से जो निकालते हैं वह अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। अगर आप नकारात्मक चीज़ें याद करते हैं तो आपको और अधिक कारण मिल जाएँगे कि आप सफल क्यों नहीं हो सकते, या आप पहली बार कोशिश करने पर क्यों असफल होंगे। बुरी बातें, असफलता की यादें, पराजय की यादें आपकी वर्तमान स्थिति पर दबाव डालने लगती हैं। वह मौके याद कीजिए जब आप कोशिश करने के बाद असफल हुए थे। वे अवसर याद कीजिए जब किसी ने आपको बताया था कि आपके विचार मूर्खतापूर्ण हैं और आपके लक्ष्य बहुत ज़्यादा ऊंचे हैं। उन शर्मनाक क्षणों को याद कीजिए जिन्हें आपने झेला है। अगर आप इन चीज़ों को याद करेंगे तो आपका डर आपको हरा देगा। परंतु आप सकारात्मक विकल्प भी चुन सकते हैं।
आप अपने मेमोरी बैंक को कह सकते हैं कि वह आपकी यादों की तिजोरी से अच्छे पोषक विचार निकाले। आप विजय, सफलता, अच्छे अनुभव निकाल सकते हैं, जो आपको प्रेरित करेंगे और आपका आत्मविश्वास बढ़ाएँगे। उन प्रोत्साहन के शब्दों को याद कीजिए जो आपने सुने हो। उन अवसरों को याद कीजिए जब दूसरों ने आपकी प्रशंसा की हो। अपनी उपलब्धियों और सफलताओं को याद कीजिए। इस बात का ध्यान रखें कि आपका मेमोरी बैंक इस बात की परवाह नहीं करता कि आप इसमें से किस तरह के विचारों को निकालते हैं। यह तो आपके जीवन की घटनाओं का सिर्फ़ एक वेयर हाउस होता है। फैसला आप करते हैं। मेमोरी बैंक के कोई पूर्वाग्रह नहीं होते। आपके चिंतन यंत्र का चेतन हिस्सा यह फैसला करता है कि क्या सफलता के विचारों को बाहर निकालकर डर को हराया जाए या फिर असफलता के विचारों को बाहर निकालकर डर के सामने हार मान ली जाए। मान लें, आप किसी महत्वपूर्ण इंटरव्यू का सामना कर रहे हैं। आपको सामने वाले व्यक्ति का सहयोग चाहिए, परंतु आप डरे हुए हैं। आपको यह डर लग रहा है कि आप हार जाएँगे। अब अगर आप ऐसी घटनाओं को याद करेंगे, जैसे याद करो स्कूल में तुम्हारे कितने खराब नंबर थे, भाषा की गलतियों की वजह से तुम पर लोग हँसते थे, तुम में आवश्यक योग्यताएँ नहीं है, तुम्हारी पूर्व पत्नी सोचती थी कि तुम मूर्ख हो, तो आपका आत्मविश्वास नष्ट हो जाएगा। परंतु अगर आप अपने मानसिक कंप्यूटर से आत्मविश्वास बढ़ाने वाली अच्छी यादें निकालेंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। जोखिम स्वीकार कीजिए, वे सफलता की ईंटें हैं। किसी व्यक्ति के आत्मविश्वास का सबसे बड़ा पैमाना है जोखिम उठाने की इच्छा। कोई व्यक्ति किस हद तक जोखिम से बचना चाहता है, उसी हद तक वह डरा होता है। पुरानी कहावत, कोई जोखिम नहीं, कोई लाभ नहीं, लगभग हमेशा सच होती है। जोखिम यानी नुकसान की संभावना सफलता के लिए उतनी ही आवश्यक है जितने जीवन के लिए हवा। कल्पना कीजिए क्या होगा अगर हर व्यक्ति यह फैसला कर ले कि वह शत प्रतिशत जोखिम रहित जीवन जीने की कोशिश करेगा। पहला, कोई किसान फ़सल नहीं बोएगा क्योंकि ज़्यादा बारिश हो सकती है या सूखा पड़ सकता है या बाज़ार में अनाज की कीमतें बहुत घट सकती है। दूसरा, कोई भी व्यक्ति नया बिज़नेस शुरू नहीं करेगा क्योंकि प्रतियोगिता के कारण वह चौपट हो सकता है। तीसरा, कोई भी टेलीविज़न कार्यक्रम नहीं बनाएगा क्योंकि हो सकता है इसे इतने कम दर्शक देखें कि इसे विज्ञापन न मिले। चौथा, निवेशक नई इमारतों, तेल के कुओं की खोज और नए काम में अपना पैसा नहीं लगाएँगे। पांचवा, कलाकार और लेखक काम करना बंद कर देंगे क्योंकि जनता उनकी रचना को अस्वीकार कर सकती है।
पूरी तरह सुरक्षित होने के लिए लोग अपना पैसा बैंकों से निकाल लेंगे, भोजन का संग्रह कर लेंगे, कार चलाने से इनकार कर देंगे और हॉस्पिटल में मरीज़ खून लेने से इनकार कर देंगे। सौ प्रतिशत सुरक्षा का लक्ष्य हमारी अर्थव्यवस्था को लगभग रातों रात नष्ट कर सकता है। अगर सभी लोग जोखिम से पूरी तरह बचना चाहें तो कोई भी किसी भी नौकरी के लिए आवेदन नहीं देगा। किसी साहित्यिक पत्रिका में कविता नहीं भेजेगा। किसी दोस्त से डेटिंग पर चलने के लिए नहीं पूछेगा। मीटिंग में नहीं बोलेगा या ऑर्डर के लिए नहीं पूछेगा। यह रहा एक महत्वपूर्ण बिंदु। सफलता चाहने वाले लोग जोखिम लेते हैं और कई बार जोखिम लेने की वजह से उन्हें नुकसान भी होता है। आज के मिलियनरों में सैंतीस प्रतिशत ऐसे हैं जो दौलत इकट्ठी करने के बाद दिवालिया हो गई, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी और वे दोबारा जीते। कोई भी निवेश हमेशा सही नहीं होता। जो लोग शॉपिंग सेंटर, रहवासी कॉलोनियों और दफ्तरों की इमारतें बनाते हैं, वे कई बार अपना पैसा गंवा देते हैं। ऑयल ड्रिलिंग बिज़नेस में ज़्यादातर कुएँ सूखे निकलते हैं। किसी भी फुटबॉल कोच का सीज़न हर साल आदर्श नहीं होता। सभी संगीतकार गलतियाँ करते हैं। हम असफलता के बाद कैसी प्रतिक्रिया करते हैं, यही सफलता की कुंजी है। आपने सुना होगा कि जो लोग किसी नौकरी या बिज़नेस में असफल हो जाते हैं, वे कहते हैं, मैंने यह करके देख लिया है, अब मैं दोबारा यह काम कभी नहीं करूँगा। कई बार हम सब ऐसा महसूस करते हैं कि हार मान लेना चाहिए, और अगर हम सावधान न रहें तो हम सचमुच हार मान लेंगे। समर्पण करने के लिए साथियों का प्रबल दबाव भी हो सकता है। वे आपसे कहते हैं, देखो, तुमने कोशिश करके देख ली, तुम्हारी योजना काम नहीं आई, दीवार से सिर क्यों फोड़ रहे हो? बुरा मत मानो, नए काम की कोशिश करने वाले ज़्यादातर लोग असफल होते हैं। ये लोग आपके समकक्ष और दोस्त अक्सर आपको समर्पण करते देखकर खुश होते हैं। यह निराशाजनक है, परंतु सत्य है। उनके पास अपने दम पर कुछ करने का साहस नहीं होता। अगर वे आपको असफल होते देखते हैं तो उन्हें अपने बारे में बेहतर महसूस होता है। आप उनमें से एक होते हैं, एक और औसत आदमी। आमने सामने की स्थिति में आत्मविश्वास कैसे जीता जाए? अक्सर आमने सामने की स्थितियों में दो बातें होती हैं। आप जो चाहते हैं या जो आपको वह हासिल होता है या फिर नहीं होता। जब आप किसी नौकरी के लिए आवेदन करते हैं तो आपके सामने एक और आदमी होता है, जिसके पास हाँ या ना कहने का अधिकार होता है। जब आप कोई वस्तु बेचते हैं तो आप आमतौर पर अपनी प्रस्तुति किसी ऐसे आदमी के सामने देते हैं, जिसमें हाँ या ना का फैसला करने की शक्ति होती है। और जब आपके प्रदर्शन का मूल्यांकन होता है, प्रमोशन का आग्रह होता है, या आप कोई खास चीज़ चाहते हैं तो आप आमतौर पर किसी अकेले व्यक्ति से बात करते हैं, उस व्यक्ति से जो सत्ता और शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। आपके डर को बढ़ाने वाली एक और बात यह है कि जिस व्यक्ति से आप मिल रहे हैं, उसके पास घरेलू मैदान का लाभ भी होता है। आप अपनी सेल्स प्रेजेंटेशन अपने ऑफ़िस में नहीं, बल्कि प्रोस्पेक्टस के ऑफ़िस में जाकर देते हैं। आप अपने बॉस से उसके चैम्बर में बात करते हैं, अपने चैम्बर में नहीं। थोड़ा दबाव महसूस होना स्वाभाविक है, क्योंकि जिस व्यक्ति को आप प्रभावित करना चाहते हैं, वह अपने परिचित माहौल में है, जबकि आप नहीं हैं। आज रात हज़ारों घरों में एक जीवन साथी दूसरे से कह रहा होगा, तुम तनाव में दिख रहे हो, तुम्हें कौन सी बात परेशान कर रही है? जवाब है, कल मेरे प्रदर्शन का मूल्यांकन होने वाला है और इसलिए मैं घबरा रहा हूँ, या डिपार्टमेंट के हेड ने मुझे कल मिलने के लिए बुलाया है। मैं इसलिए चिंतित हूँ क्योंकि मैं नहीं जानती कि वह क्या चाहता है, या मैं कल एक नए प्रोस्पेक्टस से मिलने जा रहा हूँ। मैंने सुना है कि वह बहुत ही कड़क स्वभाव का है। आमने सामने की मुलाकात में कुछ लोगों के साथ बहुत ज़्यादा समस्याएँ आती है। हम चर्चा के पहले दहशत और आतंक का अनुभव करते हैं। चर्चा के दौरान डरे और घबराए हुए हो सकते हैं और बाद में इस बात पर अफसोस कर सकते हैं कि हमने अपनी बात ठीक से नहीं कही और कई गलतियाँ कर दी। जब लोग किसी अधिकारी से बात करते हैं तो अक्सर बुरी तरह असफल हो जाते हैं। छोटा जिमी हर दिन तीस मिनट देर से स्कूल पहुँचता है। इस कारण उसे प्रिंसिपल ने ऑफ़िस में बुलाया। वह डर जाता है और यह नहीं बता पाता कि उसे देर इसलिए हो रही थी क्योंकि माँ के ऑफ़िस का समय बदले जाने के कारण उसे अपनी छोटी बहन की देखभाल करने के लिए रुकना पड़ता था। बेटी एक नौकरी के इंटरव्यू में बुरी तरह घबरा जाती है और पहले की नौकरियों के महत्वपूर्ण अनुभव का ज़िक्र करना भूल जाती है। बिल के दिमाग में कुछ जोरदार विचार है कि कंपनी को किस तरह बेहतर तरीके से चलाया जा सकता है, परंतु उसे बिग बॉस से डर लगता है। वह इतना घबरा जाता है कि जब उसे सुझाव मांगे जाते हैं तो वह अपने विचार भूल जाता है। यह ध्यान रखें कि कुछ मैनेजर और दूसरे सत्ताधारी लोग यह सीखने के लिए कोर्स में भाग लेते हैं कि दूसरों को कैसे दबाया जाए। हालाँकि लोगों को यह सिखाना शर्मनाक है कि दूसरों को कैसे परेशान किया जाए, परंतु हमें यह जान लेना चाहिए कि ज़िंदगी में ऐसा होता है। जब हमें आत्मविश्वास कम हो तो हम सत्ताधारी व्यक्तियों से किस तरह निपटें? हमें अपने विचार उस आदमी के सामने प्रस्तुत करने का आत्मविश्वास कैसे प्राप्त हो?
जिसमें हाँ या ना कहने की शक्ति हो। यहाँ दो सुझाव दिए जा रहे हैं, जो आपके काम आएँगे। पहला, मीटिंग से पहले खुद को बताएँ, हम दो महत्वपूर्ण लोग आपसी महत्व की किसी विषय पर चर्चा करने के लिए बैठ रहे हैं। मुझे उस चीज़ की आवश्यकता है जो सामने वाला प्रदान कर रहा है, परंतु उसे भी उस चीज़ की आवश्यकता है जो मैं प्रदान कर रहा हूँ। यह चर्चा हम दोनों के भाग्य को प्रभावित कर सकती है। साझे लक्ष्यों पर ध्यान एकाग्र करें। बचपन से ही हमें वयस्कों, शिक्षकों और सत्ता के अन्य लोगों का सम्मान करना सिखाया जाता है। इस तरह की सीख अच्छी है। किसी भी सामाजिक संगठन को बनाए रखने के लिए सत्ता का सम्मान किया जाना चाहिए, चाहे यह घर हो या बड़ा बिज़नेस हो या ऑफ़िस हो। बहरहाल इस प्रक्रिया में कई लोगों को सत्ताधारी लोगों का सम्मान करने के बजाय उनसे डरना सिखा दिया जाता है। सत्ताधारी लोगों का सम्मान करें। हाँ, सत्ताधारी लोगों से डरें कभी नहीं। सत्ता का डर और उसकी वजह से उत्पन्न आत्मविश्वास का अभाव सफलता की राह में असली बाधा है। इसलिए जब आप इंटरव्यू की तैयारी करें तो खुद के सामने दोहराएँ, हम दो महत्वपूर्ण लोग आपसी महत्व के किसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं। दूसरा, खुद को याद दिलाएँ कि सामने वाला व्यक्ति भी इंसान है, भगवान नहीं है। वह भी उसी तरह से भोजन पचाता है, सांस लेता है और खांसता है, जिस तरह से आप करते हैं। वह व्यक्ति संतुलित और महत्वपूर्ण हो सकता है, परंतु वह भी एक इंसान ही है, जिसके पास चिंताएँ, कुंठाएँ, बच्चों या जीवन साथी या पैसे की समस्या हो सकती है और यह चिंता भी कि दूसरे लोग कॉरपोरेट मैच में उसे हरा देंगे। और यह भी ध्यान रखें कि हो सकता है सत्ता में बैठा व्यक्ति भी आपसे उतना ही डर रहा हो जितना आप उससे डर रहे हो। आप जो बेच रहे हैं, उसे खरीदने वाला इंसान भी गलतियाँ करने से डरता है और अपने सुपीरियर के सामने गलत छवि बनाने से डरता है। आप जिस मैनेजर के अधीन हैं, उसे भी हमेशा इस बात की चिंता होती है कि जिस मैनेजर के अधीन वह काम कर रहा है, वह उसके बारे में क्या सोचेगा। यह दुर्भाग्यपूर्ण परंतु सत्य है कि सभी संगठनात्मक स्तरों पर लोग डरे होते हैं। हम एक दूसरे से जितने अलग हैं, उससे कहीं ज़्यादा एक समान है। मुझमें आत्मविश्वास है कि छवि बनाई। अपनी किसी करीबी सहेली के साथ थोड़ा शोध करें। इस तरह की बात कहें, आप और चार्ल्स इतने करीब हैं, क्या मैं आपसे पूछ सकती हूँ कि आप दोनों एक दूसरे की तरफ़ कैसे आकर्षित हुए? आपकी सहेली शायद इस तरह की बातें कहेगी। अरे हमने पाया कि हमारी रुचियाँ इतनी मिलती हैं कि यह स्वाभाविक ही था, हम इकट्ठे रहना चाहें।
या किसी पुरुष से कहें, आपकी और सोनिया की जोड़ी बहुत अच्छी है। कौन सी चीज़ आपको करीब लाई? और संभावित प्रतिक्रिया यह है, मैं उससे एक पार्टी में मिला, जल्दी हमने पाया हम दोनों को ही टेनिस पसंद है और हमारे लक्ष्य एक जैसे हैं। इसके बाद मुझे जो पहली चीज़ पता चली, वह है यह कि हम दोनों ने शादी कर ली। अब आपके दोनों दोस्तों ने अपने जीवन साथी चुनने के बहुत अच्छे कारण बताए हैं, परंतु उन दोनों ने ही इस बात को नज़रअंदाज कर दिया कि रंग रूप, आपसी शारीरिक आकर्षण पहले से ही था और इसी के बाद सांझी रुचियाँ खोजी गई थी। रंग रूप से आकर्षण निर्धारित होता है। रंग रूप जीवन साथी चुनने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आत्मविश्वास हासिल करने और डर जीतने का एक अचूक तरीका है आत्मविश्वास से पूर्ण छवि विकसित करना। जब आप जानते हैं कि आपकी छवि आत्मविश्वास से पूर्ण है तो आपका आत्मविश्वास बढ़ जाता है और आपके व्यवहार में भी आत्मविश्वास आ जाता है। दूसरे लोगों को तत्काल इस बात का एहसास हो जाएगा और वे आपके प्रति अधिक सम्मान दिखाएँगे। प्रोडक्ट या पैकेज का रंग रूप अत्यंत महत्वपूर्ण मार्केटिंग अवधारणा है। कंपनियाँ अपने प्रोडक्ट या पैकेट के डिज़ाइन पर हर साल 200 बिलियन डॉलर से अधिक खर्च करती हैं, सिर्फ़ इसलिए ताकि जो वे बेच रही हैं, उसके प्रति ग्राहक आकर्षित हों। कार खरीदते समय ज़्यादातर लोग इंजन को नहीं देखते, उनके लिए उसकी डिज़ाइन महत्वपूर्ण होती है। भोजन खरीदते समय ज़्यादातर लोग तत्वों को नहीं देखते, उनका विश्वास तो लेवल पर होता है। और यह फैसला करने में कि आपको नौकरी दी जाए या नहीं, आपके साथ डेटिंग पर जाया जाए या नहीं, या आपका सामान खरीदा जाए या नहीं, आपका रंग रूप सामने वाले के निर्णय को अवचेतन रूप से प्रभावित करता है। लोग पुस्तक का मूल्यांकन उसके कवर के हिसाब से करते हैं। अगर कोई व्यक्ति किसी पुस्तक को खोलकर उसके कुछ पेज पढ़े तो वह उसके बारे में विचार बदल सकता है। परंतु अगर पुस्तक का कवर यानी कि पैकेट आकर्षक न हो तो इस बात की संभावना नहीं है कि वह पुस्तक खोलने का कष्ट करेगा, जब तक कि वह लेखक को न जानता हो। स्थिति के हिसाब से सही कपड़े पहनने से आप अधिक सेलेबल बनते हैं। लोग आपके दिखने के हिसाब से आपका मूल्यांकन करते हैं। यह होता है। पहला, जिस सीमा तक आपकी छवि विशेषज्ञ जैसी होती है, लोग उसी के अनुरूप आपके विचारों का मूल्यांकन करते हैं। दूसरा, जब आप सत्ता की छवि प्रस्तुत करते हैं तो आपके कर्मचारी या अधीनस्थ सकारात्मक प्रतिक्रिया देते हैं।
तीसरा, जब आप अमीर दिखते हैं तो ग्राहकों के आपके साथ बिज़नेस करने की संभावना अधिक होती है। चौथा, बैंकर्स आपको पैसे उधार दे देंगे, अगर आपको देखकर उन्हें यह लगे कि आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह लोग भोजन, कारों या घरों को उनके दिखने के हिसाब से पसंद या नापसंद करते हैं, उसी तरह वे आपके दिखने के आधार पर ही आपके बारे में अपना विचार बनाते हैं। याद रखें, आपका 90 प्रतिशत पैक रहता है। ऑफ़िस में या सार्वजनिक स्थान पर लोग आपके शरीर का सिर्फ़ 10 प्रतिशत हिस्सा ही खुला देखते हैं। आपका सिर, चेहरा, गला और हाथ। किसी पुरुष का 90 प्रतिशत हिस्सा उसके सूट, शर्ट, जूते और मोजे के नीचे ढका हुआ रहता है और किसी महिला का 90 प्रतिशत हिस्सा ड्रेस, ब्लाउज, सूट, जूते और मोजे के नीचे ढका रहता है। जिस तरह लोग अपने आप को कपड़ों में पैक करते हैं, उससे खुद के बारे में उनके नज़रिए पर सीधा प्रभाव पड़ता है। हमारी पैकिंग का प्रभाव हमारे प्रति दूसरों के नज़रिए पर भी पड़ता है। वह व्यक्ति इतना अच्छा दिख रहा है, इसलिए वह अच्छा ही होगा, या दूसरे छोर पर वह व्यक्ति मूर्ख दिखता है, इसलिए वह मूर्ख ही होगा। स्वयं की सही पैकिंग से आपको दो तरह के लाभ होते हैं। पहली बात, आप में अधिक आत्मविश्वास आ जाता है। आप लोगों के साथ अधिक सहज होते हैं। आप नई स्थितियों का सामना करने में बेहतर समर्थ होते हैं। सही पैकिंग आपको आंतरिक शक्ति देती है। दूसरी बात, अच्छा दिखने से आपको तत्काल विजेता का लाभ मिल जाता है। जब आप आकर्षक और सफल दिखते हैं तो लोग आपके साथ बिज़नेस करना चाहते हैं। सवाल, मुझे यह कब पता चलेगा कि मैंने स्थिति के हिसाब से सही कपड़े पहने हैं? जवाब, जब तक आप अपने पहनावे में इतने सहज अनुभव करें कि आपको खुद से या दूसरों से यह न पूछना पड़े, क्या मैं ठीक दिख रहा हूँ? आप तब सही तरह से कपड़े पहने हैं जब आप अपने काम पर पूरा ध्यान लगा सकें और इस बारे में न सोचें कि आप किस तरह से पैक हैं। मैंने एक सेल्स मैनेजर को अपने सेल्स स्टाफ को यह सलाह देते सुना था, किसी स्थिति के लिए इतने उचित कपड़े पहने कि आपको यह याद ही न रहे कि आप क्या पहने हैं। आपका काम है ग्राहक की आवश्यकताओं पर शत प्रतिशत ध्यान देना और यह सोचना कि आप उन्हें किस तरह संतुष्ट कर सकते हैं। अगर आप अपने दिखने को लेकर चिंतित हैं तो आपकी कुछ मानसिक ऊर्जा गलत दिशा में जा रही है। उस दस प्रतिशत के बारे में क्या जिसे आप नहीं ढकते? उस हिस्से का क्या करें जिसे आप पैक नहीं कर सकें? आपके चेहरे और आपकी आँखों का आत्मविश्वास से क्या लेना देना है? मुझे स्पष्ट करने दें। आत्मविश्वासी दिखने का अचूक तरीका है मुस्कुराना मुस्कुराना और मुस्कुराना। इसे आजमाइए। एक सच्ची मुस्कुराहट दें और किसी आदमी या चीज़ के बारे में डरने की कोशिश करें।
आप ऐसा नहीं कर सकते। न ही आप मुस्कुराते समय चिंता कर सकते हैं या गुस्सा हो सकते हैं। मैं 25 साल तक चार्ल डब्ल्यू के करीब रहा हूँ। वह प्रिंटिंग बिज़नेस में एक सफल बिजनेसमैन है और वह मुस्कुराने वाला इंसान है। जब असंभव डेडलाइनें आती है, तब भी चार्ल्स मुस्कुराता रहता है। किसी बड़े कॉन्ट्रैक्ट की नीलामी के दौरान भी चार्ली मुस्कुराता है। जब कर्मचारी किसी समस्या को लेकर तनाव में आ जाते हैं, तब भी चार्ली मुस्कुराता रहता है। एक बार मैंने चार्ली की हमेशा मुस्कुराने की आदत के बारे में पूछा, खासतौर पर तब जब ज़्यादातर लोगों को मुस्कुराने का कोई कारण नहीं मिलता। चार्ली ने ज़ाहिर है मुस्कुराते हुए मुझे धन्यवाद दिया और कहा, मैंने स्वयं को मुस्कुराना सिखाया, चाहे परिस्थितियाँ कैसे भी हों, इससे मैं बेहतर अनुभव करता हूँ। इससे दूसरे लोग हथियार डाल देते हैं। हो सकता है वे मुझे विचलित करने या गुस्सा करने या चिंतित करने आए हों, पर मेरी मुस्कुराहट से वे हमेशा बेहतर मूड में आ जाते हैं। स्वीकृति जीतने के लिए अपनी आँखों का प्रयोग कैसे करें? आपकी आँखें दो तरह से आपकी मदद कर सकती हैं। पहला, दूसरे लोगों से नज़रें मिलाने से यह व्यक्त होता है, मुझमें आत्मविश्वास है, मैं विजेता हूँ और मैं जानता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। अगर आप कुछ कहते या मांगते समय सामने वाले से नज़रें नहीं मिलाते तो सामने वाला यह मान लेता है कि आप कुछ छुपा रहे हैं, आप ईमानदार नहीं हैं या आप कमज़ोर और डरे हुए हैं। अगर आप शर्मीले हैं तो नज़रें मिलाने की आदत डालने का सिर्फ़ एक ही तरीका है। लोगों से नज़रें मिलाने का तब तक अभ्यास करें जब तक कि आपको इसकी आदत न पड़ जाए। परंतु सफलता पाने के लिए सामने वाले से नज़रें मिलाने के अलावा भी आपकी आँखों को बहुत कुछ करना पड़ता है। आपकी आँखें जो कहती है, उसी से दूसरे लोगों की सबसे महत्वपूर्ण प्रतिक्रिया तय होती है। आँखें सचमुच आत्मा का दर्पण होती है। आँखें हमेशा हकीकत बताती है कि आप कैसा अनुभव कर रहे हैं और आप कैसा महसूस कर रहे हैं। प्रेम, घृणा, नफरत, डर या जो भी भाव आप महसूस कर रहे हैं, आपकी आँखें हर पल उन भावों को व्यक्त करती है। एक उदाहरण से मैं इसे स्पष्ट कर दूँ। अपनी आँखों की अभिव्यक्ति की शक्ति को खोजने के लिए किसी मित्र की मदद लें। अपने मित्र की तरफ़ दो या तीन मिनट तक देखें और इस दौरान गहराई तथा गंभीरता से सोचें, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। फिर अपने मित्र से पूछें, मेरी आँखें क्या कह रही थी? आपका मित्र कह सकता है, आपकी आँखें कह रही थी कि आप मुझे पसंद करते हैं या मुझसे प्रेम करते हैं। फिर बिना अपने चेहरे के भाव बदले मन में घृणा और क्रोध के विचार भरकर अपने दोस्त की तरफ़ देखें। एक बार फिर उनसे पूछें, मेरी आँखें क्या कह रही थी? और सामने वाला व्यक्ति कहेगा, आपकी आँखें कह रही थी कि आप मुझे पसंद नहीं करते। आपकी आँखें आपके द्वारा महसूस किया गया हर भाव अभिव्यक्त करती है। प्रेम, नफरत, अवहेलना, खुशी, डर, चिंता। इस बिंदु को समझें और इसका अभ्यास करें। अपनी आँखों से कोई भाव व्यक्त करने के लिए आपको अपने मन में वह भाव पैदा करना होगा। आपको सोचना होगा, मैं आपकी परवाह करता हूँ, तभी आपकी आँखें कह पाएँगी, मैं आपकी परवाह करता हूँ। याद रखें, आपकी आँखें आपकी आत्मा की तस्वीर है। कोई भी, निसंदेह कोई भी, अपनी आँखों की तस्वीर को तब तक नहीं बदल सकता जब तक कि वह अपने सोचने के तरीके को न बदल ले। हो सकता है विचार बदलने में एक या दो मिनट लगें और फिर आँखें उस बदले हुए भाव को व्यक्त करने लगेंगी, परंतु यह प्रक्रिया बिल्कुल निश्चिंत है, शाश्वत सत्य है। दूसरे लोगों के साथ महत्वपूर्ण मुलाकातों में आप अभिव्यक्ति की इस तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं। इस स्थिति की कल्पना करें, आप अपने बॉस को पसंद नहीं करते, परंतु आपको उनसे कोई विशेष लाभ चाहिए। अपना आग्रह करने से पहले उनके बारे में ऐसी बातें सोचें जिनकी आप प्रशंसा करते हैं। बॉस के बारे में कोई ऐसी चीज़ सोचें जिसकी आप सराहना करते हो। ऐसा करने से इस बात की संभावना काफ़ी बढ़ जाएगी कि आपका बॉस आपकी बात मान ले। नुकसान से सबक लें। आज अंतरिक्ष यात्रा इतनी आम हो गई है कि अब यह खबर नहीं रह गई है, परंतु किसी मनुष्य को पृथ्वी की कक्षा में पहुँचाने से पहले लगभग सोलह हज़ार अंतरिक्ष यानों को भेजा गया। हर असफलता का विश्लेषण दो सवालों के जवाब जानने के लिए किया गया। क्या गलत हुआ था और अगली उड़ान में हम इस समस्या को किस तरह सुधार सकते हैं। हवाई यात्रा आज यातायात का सबसे सुरक्षित माध्यम है, क्योंकि हर हवाई दुर्घटना या हार का अध्ययन यह जानने के लिए किया जाता है कि दुर्घटना क्यों हुई और इसे किस तरह रोका जा सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका के तैतीस हज़ार हवाई जहाज़ नष्ट हुए। चूँकि युद्ध चल रहा था, इसलिए हर दुर्घटना का विस्तार से विश्लेषण नहीं किया गया, परंतु जो कुछ हमने सीखा, उसके आधार पर हमने हवाई जहाज़ों को अधिक सुरक्षित बनाया। हवाई यात्रा अब इतनी सुरक्षित है कि 100 बिलियन मील की उड़ान में सिर्फ़ एक दुर्घटना होती है। व्यावसायिक उड़ान कितनी सुरक्षित है? कोई व्यक्ति 600 मील प्रति घंटे की रफ्तार से 2400 घंटे 1000 साल तक उड़ता रहे, तब कहीं जाकर उस व्यक्ति के हवाई दुर्घटना में मरने की आशंका होगी। आज खतरा उड़ान के दौरान नहीं है, बल्कि हवाई अड्डे तक जाने और वहाँ से आने के दौरान है। हवाई यात्रा की तुलना में सड़क से यात्रा करना पंद्रह गुना अधिक असुरक्षित है।
चिकित्सा में प्रगति इसलिए होती है क्योंकि डॉक्टर असफलता से सबक सीखते हैं। एक पीढ़ी पहले तक हृदय का बाईपास ऑपरेशन इतना खतरनाक माना जाता था कि इसका प्रयोग अंतिम विकल्प के रूप में किया जाता था। चूँकि सर्जनों ने पिछली असफलताओं से सीखा, इसलिए आज डॉक्टर एक दिन में ऐसे कई ऑपरेशन कर रहे हैं। आग लगना एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, पर जब आग बुझाने वाले आग लगने के कारण का पता लगाते हैं तो इमारतों के कानून लिखे जाते हैं ताकि ऐसी घटना दोबारा ना हो सके। जिन सबसे सफल लोगों को आप जानते हो, उनके बारे में सोचें। उनमें से हर एक जितनी बार जीता है, उससे ज़्यादा बार हारा होगा। जाँच करने पर पाएँगे कि हर शीर्षस्थ व्यक्ति ने बहुत झटके सहे हैं, जैसे हाँ से अधिक बार नहीं सुना है। नौकरी के लिए उसे ठुकराया गया है, नौकरी से निकाला गया है, दुर्घटनाएँ हुई हैं, बुरे स्वास्थ्य के दौर आए हैं, मादक द्रव्यों का शिकार रहा है, बुरे निवेश किए हैं और अपमान सहा है। सफलता का रहस्य पराजय से बचना नहीं है, इसके बजाय सफलता का रहस्य है पराजय के बाद विकास करना। नुकसान हमेशा एक संभावित सबक है। कोई भी बच्चा दर्जनों बार लड़खड़ाए या गिरे बिना चलना नहीं सीख सकता। हर महान मनोरंजनकर्ता ने कई बुरे प्रदर्शन किए हैं, तब कहीं जाकर वह इस काबिल बना कि लगातार अच्छा प्रदर्शन कर सके और हर प्रशंसित मैनेजर ने दर्जनों बड़ी गलतियाँ की है। गलतियाँ सब करते हैं। हम किस तरह अपने नुकसानों, पराजयों और गलतियों को देखने का चुनाव करते हैं, अंततः उसी से यह निर्धारित होता है कि कौन सफल होगा और कौन औसत ज़िंदगी जिएगा। सभी प्रोफेशनलों से आशा की जाती है कि वे सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें। हम जो भी करते हैं उसमें हमारा सर्वश्रेष्ठ प्रयास होना चाहिए, परंतु पूर्णता या परफेक्शन असंभव है। राह में असफलताएँ हमेशा मिलेंगी। कोई योजना, कोई मशीन, किसी भी तरह का कोई भी व्यवसाय कभी भी पूरी तरह फुल प्रूफ नहीं हो सकता। नुकसान अवश्यंभावी है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या हमने नुकसान से कुछ सीखा? सफलता और आत्मविश्वास जीतने की कुंजी है। पोस्टमार्टम। अगर हम स्मार्ट हैं तो हारने के बाद हम दो सवाल पूछें। पहला, क्या गलत हुआ? याद रखिए, हर पराजय का एक सटीक स्पष्टीकरण होता है। दूसरा, हम इस गलती को किस तरह सुधार सकते हैं? किसी भी समस्या को सुलझाने के लिए हमेशा नई तकनीकें इस्तेमाल की जा सकती हैं।
गहरे आत्मविश्वास के लिए इन अवधारणाओं को आजमाएँ। पहला, डर की जड़ को पहचानें, बुरी तरह भटका हुआ चिंतन। दूसरा, जिस काम से आप डर रहे हो, उसे कर दें और आपका डर गायब हो जाएगा। तीसरा, तैयारी करके आत्मविश्वास बढ़ाएँ। नौकरी के इंटरव्यू, सेल्स प्रेजेंटेशन और लोन के आग्रह के डर को इसकी तैयारी कीजिए, कार्यक्रम द्वारा हरा दें। चौथा, अपने मस्तिष्क के बैंक से विजय की यादें निकालें, पराजय की नहीं। याद रखें, केवल आप ही अपने विचारों को नियंत्रित कर सकते हैं। पांचवा, जो काम आप करना चाहते हैं, अगर वह कानूनी और नैतिक है तो उसे कर दें। छठा, आमने सामने की स्थिति में पहला, खुद को बताएँ, हम दो महत्वपूर्ण लोग आपसी महत्व के किसी विषय पर चर्चा कर रहे हैं। और दूसरा, खुद को याद दिलाएँ कि सामने वाला व्यक्ति भी एक इंसान है। सातवां, आत्मविश्वास की छवि विकसित करें। अपनी पैकिंग इस तरह करें कि लोग आप में रुचि लें। आठवां, अच्छे सकारात्मक विचार सोचकर अपनी आँखों को सही तरह की शक्ति दें। नौवां, नुकसान एक सबक है। सबक सीखें और बड़ी सफलता की ओर आगे बढ़ें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय पाँच की तरफ़, जो है सफलता के लिए सौ प्रतिशत दें। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू, अध्याय पाँच, सफलता के लिए सौ प्रतिशत दें। ज़्यादा कुछ दिए बिना बहुत कम मिलता है। सफलता, दौलत और सुख उदारता से मिलते हैं, न कि स्वार्थ से। आप जितना ज़्यादा देते हैं, आपको उतना ही ज़्यादा मिलता है। सफल लोग उदार होते हैं, लोग उनसे जितनी उम्मीद करते हैं, वे लोगों को उससे अधिक देते हैं। देने पर ध्यान केंद्रित करें और जल्दी ही आपको अपने आप मिलने लगेगा। आइए देखें ऐसा किस तरह होता है। सोचिए, एक दर्जन का असली मतलब है तेरह है। जब मैं छोटा था तो मेरे पिताजी पास के कस्बे में मीठी मकई बेचते थे। जब मैं गिनने लायक हुआ तो पिताजी ने मुझे यह ज़िम्मेदारी सौंपी कि मैं मकई के एक दर्जन भुट्टों की ढेरियाँ बना दूँ। इसमें मुझे बहुत गर्व महसूस हुआ। मैं पाँच साल का था, परंतु मुझे लगा जैसे मैं भी अपना योगदान दे रहा हूँ।
इसलिए पिताजी के आदेश का पालन करते हुए मैंने मकई की ढेरियाँ बना दी। हर ढेरी में पूरे बारह भुट्टे थे। जब पिताजी ने मेरी बनाई ढेरियों के कुछ सैंपल देखे तो वे बास्केट के पास गए। उन्होंने मकई के कुछ और भुट्टे निकाले तथा हर डेयरी में एक बूटा बढ़ा दिया। इससे मैं बहुत नाराज़ हुआ और मैंने उनसे कहा, मैं जानता हूँ कि कैसे गिना जाता है। एक दर्जन का मतलब बारह होता है। अब हर डेयरी में तेरह भुट्टे हो गए हैं। तेरह का मतलब एक दर्जन नहीं होता। मैंने विरोध किया। पिताजी ने मुस्कुराते हुए धीरे से समझाया, जब हम मकई बेचते हैं तो हर दर्जन में तेरह भुट्टे होते हैं। देखो, हम सिर्फ़ अच्छी मकई बेचते हैं, परंतु अगर भुट्टे पर अब भी छिलका हो तो हमारे ढेर में एक खराब भुट्टा भी निकल सकता है, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता। इसलिए हम अपने दोस्तों को एक अतिरिक्त भुट्टा दे देते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे ग्राहक यह न समझे कि हमने उन्हें धोखा दिया है। इसके अलावा पिताजी ने आगे कहा, हम चाहते हैं कि जो भी हमारी मकई खरीदे, वह कस्बे में अपने पड़ोसियों को बताए कि हमारे भुट्टे कितने अच्छे हैं। इस तरह से हमारी मक्का अधिक बिकेगी और हम अधिक धन कमा पाएँगे। मैंने इस बात के कई उदाहरण देखे कि लोग अपने प्रोडक्ट बेचने में उदारतापूर्वक गिनती करते थे। एक बार हमने सैकड़ों मील की दूरी पर स्थित हेचरी से चूजे खरीदे। हेचरी हमें हर बॉक्स में सौ चूजे भेजने वाली थी। जब चूजे आए तो उन्हें गिनने की ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी गई। मैं यह देखकर हैरान हो गया कि हर बक्से में 107 या 108 चूजे निकले, न कि सौ, जिनका हमने ऑर्डर दिया था। हेचरी ने हर बक्से में कुछ अतिरिक्त चूजे रख दिए थे, ताकि अगर उनमें से कुछ बीमार हो तो भी हमें पूरे चूजे मिल सकें। ऐसा करने की वजह से उस हेचरी के ग्राहक हमेशा उसी से चूजे खरीदते रहे। नकारात्मक प्रचार नहीं हुआ और उसका बिज़नेस तरक्की करता गया। यह एक अद्भुत और स्मार्ट तरीका है। ज़ाहिर है, कई साल बाद मैंने यह जाना कि एक दर्जन का मतलब है तेरह, की अवधारणा कुछ बेकरों द्वारा लंबे समय से प्रयुक्त की जा रही है। बेकर्स डजन वाक्यांश इसलिए प्रचलन में आया, परंतु तब तक अतिरिक्त देना मेरे स्वभाव का हिस्सा बन चुका था। अगर आप थोड़ा अतिरिक्त देंगे तो आप हीरो बन जाएँगे। उम्मीद से कम देंगे तो आप खुद को किसी की नफरत की सूची में शामिल कर लेंगे। हर एक जितना सौदा करता है, उससे अधिक पाना पसंद करता है। कोई भी धोखा खाना पसंद नहीं करता। आप जितने सामान की कीमत लेते हैं, उससे कम पाने से आप नाराज़ होते हैं। आपके अहं को धक्का लगता है और आप उस कंपनी की बुराई करना चाहते हैं जिसने आपसे अनुचित लाभ उठाया हो।
स्मार्ट लोग बढ़ाते हैं, मूर्ख लोग कम करते हैं। सीखने का सबसे महत्वपूर्ण तरीका है ध्यान से देखना। हमें सफलता के मूलभूत सिद्धांत सिखाने वाले सबक लोगों के साथ हर मुलाकात में उपलब्ध होते हैं। इस उदाहरण पर विचार करें। आप किसी कैंडी स्टोर में जाएँ और एक पौंड खुली कैंडी मांगते हैं। काउंटर के पीछे बैठा आदमी तराजू पर कैंडी का एक बड़ा ढेर रख देता है, शायद 20 औंस और भी, और फिर आपकी कैंडी एक एक करके कम करना शुरू करता है, जब तक कि वज़न ठीक 16 औंस न हो जाए। आपको कैसा महसूस होता है? आपको लगता है जैसे आपके साथ धोखा किया गया हो। अवचेतन रूप से आपने कैंडी के 20 औंस के बड़े ढेर को अपनी कैंडी मान लिया था। जब काउंटर के पीछे बैठा आदमी इसमें से कुछ कम कर देता है तो आपको ऐसा महसूस होता है जैसे वह आपकी कैंडी को चुरा रहा हो। काउंटर के पीछे बैठे समझदार लोग बढ़ाने वाले नीति का प्रयोग करते हैं। वे एक तराजू पर कैंडी की तुलनात्मक रूप से कम मात्रा रखते हैं, शायद 10 से 12 औंस। फिर वे मात्रा बढ़ाते जाते हैं, जब तक कि तराजू 16 औंस नहीं दिखती। अचेतन रूप से इससे आपको अच्छा महसूस होता है, क्योंकि आपको ऐसा लगता है जैसे आपको अतिरिक्त कैंडी मिल रही है। 16 औंस 16 औंस ही होते हैं, परंतु एक पौंड को किस तरह से गिना जाता है, इससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। हाल ही में सुपरमार्केट के सी फ़ूड काउंटर पर मुझसे आगे खड़ी एक महिला ने एक पौंड झींगे का ऑर्डर दिया। काउंटर पर बैठे आदमी ने लापरवाही से लगभग दो पौंड झींगे उठाकर तराजू पर रख दिए और फिर वह उसे कम करने लगा। आखिरकार जब झींगे ठीक सोलह औंस हो गई तो महिला ने गुस्से भरी आवाज़ में कहा, मैंने अपना इरादा बदल लिया है, अब मुझे झींगे नहीं चाहिए, और वह बाहर चली गई। निश्चित रूप से काउंटर पर बैठे लोगों को सामान तोलने में सावधानी रखना चाहिए। उस दिन झींगे की कीमत चौदह डॉलर प्रति पौंड थी, यानी सतासी पॉइंट पाँच सेंट प्रति औंस। परंतु मुद्दे की बात यह है कि ग्राहक को ऐसा कभी नहीं लगना चाहिए कि उसके साथ धोखा किया गया हो। सफल बिज़नेस कंपनियाँ अपनी सेल बढ़ाने के लिए ऐसे रचनात्मक तरीके खोजती रहती है, जिनके द्वारा कुछ अतिरिक्त प्रदान करने की उदार तकनीक का प्रयोग किया जा सके। इसके उदाहरण देखिए। पत्रिका की सदस्यता के साथ एक पॉकेट कैलकुलेटर मुफ़्त मिलता है। टेलीविज़न सेट खरीदने पर रिमोट कंट्रोल फ्री आता है और दवा कंपनी एक की कीमत में दो देती है। जब आप लोगों को उनके धन के बदले में उनकी आशा से अधिक देते हैं तो लोग आपको पसंद करते हैं और आपसे सामान खरीदते हैं। उदारता या अधिक देने वाली शैली चमत्कार करती है।
इसके प्रमाण बहुत प्रबल हैं। बहरहाल, अब भी कई बिज़नेस कंपनियाँ हैं जो यह मानती है कि सफलता का अर्थ होता है धोखा देना। ऐसे उदाहरण आम हैं कि कई स्टोर ऐसे विज्ञापन करते हैं, जिनमें अस्तित्वहीन उपकरण मूर्खतापूर्ण रूप से कम कीमत पर बेचने का वायदा होता है। परंतु इसके बाद वे ग्राहक से विवाद करते हैं, उसे धमकाते हैं, यह कोशिश करते हैं कि वह ज़्यादा कीमत वाला कोई प्रोडक्ट खरीदने पर विवश हो सके। इस तरह के बदमाशों को देखें, परंतु सिर्फ़ यह सीखने के लिए कि सफल कैसे नहीं हुआ जाता है। आप अतिरिक्त के सिद्धांत का इस्तेमाल जीवन के हर क्षेत्र में कर सकते हैं। पहला, अपने बॉस की अनपेक्षित व अतिरिक्त सेवा करें। ऐसा करने पर आप अधिक तनख्वाह, अधिक अतिरिक्त लाभ और प्रमोशन के दावेदार बन जाते हैं। दूसरा, स्कूल से मिले अपने होम असाइनमेंट में थोड़ा अतिरिक्त कर दें और बेहतर ग्रेड हासिल करें। तीसरा, अपने बच्चों को थोड़ा ज़्यादा समय दें और बदले में अधिक प्रेम व सहयोग पाएँ। चौथा, कार पार्किंग के अटेंडेंट को सम्मान दें। आपकी कार की बेहतर देखभाल होगी। जब आप लोन तराश दें तो झाड़ियों को भी तराश दें। कई संगठनों में हमें विशेषज्ञ मिलते हैं। ऐसे लोग जो काम की मात्रा और क्वालिटी का स्तर निर्धारित करते हैं, यानी यह पैमाना बनाते हैं कि किस व्यक्ति से कितने समय में कितने काम की आशा की जा सकती है। समय के साथ व्यक्ति इस बात का आदी हो जाता है कि उससे कितने काम की उम्मीद की जाती है। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह व्यक्ति कितना काम करता है या करना चाहता है। इससे सौ प्रतिशत अधिकतम प्रयास करो वाला समाज बनने के बजाय दुर्भाग्य से हमारा समाज न्यूनतम आवश्यक काम करो वाला समाज बन चुका है। यह दुर्लभ है कि लोग अधिक धन या अन्य सुविधाओं के वायदे से प्रोत्साहित होकर न्यूनतम आवश्यक कार्य से अधिक करें। और अगर कोई व्यक्ति अपना निर्धारित काम करने के बाद अतिरिक्त काम करने की पहल करता है तो उसके सहकर्मी उसकी हँसी उड़ा सकते हैं। यूनियन लीडर्स द्वारा समझौते की सौदेबाजी में इस बात पर बहुत वाद विवाद होता है कि उनके सदस्यों को कितना कम काम करना चाहिए। यूनियन एग्जीक्यूटिव अपने सदस्यों को गर्व से बताते हैं, देखो, मैंने कम काम के बदले में तुम्हें अधिक तनख्वाह दिलवा दी। मुझे अपना वोट दो, ज़्यादा पैसे दो, असीमित एक्सपेंस अकाउंट दो, शोफर सहित लिमोजिन कार दो, और अगली बार जब हम सौदेबाजी करेंगे तो मैं तुम्हें कम काम करने के बदले में और ज़्यादा तनख्वाह दिलवाऊँगा। मैं वॉशिंगटन जाऊँगा और वहाँ लोगों से कहूँगा कि वे तुम्हारी नौकरियाँ बचाएँ।
यह देश की उत्पादकता और बिज़नेस की बहुत बड़ी तथा प्रमुख समस्या है। दूसरे लोगों के कर्मचारियों को ज़्यादा काम करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, जबकि हमारे यहाँ कर्मचारियों को कम काम करने के सभी संभव लाभ दिए जाते हैं। खेत पर बड़े हुए बच्चे के रूप में मुझे याद है कि काम का कोई मानक पैमाना नहीं होता। हो सकता था पहला काम यह दिया गया हो, लान तरासो, और मूलभूत काम के साथ हमेशा एक और काम जुड़ा रहता था, फिर झाड़ियाँ तरासो। या मूलभूत काम हो सकता था फेंस सुधारो, जिसके साथ जुड़ा दूसरा काम हो सकता था, खरपतवार भी साफ़ कर दो। फिर भी कोई कृत्रिम पैमाना नहीं होता जो बताए कि पर्याप्त काम कितना था। करने वाले काम हमेशा ज़्यादा होते थे, उन्हें करने के लिए समय कम होता था, परंतु चूँकि काम ज़रूरी और विविध प्रकार के होते थे, इसलिए उन्हें करने में मज़ा आता था। यह रहा नौकरी में आगे बढ़ने, प्रमोशन पाने, ज़्यादा पैसे कमाने और सबसे महत्वपूर्ण बात, काम का आनंद लेने का मूलभूत सिद्धांत। सौंपे गए काम को अधिकाधिक कुशलता और शीघ्रता से करें तथा इसके बाद खुशी खुशी ज़्यादा काम करने की पहल करें। याद रखें, जब आप लोन तराश दें तो इसके बाद झाड़ियों को भी तराश दें। मैं आपको एक बहुत सफल व्यक्ति का उदाहरण दे दूँ, जो अतिरिक्त काम की पहल करके शिखर पर पहुँचा। चार सप्ताह पहले मैं कैलिफ़ोर्निया की प्रसिद्ध सिलिकॉन वैली में एक शीर्ष कंप्यूटर कंपनी के मैनेजमेंट समूह के सामने भाषण देने गया। डिनर के दौरान और भाषण के पहले मैंने अपने मेजबान से कहा, आपने कहा था कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यहाँ पर रहेंगे, वे कहाँ हैं? मित्र ने कहा, वे आपके बाईं तरफ़ तीसरी टेबल पर बैठे हैं। मैंने उस तरफ़ देखा और जब मुझे वहाँ सीईओ जैसा कोई व्यक्ति नहीं दिखा तो मैंने मेजबान के साथ अपनी चर्चा दोबारा शुरू कर दी। कुछ मिनट बाद मैंने दोबारा पूछा, सीईओ कहाँ बैठे हैं? मेजबान ने दोबारा उस टेबल की तरफ़ इशारा किया और सीईओ का वर्णन किया। वह आदमी, मैंने कहा, अरे, उनकी उम्र तो पैंतीस भी नहीं होगी, क्या वे सचमुच सीईओ हैं? मेजबान हंसा और उसने कहा, वह सिर्फ़ चौंतीस साल का है और वह हमारा सीईओ है। जब टिम हमारी कंपनी में तेरह साल पहले आया था, तब वह सीधा कॉलेज से निकला था, जहाँ उसके कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई की थी। वह मेरे अधीन काम करता था। मैंने उसे पहला काम यह दिया कि वह हमारे बिलिंग के तरीकों की जाँच करे। हम अपने कंप्यूटर सिस्टम बड़े अस्पतालों को बेचते हैं। मुझे किसी गड़बड़ी की उम्मीद नहीं थी। मैंने सोचा कि यह काम बहुत छोटा है और मैं टीम को खास तौर पर कोई छोटा काम देना चाहता था ताकि वह अपने पैर जमा सके।
दो दिन बाद टिम मेरे पास आया और उसने कहा, मैंने प्रोग्राम में एक समस्या खोजी है, परंतु हम इसे आसानी से सुधार सकते हैं। मुझे समस्या का अंदेशा भी नहीं था, परंतु टिम ने एक ऐसी समस्या खोज ली, जो हमें हर महीने तीस हज़ार डॉलर का चूना लगा रही थी। मैंने सोचा था कि बिलिंग प्रोग्राम की जाँच करने में टिम कम से कम एक महीने तक व्यस्त रहेगा, परंतु सिर्फ़ दो दिन में उसने एक ऐसी समस्या खोज ली जिसकी हमें उम्मीद नहीं थी और उसने हमारा बहुत सा पैसा बचा दिया। फिर टिम मेरे पास आया और उसने कहा, अब अगला काम कौन सा है बॉस? टिम शुरू से ही ऐसा था, वह दर्जनों जटिल समस्याओं से जूझा, उन्हें रिकॉर्ड तोड़ समय में सुलझाया और ज़्यादा काम माँगता रहा। टिम ने तेज़ी से तरक्की की। चार साल में हमारी भूमिकाएँ बदल चुकी थी। अब मैं उसके अधीन काम कर रहा था। उसे जो भी काम सौंपा गया, उसने हर काम में निपुणता हासिल की तथा इसके बाद वह अधिक काम ढूंढता रहा। जब नए सीईओ की नियुक्ति का समय आया तो बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स और प्रमुख एग्जीक्यूटिव्स ने, जिन्हें उसे मैनेज करना था, सर्वसम्मति से टीम को चुना। एक क्षण के लिए मेरा दिमाग उस समय में पहुँच गया जब मुझसे कहा गया था, जब आप लोन तराश दें तो झाड़ियाँ भी तराश दें, यह फिलासफी काम करती है। इस विचार पर सोचें, चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें, आप और मैं अर्थव्यवस्था के भाग्य को नियंत्रित नहीं कर सकते, परंतु आप और मैं अपने आर्थिक भाग्य को नियंत्रित कर सकते हैं, चाहे अर्थव्यवस्था की स्थिति कैसी भी हो, हम अधिक समृद्ध, सुख और मानसिक शांति का आनंद ले सकते हैं। अधिक काम करने के लिए स्वेच्छा से पहल करना सफलता का एक प्रमुख हिस्सा है। अपने हाथ के काम में अपना सब कुछ झोंक दें तथा इसके बाद और काम मांगें। मैनेजरों के लिए टिप, अपने कर्मचारियों के प्रदर्शन के आधार पर पुरस्कार का सिस्टम बनाएँ। ऐसा करने से आप पाएँगे कि लोग इतना अधिक काम कर रहे हैं जितना आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। जिमी ओ ने स्कूल छोड़ दिया और सफल हो रहा है क्योंकि वह सर्वश्रेष्ठ प्रयास करता है। इन दिनों माता पिता के लिए शायद सबसे बड़े अपमान की बात यह होती है कि उनका बच्चा स्कूल की पढ़ाई छोड़ दे। ड्रॉप आउट हम में से अधिकांश लोगों के लिए शायद सबसे बुरी स्थिति होती है। अमेरिकी संस्कृति में हाई स्कूल ड्रॉप आउट का अर्थ होता है बेरोजगारी, अपराध, पागलपन, मादक द्रव्य और बर्बाद ज़िंदगी। माता पिता और शिक्षक मानते हैं कि सभी बच्चों को स्कूल जाना चाहिए, जब तक कि वे कम से कम हाई स्कूल पास नहीं कर लें। स्कूल में गुजारा समय युवक या युवती के लिए हमेशा अच्छा होता है और अगर कोई युवक या युवती पढ़ाई अधूरी छोड़ दे तो वह आजीविका नहीं कमा सकता। इस तरह के आम विचार बहुत से युवाओं और समाज के लिए अच्छे नहीं होते।
बच्चों को स्कूल में रखो, चाहे यह उनके साथ कुछ भी करे, के समर्थक इस बात पर गर्व नहीं कर सकते कि स्कूल के हॉल में गार्ड नियुक्त हों और विद्यार्थियों से हवाई अड्डों की तरह मेटल डिटेक्टर से गुजरने के लिए कहा जाए। सच्चाई यह है कि कुछ युवाओं को अपनी किशोरावस्था में स्कूल छोड़ देना चाहिए। समाज की यह ज़िम्मेदारी होना चाहिए कि वह ऐसे युवाओं के लिए अवसर उपलब्ध कराए, जो औपचारिक शिक्षा के प्रति सकारात्मक प्रतिक्रिया नहीं करते। अगर हम किसी युवक को उसकी इच्छा के विरुद्ध स्कूल में पढ़ने के लिए विवश करें तो अक्सर बोरियत, कुंठा और विद्रोह की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है। ये वे शक्तियाँ हैं जो बच्चों को अपराध, मादक द्रव्य और दूसरी समस्याओं की तरफ़ धकेलने में मदद करती है। मैं आपको जिमी ओ के बारे में बता दूँ। उसने स्कूल छोड़ दिया, परंतु वह बहुत अच्छी तरह काम कर रहा है। वह अपने उन साथियों से काफ़ी बेहतर स्थिति में है जो उसी की तरह स्कूल में नहीं रहना चाहते थे, परंतु उन पर ऐसा करने के लिए दबाव डाला गया। मैं जिमी ओ से चार साल पहले मिला। ठंडे दिसंबर की एक सुबह घंटी बजी और मैंने बाहर निकल कर देखा कि यह बच्चा खड़ा था। उसकी उम्र शायद चौदह होगी। उसकी ऊंचाई लगभग पाँच फुट पाँच इंच होगी और वह किसी छड़ी की तरह दुबला था। उसने बहुत विनम्रता से कहा, गुड मॉर्निंग, मैं काम की तलाश कर रहा हूँ। मैंने देखा कि आपके पीछे के दालान में बहुत से लट्ठे पड़े हैं, जो इतने बड़े हैं कि आपकी अंगीठे में नहीं समा सकते। मैं उन्हें सही आकार में काट देता हूँ ताकि अगर सचमुच ठंड पड़ने लगे तो आपके पास अंगीठे में जलाने के लिए बहुत सी लकड़ी रहे। मैंने उसकी शोर से कहा, बात तो सही है, पर मेरे पास कुल्हाड़ी या कोई औज़ार नहीं है। कोई दिक्कत नहीं, उसने कहा, मेरे पास सब सामान है। फिर मैंने उसकी साइकिल को देखा, वहाँ पर सचमुच एक कुल्हाड़ी और औज़ार फ्रेम में बंधे हुए थे। तुम कितना लोगे? मैंने पूछा। पाँच डॉलर प्रति घंटा, उसने जवाब दिया। पर यह तो न्यूनतम मजदूरी से अधिक है, मैंने प्रतिक्रिया की। मैं जानता हूँ, उसने कहा, पर मैं सचमुच मेहनत से काम करता हूँ। मैं अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करूँगा। किशोर ने काम शब्द पर इतना ज़्यादा ज़ोर दिया कि मैंने उसे लट्ठे चीरने का काम देने का फैसला कर लिया। मन ही मन में सोच रहा था कि यह बच्चा इतने पैसे लायक काम नहीं कर पाएगा, परंतु मैं उसे पसंद करने लगा था। और मैंने यह अनुमान लगाया कि जो अतिरिक्त धन मैं उसे दे रहा था, वह एक तरह से परोपकार था।
उसने लट्ठे चीरना शुरू किया और मैं अपने ऑफ़िस चला गया। मैं सोच रहा था कि लट्ठे चीरने में उसे कम से कम चार घंटे लगेंगे, परंतु दो घंटे से भी कम समय में वह मेरे ऑफ़िस की घंटी बजा रहा था। जिम्मी ने कहा, डॉक्टर स्वार्ट्स, मैंने लकड़ी चीर दी है और गट्ठर बना दिए हैं। अपने बोट हार्बर की सफ़ाई के लिए आपका क्या इरादा है? मैं हैरान था कि उसने इतनी जल्दी लकड़ी चीर दी, इसलिए मैंने कहा, कर दो। अगले पाँच साल तक जिम्मी ने मेरे लिए घर के बाहर और भीतर बहुत से काम किए। इसके साथ ही वह पड़ोस में अपने स्थायी ग्राहक बना रहा था और ऐसे काम कर रहा था जो आजकल बहुत कम लोग करना चाहते हैं। गटर साफ़ करना, दीवार धोना, कचरा उठाकर ले जाना और लान तराशना। एक दिन मैंने जिमी से पूछा कि वह स्कूल में आगे क्यों नहीं पढ़ा। बड़े खुलेपन से उसने कहा, वे मुझे जो सिखाने की कोशिश कर रहे थे, मैं उससे बहुत बोर हो चुका था, क्योंकि उससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। इसलिए मैं अपने हाथों से काम करना पसंद करता हूँ। मैं विविधता चाहता हूँ और अपना खुद का बॉस बनना चाहता हूँ। इसके अलावा मैं और मेरी दादी अकेले हैं। दादी की तबीयत खराब रहती है, इसलिए पैसे कमाना मेरे लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। मैं अपनी आधी कमाई उन्हें दे देता हूँ और बचे हुए पैसों का अधिकांश हिस्सा जमा कर लेता हूँ। जिमियो अब उन्नीस साल का है और वह अब भी मेरे लिए काम कर रहा है। अब उसके दो सहयोगी हैं, जिनकी उम्र सोलह साल है। उसके पास एक ट्रक है, लोन मोअर है और अपने लगातार बढ़ रहे ग्राहकों की सेवा के लिए अन्य आवश्यक यंत्र भी है। जब मैं जिमी के बिज़नेस को फलते फूलते देखता हूँ तो अक्सर सोचता हूँ कि यह सबके लिए अच्छा रहा कि वह स्कूल अधूरा छोड़कर आ गया, ताकि वह अपना मनपसंद काम कर सके। वह काम जिसे करने की ज़रूरत थी। जिमी को इस क्रूर संसार में सफलता पाने की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिमी सफल हो रहा है। अगर उसे स्कूल में रहने के लिए मजबूर किया जाता, गणित सिखाया जाता, यह बताया जाता कि रोमन साम्राज्य का विघटन क्यों हुआ, राज्यों के बीच युद्ध के कारण बताए जाते और यह सिखाया जाता कि परमाणु की संरचना कैसी होती है तो वह नकारात्मक पलायन करने के लिए प्रोत्साहित हुआ होता, मादक द्रव्य, संभावित अपराध या इससे भी बुरा। परंतु जिम्मी में इतनी हिम्मत थी कि वह दुनिया में अपने लिए जगह तलाश ले और वह खुश है कि उसने ऐसा किया। जिमी और मैं अक्सर बातें करते हैं। मुझे उसके पहने सवाल सुनकर आश्चर्य होता है। वह अक्सर ऐसी बातें पूछता है, जैसे, कर प्रणाली के साथ सचमुच दिक्कत क्या है? क्या इंपोर्ट कोटा एक अच्छा विचार है? और मैं अपने धन का सबसे अच्छा निवेश किस तरह कर सकता हूँ? जिमी के लक्ष्य बड़े हैं। बरसों से वह मुझे बताता आ रहा है कि किसी दिन वह एक ऐसी जगह का मालिक बनना चाहता है, जहाँ मोटरसाइकिल चालक अपनी कुशलताओं को जांच सके और बाइक चलाने का आनंद ले सके। पिछले सप्ताह उसने मुझे बताया कि उसने शहर से 50 मील दूर 100 एकड़ ज़मीन नकद खरीदी है, जिस पर वह मोटरसाइकिल हेवन बनाने जा रहा है। और जिमी अभी सिर्फ़ 19 साल का है। 30 साल का होने से पहले वह मिलेनियर बन जाएगा। जिमी के पास देने के लिए सचमुच कुछ है और जिमी दे रहा है। यह सही है कि नए ज़माने में हमें उच्च शिक्षित इंजीनियरों, आर्किटेक्ट्स, डॉक्टरों, कंप्यूटर विशेषज्ञों और वैज्ञानिकों की ज़रूरत होगी, परंतु हर आदमी इन गतिविधियों के लिए नहीं बना है। जो काम लोगों को चुनौतीपूर्ण नहीं लगते, वे काम करने के लिए उन्हें विवश करना मूर्खतापूर्ण ही नहीं, बल्कि क्रूर, अदूरदर्शितापूर्ण और विपरीत परिणाम देने वाला है। चार उपहार जिनके सशक्त परिणाम मिलते हैं। अच्छा उपहार दिल से आता है। यह कहता है, मैं आपके बारे में सोचता हूँ और मुझे आपकी परवाह है। मैं आपका दोस्त हूँ। जब तक उपहार किसी दूसरे इंसान को ऊपर न उठाए और उसे आश्वस्त न करे, तब तक कोई सच्चा दूरगामी प्रभाव नहीं पड़ता। इससे भी बुरी बात यह है कि इसकी सराहना नहीं होती। उपहार विचार के मूल्य से महान बनता है, न कि धन के मूल्य से। जिस तरह प्रेम को पैसे से नहीं खरीदा जा सकता, उसी तरह प्रेम को पैसे से दिया भी नहीं जा सकता। उत्साह बढ़ाने वाली फ़ोन कॉल कीजिए। आमने सामने की चर्चा के बाद संप्रेषण का सबसे व्यक्तिगत माध्यम फ़ोन है। अगर इसे आशा प्रदान करने, किसी अच्छे काम की प्रशंसा करने और अच्छे काम करते रहने के लिए लोगों को प्रेरणा देने के उपहार के रूप में सोचा जाए तो फ़ोन करना मित्रता को प्रगाढ़ करने का एक सशक्त उपाय हो सकता है। निर्मित मकानों की एक कंपनी के प्रेसिडेंट ने मुझे बताया, वह अपने 300 डीलरों को उत्साही बनाए रखने के लिए किस तरह टेलीफोन के उपहार का प्रयोग करता है। मैं 50 से 60 डीलरों को फ़ोन करने के लिए बुधवार का दिन अलग रख लेता हूँ। मैं मार्केटिंग रणनीति या उनके प्रदर्शन के बारे में चर्चा करने के लिए उन्हें फ़ोन नहीं करता। हमारे पास आठ सेल्स मैनेजर हैं जो यह काम करते हैं। मेरी फ़ोन कॉल्स तो विशुद्ध सद्भावना की कॉल्स होती है। मैं हर डीलर को बताता हूँ कि मुझे उस पर गर्व है। फिर मैं उनके परिवार, उसकी सेहत और इसी तरह की चीज़ों के बारे में पूछता हूँ। मैं अधिकांश डीलरों से साल में सात या आठ बार फ़ोन पर बात करता हूँ। हमारे बिज़नेस में थोड़ा उत्साह भरने के लिए यह बहुत बढ़िया तरीका है। फ़ोन कॉल करने का अभ्यास कीजिए। किसी उपलब्धि पर लोगों को बधाई देने के लिए फ़ोन एक आरामदायक तरीका है और फ़ोन करना लोगों को यह बताने का बहुत अच्छा तरीका है कि आप उन्हें महत्वपूर्ण मानते हैं, क्योंकि यह पूरी तरह अनपेक्षित होता है। इसलिए अगर आपके किसी परिचित को प्रमोशन मिलता है, अच्छी नौकरी मिलती है, उसके घर बच्चे का जन्म होता है या उसे कोई पुरस्कार मिलता है तो उसे फ़ोन करें। वह व्यक्ति आपको लंबे समय तक याद रखेगा। अपने समय का उपहार दें। जिन बच्चों के माता पिताओं के पास उन्हें देने के लिए समय नहीं होता, वे उस छोटी उम्र में भी हैरान होते हैं। डैडी या मम्मी हमेशा काम करने या पार्टी या मीटिंग में जाने का समय कैसे निकाल लेते हैं, जबकि उनके पास मेरे लिए कभी समय नहीं होता? या दूसरे बच्चों के माता पिता लिटिल लीग गेम मैच देखते हैं, परंतु मेरे डैडी मुझे वहाँ सिर्फ़ छोड़ने जाते हैं और मैच खत्म होने के बाद लेने आते हैं, या जब मेरे डैडी मुझसे बात करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वे किसी और चीज़ के बारे में सोच रहे हैं। बच्चों को आपके समय और आपके पूरे ध्यान के उपहार की ज़रूरत है, आपके जीवन साथी को भी और आपके माता पिता को भी, जो हो सकता है वृद्धाश्रम में रह रहे हो। आप समय कैसे निकालेंगे? पहले तो यह फैसला करें कि क्या महत्वपूर्ण है। उन लोगों को समय देना जिन्हें आपकी ज़रूरत है, या अपने आनंद में समय बिताना, खेलना, बाहर खाना, उस मनोरंजन में भाग लेना जिसमें सिर्फ़ आपको आनंद आता है। दूसरे, अपने काम और अन्य गतिविधियों की योजना बहुत सावधानी से बनाएँ ताकि आपके पास उन लोगों के लिए समय रहे जिन्हें आपके विशेष ध्यान की ज़रूरत है। खुद से कहें, मेरे प्रियजन मेरी पहली प्राथमिकता है। व्यक्तिगत चिट्ठी लिखें, यह एक सशक्त उपहार है। हाल ही में मैं अपने एक मित्र के ऑफ़िस में था, जो एक कंपनी का प्रमुख मालिक है। इस कंपनी का ग्रास टर्नओवर साल भर में एक बिलियन डॉलर है। यह बेहद अमीर व्यक्ति अपने ऑफ़िस की दीवारों को महँगी कलाकृतियों से सजा सकता था। इसके बजाय उसने अपने ऑफ़िस में हाथ से लिखी चिट्ठियाँ मंडवाकर टंगा रखी है। ये चिट्ठियाँ एक शीर्षस्थ गोल्फर, एक सीनेटर और उसके पादरी ने लिखी है। दीवारों पर इन चिट्ठियों के अलावा उसके पोतों की दो ड्राइंग लगी है, जो मेरे मित्र की नज़रों में इतनी महत्वपूर्ण थी कि उन्हें स्थायी रूप से याद किया जाए। लोग हाथ से लिखी चिट्ठियाँ पसंद करते हैं। यह बताती है, मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ और मैंने आपको यह बताने के लिए समय निकाला। व्यक्तिगत चिट्ठियाँ लोगों को यह बताने का अद्भुत तरीका है कि उनके प्रमोशन पर, प्रोफेशनल एसोसिएशन में अफसर बनने पर, कोई सम्मान मिलने पर, बच्चों के जन्म पर या कॉलेज से ग्रेजुएट होने पर आपको कितना गर्व है।
ग्रीटिंग कार्ड ठीक है, परंतु सिर्फ़ तभी जब आप इसके साथ व्यक्तिगत संदेश भेजें। कुछ लोग नाम प्रिंट करके ग्रीटिंग कार्ड भेजते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग इस तरह की अभिव्यक्ति से चिढ़ जाते हैं। यह बहुत अव्यक्तिगत होता है। कुछ ज़्यादा ही कुशल, कुछ ज़्यादा ही मशीनी। यह दरअसल कहता है, हमारे कंप्यूटर में आपका नाम है और आपको यह कार्ड भेजने के लिए इसे प्रोग्राम किया गया है। अगर मुझे मिलने वाले आमंत्रण पत्र पर हाथ से लिखे एक या दो वाक्य नहीं होते तो मेरी पहली इच्छा यह होती है कि उसे रद्दी की टोकरी में फेंक दूँ। यह बहाना मत बनाएँ। मेरे पास व्यक्तिगत चिट्ठियाँ लिखने के लिए समय नहीं है। जीवन के किसी भी क्षेत्र में सचमुच महत्वपूर्ण लोग यह कहने का समय निकाल लेते हैं। आपकी मदद के लिए धन्यवाद। या हम आपसे दोबारा मिलने के लिए उत्सुक हैं। हाल के सभी अमेरिकी राष्ट्रपति हर सप्ताह बहुत सी व्यक्तिगत चिट्ठियाँ लिखते थे। क्यों? क्योंकि व्यक्तिगत चिट्ठियाँ समर्थन हासिल करने का एक प्रभावी तरीका है। सुनने की कला सीखें, यह एक सशक्त उपहार है। सब लोग, यहाँ तक कि सबसे सकारात्मक लोग भी कई बार हताश, निराश और आहत होते हैं। हो सकता है ऑफ़िस में चीज़ें ठीक न हो, किशोर पुत्र या पुत्री संकट में हो, विवाह या रोमांस खतरे में पड़ गया हो, जब आपका कोई परिचित निराशा के दलदल में हो तो उस व्यक्ति की समस्या को सुने। सुने और सिर्फ़ सुनकर आप सहानुभूति और समर्थन के उपहार दे सकते हैं। सुनने का आशय यह नहीं है कि आप सलाह दें या उस व्यक्ति की समस्या को सुलझा दें। उस व्यक्ति को यह बताने के प्रलोभन से बचें, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो ऐसा करता, वैसा करता, या यह रहा वह काम जो तुम्हें करना चाहिए। सुनने का अर्थ सिर्फ़ यह है कि आप दूसरे व्यक्ति तक चिकित्सा पद्धति का वह लाभ पहुँचने दें जो समस्या के बारे में बोलते रहने से मिलता है। किसी को भी जो सबसे बुरा दंड दिया जा सकता है, वह है उसे चर्चा के आनंद से वंचित कर देना। सुनने की कला या विश्वास पात्र बनने की कला आज जितनी महत्वपूर्ण है, उतनी शायद पहले कभी नहीं रही। हमारा समाज धीरे धीरे एकाकी बनता जा रहा है। पाँच में से एक घर में सिर्फ़ एक ही व्यक्ति रहता है और हमारे आधे घरों में सिर्फ़ एक या दो व्यक्ति रहते हैं। याद रखें, सुनने से प्रेम प्रदर्शित होता है, यह सामने वाले व्यक्ति को बताता है, मैं आपका मित्र हूँ, मैं आपका ख्याल रखता हूँ। बच्चे अपने माता पिता या दादा दादी को जो उपहार देते हैं, वे किसी स्टोर से नहीं खरीदे जाते। वे तो बच्चों द्वारा बनाई गई तस्वीरें होती हैं।
बर्ड फीडर्स होते हैं, जिन्हें बच्चे ने बनाया है। कोई भी ऐसी चीज़ होती है जिसे बनाने में बच्चे ने अपना समय लगाया और प्रतिभा का प्रयोग किया। इमरसन ने माना था, सबसे अच्छा उपहार अपना खुद का हिस्सा होता है। जब आप खुद को देते हैं तो आप प्रेम अभिव्यक्त करते हैं। सामने वाले के सामने यह साबित करते हैं कि आप उसका ख्याल रखते हैं और आप गंभीर हैं। जब आप कोई ऐसी चीज़ देते हैं जिसे आप मूल्यवान और प्रिय मानते हैं, शायद कोई पुस्तक, डिश या पेंटिंग तो आप अपना एक हिस्सा दे रहे हैं और यह तय है कि इस उपहार की निश्चित रूप से सराहना होगी। परिवार को समर्थन दें, यह अच्छी दवा है। हाल ही में मैं अपने पुराने मित्र जॉन आर से मिला, जो एक पब्लिक स्कूल सिस्टम में मनोवैज्ञानिक है। हम दोनों ने दिन भर एक सेमिनार में भाग लिया, जिसका शीर्षक था, किस तरह बॉर्डर लाइन रिटायर्डेड युवकों की मदद की जाए। शाम को डिनर के वक्त मैंने जॉन से पूछा कि मंदबुद्धि युवाओं को किस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। जॉन ने एक पल के लिए सोचा और फिर जवाब दिया, कुछ दवाएँ हैं जो मदद कर सकती हैं। मैं शक्ति पर ज़ोर दे रहा हूँ, क्योंकि अक्सर जो दवाएँ दी जाती हैं, वे फ़ायदे के बजाय नुकसान पहुंचाती हैं। जो उपचार सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है, वह है संबल देने वाले परिवार की मदद। कम से कम एक व्यक्ति ऐसा होना चाहिए जो समस्याग्रस्त व्यक्ति की सचमुच मदद करना चाहता हो। परंतु आप एक मनोवैज्ञानिक हैं, मैंने कहा। मुझे हैरानी है कि आपने यह नहीं कहा कि काउंसलिंग सबसे ज़्यादा मदद कर सकती है। बिल्कुल नहीं, जॉन ने कहा। काउंसलिंग मदद कर सकती है, लेकिन सिर्फ़ तभी जब मरीज़ को घर पर प्रोत्साहन, सकारात्मक प्रोत्साहन और सम्मान मिले। मैं किसी मरीज़ की मदद तभी कर सकता हूँ जब घर पर सकारात्मक प्रेरणा और सम्मान मिलता हो, परंतु तब नहीं जब उसे नीचा दिखाने वाला व्यवहार झेलना पड़ता हो, जो अधिकांश जरूरतमंदों को झेलना पड़ता है। देखिए, जॉन ने आगे कहा, मैं अपने अधिकांश मरीजों को सप्ताह में एक घंटे परामर्श देता हूँ। अगर उस व्यक्ति का परिवार सकारात्मक है तो मुझे अच्छे परिणाम मिलते हैं। खुद को बेहतर तरीके से समझने, लक्ष्य बनाने और दूसरे लोगों के साथ अधिक प्रभावी तरीके से व्यवहार करने में मैं उस व्यक्ति की मदद कर सकता हूँ। परंतु अगर उसका परिवार उसका साथ न दे तो मेरे प्रयास अर्थहीन हैं। मैं मरीज़ के लिए दो महीने में जो काम करता हूँ, नकारात्मक परिवार दो मिनट में उस काम को मटियामेट कर सकता है या उससे हो रहे फ़ायदे को कम कर सकता है। क्या आप इसे अधिक स्पष्ट करेंगे? मैंने जॉन से पूछा, क्या आप यह समझाने के लिए विशिष्ट उदाहरण दे सकते हैं कि सकारात्मक परिवार का होना महत्वपूर्ण है? ठीक है, जॉन ने जवाब दिया। मैं कोशिश करता हूँ। मैं आपको दो युवकों के बारे में बताता हूँ। जेटी सत्रह साल का है और बी डब्ल्यू सोलह का। मैं इन दोनों के साथ काम कर रहा हूँ। दोनों ही बॉर्डर लाइन रिटायर्ड ही हैं। सेरिब्रल पेल्सी से पीड़ित हैं और व्हील चेयर पर हैं। दोनों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमियाँ भी बहुत समान है, परंतु इन युवाओं की पीड़ा के बारे में उनके परिवार के नजरियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जेटी के मामले में मेरे दोस्त ने आगे कहा माता पिता और उसके भाई बहन उसे यह एहसास दिलाते हैं कि वह अवांछित है, बोझ है और उसके जीवन पर बदनुमा दाग है। उसे अपराधी अनुभव कराया जाता है क्योंकि अतिरिक्त देखभाल की आवश्यकता होने के कारण वह उन्हें आगे बढ़ने से रोक रहा है। उसके घर जाने के बाद यह स्पष्ट हो जाता है कि जेटी का परिवार उसे पसंद नहीं करता। जेटी भी यह बात समझता है। हालाँकि ऐसे व्यक्ति की बुद्धि कम हो सकती है, परंतु इंसान में दूसरे लोगों के नजरियों को भांपने की गहरी बुद्धि और अच्छी समझ होती है। कुत्ते बिल्ली भी समझ लेते हैं कि उन्हें चाहा जा रहा है या नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि जेटी को आपकी सेवाओं की जितनी आवश्यकता है, उससे अधिक आवश्यकता उसके माता पिता को है, मैंने टिप्पणी की। जॉन मुस्कुराया और बोला, आप सही हो सकते हैं, परंतु मैं आपको डब्ल्यू और उसके परिवार के सकारात्मक नज़रिए के बारे में बता दूँ। मैंने जिन बच्चों के साथ काम किया है, बी डब्ल्यू उनमें से सबसे सुखी बच्चों में से एक है। जब मैं बी डब्ल्यू के घर गया तो उसके मम्मी डैडी और दो अन्य खुश बच्चे सकारात्मक और प्रगतिशील दिखे। वे हंस रहे थे और भावपूर्ण चर्चा का आनंद ले रहे थे और बी डब्ल्यू काम में हाथ बटाता था। उसे अपने काम करने पड़ते थे। वह ऐसे काम करता था जिन्हें वे जमीनी काम कहते थे। कुर्सियाँ साफ़ करना, डिनर की टेबल साफ़ करना आदि, क्योंकि जैसा उसकी माँ मज़ाक में कहती थी, वह इसके सबसे करीब है। स्कूल में भी जॉन ने आगे कहा, दोनों के व्यवहार में बहुत अंतर है। जेटी उदास रहता है और कभी नहीं मुस्कुराता। स्कूल के आवारा बच्चे और दादा उस बच्चे की हँसी उड़ाते हैं, जो अलग हो और जब वे जेटी के साथ ऐसा करते हैं तो उसे चोट पहुँचती है। परंतु बी डब्ल्यू की कहानी अलग है। बाथरूम में व्हील चेयर नहीं जा सकती, इसलिए जब उसे टॉयलेट जाना होता है तो वह रेंग कर जाता है। वह बहुत हंसता है। कुछ सालों में जॉन ने आगे कहा बी डब्ल्यू को किसी तरह की नौकरी मिल जाएगी। वह कभी सामान्य नहीं हो पाएगा, परंतु वह खुश रहेगा। परंतु जेटी के साथ ऐसा नहीं होगा।
उसके मामले में तो मैं यही कहूँगा कि वह शायद ही कभी कोई उपयोगी नौकरी करने काबिल हो पाएगा। मैंने टिप्पणी की, आप मंदबुद्धि युवकों की मदद करने के लिए सकारात्मक पारिवारिक माहौल की बहुत पैरवी कर रहे हैं, परंतु क्या यह दवा अन्य मनोवैज्ञानिक समस्याओं को भी ठीक कर सकती है? मैंने पूछा। अरे हाँ, क्यों नहीं? जॉन ने जवाब दिया, शराबखोरी की लत लें, सौ में से एक भी शराबी यह बुरी आदत नहीं छोड़ सकता, जब तक कि कम से कम एक व्यक्ति लगातार उसे मज़बूत सहारा न दे। अल्कोहलिक एनानिमस के पीछे की यही अवधारणा है। अगर शराबी सचमुच इस लत को छोड़ना चाहता है और अगर शराबी के साथ समझने वाले या सहारा देने वाले लोग हैं तो सफलता हासिल की जा सकती है। किसी भी तरह की बाधा को पार करने के लिए इंसान को किसी ऐसे व्यक्ति के सहारे की ज़रूरत होती है जो सचमुच परवाह करे। यह मनोविज्ञान का नियम है। जब हम इस व्यवसाय में इस बात का एहसास कर लेंगे, तब हम आगे की तरफ़ एक बड़ा कदम उठा लेंगे। पिछले कुछ सप्ताहों में मैंने जॉन के विचारों के बारे में काफ़ी सोचा। हम में से हर एक को सहारा देने वाले परिवार या कम से कम एक व्यक्ति के सहारे की आवश्यकता होती है। इस महत्वपूर्ण बिंदु पर ध्यान दें। जब आप सहारा देते हैं तो आप खुद को अधिक पसंद करते हैं और अधिक प्रेम करते हैं, और जब आपको मदद की ज़रूरत हो तो सहारा देने वाले व्यक्ति की खोज करें। ऐसे व्यक्ति की नहीं जो आपका मूल्यांकन करे, बल्कि ऐसे व्यक्ति की जो आपकी मदद करना चाहे। खुद को आत्मसम्मान का उपहार दें। यह सफल जीवन का नियम है। इस बारे में हर दिन सोचें, जब तक कि आप इसे अपने हर काम में न अपना लें। नियम यह है, हम खुद का जितना सम्मान करते हैं, लोग उसी अनुपात में हमारा सम्मान करते हैं। अगर आप खुद को फ़र्स्ट क्लास मानते हैं तो दूसरे आपके प्रति फ़र्स्ट क्लास सम्मान दिखाएँगे। परंतु अगर आपकी खुद में अपनी में राय है, मैं सेकंड क्लास निकम्मा हूँ तो आपको बहुत कम सम्मान मिलेगा। हम धीरे धीरे निकम्मों का देश बनते जा रहे हैं। किसी स्टोर में आत्मसम्मान नाम का कोई प्रोडक्ट नहीं मिलता, इसलिए हम इसे खरीद नहीं सकते। न ही यह विरासत में मिलता है, यह जीन्स के साथ भी नहीं आता, और हम किसी ऐसे व्यक्ति से आत्मसम्मान उधार भी नहीं ले सकते जिसके पास यह प्रचुर मात्रा में हो। आत्मसम्मान का सिर्फ़ एक ही स्रोत है, स्वयं आप। हम उन लोगों का सम्मान नहीं करते जो बच्चों को नशीले पदार्थ बेचते हैं या लोगों को वेश्यावृत्तियों के लिए लुभाते हैं, परंतु हम में से हर एक के मन में शराबियों और सामाजिक वंचितों के प्रति सहानुभूति व आध्यात्मिक प्रेम होता है।
जब हम उनके दुख को देखते हैं तो हम अपने आप से कहते हैं, ईश्वर की कृपा है, वरना उसकी जगह मैं भी हो सकता था। परंतु हम इन दुर्भाग्यपूर्ण लोगों का सम्मान नहीं करते, क्योंकि वे अपना खुद का सम्मान नहीं करते। यूनानी विद्वान मेनियस ने 2400 साल पहले कहा था, कोई श्रेष्ठ व्यक्ति संकीर्ण मानसिकता या आत्मसम्मान की कमी नहीं दर्शाएगा। हम ऑफ़िस में उस व्यक्ति का सम्मान नहीं करते जो दूसरों को नीचा दिखाता है, अपने अधीनस्थों पर बहुत सख्ती करता है, बम की तरह दिखता है और लगातार गालियाँ बकता रहता है। इस तरह के लोगों का व्यवहार हमें बताता है कि उनमें आत्मसम्मान की कमी है, फिर हम उनका सम्मान क्यों करेंगे? कई लोगों को आत्मसम्मान की कमी नकारात्मक माहौल की वजह से हो जाती है। जिन पत्नियों पर शारीरिक और मानसिक अत्याचार होता है, वे आत्मसम्मान खो देती हैं। जिन पतियों को उनकी पत्नियाँ नीचा दिखाती हैं या दूसरे पुरुषों की तुलना में उन्हें हमेशा हीन साबित करती हैं, वे लगभग हमेशा अपना आत्मसम्मान गंवा देते हैं। और जिन बच्चों से कहा जाता है, क्या तुम अच्छे नंबर नहीं ला सकते? अगर मैंने तुम्हें नशा करते पकड़ा तो मैं तुम्हारी चमड़ी उधेड़ दूँगा। और तुम जिस तरह से व्यवहार करते हो, उस पर मुझे शर्म आती है। निश्चित रूप से उनका आत्मसम्मान खत्म हो जाता है और वे व्यवहार के ऐसे तरीकों के शिकार हो जाते हैं, जिनकी वजह से वे मुश्किल में पड़ जाते हैं। इसलिए आत्मसम्मान की कमी सिर्फ़ हमारे मिशन, जेल और सुधार गृहों के लोगों तक ही सीमित नहीं है। गहरे आत्मसम्मान का प्रदर्शन करना और दूसरों की प्रशंसा व सम्मान हासिल करना सब लोगों के लिए एक चुनौती है। जेटी नाम के एक युवा मैनेजर ने एक घटना बताई, जब लगातार नीचा दिखाए जाने के कारण उसका आत्मसम्मान खतरे में पड़ गया। तब उसने यह बताया कि किस तरह उसने स्थिति को काबू किया, जिस वजह से अब उसका काफ़ी सम्मान किया जाता है। जेटी ने कहा, मुझे एक होलसेल डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनी में सहायक नियंत्रक की नौकरी मिली। मैं जानता हूँ कि मुझमें आत्मविश्वास की कमी थी। मैं युवा था, तुलनात्मक रूप से अनुभवहीन था और शायद सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि मुझमें भाषा की अशुद्धियाँ थी। मुझे लगता है कि मैं अपने आप को हीन महसूस करता था और दूसरों को भी हीन दिखता था। जल्द ही मैंने पाया कि हमारी कंपनी का तानाशाह प्रेसिडेंट हमारी साप्ताहिक मैनेजमेंट मीटिंग में मुझे नीचा दिखा रहा था। हर सोमवार की सुबह मैं एक या दो तानों का शिकार होता था। हमेशा मुझी से चीफ की एस्ट्रे या पानी का गिलास लाने या इसी तरह के चपरासियों के काम करने के लिए कहा जाता था। चीफ जानता था कि मैं इस सेकंड क्लास व्यवहार को पसंद नहीं करता। यह जानने के बाद वह मुझे नीचा दिखाने के लिए अधिक प्रेरित हुआ। उसका व्यवहार आखिर मुझे चुभने लगा।
कम होने की बजाय नीचा दिखाने की घटनाएँ बढ़ने लगी। एक रात मीटिंग से पहले मैंने खुद से एक लंबी चर्चा की। मैंने कुछ मूलभूत बातें सोची। मैंने खुद को याद दिलाया कि मुझे अपने काम का ज्ञान था और मैं अच्छा काम कर रहा था। मैंने अपना मन बना लिया कि मैं चीफ के तानों, मुझे निशाना बनाकर किए जा रहे मज़ाक तथा चपरासियों वाले व्यवहार को अब और सहन नहीं करूँगा। अगली मीटिंग में चीफ ने मेरे बोलने की समस्या के बारे में एक मज़ाक किया और मुझे नीचा दिखाया। कुछ मिनट बाद उसने एक छोटी सी गलती के बारे में अपमानजनक शब्द कहे, जो मैंने अपनी रिपोर्ट में की थी। मीटिंग के तत्काल बाद मैं प्रेसिडेंट से अकेले में मिला और बोला, सर, पिछले छह महीने से मैं आपका अपमान सहन कर रहा हूँ। मैं यह तो नहीं जानता कि आप ऐसा क्यों करते हैं। मुझे लगता है कि मैं पर्याप्त योग्य हूँ, वरना आपने मुझे नौकरी पर नहीं रखा होता। मुझे यह भी लगता है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, वरना आपने मुझे नौकरी से निकाल दिया होता। मैं स्वयं का इतना ज़्यादा सम्मान करता हूँ कि मैं इस तरह के व्यवहार को अब और सहन नहीं कर सकता, इसलिए मैं नौकरी छोड़कर जा रहा हूँ। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। जेटी ने आगे कहा, मैं कमरे से बाहर निकला, अपने केबिन में गया और सामान समेटना शुरू कर दिया। पाँच मिनट के भीतर चीफ मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे माफ़ी मांगी और आग्रह किया कि मैं नौकरी छोड़कर न जाऊँ। मैंने नौकरी नहीं छोड़ी और अगली मीटिंग में चीफ ने खुद को विनम्र बनाया। अपने व्यवहार के लिए दूसरे मैनेजरों से भी गंभीरता से माफ़ी मांगी। तब से वे मेरे साथ बहुत सम्मानजनक व्यवहार करते हैं। इस घटना को नौ महीने हो चुके हैं और मुझे इस दौरान एक बड़ा प्रमोशन मिल चुका है। सबक, जब आपके साथ गलत व्यवहार हो रहा हो तो विनम्रता परंतु दृढ़ता से बोलिए। नीचा दिखाने वाले को बता दीजिए कि आप उसके व्यवहार की किन बातों को पसंद नहीं करते। याद रखें, जब आप अपना सम्मान करेंगे तो दूसरे भी आपका सम्मान करेंगे। खड़े रहें और महत्व पाएँ। अखबार के बिज़नेस में काम कर रहे मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा कि हमारे समाज में आत्मसम्मान की कमी बहुत बड़े पैमाने पर फैली हुई है। हम गर्व से अपने देश को स्वतंत्र लोगों की भूमि और बहादुरों का घर कहते हैं, परंतु अधिकांश लोग स्वतंत्र अनुभव नहीं करते और वे बहादुरों जैसे काम भी नहीं करते। इस बात से आपका क्या मतलब है कि लोग स्वतंत्र अनुभव नहीं करते और बहादुरों जैसे काम नहीं करते? मैंने पूछा। हर दिन हमें संपादक के नाम आए ढेर सारे पत्र मिलते हैं। मेरे दोस्त ने कहा, आमतौर पर उनमें से नब्बे प्रतिशत लोग राजनेताओं, विचारों, प्रोडक्ट, कंपनियों, स्कूलों और अदालतों को दोष देते हैं।
आप जिस भी चीज़ का नाम लें, लोग उसकी आलोचना करते हैं। मुझे कष्ट इस बात से होता है, मेरे अखबारी दोस्त ने कहा कि शिकायत करने वाले दस लोगों में से सिर्फ़ एक ही अपने नाम के हस्ताक्षर करता है। क्या इससे ऐसा लगता है कि लोग बहादुर हैं? इस बिज़नेस में तीन दशक तक रहने के बाद मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ कि अधिकांश लोग डरपोक होते हैं। अगर कोई अपने विचारों का इतना भी सम्मान नहीं करता कि उसके नीचे अपने हस्ताक्षर कर दे तो हम उन्हें कूड़ेदान में डाल देते हैं। आत्मसम्मान की कमी स्पष्ट करती है कि कई लोग उस भीड़ में क्यों शामिल होना चाहते हैं, जिसे एनानिमस या गुमनाम कहा जाता है। जो लोग सार्वजनिक मंच पर बोलते हैं, वे साबित करते हैं कि उनमें आत्मसम्मान है। भले ही आप उनकी कई बातों से सहमत न हो, परंतु आप और अन्य लोग उनका सम्मान करेंगे क्योंकि उनमें बोलने की हिम्मत है। क्या करें जब मैं कोई नहीं हूँ कि भावना आपको जकड़ ले। जब हमारी नौकरी या पारिवारिक जीवन में चीज़ें गड़बड़ होती हैं तो हमारा मन ललचा जाता है कि हम अपना सम्मान करना छोड़ दें और संघर्ष करने के बजाय समर्पण कर दें। जब आत्मसम्मान में कमी की भावना आने लगी तो इन बिंदुओं को याद कीजिए। आप दुर्लभ हैं। किसी और के पास आपके फिंगरप्रिंट, आपकी आवाज़, आपका कद या जैसा खोजी कुत्ते बताते हैं, आपके शरीर की गंध नहीं है। इससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि किसी और के पास आपके जैसा दिमाग नहीं है। आप इस धरती के पाँच बिलियन लोगों से हर मामले में अलग हैं। आपसे पहले आने वाले सैकड़ों बिलियन लोगों में पहले कभी कोई आपके जैसा नहीं रहा है और आपके बाद आने वाले कई ट्रिलियन लोगों में से भी कोई बिल्कुल आपकी तरह नहीं होगा। आपकी ज़रूरत है। आप में से किसी को यहाँ इसलिए नहीं भेजा गया कि आप खुद का ही ध्यान रखें। दूसरे लोगों, जीवन साथी, बच्चों, कर्मचारियों, पड़ोसियों, ग्राहकों माता पिता भाई बहन को आपकी ज़रूरत है। आपकी दोस्ती, आपका प्रेम और समर्थन, आपका मार्गदर्शन और आपकी योग्यताएँ आपको बांटने के लिए दी गई हैं। आप एक उदाहरण बने। जितना आपको लगता है, आप में से हर एक की उससे ज़्यादा नकल की जाती है। आपकी आदतें और आपके नज़रिए महत्वपूर्ण हैं। आपकी आदतें और आपके नज़रिए उदाहरण बन जाते हैं, जिसका अनुसरण करने की कोशिश दूसरे लोग करते हैं। आत्मसम्मान एक महत्वपूर्ण उदाहरण है, जो आप प्रस्तुत कर सकते हैं और दूसरों को सिखाने में गर्व कर सकते हैं। इन बातों को ध्यान में रखें। पहला, आप जितना ज़्यादा देंगे, आपको उतना ज़्यादा मिलेगा। देने से आपको अद्भुत एहसास होता है और यह एक ऐसा निवेश है जो फल देता है।
दूसरा, सोचिए, दरअसल एक दर्जन का मतलब होता है तेरह। जितने का सौदा हुआ है, हमेशा लोगों को उससे अधिक दें। तीसरा, स्मार्ट लोग बढ़ाते हैं, वे कभी घटाते नहीं हैं। जब आप कोई चीज़ बेचें तो कुछ अतिरिक्त दें। चौथा, आगे बढ़ने के लिए जितना काम आवश्यक है, उससे अधिक काम करें। याद रखें, जब आप लोन तराशें तो झाड़ियाँ भी तराश दें। पांचवा, एक अच्छा उपहार बताता है, मैं आपका ख्याल रखता हूँ। उत्साह बढ़ाने वाली फ़ोन करें, अपने समय का उपहार दें, व्यक्तिगत चिट्ठी लिखें, सुने, यह एक सशक्त उपहार है। छठा, परिवार को सहारा दें, यह एक अच्छी दवा है। सातवां, खुद को आत्मसम्मान का उपहार दें, खड़े हों और महत्व पाएँ। यह बात हमेशा याद रखें कि हम खुद का जितना सम्मान करते हैं, लोग उसी अनुपात में हमारा सम्मान करते हैं। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय छह की तरफ़, जो है अपना मनचाहा काम करवाने के लिए लोगों को प्रेरित करने की सफल तकनीकें। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू। अध्याय छह, अपना मनपसंद काम करवाने के लिए लोगों को प्रेरित करने की सफल तकनीकें। हम दूसरे लोगों को जितनी अच्छी तरह से प्रेरित करते हैं, उसी अनुपात में हम सफल होते हैं। हमें जो धन, प्रभाव और अधिकार हासिल होता है, वह इस बात पर निर्भर करता है कि हम दूसरों से कितना काम करवाते हैं। सेलिंग में सफल होने के लिए सेल्समैन को दूसरे लोगों को खरीदने के लिए राजी करना पड़ता है। मैनेजमेंट में सफल होने के लिए आपको दूसरों के सहयोग पर निर्भर होना पड़ता है, क्योंकि काम करने में वे आपकी मदद करते हैं। चुनाव जीतने के लिए राजनेताओं को नागरिकों को प्रेरित करना होता है कि वे उन्हें वोट दें। लाभ कमाने के लिए व्यापारी ग्राहकों पर निर्भर है कि वे उनका सामान खरीदें। इस तरह आपकी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि आप दूसरे लोगों से कितना काम, खरीदारी, निवेश या त्याग करवाते हैं। चाहे हम कोई भी काम करें, हमें उसमें दूसरों के सहयोग की ज़रूरत होती है। दूसरों के माध्यम से खुद को उच्च स्तर पर पहुँचाने के लिए उनका सहयोग हासिल करने की आवश्यकता होती है और दूसरों की मदद स्वैच्छिक होना चाहिए। आप लोगों का सहयोग बलपूर्वक हासिल नहीं कर सकते, न ही आप आग्रह करके या भीख मांगकर ज़्यादा कुछ हासिल कर सकते हैं। एक पल के लिए सोचें कि आपकी सफलता किस हद तक आपकी प्रेरणा देने की क्षमता पर निर्भर करती है।
अपने बच्चों से होमवर्क करवाने के लिए, किसी सख्त व्यक्ति से अपॉइंटमेंट लेने के लिए, अपने कर्मचारियों से सर्वश्रेष्ठ प्रयास करवाने के लिए और किसी को अपना प्रोडक्ट, प्रस्ताव, योजना या विचार खरीदने हेतु प्रेरित करने के लिए यह आवश्यक है कि आपको यह ज्ञान हो कि किस तरह प्रेरित व प्रोत्साहित किया जाता है। सही तरीके से प्रेरित करके अधिकार व प्रभाव कैसे हासिल किया जाता है, यह सीखा जा सकता है। आइए देखें ऐसा किस तरह संभव है। लोगों को दिखाएँ कि समृद्ध कैसे हुआ जाए, अधिक समृद्धि का आनंद कैसे लिया जाए। इस बारे में बहुत सलाह दी जाती है। इसमें से ज़्यादातर सलाह शुरू होती है, आपको यह करना चाहिए से। इसके बाद आपको बताया जाता है कि आपको बेहतर काम करना चाहिए, आपको अधिक सामान बेचना चाहिए, आपको बेहतर जीवन जीना चाहिए, आपको अच्छे नंबर लाना चाहिए, इत्यादि। समस्या यह है कि जो लोग आपको बताते हैं कि आपको यह करना चाहिए, वे यह नहीं समझाते कि आप उनके नुस्खे को किस तरह अपने काम में ला सकते हैं। एक कहानी बताती है कि किस तरह किया जाए, कितना महत्वपूर्ण होता है। एक विशेषज्ञ से पूछा गया कि मिलियनियर्स कैसे बना जाए। विशेषज्ञ ने कहा, यह आसान है, आपको सिर्फ़ इतना करना है कि आप 10 सप्ताह तक हर सप्ताह बैंक में एक लाख डॉलर जमा करें। इस तरह से आप मिलीनियर बन जाएँगे। मिलेनियर बनने के इच्छुक व्यक्ति ने पूछा, परंतु मैं हर सप्ताह एक लाख डॉलर कहाँ से लाऊँगा? विशेषज्ञ का जवाब था, यह आपकी समस्या है। मैंने आपको सामान्य नीति बता दी है। अब बाकी विवरण आप खुद सोच लें। लोगों से सर्वश्रेष्ठ परिणाम हासिल करने में विवरण महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सिर्फ़ बड़ी नीति पर्याप्त नहीं है। लोगों को अच्छे प्रदर्शन करवाने के लिए आपको उन्हें दिखाना चाहिए कि वह काम कैसे किया जाए, जो आप उनसे करवाना चाहते हैं। मेरा एक मित्र मल्टी लेवल मार्केटिंग बिज़नेस में अद्भुत रूप से सफल है, जिसे उसने और उसकी पत्नी ने शून्य से शुरू किया था। अब इस शानदार दंपत्ति के पास एक करोड़ डॉलर की पूंजी और सात हज़ार लोगों की उत्साही टीम है। यह बिज़नेस इस दंपत्ति को हर साल प्रति व्यक्ति प्रति माह चौबीस डॉलर की दर से कमा कर देता है, यानी कुल मिलाकर लगभग 20 लाख डॉलर प्रति वर्ष। मैंने उससे यह पूछा कि वह और उसकी पत्नी इतने सफल क्यों हैं, जबकि कई लोग कोशिश करने के बाद भी इसमें सफल नहीं हो पाते। मेरे मित्र ने जवाब दिया, देखिए, हमारी प्रोडक्ट लाइन सर्वश्रेष्ठ है, परंतु सफलता का रहस्य है अपने लोगों को बिज़नेस में लाना और फिर उन्हें यह दिखाना कि सफल कैसे हुआ जाए। प्रोडक्ट को बेचकर और अपने दोस्तों को डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में बिज़नेस में शामिल करके।
जब हम इस बिज़नेस में आए तो किसी ने हमारी मदद नहीं की। हमने अपने दम पर संघर्ष किया। हमने अपनी गलतियों से सीखा कि लोगों को शामिल कैसे किया जाए और उन्हें सफल होना कैसे सिखाया जाए। हमने बहुत सी कोशिशें की, जिनमें से कई तो काम ही नहीं आई, परंतु हम प्रयोग करते रहे। हमारा बिज़नेस धीरे धीरे परंतु निश्चित रूप से बढ़ता रहा। हम अपने बिज़नेस में शामिल होने वाले लोगों को दो योजनाएँ बताते रहे। पहली योजना है लोगों को शामिल कैसे करें और दूसरी है प्रोडक्ट किस तरह बेचें। परंतु ये तो सफल मल्टी लेवल मार्केटिंग की मूलभूत बातें हैं, मैंने पूछा। बिल्कुल है, मेरे दोस्त ने सहमत होते हुए कहा, परंतु हम अपने सहयोगियों को सिर्फ़ यह नहीं बताते कि क्या करना है। हम उन्हें यह दिखाते हैं कि इसे कैसे करना है। लोगों को यह बताना आसान है कि वे हमारे बिज़नेस में अमीर बन सकते हैं। लोगों को शुरुआत में उत्साहित करना मुश्किल नहीं होता, क्योंकि हर आदमी ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है। परंतु अगर हम लोगों को यह नहीं दिखाते कि ज़्यादा पैसे कैसे कमाए जाएँ, तो उनका उत्साह जल्दी ही ठंडा हो जाता है। क्या आप अपनी बात को अधिक स्पष्ट करेंगे? मैंने पूछा। ठीक है, मैं उदाहरण देता हूँ, मेरे मित्र ने आगे कहा। हम लोगों को सिर्फ़ यही नहीं बताते कि कोई प्रोडक्ट अच्छा है। हम उन्हें दिखाते हैं किसी प्रोडक्ट का 30 सेकंड का डेमोन्स्ट्रेशन तीन हज़ार शब्दों के मौखिक वर्णन से अधिक मूल्यवान होता है। हम अपने लोगों को सिर्फ़ यह नहीं बताते कि वे अपने परिचितों को बिज़नेस में शामिल करने का आमंत्रण दें। हम उन्हें दिखाते हैं कि ऐसा किस तरह करें, आमंत्रित कैसे किया जाए, उनसे क्या कहा जाए, कब कहा जाए और शामिल होने के लिए उनसे किस तरह वायदा करवाया जाए। विवरण, निश्चित बातें। यह बातें अत्यंत महत्वपूर्ण है। मेरे दोस्त की सफलता का रहस्य यही है, वह दिखाता है काम कैसे किया जाए। और जब आप किसी दूसरे से कोई काम करवाना चाहते हैं तो दूसरों को अमीर बनने में मदद करने की यह तकनीक हर बार सफल होती है। अगर कोई पादरी लोगों से कहता है कि वे प्रलोभन के सामने हार न माने, तो उसे बेहतर परिणाम उस स्थिति में मिलेंगे जब वह उन्हें कदम दर कदम दिखाए कि नशीले पदार्थों के प्रयोग या परीक्षा में नकल करने की इच्छा का प्रतिरोध किस तरह किया जाए। माता पिता के लिए बच्चों को यह बताना आसान है कि उनमें बेहतर नंबर लाने की योग्यता है, परंतु निश्चित रूप से यह स्पष्ट करने से ज़्यादा फ़ायदा होगा कि पढ़ाई कैसे की जाए और बेहतर नंबर कैसे लाए जाएँ।
जो कोच अपने खिलाड़ियों को यह करके दिखाता है कि बॉल को कैसे कैच किया जाए, वह उस कोच से अधिक सफल होगा जो खिलाड़ियों से सिर्फ़ यह कहता है कि वे कैच करने के लिए ज़्यादा मेहनत करें। ग्राहक की कमाई बढ़ाने में मदद करो कि नीति से ब्रोकर ने किस तरह एक नया अकाउंट जीता। एक निवेशक ने मुझे बताया कि उसने अपना स्टॉक ब्रोकर क्यों बदला। दो साल पहले मैंने एक ब्रोकरेज हाउस को अपना स्टॉक ब्रोकर बनाया। मैं कोई समझदार निवेशक होने का दावा नहीं करता, इसलिए मुझे अपने ब्रोकर पर बहुत विश्वास था। आखिर वह इस उद्योग की सबसे बड़ी फर्मों में से एक का प्रतिनिधि था। इसी वजह से मैंने यह मान लिया कि वह पूरी तरह योग्य है। बहरहाल, मेरे निवेश ठीक ठाक काम करते दिख रहे थे। बहुत बढ़िया नहीं, पर ठीक ठाक फिर दूसरी फर्म का एक ब्रोकर मुझसे मेरे पोर्टफोलियो के संबंध में बात करने आया। मैंने स्पष्ट किया कि मैं ब्रोकरेज हाउस के साथ अपने निवेश को लेकर काफ़ी संतुष्ट था, परंतु अब वह मुझे अपने विचार बताना चाहे तो उसका स्वागत है। कुछ दिनों में दूसरा ब्रोकर दोबारा मेरे पास आया और उसने मुझसे सवाल पूछे, जैसे, आपने यह बॉन्ड क्यों खरीदे? इन म्यूचुअल फंडों को खरीदने के लिए आप कैसे प्रेरित हुए? मैं सिर्फ़ इतना ही कह पाया कि मैंने अपने ब्रोकर की सलाह पर ऐसा किया है। जितनी नरमी से वह बता सकता था, उतनी नरमी से दूसरे ब्रोकर ने मुझे बताया कि मेरे पोर्टफोलियो के दस में से सात निवेश हाउस स्पेशल थे, यानी कि ब्रोकर को मेरे लिए वे सिक्योरिटीज खरीदने पर बोनस कमीशन मिला था। फिर उस ब्रोकर ने मुझे एक और महत्वपूर्ण बात बताई। उसने कहा, आपका ब्रोकर आपके लिए पैसा कमाने की बजाय आपसे पैसा कमाने में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहा है। दूसरे शब्दों में, मेरा ब्रोकर स्वार्थपूर्ण ढंग से काम करके मुझे ऐसी सिक्योरिटीज बेच रहा था जिनसे उसे सबसे ज़्यादा लाभ हो, बजाय ऐसी सिक्योरिटीज के जिनसे मुझे सबसे ज़्यादा लाभ हो। यह कहने की ज़रूरत नहीं कि मैंने अपना ब्रोकर बदलकर दूसरे ब्रोकर को अपना ब्रोकर बना लिया। यह कहना जल्दबाजी होगी कि मैं नए ब्रोकर के साथ ज़्यादा पैसे कमाऊँगा, परंतु यह तय है कि मैं बेहतर अनुभव कर रहा हूँ। मुझे महसूस होता है जैसे पहले ब्रोकर ने मुझे मूर्ख बनाया और यह बात मुझे कतई पसंद नहीं आई। इस तरफ़ गौर कीजिए कि पहला ब्रोकर यह सोच रहा था कि वह प्रीमियम कमीशन वाली सिक्योरिटीज बेचकर ज़्यादा पैसे कमा रहा है, परंतु लंबे समय में उसने पैसा गंवाया क्योंकि उसने एक लाभदायक ग्राहक खो दिया। सफलता का नियम यह पूछना है, मैं क्या कर सकता हूँ ताकि मेरे ग्राहक ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाएँ? चाहे आप बैंकिंग में हो, रियल एस्टेट, बीमा, सिक्योरिटीज में हो या आपका खुद का बिज़नेस हो, अगर आप अपने ग्राहक के लाभ को अपने तात्कालिक लाभों के ऊपर रखेंगे तो आप ज़्यादा पैसे कमाएँगे।
रिपीट बिज़नेस से आपकी असली कमाई होती है। इस कहावत में बुद्धिमानी है। अगर आप किसी आदमी को मछली देंगे तो वह एक दिन ज़िंदा रह सकता है। परंतु अगर आप उसे यह सिखा देंगे कि मछली कैसे पकड़ी जाती है तो वह आजीवन ज़िंदा रह सकता है। पीस कार्प्स का जो स्वयंसेवक कबीले वालों को दिखाता है कि किस तरह ज़्यादा अनाज उगाया जाए, वह उनका इतना ज़्यादा भला कर रहा है जो एक लाख पर्चे बांटने से भी नहीं होगा। अगर आप लोगों को दिखाते हैं कि नौकरी कैसे हासिल की जाए तो उन्हें नौकरी मिल जाएगी। परंतु इसके बजाय अगर आप उन्हें यह बताते हैं कि आपको काम पर जाना चाहिए या अमुक अमुक से मिलना चाहिए, उनके पास कोई अवसर होगा तो इससे लोग यह नहीं सीख पाते कि नौकरी कैसे हासिल की जाए। इससे सिर्फ़ रोज़गार एजेंसी के कर्मचारी के गले का व्यायाम होता है। सबक। लोगों को सिर्फ़ यही न बताएँ कि क्या करना है, बल्कि यह भी दिखाएँ कि कैसे करना है, ताकि उन्हें सच्ची मदद मिल सके। दिखाना हमेशा बताने से अच्छी तरह काम करता है। इस उदाहरण को आजमाएँ। अपनी जैकेट उतारें और किसी दोस्त से यह बताने को कहें कि इसे ठीक ठीक कैसे पहना जाता है। बिल्कुल वही करें जो आपके दोस्त ने कहा है और पाँच मिनट बाद शायद आप अब भी जैकेट नहीं पहन पाएँगे। आपका दोस्त पूरी तरह कुंठित होगा। या किसी बच्चे को बताएँ कि जूते का फीता कैसे बांधा जाता है। अगर बताने के साथ साथ आप उसे यह करके न दिखाएँ तो बच्चा फीते बांधना कभी नहीं सीख पाएगा। किसी भी काम, सेलिंग, भाषण देने, कंप्यूटर चलाने, कार चलाने, पैसे कमाने में लोगों को सबसे अच्छे परिणाम तब मिलते हैं जब आप धैर्य और स्पष्टता से यह दिखाते हैं कि इसे कैसे किया जाता है। जब आप किसी अजनबी को सिर्फ़ मौखिक निर्देश देते हैं कि उन्हें कहाँ पता खोजना है तो उसे ऐसा करने में बहुत परेशानी होगी। परंतु अगर आप उसे नक्शा बनाकर दिखा देते हैं कि जगह कौन सी है तो उसे यह आसानी से मिल जाएगी। दिखाना शिक्षा का सबसे शुद्ध और श्रेष्ठ रूप है। लोगों को प्रभावित करने के लिए प्रशंसा की शक्ति में निपुण बनिए। सब लोग तारीफ़ चाहते हैं। उनके अहम के लिए यह अच्छा पोषक आहार होता है। लोगों की सच्ची तारीफ़ करना, यह दर्शाना कि वे महत्वपूर्ण है और आप उन्हें व्यक्ति के रूप में सम्मान दे रहे हैं। एक सशक्त प्रेरणादायी औज़ार है, जो आपके प्रभाव क्षेत्र को फैलाता है। लोगों की तारीफ़ करने से आपको वह पाने में मदद मिलती है जो आप चाहते हैं। देखिए किस तरह लोगों को बताएँ कि वे अच्छे दिखते हैं।
हर व्यक्ति यह सुनना चाहता है, आप अच्छे दिख रहे हैं। लोग कपड़े खरीदते हैं, बाल सेट करवाते हैं, वज़न कम करते हैं, वज़न उठाते हैं और व्यायाम करते हैं, क्योंकि वे अपने बारे में बेहतर महसूस करना चाहते हैं। परंतु वे यह भी चाहते हैं कि उनमें हुए सुधार को दूसरे भी देखें। बेहतर दिखने में किए गए निवेश के बदले में लोग यह लाभ चाहते हैं कि आप उनके रंग रूप की प्रशंसा करें। लोग खुद को ज़्यादा आकर्षक बनाने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं, उनकी तरफ़ ध्यान दीजिए। मैं अक्सर सैंडविच की एक छोटी दुकान में कॉफ़ी पीता हूँ। विदेशी मूल की एक सत्तर वर्षीय महिला इसे चलाती है। एक दिन मैंने देखा कि उसकी हेयर स्टाइल बदली हुई थी। मैंने उससे कहा कि उसकी नई हेयर स्टाइल बहुत खूब लग रही थी। मेरी प्रशंसा सुनकर वह किसी चौदह साल की लड़की की तरह शर्मा गई। मैंने उसका दिन सफल कर दिया। इस घटना के बाद उसकी सेवा का अंदाज ही बदल गया। यह बताने की आदत डालें कि लोग कितने अच्छे दिख रहे हैं। इसमें कुछ खर्च नहीं होता, परंतु जिस व्यक्ति की आप प्रशंसा कर रहे हैं, उसे बहुत अच्छा लगता है और आपको भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप ऐसा करेंगे तो लोग अपने हुलिये पर अधिक गर्व महसूस करेंगे। व्यक्तिगत असंवेदनशीलता को पहचानने के लिए मैंने समूह की स्थितियों में मनोवैज्ञानिक परीक्षण का एक आसान प्रयोग सैकड़ों बार किया है। एक से चार के पैमाने पर यह अस्वाभाविक है कि कोई खुद को चार अंक दे। मुझे लगता है कि मैं हमेशा बहुत अच्छे हुलिये में रहता हूँ। अधिकांश लोग अपने हुलिये को लेकर बहुत असुरक्षित होते हैं, इसलिए दूसरे लोगों में कुछ गर्मी डालिए। याद रखें, आप बेहतर दिख रहे हैं। सुनने के लिए लोग दौड़ते हैं, व्यायाम करते हैं, हेयर स्टाइलिस्ट के पास जाते हैं, कपड़े खरीदते हैं और डाइटिंग करते हैं। इस बात का भी ध्यान रखें, अगर आप किसी व्यक्ति को बताते हैं कि वह कितना अच्छा दिख रहा है तो वह आपको तथा आपकी बातों को कई दिनों तक, शायद कई सप्ताह तक याद रखेगा। लोग फर कोट क्यों खरीदते हैं? मेरा दोस्त डाउनटाउन में फर विक्रेता है। उसने मुझसे एक बहुत अच्छी बात कही, सिर्फ़ अमीर औरतें ही फर का कोट नहीं खरीदती। दरअसल नैन्सी रीगन प्रथम महिला के रूप में शायद ही कभी फर का कोट पहनती हो। पचास प्रतिशत से भी ज़्यादा फर कोट जो मैंने पाँच हज़ार डॉलर से अधिक में बेचे हैं, किस्तों में या किसी अन्य तरीके से उधारी में खरीदे गए हैं। अब हाउस्टन की आम महिला, उसने आगे कहा, फर के उस कोट को एक साल में लगभग दस बार पहनेगी। अगर वह फर के कोट को पाँच साल तक रखती है तो हर बार कोट पहनने की कीमत 200 डॉलर आती है। एक बार कोट पहनने के लिए 100 डॉलर बहुत ज़्यादा होते हैं। मैंने कहा, लोग ऐसी चीज़ें खरीदने के लिए क्यों प्रेरित होते हैं जिसकी उन्हें ज़रूरत नहीं है?
दो कारणों से फर विक्रेता ने स्पष्ट किया। पहला, दूसरी औरतों को थोड़ा ईर्ष्यालु बनाने के लिए और दूसरा, पुरुषों की प्रशंसा पाने के लिए। लोग यह तारीफ़ सुनना चाहते हैं कि वे अच्छे दिख रहे हैं। दो से लेकर बानवे साल की उम्र के लोग, अमीर, गरीब, पुरुष, महिला, कार पार्क करने वाले कर्मचारी से लेकर एग्जीक्यूटिव्स तक, सब इस बात के भूखे हैं कि लोग उनकी तारीफ़ करें और सभी यह महसूस करना चाहते हैं कि लोग उनकी कदर करते हैं। किसी व्यक्ति के परिवार के बारे में कोई अच्छी बात कहें। हम में से अधिकांश के लिए हमारा परिवार हमारी सबसे गहरी चिंता है। परिवार व्यक्ति की मुख्य रुचि और गर्व का सबसे बड़ा स्रोत होता है। सामान्य टिप्पणियाँ, जैसे, जिमी स्कूल में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। मैं शर्त लगा सकता हूँ कि आपको गर्व होगा कि सारा बैले में दिलचस्पी ले रही है। जिम ने मुझे बताया कि हैरियट अपनी नौकरी में बहुत तरक्की कर रही है। फ्रेड को बता देना कि मुझे उसके प्रमोशन मिलने पर गर्व है। अरे, मैंने सुना है कि पीट ने स्टेट यूनिवर्सिटी में अपना नाम लिखवा लिया है। यह बहुत बढ़िया हुआ। लोगों को यह पता चलने दें कि उनके जीवन में जो महत्वपूर्ण है, आप उसका ध्यान रखते हैं। सावधानी का एक शब्द। दूसरे व्यक्ति के परिवार की सिर्फ़ इसलिए तारीफ़ न करें ताकि आप अपने परिवार के बारे में डिंगे हाँक सकें। इससे सामने वाले को वह खुशी और संतुष्टि नहीं मिलेगी जो आप उसे अनुभव कराना चाहते हैं। लोग यह नहीं सुनना चाहते कि आप महान क्यों हैं। वे यह सुनना चाहते हैं कि वे महान क्यों हैं। दूसरों की उपलब्धियों को पहचानें। किसी चीज़ को हासिल करने के लिए एक प्रमुख प्रेरणा होती है दूसरे लोगों की प्रशंसा हासिल करना। सभी चाहते हैं कि उनके कामों की प्रशंसा की जाए। जिस सेल्समैन ने नया ग्राहक बनाने के लिए कड़ी मेहनत की है, उसकी उपलब्धि के लिए उसे प्रशंसा मिलनी चाहिए और उसे इसकी ज़रूरत है। जो खिलाड़ी किसी मुश्किल मैच को सफलतापूर्वक खेलता है, वह बधाई के शब्द सुनना चाहता है। जो कंप्यूटर प्रोग्रामर किसी कठिन सिस्टम को आसान कर देता है, वह अपने काम की प्रशंसा सुनना चाहता है। उपलब्धियाँ हर आकार में आती है। जोनी के ए ग्रेड पाने से लेकर जेनी के पहला कदम चलने और दादाजी के बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स में चुने जाने तक, परंतु चाहे यह मिलियन डॉलर की उपलब्धि हो या बुलडोजर ऑपरेटर के समय से तीन घंटे पहले काम खत्म कर देने की, इसके लिए उसकी पीठ ठोकी जाना चाहिए और पीठ थपथपाना एक उत्कृष्ट प्रेरणादायक दवा है।
यह सामने वाले को बताती है, आप महत्वपूर्ण हैं अच्छा काम करते रहिए। इसलिए यह देखते रहिए कि लोग कब अच्छा काम करते हैं और इसके लिए उनकी तारीफ़ कीजिए। उन्हें आमने सामने की मुलाकात में बताइए, फ़ोन कीजिए या चिट्ठी लिखिए। उन्हें अच्छा लगेगा और आपका प्रभाव बढ़ेगा। लोगों के महत्वपूर्ण सामान की प्रशंसा कीजिए। लोग घर, कार, फर्नीचर और अन्य सामान दो कारणों से खरीदते हैं। उन्हें सामान की ज़रूरत होती है और वे दूसरों की प्रशंसा तथा शायद ईर्ष्या भी चाहते हैं। इसलिए हर अवसर पर दूसरे व्यक्ति के सामान पर ध्यान दें और प्रशंसा करें। कहिए, मुझे आपकी नई कार सचमुच पसंद है। यह आपके व्यक्तित्व के अनुरूप है या आपका घर बहुत अच्छी तरह से सजा हुआ है या आपकी नई घड़ी सचमुच अच्छी दिख रही है। सामने वाले व्यक्ति के सामान की तारीफ़ करने में आपका कुछ खर्च नहीं होता, परंतु इससे यह साबित होता है कि आप उस व्यक्ति की प्रशंसा करते हैं। बदले में धन्यवाद के अलावा आपको बेहतर सहयोग, ज़्यादा मेहनत से किया गया काम और अधिक त्याग मिलेगा। लोगों के विचारों की तारीफ़ करें। यह दुर्भाग्यपूर्ण परंतु सत्य है कि ऑफ़िस में, घर पर, स्कूल में और सामाजिक गतिविधियों में लोगों में यह सोचने की आदत डाल दी गई है, मेरी बुद्धि ज़्यादा अच्छी नहीं है। लोग सोचते हैं कि मैं मूर्ख और नादान हूँ। इससे यह समझ में आता है कि लोग अक्सर अपनी राय देने में झिझकते क्यों हैं, बोलते क्यों नहीं है और प्रमोशन के लिए कोशिश करने से क्यों डरते हैं। जब आप बड़ी सफलता की तरफ़ बढ़ते हैं तो आपको उन सभी अनुभवों, अनुशंसाओं और विचारों की ज़रूरत होती है जो आप प्राप्त कर सकते हैं। दूसरों की मानसिक शक्ति को जागृत करने का सबसे अच्छा तरीका है हर अवसर पर उनकी तारीफ़ करना। इन तरह की टिप्पणियों जैसे जोआन, मैं आपकी निर्णय क्षमता की प्रशंसा करता हूँ, आपकी राय क्या है? बिल, मैं जानता हूँ आपको इस तरह की समस्याओं का काफ़ी अनुभव है, आपके विचार से हमें क्या करना चाहिए? या जॉर्ज, आपने ऐसी स्थिति में बहुत अच्छा काम किया था, आप हमें क्या करने की सलाह देते हैं? अगर आप दूसरों के बौद्धिक इंजन को चालू करने के लिए अहम बढ़ाने वाले प्रश्नों का प्रयोग करते हैं तो आप लोगों की बहुत बड़ी प्रशंसा करते हैं और आपको अक्सर उपयोगी विचार मिलते हैं। यह याद रखें, अधिकांश लोगों को बहुत कम बार यह अनुभव कराया जाता है, मेरे पास दिमाग है, मेरे पास विचार हैं, मेरे पास योग्यता है। सब लोगों में बुद्धिमान महसूस करने की जो भूख है उसे संतुष्ट कीजिए और वे आपसे प्रभावित होंगे। यह सबसे अच्छी प्रेरणा है और इसमें आपका कुछ खर्च नहीं होता। कोशिश करने के लिए लोगों की प्रशंसा कीजिए, चाहे सेल्स प्रेजेंटेशन हो, फुटबॉल मैच खेलना हो या पैदल चलना सीखना हो, किसी भी तरह के काम में सफलता सामान्य बात है।
राजनीतिक पद के लिए लड़ने वाले उम्मीदवार हार जाते हैं। नौकरी के लिए आवेदन करने वाले अधिकांश लोग ना सुनते हैं और किसी प्रतियोगिता में शामिल होने वाले अधिकांश लोग प्रतियोगिता में नहीं जीत पाते। चाहे प्रयास असफल हो, परंतु सिर्फ़ प्रयास के लिए भी सच्ची सराहना की जानी चाहिए। हर बच्चा हर विषय में ए ग्रेड नहीं ला सकता। जो बच्चा कुछ विषयों में सी ग्रेड का रिपोर्ट कार्ड लेकर घर आता है, उसे समझाइश, प्रोत्साहन और मदद की ज़रूरत है, न कि उपहास, धमकी या डांट डपट की। जब किसी सेल्समैन का बुरा समय चल रहा हो तो यह आवश्यक हो जाता है कि सच्चा प्रयास करने के लिए उसकी प्रशंसा की जाए। अगर पुत्री सौंदर्य प्रतियोगिता नहीं जीत पाती तो यह ज़रूरी हो जाता है कि प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए उसकी प्रशंसा की जाए। अगर कोई राजनेता चुनाव हार जाता है तो वह इस बात के लिए हमारी सराहना सुनना चाहता है कि कम से कम उसने कोशिश तो की। राष्ट्रपति थियोडोर रूजवेल्ट के इन शब्दों को पढ़ें। आलोचक महत्वपूर्ण नहीं होता, न ही वह व्यक्ति जो यह बताता है कि दृढ़ व्यक्ति किस तरह लड़खड़ाया या काम करने वाला कहाँ बेहतर काम कर सकता था। तारीफ़ उस व्यक्ति को मिलना चाहिए जो दरअसल मैदान में संघर्ष करता है, जिसका चेहरा धूल, पसीने और खून से लथपथ होता है, जो बहादुरी से प्रयास करता है, जो गलतियाँ करता है और बार बार असफल होता है। तारीफ़ उस व्यक्ति को मिलना चाहिए जो प्रबल उत्साह व प्रबल निष्ठा को जानता है, जो खुद को किसी महत्वपूर्ण काम में लगाता है, जो जानता है कि अंत में उच्च उपलब्धि की विजय सर्वश्रेष्ठ परिणाम होगा और सबसे अच्छा यह हो सकता है कि वह असफल हो जाए। परंतु अगर वह असफल होता है तो भी कम से कम वह साहसिक प्रयास के बाद असफल होगा। इसलिए उसका स्थान उन ठंडे और कायर लोगों के साथ कभी नहीं होगा, जो न तो विजय को जानते हैं, न ही पराजय को। थियोडोर रूजवेल्ट। याद रखें, लोगों के नीचे गिरने पर हम उनसे जिस तरह का व्यवहार करते हैं, उससे उनके ऊपर उठने की क्षमता पर सीधा प्रभाव पड़ता है। जब कोई व्यक्ति कोशिश करने के बाद असफल हो गया हो, तब उसे बधाई देना अच्छी आदत है। यह स्मार्ट तरीका भी है। कोशिश करते रहिए कि आपकी टिप्पणियाँ लोग याद रखेंगे, इसके लिए कृतज्ञ होंगे और किसी न किसी तरीके से आपको पुरस्कार मिलेगा। जब लोग हारते हैं, तब उनकी तारीफ़ करना बैंक में पैसा जमा करने की तरह है। किसी तीसरे की तारीफ़ कीजिए और मित्र जीतिए। सामने वाले व्यक्ति को प्रभावित करने का एक अचूक तरीका यह है कि उसे किसी तीसरे व्यक्ति द्वारा कही गई कोई बात सुनाई जाए। मैं जिम से हाल ही में मिला था। उसने मुझे बताया कि आप अपनी नई नौकरी में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। जिल ने कहा था कि मैं जब भी आपसे अगली बार मिलूं, उनकी तरफ़ से आपको हेलो कहूँ। मेबल ने मुझे बताया था कि आपका नया घर बहुत शानदार है।
तीसरे व्यक्ति की प्रशंसा सशक्त होती है। यह सामने वाले को बताती है, आप लोकप्रिय हैं, आप सम्माननीय हैं, सब आपकी प्रशंसा करते हैं। और जब वह अपने बारे में बेहतर महसूस करता है तो उसके साथ बिज़नेस करना काफ़ी आसान हो जाता है। तीसरे व्यक्ति की तारीफ़ सुनने के बाद व्यस्त एग्जीक्यूटिव आपकी बातों को सुनने का समय निकाल लेते हैं। जिस मैनेजर के पास देने के लिए नौकरी नहीं है, वह भी आपकी योग्यताओं का विवरण सुनेगा। पार्टी में लोकप्रिय व्यक्ति भी बाद में आपको याद रखेगा। और तीसरे व्यक्ति की प्रशंसा अनपेक्षित होती है। इस वजह से अमुक अमुक ने आपके बारे में यह अच्छी बात कही, खास तौर पर सशक्त टिप्पणी बन जाती है। सभी दूसरों की सहमति और प्रशंसा चाहते हैं। जब आप उन्हें यह प्रमाण देते हैं कि लोग उनके कामों को पसंद करते हैं तो आप हीरो बन जाते हैं। याद रखें, लोग अच्छी खबर सुनना पसंद करते हैं, खासकर तब जब इसे किसी तीसरे व्यक्ति ने कहा हो। यह नियम बना लें कि आप जिससे भी मिले, उसे तीसरे व्यक्ति की कही कोई अच्छी बात सुनाई। अगर प्रशंसा इतनी शक्तिशाली है तो लोग इतनी कम प्रशंसा क्यों करते हैं? इस बात की काफ़ी संभावना है कि आपकी जितनी प्रशंसा होगी, उससे कहीं अधिक आपकी आलोचना होती है। फिर यह सोचना स्वाभाविक है कि आलोचना ही परिणाम हासिल करने का तरीका है। लोगों की तारीफ़ मत करो के मिथकों का संग्रह हमारे सोचने के तरीके को प्रभावित करता है। इनकी तरफ़ निगाह डालें और देखें कि ये कितने मूर्खतापूर्ण हैं। परंतु जिम मेरी तारीफ़ नहीं करता, फिर मैं उसकी तारीफ़ क्यों करूँ? जवाब, इसलिए क्योंकि आप सफलता के विद्यार्थी हैं और ज़ाहिर है कि जिम नहीं है। याद रखें, आपको जिम का सहयोग चाहिए, इसलिए यह बात गांठ बाँध लें। आपको जितनी प्रशंसा मिले, उससे पाँच गुनी प्रशंसा करने की योजना बना लें। निश्चित रूप से आप भी प्रशंसा सुनना चाहते हैं, परंतु उसकी उम्मीद न करें। परंतु शैली में ऐसा कुछ नहीं है जिसकी प्रशंसा की जा सके। जवाब, हर व्यक्ति में कुछ न कुछ प्रशंसनीय होता है। हर एक में कई अच्छे गुण होते हैं, उन्हें खोजें और पहचानें। कोई भी पूर्ण या आदर्श नहीं होता और कोई भी पूरी तरह अपूर्ण नहीं होता। परंतु आप लोगों की ज़रूरत से ज़्यादा तारीफ़ कर सकते हैं। जवाब, मैंने हज़ारों लोगों से पूछा है कि क्या उन्हें कभी ज़रूरत से ज़्यादा तारीफ़ की वजह से मनोवैज्ञानिक अपच हुई है? मुझे ऐसा एक भी प्रकरण नहीं मिला। हम में से हर एक का अहम इतना भूखा है कि तारीफ़ का ज़्यादा से ज़्यादा भोजन चाहता है। परंतु अगर मैं किसी की तारीफ़ करूँगा तो वह बाद में कम प्रयास करेगा। जवाब गलत। अगर आप अच्छे रिपोर्ट कार्ड के लिए बच्चे की तारीफ़ करेंगे तो बच्चा अगली बार और ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करेगा। अगर आप किसी खिलाड़ी के अच्छे प्रदर्शन की तारीफ़ करेंगे तो वह अगली प्रतियोगिता में, में ज़्यादा कड़ी मेहनत का प्रयास करेगा। जो अच्छा है उसके बारे में बात करें और गपशप से बचें।
किसी व्यक्ति की सफलता की संभावना को नापने का एक तरीका यह है कि क्या उसे गपशप की लत है। गपशप नकारात्मक चर्चा है। गपशप अफवाह पर आधारित होती है। यह सच्चाई नहीं है। गपशप हमेशा विकृत होती है और इसका लक्ष्य होता है दूसरों को चिंतित, नर्वस और कुंठित करना। गपशप और लीडरशिप एक साथ नहीं रह सकती। हम देखते हैं कि सभी संगठनों में गपशप करने वाले लोग होते हैं। वे लोग उन कामों की आलोचना करते हैं जिन पर सकारात्मक चिंतक मेहनत से जुटे रहते हैं। इस उदाहरण पर विचार करें। आप कंपनी के काफ़ी हाउस में बैठकर काफ़ी की चुस्कियाँ ले रहे हैं और अपनी नौकरी की किसी समस्या के बारे में विचार कर रहे हैं। डिपार्टमेंट का गपशप करने वाला हैरी वहाँ आ जाता है और कहता है, क्या मैं आपके साथ बैठ सकता हूँ? आप विनम्र हैं, इसलिए कहते हैं, क्यों नहीं? ट्रे से अपनी काफ़ी उठाते हुए हैरी कहता है अभी अभी एक महत्वपूर्ण खबर सुनी है। ऐसी चर्चा चल रही है कि कंपनी के अधिकारी प्रोजेक्ट थ्री को कैंसिल करने जा रहे हैं। जब ऐसा होगा तो उस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले आप जैसे बहुत से लोग भारी मुसीबत में पड़ जाएँगे। अगले दस मिनट तक आप हैरी के प्रमाण सुनते हैं और यह भी सुनते हैं कि इस वजह से नौकरी के पुनर्गठन, छंटनी और सेवा मुक्ति पर किस तरह प्रभाव पड़ेगा। अब आप अपनी डेस्क पर लौटते हैं, चिंतित, दुविधाग्रस्त तथा विचलित हैं। आप खुद से पूछते हैं, क्या मेरा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा या शायद निकाल दिया जाएगा? अगर मेरा ट्रांसफ़र किया जाता है या मुझे नौकरी से निकाला जाता है तो इसका मेरे घरेलू जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैं बिलों का भुगतान किस तरह कर पाऊँगा? अगर मेरा ट्रांसफ़र हो जाता है तो क्या मेरी पत्नी अपनी नौकरी छोड़ने के लिए तैयार हो जाएगी? आपका बाकी दिन कुंठा में गुजरता है। आप अपनी चिंताओं को घर ले जाते हैं और उन्हें अपनी पत्नी की तरफ़ बढ़ा देते हैं। अब दो लोग चिंतित हो गए। आपकी चिंताएँ अगले तीन दिन तक चलती रहती हैं। आपकी कार्य क्षमता घट जाती है। शारीरिक रूप से आप भयानक दिखने लगते हैं। फिर तीन दिन बाद एक आधिकारिक घोषणा होती है कि प्रोजेक्ट थ्री पर काम की गति को बढ़ाना है। उसे खत्म नहीं करना है जैसी भविष्यवाणी गपशप करने वाले ने की थी। आपने चिंता की। आपने अपने काम को बुरी तरह प्रभावित होने दिया और अपना डर अपनी पत्नी तक भी पहुँचा दिया। सिर्फ़ इसलिए क्योंकि आप डिपार्टमेंट के सबसे बड़े गोपोड़े की मनगढ़ंत झूठी जानकारी से डर गए। कुछ लोग गपड़ों पर विश्वास करते हैं। जब आप बड़ी सफलता के लिए खुद को तैयार करते हैं तो यह तथ्य कभी न बोलें। ज़्यादातर लोग अंदर से असुरक्षित होते हैं। वे नौकरी, घर और सामाजिक स्थितियों में डरे हुए होते हैं। चूँकि लोग डरे होते हैं, इसलिए वे बुरी खबर पर भरोसा करते हैं और अच्छी खबर पर भरोसा नहीं करते। मैं आपको एक उदाहरण दे दूँ। ब्रेंडा जेट एक पश्चिमी यूनिवर्सिटी में पीएचडी की छात्रा थी।
ब्रेंडा बहुत अच्छी छात्रा नहीं थी और उसका पास होना मुश्किल लग रहा था, परंतु वह आकर्षक थी, शायद बहकाने वाली भी। उसने महसूस किया कि डिग्री हासिल करने के लिए उसे कमेटी के तीन सदस्यों के प्रबल भावनात्मक समर्थन की ज़रूरत है। ब्रेंडा को डिपार्टमेंट के चेयरमैन की वह टिप्पणी याद आ गई, जब उन्होंने एक बार मज़ाक में उसने कहा था, तुम इतनी आकर्षक हो कि जब मैं तुम्हारे आसपास होता हूँ तो मेरा ध्यान भटक जाता है। इस टिप्पणी का कोई गलत मतलब नहीं था, इसे उत्साह बढ़ाने वाले वाक्यों के रूप में कहा गया था। परंतु सभी गपोड़ों की तरह ब्रेंडा भी साजिश करने में उस्ताद थी। उसने चेयरमैन की टिप्पणी में संभावना खोज ली, इसलिए बेहतरीन टाइमिंग करके वह कमेटी के सबसे युवा सदस्य के पास गई और सावधानी से बहाए गए आंसुओं के साथ उसे बताया। चेयरमैन ने उसके सामने प्रेम प्रस्ताव रखा, जिस वजह से उसे पढ़ाई छोड़ना पड़ेगी। उसने कहा, मैं सिर्फ़ डिग्री हासिल करने के लिए उसके बिस्तर पर नहीं सो सकती। युवा प्रोफेसर को एक पल के लिए भी यह संदेह नहीं हुआ कि चेयरमैन को फंसाया जा रहा था। उसे समझ में नहीं आया कि वह क्या करे। दुर्भाग्य से उसने यह खबर उस प्रमुख गपोड़े को सुना दी, जो चेयरमैन से चिढ़ता था। प्रमुख गपोड़े ने कमान संभाल ली। सुनिश्चित तरीके से उसने पूरे डिपार्टमेंट में यह खबर फैला दी। क्या आपने सुना है चेयरमैन किस तरह ब्रेंडा को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं? मुझे लगता है ये आनंद लेने के लिए चेयरमैन अपने पद का नाजायज फ़ायदा उठा रहे हैं। जल्दी ही डीन और दूसरे वरिष्ठ प्रशासकों को भी यह कहानी पता चल गई। इस समय तक इस कहानी में बहुत अतिशयोक्ति आ गई थी, क्योंकि इसमें कई काल्पनिक विवरण जुड़ चुके थे। सौभाग्य से डीन ने इस प्रकरण की जाँच की। बाद में यह पता चला कि यह तो पूरी तरह से गप थी। तब कहीं जाकर चेयरमैन की जान छूटी और ब्रेंडा को अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़नी पड़ी। गपशप के जाल से बचें। गपोड़े हर जगह होते हैं। वे जो नुकसान करते हैं, उससे बचने के लिए समझदारी की आवश्यकता होती है। यहाँ तीन सुझाव दिए जा रहे हैं। पहला, गपशप न सुने। याद रखें, गपशप से आपको कोई फ़ायदा नहीं होता। जब हर व्यक्ति का मित्र, यानी गपोड़ा, आपके पास कोई चटपटी खबर सुनाने आए, जैसे क्या तुमने सुना है, आजकल जुआन की समस्या क्या है? या मुझे लगता है, आज सुबह मैंने सचमुच लोगों को उलझा कर रख दिया, या एक विश्वसनीय सूत्र से मुझे पता चला है कि बिल अपने एक एक्सपेंस अकाउंट में गड़बड़ी कर रहा है। तो बस इतना ही कहें, जिम, मेरे पास गपशप के लिए समय नहीं है। इस समय मुझ पर काम का सचमुच बहुत दबाव है।
लंच से पहले दसवीं मंजिल पर एक रिपोर्ट ले जाना है, या इसी तरह की कोई बात कहकर विषय बदल दें और जिम के दिमाग को दूसरी दिशा में घुमा दें। इसमें समय लग सकता है, परंतु जब जिम नाम के गपोड़े को यह पता चल जाएगा कि नकारात्मक चर्चा में आपकी दिलचस्पी नहीं है तो फिर वह आपको परेशान करना बंद कर देगा। बुरी खबर फैलाने में मज़े लेने वाले लोगों के साथ लंच करने, कॉफ़ी पीने या सामाजिक संपर्क से बचने के लिए खुद को व्यस्त रखें, सकारात्मक लोगों को खोजें। ऐसे लोग जिनके पास रचनात्मक योजनाएँ हों, अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने जीवन का अधिक आनंद ले पाएँगे। दूसरा, याद रखें, आपका समय और योग्यताएँ कच्चा माल है, जिनसे आपकी तकदीर बनती है। यह रही वह एक और गलती जो कंपनी कर रही है, या बॉस ने उस मूर्ख को नौकरी पर क्यों रखा? ऐसी बातें सुनने में आप जो समय बर्बाद करते हैं, उसकी वजह से आपके बैंक अकाउंट में जमा धन कम हो जाता है। इससे आपका वह बहुमूल्य समय भी नष्ट हो जाता है, जिसका इस्तेमाल आप अपने लाभ के लिए कर सकते हैं। इससे आपकी योग्यताएँ नकारात्मक दिशा में भी एकाग्र हो रही है। साथ ही, अगर आपकी अंतरात्मा सही स्थिति में है तो आप यकीनन जानते हैं कि गपशप करना गलत है। ऐसा करने पर आप अपराधी अनुभव करते हैं और खुद से नाराज़ रहते हैं। एक बुद्धिमान प्रोफेसर ने एक बार हमारी क्लास में कहा था, आप किसी चर्चा का जो हिस्सा दोहराएँगे, वह या तो आपकी मदद करेगा या आपको नुकसान पहुंचाएगा। आप जिस व्यक्ति से मिले हैं, उसके बारे में अगर आप बुरी बातें करेंगे तो कोई बुरी चीज़ आपके रास्ते में आ जाएगी। परंतु अगर आप उसके बारे में उससे अच्छी बातें कहेंगे तो आप आश्वस्त रह सकते हैं कि आपको राह में कोई अच्छी चीज़ मिल जाएगी। गपशप गपोड़े को नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि वह साबित करता है कि वह एक छोटा, घटिया और नकारात्मक चिंतक है। जिसके बारे में गपशप हो रही है, उसे भी नुकसान होता है, क्योंकि कई लोग अफवाह पर विश्वास कर लेते हैं और उसे दोहरा भी देते हैं। सुनने वालों को भी नुकसान होता है, क्योंकि इससे उनका ध्यान नकारात्मक सुझावों की तरफ़ जाता है। नंबर तीन, यह मान लें कि आप सामने वाले से जो भी कहेंगे, उसे तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाएगा और दोहराया जाएगा। याद रखें, अगर आप गपशप के जाल में फंसते हैं तो इस बात की प्रबल संभावना है कि आप गपोड़े से जो भी कहेंगे, उसे वह तोड़ मरोड़ कर दूसरों के सामने दोहराएगा। बीस में से शायद एक ही व्यक्ति गोपनीय जानकारी को गोपनीय रख पाएगा। इसलिए जब आप किसी व्यक्ति से अपने बिज़नेस अपने बिज़नेस प्लान, समस्याओं, लक्ष्यों या विचारों के बारे में कुछ कहें तो इस बात पर हैरान न हो कि जल्दी ही दूसरे लोगों को आपकी बातों का एक ऐसा संस्करण सुनने को मिलेगा, जो आपने अपने दोस्त को गोपनीय रूप से बताया था।
जब तक आप यह न जानते हो कि जिससे आप बात कर रहे हैं वह सच्चा विश्वास पात्र है, तब तक आपको यह मानना चाहिए कि आप उस व्यक्ति से जो भी कहेंगे, उसे तोड़ मरोड़ कर दोहराया जाएगा और नकारात्मक बातों का नमक मिर्च लगाकर उसे पेश किया जाएगा। मान लीजिए, आप ए को बताते हैं कि टॉम का वज़न ज़्यादा है। इस बात की काफ़ी संभावना है कि ए यह बात बी को तोड़ मरोड़ कर बताएगा। वह बताएगा कि आप कह रहे थे कि टॉम इतना मोटा है कि वह चल ही नहीं पाता। अगर आप जेन को बताते हैं कि बारबरा संतोषजनक नहीं है तो इस बात की संभावना है कि जेन सांड्रा को यह बताएगी कि बारबरा हर चीज़ बिगाड़ कर रख देती है। देखिए, बुरी खबर तेज़ी से फैलती है और हर बार दोहराए जाने के साथ और भी बुरी बनती जाती है। जब आप कोई बात कहने से पहले सामने वाले से बोलते हैं, यह बहुत गोपनीय है या इसे किसी को भी मत बताना तो आप उसकी खबर फैलाने की इच्छा को बढ़ा देते हैं। जानकारी गोपनीय रखने के लिए आप दूसरों को जितना प्रोत्साहित करेंगे, उसे फैलाने के लिए वे उतने ही ज़्यादा प्रोत्साहित होंगे। एक पल के लिए स्वार्थपूर्ण ढंग से सोचें। समृद्धि, मानसिक शांति, प्रसिद्धि और प्रशंसा के अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए आपको दूसरों के सहयोग की ज़रूरत है। आपकी सफलता इस बात से तय होती है कि आप दूसरों से अपने लिए कितना काम करवा सकते हैं। आपको उनका सहयोग चाहिए। परंतु इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको उनका सहयोग हर हाल में चाहिए। लोगों के बारे में बातें करें। हाँ लोगों के बारे में बुरी बातें करें, कभी नहीं। आगे बढ़ने का संकल्प करें, बदला लेने का नहीं। निष्पक्ष खेल, हम सभी यह जानते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग दूसरों के साथ उसी तरह का व्यवहार करने की कोशिश करते हैं, जिस तरीके का व्यवहार हम अपने साथ चाहते हैं। लोग स्वर्णिम नियम के हिसाब से जीना चाहते हैं, परंतु जब सामने वाला व्यक्ति निष्पक्ष खेल की संहिता का उल्लंघन करता है तो हम नाराज़ हो जाते हैं। हम बदला लेना चाहते हैं। बच्चा चलना सीखने से पहले ही अपने उस भाई से बदला लेना चाहता है, जो उसके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार कर रहा है। हो सकता है बच्चे के बिस्तर गीला करने का कारण यह हो कि उसे लग रहा हो कि माता या पिता अन्यायपूर्ण व्यवहार कर रहे हैं और वह इसका प्रतिशोध लेना चाहता है। जब हाई स्कूल का कोई प्रिंसिपल बच्चों को किसी शरारत के लिए सबक सिखाना चाहता है और कुछ कठोर परंतु अनुचित नियम थोप देता है तो क्या होता है? शरारती बच्चों के साथ अच्छे बच्चे भी उन, उसके विरोधी बन जाते हैं।
जल्दी ही लॉकर तोड़ दिए जाते हैं, स्कूल की संपत्ति को नुकसान पहुँचता है, माहौल बिगड़ता है और स्कूल आने वाले बच्चों की संख्या घट जाती है। जब अधिकारी की कुर्सी पर बैठे लोग प्रतिशोध लेना चाहते हैं तो हर एक को नुकसान होता है। हर बड़े शहर में हर रोज बदला लेने के लिए हत्याएँ होती है। तलाक के बाद पति अपनी पत्नी के साथ हिसाब बराबर करना चाहता है, वह बंदूक या छुरा उठाता है और एक ज़िंदगी खत्म हो जाती है। यह एक ऐसी प्रतियोगिता है जिसमें कोई भी कभी भी नहीं जीत सकता। मैं बदला लेने जा रहा हूँ, चाहे यह मेरे द्वारा किया गया आखिरी काम हो। का संकल्प अक्सर इसी तरह का होता है। घातक कार दुर्घटनाओं का कारण क्या होता है? लापरवाही से गाड़ी चलाना या नियंत्रण खो देना। परंतु अक्सर असली कारण यह होता है कि किसी निर्दोष ड्राइवर को दूसरी गाड़ी वाला कट मारता है और इस वजह से उसे गाड़ी सड़क के नीचे उतारना पड़ती है। वह निर्दोष ड्राइवर हमलावर को सबक सिखाने के लिए गाड़ी की गति बढ़ा देता है और नतीजा यह होता है कि दुर्घटना हो जाती है। कौन जीता? कोई नहीं। दो साल पहले एक बेसबॉल सितारे को पीचर की फेंकी हुई गेंद से चोट लगी। उसने सोचा कि पीचर ने ऐसा जानबूझकर किया था। वह तत्काल दौड़कर गया और बल्ला उठाकर पीचर को दे मारा। कुछ सेकंड में ही दोनों टीमें आपस में भिड़ गई। कुछ लोग कह सकते हैं कि बेसबॉल के सितारे का काम सही था और बेसबॉल के समर्थक कभी कभार झगड़ा देखना पसंद करते हैं। परंतु बेसबॉल के उस सितारे को यह एहसास नहीं था कि उसकी बदला लेने की कोशिश की वजह से उसे पाँच लाख डॉलर के विज्ञापन कॉन्ट्रैक्ट से हाथ धोना पड़ेगा। प्रायोजकों ने फैसला किया कि इस घटना से खिलाड़ी की छवि को नुकसान पहुँचा था और इसलिए उसे वह कॉन्ट्रैक्ट न दिया जाए। जब एक देश के आतंकवादी दूसरे देश के दस मासूम लोगों को मारते हैं तो दूसरे देश के आतंकवादी प्रतिशोध लेते हैं और पहले देश के बीस लोगों को मार डालते हैं। अगर यह सिलसिला चलता रहे तो तर्क की दृष्टि से एक दिन सब लोग मर जाएँगे। प्रतिशोध साइटिस यानी बदला लेने की बीमारी हम में से हर एक में जन्मजात होती है। आँख के बदले आँख, दांत के बदले दांत। सतही तौर पर उन लोगों के साथ निपटने का बुद्धिमत्तापूर्ण तरीका है जो हमारा अनुचित लाभ उठाते हैं। परंतु यह तो मानना ही पड़ेगा कि बदला लेने में हमारी ऊर्जा खत्म हो जाती है। इस प्रक्रिया में हम दूर तक नहीं देख पाते और हमारा मस्तिष्क बड़े लक्ष्य से दूर भटक जाता है। सफलता और प्रतिशोध साइटिस आपस में मिल ही नहीं सकते। अगर हमारे मन में बदला लेने की इच्छा है तो हम इसका सामना सकारात्मक ढंग से भी कर सकते हैं, परंतु इसके लिए मेहनत करना पड़ती है। याद रखें, नंबर एक, हर आदमी अमीर बनना चाहता है। अगर आप लोगों को यह दिखाएँगे कि वे किस तरह ज़्यादा कमा सकते हैं तो आपको उनका अधिक सहयोग मिलेगा। खुद से पूछें, मैं किस तरह अधिक आनंद लेने में लोगों की मदद कर सकता हूँ? फिर उन्हें करके दिखा दें। दूसरा, प्रशंसा की अद्भुत शक्ति का दोहन करें। लोगों को बताएँ कि वे अच्छे दिखते हैं। उनके परिवार के बारे में अच्छी बातें कहें। लोगों की उपलब्धियों को पहचानें। उनके सामान की तारीफ़ करें। उनके विचारों के लिए उनकी सराहना करें। कोशिश करने के लिए लोगों की प्रशंसा करें, भले ही वे असफल हो रहे हों। तीसरा, यह सुनिश्चित कर लें कि तीसरे व्यक्ति की प्रशंसा उन तक पहुँच जाए। चौथा, गपशप और लीडरशिप एक साथ नहीं चलती। गपशप न सुने, यह जान लें कि आप लोगों को जो बताते हैं उसे तोड़ मरोड़ कर दूसरों को सुनाया जाएगा। पांचवा, बदला लेने के बजाय आगे बढ़ने का फैसला करें। सही काम करके प्रतिशोध साइंटिस्ट को जीतें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय सात की तरफ़, जो है उत्साह जमा कर्म बराबर सफलता। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू, अध्याय सात, उत्साह जमा कर्म बराबर सफलता। किसी बिल्कुल नई बेहतरीन कार के बारे में सोचें। यह महँगी है पचास हज़ार डॉलर की। आदर्श डिज़ाइन, आला दर्जे की विश्व स्तरीय इंजीनियरिंग, सुंदर सीट, शानदार रंग रूप, दमदार इंजन। सिर्फ़ एक समस्या है, यह कार स्टार्ट नहीं होती। क्यों? क्योंकि किसी ने इसमें इग्निशन सिस्टम नहीं लगाया। किसी आदमी को जल्दी से अस्पताल पहुँचाने जैसी आपातकालीन स्थिति में पचास हज़ार डॉलर की यह कार किसी काम नहीं आ सकती। ऐसी स्थिति में इस कार और कूड़े के ढेर में कोई अंतर नहीं होता। अब अपने किसी ऐसे परिचित के बारे में सोचें, जो हर तरह से लाभदायक स्थिति में दिखता हो, जवानी तक वह कीमती हो चुका है। उसके भोजन, कपड़ों, शिक्षा और मनोरंजन पर कम से कम ढाई लाख डॉलर खर्च हुए हैं, ताकि वह करियर के लिए तैयार हो सके। उस व्यक्ति की डिज़ाइन बहुत बढ़िया है, उसमें प्रतिभा है, आकर्षक चेहरा मोहरा है, अच्छी सेहत है, इंजीनियरिंग भी फ़र्स्ट क्लास है, वह सबसे अच्छे स्कूल कॉलेजों में पढ़ा है, उसने सबसे अच्छे और शानदार कपड़े पहन रखे हैं। परंतु कार की तरह उसके साथ भी एक समस्या है, जॉनी काम को शुरू नहीं कर पाता, वह स्टार्ट नहीं हो पाता, क्योंकि उसका मनोवैज्ञानिक इग्निशन सिस्टम नदारद है।
इस प्रतियोगी युग में सफलता की तैयारी में जोनी पर जो ढाई लाख डॉलर खर्च हुए हैं, वे बर्बाद हो गए। मशीनों और इंसानों में एक समानता होती है। दोनों को ही काम करने के लिए चालू करना पड़ता है। हर इंसान एक मनोवैज्ञानिक इग्निशन सिस्टम के साथ पैदा होता है। उसे उत्साह कहा जाता है। उत्साह पूर्णतः अमूर्त और अदृश्य होता है, परंतु आप हर दिन इसके परिणाम देखते हैं। जब आप किसी खिलाड़ी को रिकॉर्ड तोड़ते देखते हैं तो आप उत्साह का भौतिक रूप देखते हैं। ये सब लोग उत्साह से भरे हैं। वह परिवार जो ज़्यादा पैसे न होने के बाद भी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलवाता है, वह सेल्समैन जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करता है, वह आवेदक जिसे नौकरी मिलती है, वह साधारण आदमी जो बिलेनियर बनता है, वह व्यक्ति जो लोगों के सोचने के तरीके को बदल देता है, वे दंपति जो अपने परिवार को अद्भुत बनाते हैं। उत्साह मनोवैज्ञानिक एड्रीनलिन है, जो आपके मस्तिष्क, शरीर और इच्छा से काम करता है, ताकि आप मुश्किलों, प्रतियोगिता, सीमित धन और दूसरी कमियों के बावजूद जीत सकें। हर आदमी उत्साह के साथ पैदा होता है। नवजात शिशु पहला काम यह करता है कि वह बहुत उत्साह के साथ रोता है। अगर वज़न के अनुपात से कोई वयस्क व्यक्ति नवजात शिशु जितनी तेज़ी से रोए तो उसकी आवाज़ एक मील दूर तक सुनाई देगी। परंतु जल्द ही इस सच्ची और दिल से काम करने की आदत पर बंधन लग जाते हैं। लोग बच्चे के मनोवैज्ञानिक इग्निशन सिस्टम के साथ छेड़छाड़ करने लगते हैं। बच्चे से कहा जाता है, यह मत करो, वह करना बंद कर दो। तुम्हें यह नहीं करना चाहिए, तुम में समझ होना चाहिए, तुम तो बुद्धू हो। क्या तुम कभी कोई काम सही तरीके से नहीं कर सकते? और अन्य निर्देश जो बच्चे को यह सिखाते हैं कि वह अपना उत्साह कम करे। तारीफ़, प्रशंसा और सराहना के शब्द दुर्लभ होते हैं। कुछ समय बाद बच्चा अपने वास्तविक व्यक्तित्व का प्रदर्शन न करने में सुरक्षा खोज लेता है। आंतरिक उत्साह की जगह अब वह सामाजिक बंधनों को स्वीकार कर लेता है और चूँकि सामाजिक बंधन सिर्फ़ औसत, अनुत्साही और साधारण होते हैं, इसलिए जवानी तक ज़्यादातर लोग रोमांचक, सकारात्मक तथा खुशियों से भरे ज़िंदगी की उत्सुकता गवा देते हैं। यह समझने और समझाने की बहुत कोशिश की गई है कि जीनियस का कारण क्या है। विज्ञान, बिज़नेस, कला और टेक्नोलॉजी में कुछ लोग असाधारण रूप से सफल क्यों होते हैं? बरसों तक यह सिद्धांत लोकप्रिय था कि असाधारण लोगों का मस्तिष्क सामान्य लोगों की तुलना में बड़ा होता है, परंतु महान लोगों के मस्तिष्कों पर जब प्रयोग किए गए और उनका वज़न तोला गया तो उनमें और सामान्य लोगों के मस्तिष्क के वज़न में कोई अंतर नहीं पाया गया।
अक्सर कहा जाता है, शिक्षा भी इस अंतर का कारण है, परंतु यह भी सच नहीं है। भौतिक शास्त्र में क्रांति लाने वाले आइंस्टीन और अंतरिक्ष अन्वेषण के प्रवर्तक वान ब्रान के पास पीएचडी की डिग्री नहीं थी। हमारे सबसे सफल कलाकारों, बिज़नेस एग्जीक्यूटिव्स, बिजनेसमैन, किसानों और दार्शनिकों में से कईयों की स्कूली शिक्षा बहुत कम थी। दरअसल स्कूली या औपचारिक शिक्षा के साथ एक बहुत बड़ी समस्या है। यह लोगों को इस बुलावे में रखती है कि चूँकि उनके पास एक कागज़ का टुकड़ा है, इसलिए दुनिया में उनकी सफलता तय है। हाल ही में रसायन शास्त्र के एक नोबेल पुरस्कार विजेता ने कहा, मुझे केमिस्ट्री की धुन है, यह मेरा जीवन है, मैं ज़िंदा ही इसलिए हूँ ताकि पदार्थ की प्रकृति को सुलझा सकूँ। धुन या उत्साह ही उसकी सफलता का राज है। हम में से हर एक में उत्साह की संभावित मात्रा असीमित है। हम में से हर एक उत्साह की मनचाही मात्रा का प्रयोग करने के लिए स्वतंत्र हैं। अगर हम कम शक्ति का प्रयोग करेंगे तो हमें छोटे परिणाम मिलेंगे। परंतु अगर हम शक्ति को काफ़ी बढ़ा देंगे तो हमें बड़ी सफलता मिल जाएगी। इंसान के मन में काम के लिए जितना उत्साह होगा, वह अपने लक्ष्य को पाने में उसी अनुपात में सफल होगा। महान सफलता हमेशा महान उत्साह की बदौलत ही आती है। दूसरी तरफ़, असफलता हमेशा उत्साह की कमी की वजह से मिलती है। यह अध्याय आपको ऐसी तकनीकें बताता है, जिनसे आप अपना मनोवैज्ञानिक इग्निशन सिस्टम बेहतर बना सकें। मुस्कुराने से उत्साह पैदा होता है। मुस्कुराहट एक अद्भुत प्रेरणादायक तकनीक है। मुस्कुराना सकारात्मक है, त्योरी चढ़ाना नकारात्मक है। एक छोटा सा प्रयोग करें। किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में सोचें, जिसे आप खास तौर पर नापसंद करते हो। अब उस व्यक्ति के बारे में सोचते हुए मुस्कुराएँ। आपकी नापसंदगी तत्काल काफूर हो जाती है। जब तक आप मुस्कुरा रहे हैं, तब तक आप सामने वाले के प्रति क्रोध अनुभव नहीं कर सकते। नौकरी की किसी समस्या के बारे में चिंता करते समय मुस्कुराने की कोशिश करें। आप ऐसा नहीं कर सकते। मुस्कुराहट नकारात्मक भावनाओं को उसी तरह पहुँच देती है, जिस तरह तौलिया पानी को। मुस्कुराना सफलता के दुश्मनों जैसे निराशा, क्रोध, कुंठा, घृणा और डर को हराने का अद्भुत उपाय है। दूसरों के साथ सभी तरह के संबंधों में मुस्कुराहट का प्रयोग करें। जब आप किसी से पहली बार या सौवीं बार मिले तो उस व्यक्ति का स्वागत मुस्कुराहट से करें। जब आप किसी सामान, व्यक्ति या विचार के बारे में कोई बात कह रहे हो तो मुस्कुराएँ। अगर कोई आपको फटकार रहा है और ऐसे में आप मुस्कुराएँगे तो सामने वाले का गुस्सा जल्दी शांत हो जाएगा। और जब आप हार मानने जा रहे हो, तब भी आप खुद को मुस्कुराने पर विवश करें। हास्य शक्ति है, इसका प्रयोग करें।
अगर आप हास्य का प्रयोग करते हैं या मुश्किल परिस्थितियों में भी कोई रोचक पहलू देख लेते हैं, दूसरे लोग आपकी सराहना करते हैं, प्रशंसा करते हैं और आपके करीब आ जाते हैं। हास्य लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने वाले चुंबक की तरह है। लोग हमेशा ऐसे आदमी के आसपास रहना पसंद करते हैं जो मुस्कुराने, हंसने और जीवन का आनंद लेने में उनकी मदद करता है। दूसरी तरफ़, लोग हमेशा गलतियाँ निकालने वाले आदमी से बचना चाहते हैं, जो कभी नहीं मुस्कुराता और हर स्थिति का सिर्फ़ नकारात्मक पहलू ही देखता है। हँसी से चमत्कार होते हैं। हंसने से दूसरों को अच्छा महसूस होता है, हंसने से ब्लड प्रेशर कम होता है, मानसिक शांति मिलती है, पाचन ठीक रहता है और चिंताएँ भूलने में मदद मिलती है। पीढ़ियों से रीडर्स डाइजेस्ट कह रही है कि हँसी सर्वश्रेष्ठ दवा है, यह सच है। इस बारे में कोई संदेह नहीं है। जिन लोगों को आप प्रभावित करना चाहते हैं, वे हास्य को पूंजी की तरह देखते हैं। मैं एक युवक को अच्छी तरह से जानता हूँ, जो मेडिकल कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने वाला है। वह एक प्रतिभाशाली युवा डॉक्टर है। उसने अपनी रेजिडेंसी के लिए 20 नामी अस्पतालों में आवेदन किया। उसे 19 की स्वीकृति मिली। पिचानवे प्रतिशत स्वीकृति की दर इस व्यक्ति के बारे में अच्छी राय व्यक्त करती है। अब यह रहा महत्वपूर्ण बिंदु। जिन मेडिकल डीनों ने उसकी रेजिडेंसी के प्रस्ताव को स्वीकार किया था, उनमें से सात ने यह कहा कि युवा डॉक्टर के हास्य बोध ने उन्हें काफ़ी प्रभावित किया था। उसका हास्य बोध एक प्रमुख तत्व था, जिसकी वजह से उन्होंने उसे स्वीकार करने का निर्णय लिया। यह रहा उस पत्र का हिस्सा जो एक अस्पताल के चेयरमैन ने उसे लिखा था। प्रिय डॉक्टर ओल्ट, आप में यह क्षमता है कि किसी मुश्किल परिस्थिति का सामना करते हुए भी आप उसके रोचक और आशावादी पहलू को देख सकते हैं। आपका हास्य बोध आपके करियर में बहुत काम आएगा। एक बेहद सफल सेल्समैन ने मेरे सामने यह टिप्पणी की, हर प्रस्तुति के पहले कुछ सेकंडों में मैं हमेशा यह कोशिश करता हूँ कि मेरा प्रोस्पेक्ट मुस्कुराए या इससे भी बेहतर है कि वह हंसे। मैं ऐसा दो कारणों से करता हूँ। पहला, हँसी रिलैक्स करती है और मैं उसे जो बताने वाला हूँ, उसके प्रति उसे अधिक सकारात्मक बनाती है। दूसरा कारण यह है कि हँसी से यह छवि बनती है कि मैं मिलनसार और दोस्ताना हूँ। इससे यह लाभ होता है कि जब मैं पहली बार उसे फ़ोन करूँगा तो वह मेरे साथ बात करना चाहेगा।
हास्यपूर्ण आत्माभिव्यक्ति की कुंजी यह है कि आप में किसी भी तरह की स्थिति में कोई मज़ेदार चीज़ खोजने की क्षमता हो। ज़िंदगी इतनी छोटी है कि उसे मुँह लटका कर नहीं गुजारा जाना चाहिए। अच्छे हास्य का कच्चा माल क्या है? सर्वश्रेष्ठ हास्य सामग्री आप स्वयं है। राष्ट्रपति रीगन में यह योग्यता थी कि वे किसी भी अवसर के अनुरूप अपने बारे में कोई मजाकिया बात खोज लेते थे और उन्हें इसका लाभ भी मिलता था। राष्ट्रपति अपनी उम्र के बारे में दर्जनों मज़ाक करते थे और चूँकि वे इतिहास में अब तक सबसे ज़्यादा उम्र के राष्ट्रपति थे, इसलिए जब रीगन अपने बुढ़ापे पर खुद हँसते थे तो वे लोग निरस्त्र हो जाते थे जो यह कहना चाहते थे कि वे इस काम के लिए बहुत बूढ़े हैं। उत्साह बढ़ाने के लिए ज्ञान हासिल कीजिए। एक पुरानी कहावत हमें बताती है कि हम किसी चीज़ के बारे में जितना ज़्यादा जानते हैं, हमें उतना ज़्यादा मालूम होता है कि हम कुछ नहीं जानते। चिकित्सा, इंजीनियरिंग या भौतिकी के क्षेत्र में कोई नई खोज जितने जवाब देती है, उससे ज़्यादा सवाल खड़े कर देती है और ज्ञान से उत्साह भी बढ़ता है। हम अंतरिक्ष का जितना अधिक अन्वेषण करते हैं, हमारे कैमरे जितनी ज़्यादा गहराई में देख पाते हैं और पदार्थ की संरचना के बारे में हम जितना ज़्यादा जानते हैं, सीखने का हमारा उत्साह उतना ही ज़्यादा बढ़ता है। मेरी एक दोस्त एक ऐसी संस्था की प्रमुख है जो बच्चों के साथ होने वाले दुर्व्यवहार को रोकने का काम करती है। उसने मुझे बताया कि जब तक लोग यह नहीं जानते कि बच्चों के साथ कितने व्यापक पैमाने पर दुर्व्यवहार होता है, तब तक इस काम के लिए पैसे इकट्ठे करना, स्वयंसेवक मिलना और समस्या को मीडिया में प्रचारित करने के लिए विश्वास दिलाना कठिन होता है। बहरहाल, जब लोग जान जाते हैं तो वे उसके काम में सहयोग करने के लिए उत्सुक हो जाते हैं। एक बार फिर, उत्साह ज्ञान के साथ आता है। अधिकांश लोगों को डाक टिकट इकट्ठे करने के विचार से बोरियत होगी, जब तक कि वे इस तरह के सवालों के जवाब नहीं जान जाएँ। यह निर्णय कौन करता है कि डाक टिकट पर कौन सी तस्वीर छपेगी और क्यों छपेगी? हर साल कितने टिकट जारी किए जाते हैं? किस वजह से कुछ टिकट बहुमूल्य बन जाते हैं? डाक टिकट का आविष्कार किसने किया और सब टिकट एक ही आकार के क्यों होते हैं? ज्ञान से ज़्यादा सीखने की प्रेरणा और उत्साह मिलता है। जब हम किसी व्यक्ति, वस्तु या विचार के बारे में ज़्यादा जान जाते हैं तो हम उत्साह बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हैं। अज्ञान से उत्साह सिमटता है, ज्ञान से उत्साह फैलता है।
उत्साहित होने में दूसरों की मदद करेंगे तो आप और भी अधिक उत्साही होंगे। आप जितना अधिक देंगे, आपको उतना ही अधिक मिलेगा। यह कहावत उत्साह पर भी लागू होती है। आप दूसरे लोगों को जितना ज़्यादा प्रोत्साहन देंगे, आपको उतना ही ज़्यादा प्रोत्साहन मिलेगा और आपको जितना ज़्यादा प्रोत्साहन मिलेगा, आप उतना ही बेहतर काम कर सकेंगे। इस अवधारणा को अच्छी तरह से जान लें। चाहे आप कुछ भी करते हो, लक्ष्य प्राप्ति हेतु आपकी लीडरशिप के लिए यह बेहद महत्वपूर्ण है कि आप में दूसरों से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करवाने के लिए प्रेरित करने की योग्यता हो। सफलता का एक नियम यह है, जो लोग दूसरों को प्रेरित कर सकते हैं, वे महान लीडर बन सकते हैं। जो लोग दूसरों को प्रेरित नहीं कर सकते, वे कभी लीडर नहीं बन सकते। अपने अनुभव को टटोलें। इस बात की संभावना है कि आपको कोई ऐसा टीचर याद आया हो, जिसने आपको सचमुच प्रेरित किया हो। आपने ज़्यादा कड़ी मेहनत की, उसकी एक भी क्लास नहीं छोड़ी, उसके साथ सहयोग किया और सबसे बड़ी बात, उससे कुछ काम की बातें सीखी। अनुभव को टटोलते समय शायद आपको वह दूसरा टीचर भी याद आया होगा, जिसने आपके इंजन को बंद कर दिया हो। आपने सिर्फ़ उस विषय में पास होने लायक पढ़ाई की, यथासंभव उसकी क्लास से बंक मारा और सिर्फ़ इतना सीखा ताकि आप परीक्षा में पास हो जाएँ। फ़र्क किस चीज़ से पड़ा? क्या प्रेरक टीचर के पास किसी बेहतर यूनिवर्सिटी की डिग्री थी? क्या यह अधिक बुद्धिमान था? अधिक अनुभवी? शायद नहीं। फ़र्क विद्यार्थियों को उत्साहित करने की योग्यता में था। आप अलग अलग अधिकारियों, ऑफ़िस मैनेजर्स, एग्जीक्यूटिव्स और सुपरवाइजरों के लिए किए गए काम की क्वालिटी और क्वांटिटी में बहुत अंतर देखते हैं। जो लोग दूसरों को प्रेरित करते हैं, वे लीडरशिप की पहली आवश्यकता को पूरा करते हैं। वे जानते हैं कि किस तरह लोगों को किसी लक्ष्य के बारे में प्रोत्साहित किया जाए, उन्हें उस दिशा में आगे बढ़ाया जाए और उनका मार्गदर्शन किया जाए। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि मैं दूसरों को किस तरह प्रेरित कर सकता हूँ। सवाल का जवाब देना आपके लिए महत्वपूर्ण है। इस जवाब से आपको धन, स्टेटस और लीडरशिप के दूसरे पुरस्कार प्राप्त करने में मदद मिलेगी। जब आप किसी योजना में मदद करते हैं और लोगों का उत्साह बढ़ाकर उन्हें प्रेरित करते हैं तो वे बेहतर प्रदर्शन करते हैं। आपके कर्मचारी अपने काम को जितने बेहतर तरीके से करेंगे, आपका प्रदर्शन उतना ही बेहतर होगा। एक लीडरशिप शुक्ति कहती है, आपका मूल्यांकन इस बात से नहीं होता कि आप क्या करते हैं, आपका मूल्यांकन तो इस बात से होता है कि आप अपने सहयोगियों से कितना करवाते हैं। अगर आप इस सूक्ति के अनुसार काम करेंगे तो आपको भी अधिक संतुष्टि का आनंद मिलेगा। लोगों को परिणाम के साथ जोड़ें, इसे पहचानने में गलती न करें। कोई व्यक्ति अपने काम के अंतिम परिणाम से जितनी नज़दीकियों से जुड़ा रहेगा, वह उतना ही ज़्यादा उत्साही और सफल होगा। मेरा एक दोस्त नॉर्थ कैरोलिना में एक बड़ी फर्नीचर फैक्ट्री का मालिक है। उसे अपने कर्मचारियों पर बहुत गर्व है और उन्हें भी उस पर बहुत गर्व है। वह अपने कर्मचारियों की इस तरह मदद करने में निपुण है ताकि वे कंपनी के कार्यों से भावनात्मक रूप से जुड़ जाएँ। यह उत्साह बढ़ाने वाली एक सशक्त तकनीक है। वह बताता है, मेरे ट्रक ड्राइवरों को ही देख लें, वे बहुत मेहनत करते हैं, कभी शिकायत नहीं करते और अपने हिस्से के जोखिमों से ज़्यादा जोखिम उठाते हैं। हमारे ड्राइवर हमारे काम से करीबी रूप से जुड़े हैं। जब वे कोई सामान पहुंचाते हैं, शायद 2000 मील दूर, तो वे सभी दस्तावेजों पर यह लिखकर हस्ताक्षर करते हैं, गर्व के साथ ने पहुँचाया। अपने नाम के हस्ताक्षर करते समय वे सोचते हैं, यह मैंने किया है। मैंने यह सामान अपनी कुशलता, सावधानी और कड़ी मेहनत से पहुँचाया है। जब वे ऑफ़िस फ़ोन करके हमें बताते हैं कि उन्होंने यह काम कर दिया है तो वे हमेशा इस तरह से शुरू करते हैं, मैं बोल रहा हूँ, मिशन सफल हुआ। परंतु कर्मचारियों का जुड़ाव यहीं पर ख़त्म नहीं होता। मेरे दोस्त ने आगे कहा, तीन से पाँच कर्मचारियों की टीम फर्नीचर के हर नमूने को अंतिम रूप देती है और उसकी जाँच करती है। हम उन कर्मचारियों के नाम फर्नीचर पर एक साफ़ सुथरे लेबल में लिख देते हैं। इससे उन्हें गर्व का एहसास होता है और इससे फर्नीचर बेचने में भी मदद मिलती है, क्योंकि इससे ग्राहक यह जान जाते हैं कि इस फर्नीचर को मशीनों ने नहीं, बल्कि इंसानों ने बनाया है। मेरे मित्र के कारखाने में सेक्रेटरी भी पत्रों, रिपोर्ट्स, कीमत के कोटेशन सिर्फ़ हस्ताक्षर से नहीं, बल्कि पूरा नाम लिखकर भेजती है। किए गए काम के साथ जुड़ाव बड़े पहलू पर यानी महत्वपूर्ण पहलू पर ध्यान केंद्रित करता है और इससे सक्रिय उत्साह पैदा होता है। एक ऐसी टीम बनाएँ जो उत्साह को पहले नंबर पर रखे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं। हर क्षेत्र में आपको अपने लक्ष्य पाने के लिए दूसरों के सक्षम और उत्साहपूर्ण सहयोग की आवश्यकता होती है। अपना खुद का बिज़नेस चलाने के लिए, कॉरपोरेट जीवन में आगे बढ़ने के लिए, खिलाड़ियों की टीम बनाने के लिए या राजनीति में जीतने के लिए आपको लोगों की मदद की ज़रूरत होती है। इन लोगों को चुनने में दो गुण महत्वपूर्ण है, योग्यता और नज़रिया।
योग्यता महत्वपूर्ण है। महान संगठन बनाने में योग्य लोगों की आवश्यकता होती है। एक अच्छी बेसबॉल टीम का मतलब यह है कि प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को लिया जाए। महान इमारतें डिज़ाइन करने के लिए योग्य आर्किटेक्ट के सहयोग की ज़रूरत होती है। किसी भी महान परिणाम को हासिल करने के लिए प्रशिक्षित, दक्ष और योग्य व्यक्तियों की ज़रूरत होती है। हम एक ऐसे समय में रह रहे हैं जब काम लगातार विशेषज्ञतापूर्ण और जटिल होता जा रहा है। नौकरी में विशेषज्ञता की मांग पिछले पंद्रह सालों में दुगुनी हो गई है और अगले पंद्रह सालों में तिगुनी हो जाएगी। और हमारे देश में कॉलेज डिग्री धारकों का प्रतिशत अब सारे रिकॉर्ड तोड़ रहा है, फिर भी उत्पादकता की स्थिति निराशाजनक है। कारण यह है कि योग्यता सिर्फ़ यह नापती है कि लोग क्या कर सकते हैं। योग्यता हमें यह नहीं बताती कि लोग क्या करेंगे। ऐसा कोई मल्टीपल चॉइस टेस्ट नहीं है जो इच्छा या प्रेरणा को नाप सके। नज़रिया योग्यता से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर कोई व्यक्ति एक से दस के पैमाने पर योग्यता में दस अंक पर हो, परंतु नज़रिए के पैमाने पर उसका स्कोर सिर्फ़ पाँच या छः हो, वह उस व्यक्ति से पीछे रह जाएगा जिसका स्कोर योग्यता के पैमाने पर सिर्फ़ पाँच या छः है, परंतु नज़रिए के पैमाने पर दस है। अगर नज़रिए का स्कोर दस है तो व्यक्ति सीखकर, अनुभव से और कोशिश करके अपनी योग्यता को बहुत अधिक बढ़ा सकता है। इसका विपरीत सच नहीं है। हर बिज़नेस या प्रोफेशन में, सभी तरह की नौकरियों में ऐसे योग्य लोग होते हैं जो खराब प्रदर्शन करते हैं, भटक जाते हैं, नौकरी के दौरान ही रिटायर हो जाते हैं, सहयोग नहीं करते और अपनी या बिज़नेस की तरक्की के लिए कुछ नहीं करते। कॉलेज कोच प्रतिभाशाली हाई स्कूल खिलाड़ियों को टीम में शामिल करते समय बहुत ध्यान रखते हैं। स्काउट्स उन्हें बताते हैं कि किन खिलाड़ियों पर उन्हें अधिक ध्यान देना है। स्काउट्स चाहते हैं कि खेल के मैदान में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी ही उतरे, परंतु हर साल उलटफेर होते हैं। जिन हाई स्कूल खिलाड़ियों को स्काउट्स ने शॉर्टलिस्ट नहीं किया था, जिन खिलाड़ियों की अनुशंसा हाई स्कूल टीम के किसी भी कोच ने नहीं की थी, ऐसे खिलाड़ी कॉलेज की टीम में आने के लिए विवश करते हैं और उनमें चुन लिए जाते हैं। इसका कारण यह है कि उनके मन में टीम में शामिल होने की प्रबल इच्छा व उत्साह होता है और उनका नज़रिया सकारात्मक होता है। हमेशा यही देखा जाता है कि जो लोग शिखर पर पहुँचते हैं, वे नज़रिए के पैमाने पर भी सचमुच शिखर पर होते हैं। योग्यता महत्वपूर्ण है, परंतु यह उतनी अनिवार्य नहीं होती जितना कि सकारात्मक व प्रतिबद्ध नज़रिया होता है। योग्यता सिर्फ़ संभावित शक्ति है। जब तक इसे सक्रिय न किया जाए, तब तक इसका कोई मूल्य नहीं है। सकारात्मक लोग सुधार करना जारी रखेंगे, नकारात्मक लोग ज़्यादा से ज़्यादा यथास्थिति कायम रखना चाहेंगे।
अपने कर्मचारियों को प्रेरित करने के लिए उनमें व्यक्तिगत रुचि जगाई। मैं बहुत से पुरस्कार समारोह में भाषण दे चुका हूँ। कुछ कंपनियाँ हर साल पुरस्कार समारोह आयोजित करती हैं। यह बहुत अच्छी बात है। असाधारण प्रदर्शन का सम्मान किया जाना चाहिए, क्योंकि इससे हर एक को बेहतर काम करने का प्रोत्साहन मिलता है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसकी पीठ थपथपाई जाए। हर व्यक्ति को इसकी ज़रूरत है। जब कंपनी किसी कर्मचारी से कहती है, आपने बहुत बढ़िया काम किया है, धन्यवाद, हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और इसी तरह शानदार काम करते रहें तो उसे यह सुनकर बहुत अच्छा लगता है। वार्षिक पुरस्कार समारोह आयोजित करने के साथ साथ यह भी होना चाहिए कि हर दिन, हर सप्ताह उत्साह बढ़ाने की कोशिश की जाए। जब तक किसी व्यक्ति को समय समय पर प्रेरणा की खुराक नहीं मिले, तब तक वह सामान बेचने, स्कूल में जाने, फुटबॉल खेलने या किसी और काम को करने में बहुत ज़्यादा उत्साही नहीं रहेगा। एक सॉफ्टवेयर कंपनी के सेल्स मैनेजर ने मुझे अपने प्रेरणादायक कार्यक्रम के बारे में बताया। मेरे पास मिसिसिपी के पूर्व क्षेत्रों में तेरह प्रतिनिधि हैं। मेरे कर्मचारी सिर्फ़ अस्पतालों और मेडिकल सुविधा देने वाली संस्थाओं में सामान बेचते हैं। सेल्समैन ज़्यादातर समय अपने दम पर काम करते हैं और उन्हें काफ़ी यात्राएँ करनी पड़ती हैं। परंतु मैं उनमें से हर एक के साथ सप्ताह में कम से कम दो बार चर्चा करता हूँ। मैं उनसे सेलिंग के तकनीकी पहलू के बारे में ज़्यादा बातें नहीं करता। हमारे सेल्समैन जानते हैं कि कैसे बेचा जाता है, क्योंकि हमारा प्रशिक्षण कार्यक्रम बहुत अच्छा है। मेरी चर्चाओं का सिर्फ़ एक ही उद्देश्य होता है, उन्हें उत्साहित करना, जिसे मैं गिरावट रोकने का नाम देता हूँ। सूक्ष्म तकनीकों से मैं उन्हें बताता हूँ कि उनमें कितनी संभावनाएँ हैं। मैं उनमें से हर एक को बताता हूँ कि हम उनके काम व सहयोग की सराहना करते हैं। मेरा विश्वास कीजिए, मेरे मित्र ने आगे कहा, जब आप अपनी पत्नी, बच्चों और घर के आरामदेह जीवन से हर सप्ताह तीन या चार दिनों तक दूर रहें तो अपने उत्साह को बढ़ाने के लिए आपको बहुत सारी प्रेरणा की ज़रूरत होती है। क्या आपकी चर्चाओं से लाभ होता है? मैंने पूछा। बिल्कुल होता है। देखिए, मुझे लगता है नज़रिया और सिर्फ़ नज़रिया ही वह तरीका है जिससे बिक्री को बढ़ाया जा सकता है और मंदी को रोका जा सकता है। मैं प्रतियोगिता को नियंत्रित नहीं कर सकता। मैं उन मेडिकल सेंटर्स के बजट को नियंत्रित नहीं कर सकता जिन्हें हम सामान बेचते हैं, परंतु मैं अपने कर्मचारियों के उत्साह पर बहुत अधिक प्रभाव डाल सकता हूँ।
और मैं उनके उत्साह को बढ़ाने के लिए बहुत मेहनत करता हूँ। हर व्यक्ति सकारात्मक ध्यान चाहता है। अगर लोगों से मशीनों या बेजान वस्तुओं की तरह व्यवहार किया जाए तो वे चिढ़ जाते हैं। लोगों के पास पत्नियाँ, पति, बच्चे, शौक, पालतू जानवर और समस्याएँ होती है। किसी व्यक्ति के निजी मामले के बारे में उसे कुछ मिनट का समय देना एक तरह से उसकी तारीफ़ करना है। मैं एक बहुत सफल सुपरवाइजर को जानता हूँ, जो हर दिन अपने पंद्रह कर्मचारियों में से हर एक के साथ दो या तीन मिनट तक बात करते हैं। उन्होंने मुझे बताया, इसमें हर दिन तीस से पैंतीस मिनट का समय लगता है, परंतु इससे सचमुच फ़ायदा होता है, क्योंकि मैं उनमें रुचि लेता हूँ, इसलिए वे मेरा सम्मान करते हैं। मेरे दोस्त ने आगे कहा, अपने कर्मचारियों की व्यक्तिगत रुचियों और चिंताओं को जानना मेरे काम का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। मैंने कहा, अधिकांश मैनेजर तो यही कहेंगे कि अपने कर्मचारियों की व्यक्तिगत चिंताओं से आपका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। सुपरवाइजर ने आगे कहा, मैं जानता हूँ, परंतु मैं आपको इस बात का प्रमाण दे दूँ कि मेरा तरीका सचमुच काम करता है। मुझे जब सुपरवाइजर बनाया गया, उसके एक साल पहले बीमारी के कारण अनुपस्थिति की औसत संख्या प्रति कर्मचारी तेरह दिन थी। मेरे पहले वर्ष में अनुपस्थिति घटकर प्रति कर्मचारी सिर्फ़ दो दिन रह गई। उत्पादन बढ़ गया। कंपनी छोड़कर दूसरी कंपनी में जाने वालों की संख्या कम हो गई और मेरे डिपार्टमेंट में दुर्घटना का आंकड़ा आदर्श है। अपने कर्मचारियों के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ना मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद रहा है। आखिर उनकी समस्याएँ मेरी समस्याएँ हैं, क्योंकि उनकी परेशानी से मैं भी तो प्रभावित होता हूँ। उत्साह चमत्कार करता है। उत्साह ही वह शक्ति है जो सेलिंग, स्पोर्ट्स और बिज़नेस में फ़र्क पैदा करती है। उत्साह लोगों को विजेता की तरह महसूस कराता है और उससे विजेता की तरह काम करवाता है, जिस वजह से वे विजेता बन जाते हैं। उत्साह घर बेचता है। रियल एस्टेट बेचने में 80 प्रतिशत धन 20 प्रतिशत या उससे कम एजेंट कमाते हैं। क्यों? क्या पाँच में से एक एजेंट जो बाकी चार की सम्मिलित कमाई से भी ज़्यादा धन कमाते हैं, उनसे ज़्यादा कुशल है, ज़्यादा कड़ी मेहनत करता है, बिज़नेस में अधिक सालों से है, अधिक भाग्यशाली है? नहीं। रियल एस्टेट के सितारों में एक जोशीला तत्व होता है, उत्साह। वे ज़मीन के एक बेजान टुकड़े में जीवन, सपने, आनंद और अवसर भर देते हैं। सफल रियल एस्टेट सेल्समैन सिर्फ़ जायदाद नहीं दिखाते, वे उसमें उत्साह फूंक देते हैं।
मैरियन ओ नामक महिला एग्जीक्यूटिव ने मुझे बताया कि उसने एक घर दूसरी बार दिखाए जाने पर क्यों खरीदा। जब दूसरी एजेंट ने उसे वही घर दोबारा दिखाया, मैं एक घर की तलाश कर रही थी, क्योंकि मेरे पति और मैं यहाँ ट्रांसफ़र होकर आए थे। मरियन ने बताया, एजेंट हर प्रॉपर्टी के बारे में सारे तथ्य जानता था, वर्ग फुट, मार्गरेज का विवरण, टैक्स, यूटिलिटी खर्च और इसी तरह की दूसरी चीज़ें। उसके पास मेरे हर सवाल का तथ्यात्मक जवाब था, परंतु 18 मकान देखने के बाद मुझे अपने लिए आदर्श घर नहीं मिला। इसलिए मैंने दूसरी रियल एस्टेट फर्म से मदद लेने का फैसला किया। दूसरी फर्म की एजेंट ने मुझसे दर्जनों सवाल पूछने के बाद अपना काम शुरू किया। उसने मुझसे पूछा, इससे पहले कि मैं आपको घर दिखाऊँ, मैं चाहूँगी कि आप मुझे बताएँ आपके हिसाब से आदर्श घर कैसा होना चाहिए। अपने व्यक्तिगत, पारिवारिक व सामाजिक जीवन के संदर्भ में आप इससे क्या अपेक्षाएँ रखती हैं? मैंने इस एजेंट को थोड़े विस्तार से बताया कि मुझे कैसा घर चाहिए। उसने अपनी फाइलें टटोली, अपने कंप्यूटर में जानकारी खोजी और मुझसे कहा, हमारे पास एक घर है जो आपकी ज़रूरतों के हिसाब से सचमुच आदर्श है। आइए हम चलकर उसे देखते हैं। जब हम उस प्रॉपर्टी के पास गए तो मैंने तत्काल पहचान लिया कि इस घर को तो पहला एजेंट मुझे दिखा चुका था और यह मुझे पसंद नहीं आया। इसलिए मैंने एजेंट से कहा, मैं पहले ही यह घर देख चुकी हूँ और मुझे यह पसंद नहीं आया था। नई एजेंट ने जवाब दिया, इसके मालिक ने एक सप्ताह पहले ही दूसरी फर्म के साथ अपना एग्रीमेंट कैंसिल किया है। मुझे विश्वास है कि इस प्रॉपर्टी के बारे में कुछ खास बातें शायद आपको बताई नहीं गई हैं। मैं यह घर आपको दोबारा दिखाना चाहूँगी। थोड़ी अनिच्छा से मैं तैयार हो गई। दूसरी एजेंट के पास भी वही ठोस तथ्य थे जो पहले एजेंट के पास थे, परंतु दूसरी एजेंट ने इन तथ्यों में जान डाल दी। उसने अपनी बात अलग अंदाज में कही। घर, बगीचे और पड़ोस की हर विशेषता के बारे में उत्साही थी। क्या आप विस्तार से बताएँगी? मैंने पूछा। जैसे दोनों एजेंटों ने मुझे बताया कि घर में ऊर्जा की बचत की संभावना है, परंतु दूसरी एजेंट ने मुझे बताया कि हम घर को गर्म या ठंडा रखने में हर महीने सौ डॉलर की बचत कर सकते हैं। और फिर उसने कहा, सौ डॉलर प्रति माह इन दिनों बड़ी रकम नहीं लगती, परंतु अगर हर महीने सौ डॉलर को बीस साल की अवधि के लिए पंद्रह प्रतिशत ब्याज पर निवेश कर दिया जाए तो अच्छी खासी रकम बन जाती है। दूसरी एजेंट ने बगीचे के बारे में मेरी कल्पना शक्ति को भी जागृत किया। उसके पास योजना थी कि पेड़ कहाँ लगाए जाएँ और उसने मुझे वह जगह दिखाई जो पुराने फैशन के बगीचे के लिए बिल्कुल सही हो सकती थी। मकान के दो कमरों में काफ़ी मरम्मत की ज़रूरत थी, परंतु एजेंट ने बताया कि यह भी एक कारण था जिसकी वजह से वह प्रॉपर्टी मूल्यवान थी, क्योंकि मैं इन कमरों को अपने मनचाहे तरीके से दोबारा सजा सकती थी।
जब मैंने पड़ोसियों के बारे में पूछा तो उसने मुझे यह नहीं बताया कि वे ऊँची सोसाइटी के बेहतरीन लोग हैं। उसने मुझे आठ सबसे करीबी पड़ोसियों में से हर एक का विवरण, विस्तृत विवरण दिखाया। उनकी उम्र, व्यवसाय, बच्चों की संख्या इत्यादि। जब दूसरी एजेंट ने हाई स्कूल का वर्णन किया तो उसने यह नहीं कहा, यह शहर के सबसे अच्छे स्कूलों में से एक है। सभी रियल एस्टेट एजेंट आपसे यही बात कहते हैं। उसने मुझे स्कूल के कुछ विद्यार्थियों के बारे में बताया, जो अब बहुत सफल हैं। उन पुरस्कारों के बारे में बताया, जो विद्यार्थियों ने बैंड वाद विवाद प्रतियोगिताओं और एथलेटिक्स में जीते थे। फिर उसने अपनी आवाज़ में गहरी भावना के साथ मुझसे कहा, प्रॉपर्टी दिखाने का अवसर देने के लिए धन्यवाद। मैं इस घर की संभावना से सचमुच प्रेम करती हूँ। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। मरियन ने जवाब दिया, चौबीस घंटे बाद हम उस घर के मालिक बन गए। सबक, सिर्फ़ तथ्यों के सहारे आप कोई चीज़ नहीं बेच सकते। जब तथ्यों को उत्साहपूर्ण कल्पना शक्ति के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है, तभी ग्राहक हाँ कहते हैं। उत्साह मैच जिताता है। खेल की टीमें योग्यता, दक्षता, आकार और अनुभव में कभी एक दूसरे से बहुत अलग हुआ करती थी, परंतु अब ऐसा नहीं है। बेसबॉल टीमों की औसत ऊंचाई में अब आमतौर पर एक दूसरे से एक इंच से भी कम का फ़र्क होता है। औसत वज़न में सिर्फ़ तीन या चार पौंड का और अनुभव में सिर्फ़ एक या दो माह का। यही फुटबॉल, बास्केटबॉल, हॉकी या किसी अन्य खेल के बारे में सत्य है। आज प्रतियोगी टीमों के बीच अंतर शारीरिक नहीं, बल्कि भावनात्मक होता है। वही टीम शिखर पर पहुँचती है, जिसमें जीतने की सबसे प्रबल इच्छा और सबसे ज़्यादा उत्साह होता है। एक फुटबॉल कोच ने मुझे अपनी हाफ़ टाइम चर्चा के बारे में बताया, जो उसने अपनी टीम के साथ तब की थी जब उसकी टीम 28-0 से पीछे थी। मैंने कोई रणनीति नहीं सुझाई, गलतियाँ करने वाले खिलाड़ियों को नहीं फटकारा, किसी को धमकी नहीं दी। मैंने सिर्फ़ उनसे इतना कहा कि अगर सामने वाली टीम अपने हाफ़ में हमसे 28 पॉइंट ज़्यादा बना सकती है तो हम दूसरे हाफ़ में 28 से भी ज़्यादा पॉइंट बना सकते हैं। मैंने अपनी टीम को बताया कि वे सचमुच बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं और उन्हें अच्छे खिलाड़ियों की तरह खेल खेलना चाहिए। अंत में हम 33-28 से मैच जीत गए और यह दूसरी टीम के घरेलू मैदान पर हुआ। मैंने बीच में कहा हाँ पर इससे मेरे लिए विजय अधिक सुखद नहीं होती। कोच ने जवाब दिया, मैंने अपने खिलाड़ियों को यह सिखाया है कि वे भावनात्मक शक्ति के लिए अंदर की तरफ़ देखें, घरेलू मैदान के लाभ पर निर्भर न रहें। कोच ने एक महत्वपूर्ण बात कही, उत्साह से फ़र्क पड़ता है और उत्साह किसी बाहरी स्रोत से नहीं, बल्कि इंसान के भीतर से आता है। एक रिटेलर इतना ज़्यादा सफल क्यों है? वाशिंगटन डीसी में एक अग्रणी रिटेलर चेन के चेयरमैन ने मुझे अपनी सफलता का राज बताया।
पारंपरिक दृष्टि से देखा जाए तो हम अपने प्रतियोगियों की तुलना में ज़्यादा फ़ायदेमंद स्थिति में नहीं है। अगर हमारे पास अच्छी लोकेशन है तो उनके पास भी अच्छी लोकेशन है। हमारे और उनके ब्रांड भी काफ़ी मिलते जुलते हैं। उनके स्टोर में 300 डॉलर खर्च करने पर ग्राहक को लगभग उतनी ही मात्रा और गुणवत्ता का सामान मिलेगा, जितना हमारे स्टोर में 300 डॉलर खर्च करने पर मिलेगा। अगर हमारे यहाँ स्पेशल सेल लगती है तो उनके यहाँ भी स्पेशल सेल लगती है। हम जमकर विज्ञापन करते हैं और हमारे प्रतियोगी भी ऐसा ही करते हैं। हमारे पास सबसे महत्वपूर्ण लाभ पहुँचाने वाली चीज़ है हमारे कर्मचारी। प्रतिस्पर्धा में हमारी जीत का कारण ग्राहक के साथ किए जाने वाला व्यवहार है। हम अपने स्टोर में ऐसे कर्मचारी रखते हैं जो सेवा को पहले स्थान पर रखें, जो खुशी खुशी और उत्साह से सेवा करें। हम ऐसे कर्मचारियों को बर्दाश्त नहीं करते जो इस तरह से व्यवहार करें जैसे ग्राहक की सेवा करके वे उस पर एक एहसान कर रहे हों। हमारी नीति है, ग्राहक की पूर्ण संतुष्टि को सबसे ऊपर रखो और इस नीति का पालन हर विभाग में किया जाता है। सेल्फ सर्विस तथा व्यक्तिगत सर्विस क्षेत्रों में, डाइनिंग रूम में और पूरे स्टोर के लीज किए हुए डिपार्टमेंट में। मैंने कहा, तब तो अपने कर्मचारियों को उत्साहित बनाने की प्रेरणा देने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती होगी। हाँ, हम करते हैं, मेरे मित्र ने जवाब दिया। हमारे यहाँ श्रेष्ठ सेवा के लिए लगातार पुरस्कार देने की परंपरा है। हमारे यहाँ प्रेरणादायक बैठकें होती है, बहुत से कार्यक्रम हैं जिनका लक्ष्य कर्मचारियों के मनोबल को ऊँचा रखना है। परंतु हमारा प्रेरणादायक कार्यक्रम दरअसल हमारे कर्मचारियों को चुनने की प्रक्रिया से शुरू होता है। हम सिर्फ़ अपनी खाली जगह भरने के लिए लोगों को नौकरी नहीं देते, हम लोगों को स्टोर के प्रतिनिधि के रूप में काम करने के लिए चुनते हैं। हमारे हर कर्मचारी के साथ हमारी छवि जुड़ी रहती है। मुझे यह बात इतनी दिलचस्प लगी कि मैंने अपने मित्र से इसे थोड़े विस्तार से बताने को कहा। देखिए, उसने आगे कहा, हमारे कर्मचारियों को अच्छे स्वास्थ्य, संतोषजनक रोज़गार इतिहास, आपराधिक रिकॉर्ड न होना और अच्छे हुलिये की सामान्य शर्तों को पूरा करने के अलावा भी कई शर्तों को पूरा करना होता है। हम नज़रिए का तत्व देखते हैं। इंटरव्यू के दौरान हम पता लगा लेते हैं कि कोई उम्मीदवार सिर्फ़ नौकरी चाहता है या वह हमारे यहाँ नौकरी चाहता है। हम कारपोरेट वेलफेयर में विश्वास नहीं करते। इससे आपका क्या मतलब है? मैंने पूछा। मेरे मित्र ने कहा, वेलफेयर दो तरह का होता है। ज़्यादातर लोग सिर्फ़ पब्लिक या गवर्नमेंट वेलफेयर के बारे में ही सोचते हैं, परंतु एक और तरह का वेलफेयर होता है, जिसे प्राइवेट या कॉरपोरेट वेलफेयर कहा जाता है।
अगर सारे आंकड़े इकट्ठे किए जाएँ तो कॉरपोरेट वेलफेयर लोगों को कुछ नए करने या बहुत कम काम करने के लिए तनख्वाह देना हमारी अर्थव्यवस्था के पब्लिक वेलफेयर पर भारी पड़ेगा और निश्चित रूप से इससे कंपनी को बहुत घाटा होता है। कॉरपोरेट वेलफेयर का मतलब है लोगों को सिर्फ़ काम करने की प्रक्रिया से गुजरने के लिए तनख्वाह देना, चाहे उन्होंने सचमुच काम किया हो या न किया हो। हम बहुत कोशिश करते हैं कि ऐसे लोगों को अपने यहाँ काम पर न रखें जो शत प्रतिशत से कम प्रयास करें। हम अपने आवेदकों का मूल्यांकन कई बिंदुओं पर करते हैं, जैसे हमारे साथ काम करने की इच्छा, टीम का खिलाड़ी होने की योग्यता, उत्साही तथा जिंदा दिल लोगों की तरह बात करना, मुस्कुराना, व्यवहार करना और चलना। हमारे यहाँ कर्मचारी चयन विभाग एक परीक्षा लेता है, जिसे मैं उत्साह परीक्षण कहता हूँ। चर्चा में वे इस तरह के सवालों के जवाब खोजते हैं, क्या इस व्यक्ति को स्वयं पर गर्व है? क्या आवेदक को लगता है कि तनख्वाह और प्रदर्शन का आपस में संबंध होना चाहिए? क्या आवेदक अपने पूर्व नियोक्ता के बारे में अच्छी राय व्यक्त करता है? क्या व्यक्ति सेल्फ स्टार्ट हो सकता है? क्या आवेदक टीम का खिलाड़ी बन पाएगा? मेरे मित्र ने आगे कहा, ग्राहक मुर्दा लोगों के साथ बिज़नेस करना पसंद नहीं करते। मैं मानता हूँ कि शॉपिंग करना अमेरिका का सबसे बड़ा मनोरंजन है। अगर लोगों को हमारे यहाँ शॉपिंग करने में मज़ा नहीं आएगा तो वे कोई दूसरा स्टोर खोज लेंगे, जहाँ पैसे देकर सामान खरीदने में उन्हें ज़्यादा मज़ा आए। अटलांटा में अधिकांश शहरों तक हवाई यात्रा के लिए बहुत सी एयरलाइंसों के विकल्प हैं। इसके बावजूद मेरा ट्रैवल एजेंट हमेशा एक ही एयरलाइन से मेरा टिकट खरीदता है, चाहे इसकी वजह से मुझे एक या दो घंटे की देर हो जाए। क्यों? दूसरी एयरलाइन भी उसी तरह के उपकरणों के सहारे उड़ती है। मेरी प्रिय एयरलाइन के बराबर शहरों तक ही यात्रा करवाती है और उन्हीं सुरक्षा मानकों को पूरा करती है। फिर मैं एक एयरलाइन से यात्रा करने पर ही ज़ोर क्यों देता हूँ और दूसरी की उपेक्षा क्यों करता हूँ? तीन शब्दों में इसका कारण है। कर्मचारियों का उत्साह। मेरी प्रिय एयरलाइन के कर्मचारी दूसरी एयरलाइन के कर्मचारियों की तुलना में ज़्यादा उत्साही है। चेक इन काउंटर से लेकर दरवाजे और हवाई जहाज़ के भीतर तक मुस्कुराहट और गर्मजोशी से किया गया अभिवादन। बहुत अच्छी सेवा तथा पायलटों द्वारा की गई दोस्ताना गुड बाई जैसी छोटी छोटी दिखने वाली चीज़ें फ़र्क पैदा कर देती हैं। उत्साहपूर्ण प्रोफेशनलिज्म की वजह से डेल्टा लाखों लोगों की सबसे प्रिय एयरलाइन बनी हुई है और उत्साह के लिए डेल्टा को कितना खर्च करना पड़ता है, एक भी पैसा नहीं, बल्कि इससे कंपनी के पास पैसा आता है। कोई भी कंपनी पैसे खर्च किए बिना बहुत बड़ा प्रतियोगी लाभ हासिल कर सकती है। लोग सिर्फ़ सामान नहीं खरीदते, वे सामान के साथ उत्साह भी चाहते हैं। अपने काम में विश्वास करें, उत्साह अपने आप आ जाएगा।
जब हमारे मन में पूरा विश्वास होता है कि हम जो कर रहे हैं वह सही है तो उत्साह या भावनात्मक जुड़ाव अपने आप आ जाता है। श्रेष्ठ पादरी, राजनेता, डॉक्टर और बिजनेसमैनों को यह विश्वास होता है कि उनका काम बेहद महत्वपूर्ण है और उन्हें किया ही जाना चाहिए। यही कारण है कि वे हमेशा उत्साही नज़र आते हैं। परंतु अगर हम जानते हो कि हम जो कर रहे हैं वह गलत है तो हम उसे लेकर उत्साही नहीं हो सकते। हम में से ज़्यादातर लोग मादक द्रव्य बेचने के बारे में कभी उत्साही नहीं बन सकते, क्योंकि हमारी अंतरात्मा हमें चेताती है कि दूसरों के शरीर को नुकसान पहुंचाना और उनके मस्तिष्क को दूषित करना गलत है। हमारी अंतरात्मा हमारे शरीर से कभी झूठ नहीं बोलती। हम किसी व्यक्ति, वस्तु या विचार के बारे में सचमुच कैसा महसूस करते हैं, यह हमारी आँखों, हाथ मिलाने, आवाज़ और हाव भाव से प्रकट हो जाता है। एक सफल अभिनेता ने मुझे बताया कि इसे इतनी सारी फ़िल्मों में रोल के ऑफ़र मिलते हैं, जिनमें से ज़्यादातर उसे ठुकराना पड़ते हैं। उसने मुझे यह भी बताया कि उसकी आमदनी बहुत ज़्यादा क्यों है, जबकि अधिकांश अभिनेताओं को काम के लाले पड़े हैं। उसने इसका कारण बताते हुए कहा, अधिकांश अभिनेता सिर्फ़ अभिनय करते हैं। आम अभिनेता अपनी भूमिका का अभिनय करता है, नाटक करता है, नकल करता है। वह अपनी भूमिका में पूरी तरह डूबता नहीं है। मैं जिस भूमिका को निभाता हूँ, उस पर इतनी गहराई से ध्यान एकाग्र करता हूँ कि मैं वही व्यक्ति बन जाता हूँ। सबसे अच्छा अभिनय किसी इंसान जैसा होने का अभिनय करना नहीं है, बल्कि वह इंसान बनना है। जब मेरी भूमिका के व्यक्तित्व को मैं अपना व्यक्तित्व बना लेता हूँ तो मेरे हाव भाव मेरा स्वभाव, आवाज़, टाइमिंग, मेरा पूरा अस्तित्व उस भूमिका में होता है। अब उसने आगे कहा, किसी भूमिका का विश्लेषण करते समय अगर मुझे लगता है मैं उस भूमिका के व्यक्तित्व के भीतर प्रवेश नहीं कर सकता तो मैं उसे अस्वीकार कर देता हूँ। लोग समझ जाते हैं कि आप कब धोखा दे रहे हैं। धोखेबाज हमेशा धोखेबाज की तरह दिखता है। महान अभिनेता बनने के लिए आप में विश्वसनीयता होना चाहिए। आपको यह विश्वास होना चाहिए कि आप ही वह व्यक्ति हैं जिसकी भूमिका आप निभा रहे हैं। एक सेल्समैन ने मुझे बताया, मैं उस प्रोडक्ट को बेचने से साफ़ इनकार कर देता हूँ, जिसके बारे में मुझे यह विश्वास नहीं होता कि वह ग्राहकों के लिए सही है। अगर मैं यह नहीं सोचता कि वह उनके लिए अच्छा है तो उन्हें इस बात का एहसास हो जाएगा कि मैं क्या सोचता हूँ और इससे मेरी विश्वसनीयता खत्म हो जाएगी। मैं सिर्फ़ वही प्रोडक्ट बेचता हूँ जिसके बारे में मैं उत्साही हो सकता हूँ।
एक वकील ने कहा, जब मेरा विश्वास होता है कि मेरा मुवक्किल निर्दोष है तो मैं अदालत में ज़्यादा अच्छी तरह से मुकदमा लड़ता हूँ। ऐसा तब नहीं होता जब मुझे लगे कि मेरा मुवक्किल दोषी हो सकता है। जूरी हमेशा जान जाती है कि मैं अपने मुवक्किल के पक्ष में जो कह रहा हूँ, उसमें मैं विश्वास करता हूँ या नहीं। सबक, लोगों का समर्थन जीतने के लिए आपको अपने शब्दों और कार्यों में विश्वास होना चाहिए। उत्साह विश्वास का बाई प्रोडक्ट या परिणाम होता है। सफल लोग जानते हैं कि अंतरात्मा से मार्गदर्शन लेने में ही समझदारी है। अपनी बातों में उत्साह भरें। जब आप बोलते हैं तो आपके कहे गए शब्द महत्वपूर्ण होते हैं, परंतु आपके शब्दों से भी अधिक महत्वपूर्ण है आपका लहजा। आप कह सकते हैं, गुड मॉर्निंग, आप आज बहुत अच्छे दिख रहे हैं, परंतु सामने वाला इन शब्दों का इनमें से कोई भी मतलब निकाल सकता है। यह व्यक्ति सचमुच मेरी परवाह करता है और सोचता है कि मैं शानदार दिख रहा हूँ। से लेकर यह मतलब तक, यह आदमी जो कह रहा है, दरअसल उसका मतलब यह नहीं है। वह दरअसल सोचता है कि मैं भयानक दिख रहा हूँ। कुछ वाक्यांशों के साथ प्रयोग करके देखिए कि आप कितने अलग अलग भाव प्रस्तुत कर सकते हैं। आप कैसे हैं? मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई और मैं आपकी नई कार को पसंद करता हूँ। जैसे वाक्य मित्रता, कटुता, ईर्ष्या या आनंद व्यक्त करने के लिए कहे जा सकते हैं। समस्त मानवीय भाव ध्वनि के माध्यम से व्यक्त होते हैं। संगीत का अध्ययन करने वाले जानते हैं कि ध्वनियाँ प्रेम, रोमांच, कोमलता, दुख और कई अन्य भावनाओं को व्यक्त कर सकती है तथा संगीतकार इनके माध्यम से ऐसा ही करते हैं। अगर आपके पास कोई कुत्ता या बिल्ली है तो आप उसकी आवाज़ सुनकर जान सकते हैं कि उसे कैसा अनुभव हो रहा है। और अपना पहला शब्द बोलने से महीनों पहले ही बच्चा स्पष्ट रूप से बता देता है कि वह आपके बारे में, भोजन के बारे में और अपने आसपास की चीज़ों के बारे में कैसा महसूस करता है। अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलें जो आपकी भाषा न बोल पाता हो तो आप इसके बावजूद उन भावनाओं को समझ जाएँगे जो वह व्यक्ति आप तक पहुंचाना चाहता है। शब्द नहीं, बल्कि ध्वनि मूलभूत संदेश होता है। संप्रेषण के दौरान ध्वनि को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। बच्चों को यह तो सिखाया जाता है कि शब्दों को सही बोलना चाहिए, परंतु उन्हें यह नहीं सिखाया जाता कि शब्दों को उत्साहपूर्वक बोलना चाहिए। जब आप बोलें तो इन दो उत्साहवर्धक साधनों का इस्तेमाल करें। याद रखें, दोस्त बनाने के लिए दोस्त बने। खुद को याद दिलाएँ, मैं इस आदमी को पसंद करता हूँ। ऐसा करने पर आपकी आवाज़ का स्वर अपने आप उस गर्मजोशी को प्रदर्शित करेगा जो आप उस तक पहुंचाना चाहते हैं। उत्साह के साथ बोलें, दृढ़ और उत्साही ध्वनि निकालें। कोई भी मुर्दा लोगों के साथ बातें करना पसंद नहीं करता। अपनी आवाज़ को ज़िंदा दिल बनाएँ। टेलीफोन पर उत्साह किस तरह प्रदर्शित करें?
आमने सामने की चर्चा के बाद टेलीफोन लोगों से चर्चा करने का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। इलेक्ट्रॉनिक टेलीफोन टेक्नोलॉजी ने पिछले दशकों में बहुत लंबी छलांग लगाई है, परंतु फ़ोन का सकारात्मक उपयोग करने में इंसान पीछे रह गया है। एक दोस्त ने मज़ाक में मुझे बताया कि हम जितनी बुरी तरह से टेलीफोन का उपयोग करते हैं, उतनी ही बुरी तरह से अगर हम कार चलाने लगे तो कोई भी ज़िंदा नहीं बचेगा। पिक्चर फ़ोन टेक्नोलॉजी 25 सालों से है, परंतु टेलीफोन के माध्यम से किसी दूसरे शहर या देश में बात करने का चमत्कार टेक्नोलॉजी की सहायता के बिना शब्दों को तत्काल तस्वीरों में बदल देता है। लोग एक तरह से फ़ोन पर सामने वाले इंसान को देख सकते हैं जो हमें फ़ोन कर रहा है। वह हमें भावनात्मक रूप से उतनी ही स्पष्टता से देख सकता है, मानो वह टेबल पर हमारे सामने ही बैठे हो। पहला, जब आप फ़ोन का जवाब दें तो इन आसान व प्रोफेशनल चार कदम के फार्मूले का अनुसरण करें। एक, सामने वाले व्यक्ति का अभिवादन करते हुए गर्मजोशी से गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग कहें। दो, अपने बिज़नेस या संगठन का परिचय दें, जेम्स विल्सन कंपनी। तीन, अपना परिचय दें, टेड ब्राउन बोल रहा हूँ। चार, सहयोग प्रदान करें, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। इसमें अधिक से अधिक पाँच सेकंड या एक मिनट का आठ प्रतिशत समय लगता है। दूसरा, बोलते समय मुस्कुराएँ। मुस्कुराहट आपको आत्मविश्वास देती है और दर्शाती है, मैं सकारात्मक हूँ। जब आप फ़ोन पर मुस्कुराते हैं तो आप संप्रेषण को नियंत्रित करते हैं। जब आप सच्ची मुस्कुराहट लाते हैं, अपने चेहरे पर यह सच्ची अभिव्यक्ति लाते हैं कि मुझे आपसे बातें करने में खुशी है, तो आपके मन में गुस्सा या डर नहीं हो सकता और आप कोई नकारात्मक भाव व्यक्त नहीं कर सकते, और जिससे आप बात कर रहे हैं वह आपकी बातों को मन लगाकर सुनेगा। जब आप सकारात्मक और आत्मविश्वासी अंदाज में बोलते हैं तो सामने वाले को लगता है कि वह किसी अच्छे व्यक्ति से बात कर रहा है। तीसरा, फ़ोन पर धीमे बोलें। उतनी ही धीमी गति से बोलें जैसे सामने वाला व्यक्ति आपके सामने बैठा हो। सामान्य चर्चा की गति से बहुत अच्छा असर पड़ता है। जिस तरह भीड़ भरे राजमार्ग पर तेज गाड़ी चलाने वाले ऐसे एक्सीडेंट कर बैठते हैं जिनमें बम्पर टकराने की वजह से गति धीमी हो जाती है, उसी तरह फ़ोन पर तेज गति से बात करने से समय बर्बाद होता है, क्योंकि आपको अपनी बात कई बार दोहराना पड़ती है। ज़्यादा तेज गति से बोलने का परिणाम यह भी हो सकता है कि रिसेप्शनिस्ट आपकी बात गलत व्यक्ति या डिपार्टमेंट से करवा दे। मैं कई फ़ोन कॉल्स का जवाब देता हूँ और मेरा अनुमान है कि मेरी आधी कॉल्स में रिसेप्शनिस्ट इतनी बुरी तरह जवाब देती है कि मैं उसकी कंपनी का नाम ठीक से नहीं सुन पाता। वह अपनी कंपनी का नाम इतनी तेज़ी से बोलती है जैसे किसी ऑडियो टेप को सामान्य से तीन गुना रफ्तार में चलाया जा रहा हो। इस बात का ध्यान रखें।
फ़ोन पर तेज गति से बात करने से आत्मविश्वास की कमी और असुरक्षा का संकेत मिलता है। धीरे बोलना, सामान्य चर्चा की गति यह बताती है, मुझमें आत्मविश्वास है, मैं नियंत्रण में हूँ, परंतु मैं किस तरह उन घटिया लोगों से निपटूं जो मुझे फ़ोन करते हैं। शिकायत करने वाले लोग फ़ोन पर अक्सर कहते हैं, आपने जो बिल भेजा है उसमें ज़रूर कोई गलती है। आपने मुझे ऐसी चीज़ भेज दी है जिसका मैंने ऑर्डर नहीं दिया था। जिमी स्कूल में बुरी तरह विचलित होकर घर लौटा और यह अमुक अमुक की गलती है और आपने मेरे घर के सामने का कचरा नहीं उठाया। दो बातें। पहली बात, दरअसल कोई आदमी घटिया नहीं होता। जो व्यक्ति आपको शिकायत करने के लिए फ़ोन कर रहा है, वह भी मानव जाति का एक सदस्य है, एक तरह से आपका रिश्तेदार। दूसरी बात, शिकायत करने वाला आपसे नाराज़ नहीं है, वह खुद से पगलाया हुआ है। आप सिर्फ़ बलि का बकरा हैं। खुद को मनोवैज्ञानिक की तरह माने, जो किसी के गुस्से का निशाना बनकर उसकी मदद कर रहा है। शिकायतों को दिल पर न लें। एग्जीक्यूटिव के लिए ध्यान रखने वाली बात, अपनी कंपनी में आने वाली कॉल्स की निगरानी करें। मैं एक एयरलाइन को जानता हूँ जो रिजर्वेशन के लिए आने वाली सभी कॉल्स के एक प्रतिशत की निगरानी करती है, जिसका लक्ष्य जासूसी करना नहीं, बल्कि अपने प्रशिक्षण कार्यक्रम में सुधार के कदम उठाना है। होटलों, कार रेंटल कंपनियों, डिपार्टमेंटल स्टोरों, सरकारी एजेंसियों और टेलीफोन के बड़े प्रयोगकर्ताओं के मैनेजर इस बात से बहुत अधिक लाभ उठा सकते हैं। बशर्ते वे कुछ फ़ोन कॉल्स का सैंपल टेप करवा लें, ताकि वे यह सुनिश्चित कर सकें कि लोगों को शिष्ट व कुशल सेवा ही मिले। धन कमाने की इच्छा रखने वाली कोई भी कंपनी अपने बाहरी सेल्स प्रतिनिधियों को मूर्खों की तरह कपड़े नहीं पहनने देगी, उनमें से कचरे की तरह बदबू नहीं आने देगी और ग्राहकों को अपमानित नहीं करने देगी। परंतु कई कंपनियों में ऐसे लोग फ़ोन का जवाब देते हैं जो मूर्खों की तरह बोलते हैं, उनकी आवाज़ कचरे की तरह लगती है और उन्हें अपमानित व आतंकित करने का पुरस्कार मिलना चाहिए। टेलीफोन का उपयोग करने वाले लोग सेल्स टीम का हिस्सा होते हैं। फ़ोन का प्रयोग करने वाला हर आदमी, चाहे वह चौकीदार हो या कंपनी का प्रेसिडेंट, कंपनी की छवि बनाता है। हर बिजनेस कुछ न कुछ बेचने के लिए स्थापित किया जाता है और कुछ बेचना तब ज़्यादा आसान होता है जब फ़ोन पर इस तरह की छवि बनती है। हम आपको पसंद करते हैं, हमें खुशी है कि आपने फ़ोन किया, हम आपकी मदद करना चाहते हैं। उत्साह के चमत्कार देखने के लिए यह याद रखें। पहला, उत्साह आपका मनोवैज्ञानिक इग्निशन सिस्टम है। लोग अपने उत्साह को बढ़ाने की योग्यता के अनुपात में ही सफल होते हैं। दूसरा, उत्साह सेलिंग, बिजनेस, खेलों और परिवार को पालने में चमत्कार करता है। सफलता और उत्साह साथ साथ चलते हैं।
तीसरा, अपने काम में विश्वास करें और उत्साह अपने आप आ जाएगा। अगर आपको यह विश्वास नहीं है कि कोई काम सही है तो वह काम न करें। चौथा, अपनी बातों में उत्साह भरें। आप जो शब्द कहते हैं, उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी आवाज़। आपकी आवाज़ में जोश भरें, अपनी आवाज़ को कहने दें। मुझे आपसे बात करके खुशी हुई। पांचवा, मुस्कुराकर उत्साह पैदा करें। याद रखें, जब आप मुस्कुराते हैं तो आप नाराज़, निराश या चिंतित नहीं रह सकते, और जब आप मुस्कुराते हैं तो दूसरे लोग आपको पसंद भी करते हैं। छठा, ज्ञान से उत्साह पैदा होता है। आप किसी चीज़ के बारे में जितना ज़्यादा जानेंगे, आप उतने ही ज़्यादा उत्साही होंगे। सातवां, दूसरे लोगों को उत्साही अनुभव कराएँ, इससे आप और ज़्यादा उत्साहित होते हैं। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय आठ की तरफ़, जो है लक्ष्य पाने के लिए दूसरों की आत्मरुचि जगाएँ। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू। अध्याय आठ, लक्ष्य पाने के लिए दूसरों की आत्मरुचि जगाएँ। हाल ही में दो सप्ताह तक एक टेलीविज़न चैनल ने आंतों के कैंसर पर जनहित में विज्ञापन दिया। इस टीवी चैनल ने स्थानीय दवा कंपनी और अस्पताल के सहयोग से डाक द्वारा मुफ़्त परीक्षण की व्यवस्था की, ताकि यह पता लगाया जा सके क्या किसी व्यक्ति में आंतों के कैंसर के लक्षण हैं। आश्चर्यजनक तथ्य यह है, एक लाख से ज़्यादा लोग दवाई की दुकानों तक गए, टेस्ट किट खरीदी और अपने मल के नमूने डाक द्वारा सहयोगी अस्पताल में भिजवाई। इसी दौरान टीवी पर इतनी बार विज्ञापन किए गए कि लोग रेड क्रॉस में चंदा दें। कितने लोगों ने चंदा दिया या इसका वादा किया? सिर्फ़ सत्तानवे ने। आत्मरुचि का आग्रह सामुदायिक रुचि के आग्रह से हज़ार गुना ज़्यादा शक्तिशाली साबित हुआ। लोग दूसरों की जरूरतों के बारे में सोचते हैं, परंतु अपनी खुद की जरूरतों के कारण वे कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं। मानवीय स्वभाव का एक नियम ऐसा है, जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। यह सीधा सा नियम है। लोग मूल रूप से स्वयं में, अपने परिवार के सदस्य में, अपनी नौकरी में, अपनी दौलत में और अपनी भलाई में दिलचस्पी लेते हैं। दूसरों की भलाई में रुचि स्वयं की भलाई में रुचि के बाद दूसरे स्थान पर आती है। समझदार विज्ञापनकर्ता आत्मरुचि के नियम की तरफ़ पूरा ध्यान देते हैं। देखें कि किस तरह उनके संदेश आपसे या आपके परिजनों से यह वायदा करते हैं कि आपको अधिक आराम, अधिक सुरक्षा, अधिक प्रतिष्ठा, अधिक सेहत, अधिक आनंद, अधिक आकर्षक शरीर या इसी तरह के अन्य लाभ प्राप्त होंगे।
ये विज्ञापनदाता आपको यह नहीं बताते, हमारे प्रोडक्ट खरीदो ताकि हम ज़्यादा पैसे कमा सकें। सफलता की कुंजी यह है कि दूसरों की रुचियों को पहले स्थान पर रखा जाए और अपनी रुचियों को दूसरे स्थान पर। अपने लक्ष्य पर नज़र गड़ाए रहें। आप दूसरे लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं ताकि वे आपसे खरीदें, आपको अपना सहयोग दें, आपके नज़रिए का समर्थन करें, आपके लिए ज़्यादा कड़ी मेहनत करें, आपसे प्रेम करें, आपको पैसे उधार दें या किसी और तरीके से आपकी मदद करें। अब अपने लक्ष्य को दिमाग में रखते हुए यह भी याद रखें कि लोग आत्मरुचि की वजह से प्रेरित होते हैं। उदाहरण के तौर पर, लोग आपसे सामान इसलिए नहीं खरीदते ताकि आपको कमीशन मिल जाए। वे आपसे तभी सामान खरीदेंगे जब उन्हें ऐसा लगेगा कि उसे खरीदने से उन्हें लाभ हो रहा है। लोग चाहते हैं कि आप उन्हें यह बताएँ, इसमें मेरे लिए क्या है? मैं इस प्रोडक्ट को दोबारा बेचकर कितना कमा सकता हूँ? मुझे ठीक ठीक कितना फ़ायदा होगा? मुझे ज़्यादा कड़ी मेहनत क्यों करना चाहिए? मेरे अतिरिक्त प्रयास की वजह से मुझे क्या पुरस्कार मिलेगा? मान लीजिए मैं यह नौकरी करने लगता हूँ, मेरे प्रमोशन की संभावनाएँ कितनी है? अगर आप ग्राहक को यह बताते हैं कि उसके सामान खरीदने से आपको कितना पैसा मिलेगा तो इससे आपको नुकसान ही होगा। यह न बताएँ कि दूसरे व्यक्ति की मदद से आपको कितना लाभ होगा। आपको जिस लाभ की आशा है, वह महत्वपूर्ण नहीं है। अपनी सारी शक्ति को उन लाभों पर केंद्रित करें जो सामने वाले व्यक्ति को मिलेंगे। दूसरों की सेवा को पहले स्थान पर रखें। धन, प्रमोशन, प्रतिष्ठा, नौकरी में सफलता और अन्य पुरस्कार आपको अपने आप मिल जाएँगे। परंतु अगर आप अपनी सेवा को पहले स्थान पर रखेंगे तो जीवन में आपको कम पुरस्कार मिलेंगे। जो व्यापारी सफल होते हैं, वे लगातार पूछते हैं, मैं किस तरह अपने ग्राहकों की इच्छाओं, ज़रूरतों और आकांक्षाओं को सबसे अच्छी तरह पूरा कर सकता हूँ? जो व्यापारी असफल होते हैं, वे हमेशा पूछते हैं, मैं किस तरह अपने ग्राहकों को मूर्ख बना सकता हूँ, धोखा दे सकता हूँ, उनसे ज़्यादा पैसे ऐंठ सकता हूँ या किसी और तरीके से उनके अज्ञान का फ़ायदा उठा सकता हूँ। महान सेल्समैन इस बात पर ध्यान एकाग्र करते हैं, मेरा प्रोडक्ट किस तरह मेरे ग्राहक की मदद करेगा, उन्हें कितना कमीशन मिलेगा, यह हमेशा दूसरे स्थान पर रहेगा। प्रभावी मैनेजर कंपनी की नीतियों को कर्मचारियों के लिए लाभदायक बताते हैं, खुद के लिए नहीं। जो डॉक्टर मरीजों की सेवा को पहले स्थान पर रखते हैं, चाहे इसके कारण उन्हें कितना ही त्याग करना पड़े, उनका काम इतना फैल जाता है कि हम दंग रह जाते हैं। आत्मरुचि के नियम का सहारा लेकर लाभ कमाने के तीन आसान तरीके हैं। लोगों को उनके नाम से बुलाना, दूसरों को बेहतर होने के खेल में जीतने देना और लोगों को गर्व का एहसास कराना। लोगों को उनके नाम से बुलाना। यह अक्सर कहा जाता है कि राष्ट्रपति रीगन वार्तालाप के लिहाज से सबसे महान राष्ट्रपति थे और इसके कारण स्पष्ट हैं। वे सदी हुई आवाज़ में धीमे धीमे बोलते थे, जिससे बात करते थे, उसकी तरफ़ सीधे देखते थे, दबाव में भी शांत रहते थे और आसानी से समझ में आने वाले आसान शब्दों का इस्तेमाल करते थे। रीगन जनता के साथ व्यवहार करते समय कई सूक्ष्म परंतु प्रभावी तकनीकों का प्रयोग करते थे। प्रेस वार्ता किसी भी राष्ट्रपति के लिए बहुत कठिन चुनौती होती है, परंतु महत्वपूर्ण बात यह है कि सवालों को स्वीकार करने के दौरान रीगन रिपोर्टरों को नाम से पुकारते थे, बजाय इसके कि हाथ हिलाकर यह संकेत दे कि अगला सवाल कौन सा रिपोर्टर पूछे। यह बहुत छोटी सी बात लगती है, परंतु यह तरीका प्रेस के साथ अच्छे संबंध बनाने में सहायक होता है। क्यों? क्योंकि लोग तब अधिक सहयोग करते हैं जब उन्हें उनके नाम से बुलाया जाए। नाम से बुलाया जाना गंभीरता और गहराई से की गई प्रशंसा है। यह सामने वाले को बताता है, आप मेरे लिए महत्वपूर्ण हैं। हर व्यक्ति का एक नाम होता है और जैसा डेल कार्नेगी ने कहा है, किसी व्यक्ति का नाम उसके लिए मधुरतम शब्द होता है। जब लोगों को नाम से पुकारा जाता है तो वे ज़्यादा बड़ा और बेहतर अनुभव करते हैं, क्योंकि यह उनकी सबसे बड़ी संपत्ति है। इसलिए उन्हें व्यक्तिगतता का एहसास हासिल होता है, अनूठे होने की भावना। क्या आप जानते हैं मैं कौन हूँ? आत्मरुचि का नियम। अपनी पहचान की ज़बरदस्त लालसा कई तरीकों से अभिव्यक्त होती है। हाल ही में एक ही सप्ताह में तीन अलग अलग अवसरों पर तीन लोगों ने मेरे सामने यह प्रकट किया कि व्यक्तिगत रूप से पहचाना जाना उनके लिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण था। कॉलेज प्रशासकों के समूह के समक्ष भाषण देने के बाद जब मैं शुभ चिंतकों से विदा ले रहा था तो लगभग सत्तर साल की एक महिला वहीं पर रुकी रही। यह स्पष्ट था कि वे मुझसे सबसे अंत में बात करना चाहती थी। अंत में सिर्फ़ वही बची थी और मैंने उसे उत्साह से हेलो कहा। उन्होंने मुझसे सीधे यह पूछा, क्या आपको याद है मैं कौन हूँ? मैं हर सप्ताह सैकड़ों लोगों से मिलता हूँ और मैं स्मृति विशेषज्ञ नहीं हूँ, परंतु इस मामले में मुझे याद था। ज़ाहिर है, मैंने कहा, आप डॉक्टर एस पेग हैं। तत्काल उसके चेहरे पर चमक आ गई। वे खुश थी क्योंकि मुझे उसका नाम दस साल बाद भी याद रहा। वे एक मनोवैज्ञानिक थी, यानी आप सोचेंगे कि उनमें इतना आत्मविश्वास होना चाहिए कि उन्हें इस बात की परवाह नहीं होना चाहिए कि लोगों को उनका नाम याद है या नहीं, परंतु उन्हें परवाह थी। जब मैंने उनका नाम लेकर उन्हें बुलाया तो मैंने उन्हें दोबारा आश्वस्त कर दिया। मेरे नाम लेने का प्रभाव यह हुआ, आप इतनी महत्वपूर्ण हैं कि दस साल पहले पाँच मिनट की चर्चा के बाद भी आप मुझे याद हैं। आपने मुझे प्रभावित किया था।
जब हमने विदा ली तो उन्होंने मुझसे कहा, यह रहा मेरा कार्ड। अगर मैं आपकी किसी तरह से मदद कर सकूँ तो आप मुझे कृपया फ़ोन कर दें। उसी सप्ताह बाद में एक और महिला ने पहचाने जाने की वृहद मानवीय आवश्यकता को प्रकट किया। उन्होंने मुझसे पूछा, क्या आपने मुझे पहचाना? वे भी यह विश्वास करना चाहती थी कि वे इतनी महत्वपूर्ण थी कि उन्होंने मेरे मस्तिष्क पर अमिट छाप छोड़ी है। इस मामले में मुझे अपने दिमाग में आए पहले शब्द कहने पड़े, मुझे आपका चेहरा याद है, परंतु आपका नाम मुझे याद नहीं आ रहा। मैंने तत्काल उनके चेहरे पर दुख और निराशा के मिले जुले भाव देखे। मैंने उनके अहं को आहत किया था, क्योंकि मुझे उनका नाम याद नहीं था। एक और भाषण के दौरान लगभग पचास साल का एक आदमी मंच पर आया और उसने यह कहते हुए शुरुआत की, मैं शर्त लगा सकता हूँ कि आपको मेरा नाम याद नहीं होगा। कम से कम इस आदमी ने मुझे यह कहने का अवसर तो दिया, नहीं, मुझे याद नहीं है, परंतु हम अपने परिचय को दोबारा ताज़ा कर लेते हैं। मुद्दे की बात यह है, हर जगह लोग अपने नाम से पहचाने जाना चाहते हैं। उनका नाम उनकी पदवी है। याद रखें, याद रखे जाने की आवश्यकता अहं की सबसे बड़ी आवश्यकता है, इसलिए किसी का नाम याद रखने के लिए विशेष प्रयास करें। आपको क्या लगता है, आप किसकी ज़्यादा मदद करेंगी? उस व्यक्ति की जो कहता है, मिस थॉमस, क्या आप मेरी मदद करेंगी? या उस व्यक्ति की जो कहता है, महिला, क्या आप मेरी मदद करेंगी? महान विश्वासोत्पादक लिंडन जॉनसन ने नाम याद रखने का अभ्यास किया और लिंडन जॉनसन आधुनिक युग के सर्वाधिक विश्वासोत्पादक राष्ट्रपति थे। किसी अधिनियम को संसद में पारित करवाने के लिए विरोधी पक्षों को एकजुट करने में वे बहुत ज़्यादा सफल थे। राष्ट्रपति जॉनसन मानवीय संबंधों के इतने कुशल इंजीनियर क्यों थे? इसलिए क्योंकि उन्होंने इस पर मेहनत की थी। कैनेडी के बाद राष्ट्रपति बनने के काफ़ी पहले ही उन्होंने अपने दस सिद्धांत विकसित कर लिए थे और उन पर काम करना शुरू कर दिया था ताकि वे लोगों के साथ व्यवहार करने में ज़्यादा सफल हो सकें। राष्ट्रपति जॉनसन का लोगों को प्रभावित करने का तरीका आगे बता रहा हूँ। ध्यान दें कि उन्होंने अपना पहला सिद्धांत यह बनाया था, लोगों का नाम याद रखना सीखें। पहला, लोगों का नाम याद रखना सीखें। इस बारे में अयोग्यता यह दर्शा सकती है कि दूसरों में आपकी पर्याप्त रुचि नहीं है। दूसरा, आरामदेह व्यक्ति बने ताकि आपके साथ रहने में किसी व्यक्ति को तनाव का अनुभव न हो। पुराने जूते या पुराने हैट की तरह के इंसान बने। तीसरा, शांत और निश्चिंत बनने का गुण विकसित करें ताकि घटनाएँ आपको परेशान न कर सके। चौथा, अहंकारी न बने, इस तरह की छवि न बनाएँ जैसे आपको सब पता हो। पांचवा, रोचक बनने का गुण विकसित करें ताकि लोगों को आपके साथ रहने में अच्छा लगे। छठा, अपने व्यक्तित्व के खुरदरे तत्वों को बाहर निकालने के बारे में अध्ययन करें।
सातवां, किसी पुरानी या अभी की गलतफहमी को दूर करने का सच्चा प्रयास करें, अपनी शिकायतों को नाली में बहा दें। आठवां, लोगों को पसंद करने का अभ्यास करें, जब तक कि आप सचमुच ऐसा करना न सीख जाएँ। नौवां, किसी की उपलब्धि पर बधाई देने का कोई अवसर न छोड़ें, न ही दुख या निराशा में सहानुभूति व्यक्त करने का अवसर जाने दें। दसवां, अगर आप लोगों को भावनात्मक शक्ति देंगे तो वे आपको सच्चा स्नेह करेंगे। लोगों का सहयोग हासिल करने के लिए उनके नाम से उन्हें बुलाने के पाँच मार्गदर्शक सिद्धांत ये हैं। पहला, सामने वाले के नाम का सही उच्चारण करें। किसी व्यक्ति को सबसे ज़्यादा बुरा इस बात से लगता है कि उसके नाम का उच्चारण सही न हो। वैसे यह हमेशा आसान नहीं होता कि किसी व्यक्ति के नाम का उच्चारण उसी तरह से हो जिस तरह वह उसे सुनना चाहता हो। हम ऐसी संस्कृति में रह रहे हैं जहाँ कई राष्ट्रीयताओं के लोग रहते हैं। इसलिए जब आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलें जिसके नाम के उच्चारण के बारे में आपको दुविधा हो, तो आप इस तरह की बात कहें, आपका नाम औरों से हटकर है, क्या मैं इसका सही उच्चारण कर रहा हूँ? आमतौर पर सामने वाला तत्काल अपना नाम दोहरा देगा ताकि आप सुन सकें कि वह अपने नाम का उच्चारण किस तरह चाहता है। फिर उस व्यक्ति के नाम को अपने दिमाग में उतारने के लिए अगले कुछ मिनटों की चर्चा में इसका कई बार उच्चारण करें। दूसरा, चर्चा में सामने वाले के नाम का अक्सर प्रयोग करें। यह करके आप उस नाम को अपनी याददाश्त में स्थायी बना लेते हैं और सामने वाले व्यक्ति का ध्यान भी आकर्षित करेंगे। लिखित संदेशों में भी किसी व्यक्ति के नाम का प्रयोग बार बार करें। आधुनिक कंप्यूटर के सौजन्य से किसी व्यक्ति का नाम आसानी से पत्र में डाला जा सकता है। यह रहा एक आश्चर्यजनक तथ्य, जो कंपनियाँ डायरेक्ट मेल के सामान बेचती हैं। उन्होंने यह सीख लिया है, जब लोगों को पत्र मिलता है तो हालाँकि वे जानते हैं कि उनका नाम मशीनी तरीके से डाला गया है, परंतु इसके बावजूद डियर सर या डियर मैडम के प्रयोग की तुलना में बेहतर प्रतिक्रिया मिलती है। तीसरा, संक्षिप्त नाम का प्रयोग तभी करें जब आप यह जानते हो कि सामने वाला उसे पसंद करता है। मैंने यह सबक कई साल पहले मुश्किल तरीके से सीखा। मैंने जेम्स ग्रे नाम के एक व्यक्ति के सामने सेल्स कॉल की। मैंने तत्काल उसे जिम नाम से बुलाना शुरू किया। जब इंटरव्यू आगे बढ़ा तो मैं समझ गया कि मुझसे कहीं कोई गड़बड़ हो गई थी। मैं जिस सेवा को बेच रहा था, जिम को उसकी आवश्यकता थी। कीमत व बाकी चीज़ें भी सही थी, परंतु मैं सामान नहीं बेच पाया।
बाद में मुझे पता चला कि मैं असफल क्यों हुआ था। जिम इस बात से चिढ़ता था कि उसे जिम कहा जाए। उसे इस बात पर असाधारण गर्व था कि उसका नाम बाइबल के सेंट जेम्स पर रखा गया था। जेम्स ने एक बार मेरे एक दोस्त से कहा था कि कोई भी सेंट जेम्स को सेंट जिम कहकर नहीं पुकारता। यह रहा एक सुझाव। विलियम को विलियम कहें, एलिजाबेथ को एलिजाबेथ, पीटर को पीटर और रेबेका को रेबेका। अगर वे लोग चाहते होंगे कि उन्हें बिल, लीज, पीट या बेकी कहकर बुलाया जाए तो वे आपको बता देंगे। कृपया मुझे बिल कहें या जो भी संक्षिप्त नाम उन्हें पसंद हो। कभी भी किसी व्यक्ति को संक्षिप्त नाम से न बुलाएँ, जब तक कि वह आपसे ऐसा करने के लिए स्पष्ट रूप से न कह दे। चौथा, जब तक परिचय स्थापित न हो जाए, तब तक किसी व्यक्ति के अंतिम नाम का ही प्रयोग करें। इसमें कोई शक नहीं कि आप उन अजनबियों की टेलीफोन कॉल से चिढ़ जाते होंगे, जो आपको तत्काल आपके पहले नाम से बुलाने लगते हैं। जब तक सामने वाला आपको उसके नाम के पहले हिस्से से संबोधित करने को न कहे, तब तक उसके सरनेम का ही प्रयोग करें। इससे यह पता चलता है कि आप संवेदनशील हैं, क्योंकि पहला, व्यक्ति इससे चिढ़ सकता है। दूसरा, उसे लग सकता है कि आप उस पर चढ़ाई कर रहे हैं। और तीसरा, अजनबियों के साथ नाम के पहले हिस्से का प्रयोग न तो प्रोफेशनल है, न ही बिज़नेस के लिए अच्छा है। याद रखें, जबरन अपनापन जताने से लोग चिढ़ जाते हैं। पांचवा, सामने वाले के नाम की सही स्पेलिंग लिखें। जिस तरह किसी व्यक्ति के कान अपने नाम के गलत उच्चारण को अस्वीकार कर देते हैं, उसी तरह किसी व्यक्ति की आँख तत्काल अपने नाम की गलत स्पेलिंग को पकड़ लेती है। आज हमें जो अधिकांश डाक मिलती है, वह व्यक्तिगत लगती है, परंतु होती नहीं है। स्मार्ट कंपनियाँ यह सुनिश्चित कर लेती हैं कि जो लोग कंप्यूटर में नाम डालते हैं, वे सही स्पेलिंग लिखें। आपको कैसा महसूस होगा अगर आपको ऐसी चिट्ठी मिले जिसमें आपके नाम की स्पेलिंग गलत लिखी हो? आप खुद से शायद यह कहेंगे, अगर कंपनी इतनी लापरवाह है कि यह मेरे नाम की गलत स्पेलिंग लिखती है तो इस बात की संभावना है कि यह अपने सामान की गुणवत्ता, इसकी कीमतों या डिलीवरी के बारे में भी इतनी ही लापरवाह होगी। ऑफ़िस के अंदर होने वाले पत्राचार में तो यह और भी अधिक विध्वंसक होता है। इससे यह लगता है जैसे जानबूझकर लापरवाही की गई है। सामने वाले इंसान को मैं तुमसे बेहतर हूँ के खेल में जीत जाने दें। मैं तुमसे बेहतर हूँ। यह खेल ऐसा है जिसमें दो लोग एक दूसरे से प्रतिष्ठा, धन, उपलब्धियों या जीवन के किसी अन्य क्षेत्र में आगे निकलने की कोशिश करते हैं। यह रहा एक उदाहरण।
दादी नंबर एक, दादी नंबर दो को अपने पोते की कुछ तस्वीरें दिखाती है और कहती है, मेरा पोता सितंबर में स्टेट यूनिवर्सिटी में नाम लिखाने वाला है। दादी नंबर दो जवाब में तत्काल अपने पोते की कुछ तस्वीरें निकालती है और मैं तुमसे बेहतर हूँ के अंदाज में कहती है, यह रहा मेरा पोता, उसे हार्वर्ड में एडमिशन मिल गया है। दादी नंबर दो सोचती है कि उसने मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल जीत लिया, क्योंकि सब जानते हैं कि हार्वर्ड किसी स्टेट यूनिवर्सिटी से बेहतर है। अगर आप चर्चाओं को ध्यान से सुने तो आप जान जाएँगे कि मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल हर रोज खेला जाता है। सोमवार की सुबह होने वाली बातें सुनकर आप सोच सकते हैं कि लोगों में प्रतियोगिता चल रही है, क्योंकि अक्सर बातें इस बारे में होती है कि किसने वीकेंड में सबसे ज़्यादा आनंद लिया, किसने सबसे बड़ी मछली पकड़ी, किसने सबसे शानदार पार्टी में भाग लिया और किसे फुटबॉल मैच में सबसे अच्छी सीट मिली। मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल ऑफिसों, समारोहों, हवाई जहाज़ों, लंच इत्यादि में खेला जाने वाला प्रिय खेल है। जहाँ भी लोग एक दूसरे से मिलते हैं, वहाँ यह खेल खेला जाता है। मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल बुरे परिणाम दे सकता है। मेरे एक पूर्व सहयोगी को उत्कृष्ट शिक्षक का पुरस्कार मिला। कॉलेज में बहुत से अधिकारी उस समारोह में उपस्थित थे, जिनमें कॉलेज का डीन भी शामिल था। समारोह के कुछ मिनट बाद डीन ने मेरे मित्र को बधाई दी और कहा, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो मुझे अमुक अमुक पुरस्कार मिल चुका था। डीन की टिप्पणी सुनकर मेरा दोस्त चिढ़ गया। डीन ने मैं तुमसे बेहतर हूँ का मैच तो जीत लिया, परंतु जिस प्रोफेसर को उसने हराया, वह जल्दी ही दूसरी यूनिवर्सिटी में चला गया। मैं तुमसे बेहतर हूँ कि खेल में जब आप लोगों को हरा देते हैं तो वे आपको पसंद नहीं करते, और अगर वे आपको पसंद नहीं करते तो इस बात की संभावना बहुत कम हो जाती है कि वे आपके साथ सहयोग करेंगे, आपसे सामान खरीदेंगे, आपके लिए ज़्यादा कड़ी मेहनत करेंगे। मैं तुमसे बेहतर हूँ कि खेल का प्रभावी तरीके से सामना करने का उपाय यह है। पहला, अपने लक्ष्य को पहचानें और इसे अपने दिमाग में रखें। क्या आप किसी व्यक्ति से इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि आपको उसे कुछ सामान बेचना है, या इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि आपको यह साबित करना है कि आप उससे ज़्यादा अच्छे गोल्फर हैं? क्या आप नौकरी हासिल करना चाहते हैं या आप इंटरव्यू लेने वाली महिला को यह बताना चाहते हैं कि आप उससे बेहतर स्कूल में पढ़े हैं? किसी बच्चे के साथ नंबरों की चर्चा करते समय क्या आप यह चाहते हैं कि बच्चा अगली बार ज़्यादा अच्छे नंबर लाए, या आप बच्चे को यह बताकर नीचा दिखाना चाहते हैं कि जब आप स्कूल में थे तो आपके उससे अच्छे नंबर आए थे? अपने जीवन साथी के दिन की घटनाओं के बारे में बात करते समय क्या आप यह चाहते हैं कि वह अपने दिन की कुंठा से मुक्ति पाए, या आप अपनी ही समस्याओं का ढोल पीटना चाहते हैं?
दूसरा, जब आप मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल खेलने से बचते हैं तो आप आत्मविश्वास दर्शाते हैं। जो लोग यह साबित करना चाहते हैं कि वे आपसे बेहतर हैं, वे दरअसल असुरक्षित होते हैं और उनमें आत्मविश्वास की कमी होती है। याद रखें, जिनके पास डींगे हाँकने के लिए सचमुच कुछ होता है, उसे डींगे हाँकने की ज़रूरत नहीं होती। विजेता बने, मैं तुमसे बेहतर हूँ का खेल न खेलें। मैं तुमसे बेहतर हूँ। खेल में जीतने का एक ही तरीका है, यह है कि आप इस खेल को न खेलें। सामने वाले को हमेशा जीत जाने दें। मैं तुमसे बेहतर हूँ, बच्चों का खेल है। सामने वाले को बोलने दें। यहाँ एक सच्चाई बताई जा रही है। लोग आपकी रुचियों के बारे में सुनने से ज़्यादा अपनी रुचियों के बारे में बातें करना ज़्यादा पसंद करते हैं। इसे ज़्यादा सीधे तरीके से कहें तो लोग अपने, अपनी रुचियों, अपने परिवारों, अपनी नौकरियों, अपनी समस्याओं, अपने शौकों और अपने पालतू जानवरों के बारे में बातें करना ज़्यादा पसंद करते हैं, बजाय इसके कि वे आपकी रुचियों के बारे में आपकी बातें सुनें। जब आप किसी की बात सुनते हैं तो आप उस व्यक्ति की बहुत बड़ी प्रशंसा करते हैं और उसे बात करने तथा खुद में विश्वास करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। जब आप दूसरों को उनके बारे में बात करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं तो आपको इसके बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं। सामने वाला व्यक्ति आपको अपना मित्र समझेगा, आपको बहुत अच्छा वक्ता समझेगा और यह चाहेगा कि आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करे। सामने वाले को ज़्यादा बोलने देना आसान नहीं होता। यह पूरी तरह स्वाभाविक है कि आप अपनी रुचियों के बारे में बातें करना चाहें, परंतु एक बार फिर अपने लक्ष्य को दिमाग में रखें। क्या मैं इस व्यक्ति के साथ चर्चा यह बताने के लिए कर रहा हूँ कि मेरा अहंग कितना बड़ा है, या मैं इससे कितना श्रेष्ठ हूँ? फिर या मैं बॉब या बेट्टी के साथ इसलिए चर्चा कर रहा हूँ ताकि अपने लक्ष्यों को हासिल करने में उनका समर्थन हासिल कर सकूँ। लोगों को गर्व का अनुभव कराओ और वे आपको 110 प्रतिशत देंगे। उत्तरी जॉर्जिया में मेरा एक दोस्त डब्ल्यू गस एक कंपनी का मालिक है। यह कंपनी बच्चों के कपड़े बनाती है और इसमें 300 लोग काम करते हैं। यह कंपनी 100 साल से भी ज़्यादा समय से चल रही है और आज तक यहाँ एक भी हड़ताल नहीं हुई, एक दिन भी काम नहीं रुका और हालाँकि विदेशी प्रतिस्पर्धा की वजह से अमेरिकी वस्त्र उद्योग को भयानक झटका लगा है, परंतु गस लगातार लाभ कमा रहा है। हालाँकि काम रूटीन है और तनख्वाहें कम है, परंतु मनोबल और उत्पादकता बहुत ऊँचे हैं। गस ऐसा किस तरह करता है?
काफ़ी हद तक इसका कारण यह है कि वह गर्व बढ़ाने वाले छोटे उपायों का प्रयोग करता है। गस सप्ताह में कम से कम दो बार कारखाने का भ्रमण करता है और हर कर्मचारी के हालचाल पूछता है। वह उनके बच्चों और पोतों के बारे में सवाल पूछता है, जिनके परिवार में बीमारियाँ या मौत हुई है। वह उनके प्रति सहानुभूति व्यक्त करता है और यह पूछता है कि वह किस तरह उनकी मदद कर सकता है। चिंता और दयालुता की छोटी छोटी अभिव्यक्तियाँ। पिछले क्रिसमस पर गस ने एक रचनात्मक और बेहद सशक्त प्रेरणादायी तकनीक का प्रयोग किया। उसने हर कर्मचारी से क्रिसमस पार्टी में एक व्यंजन लाने को कहा। फिर उसने सबसे कहा कि वे अपने व्यंजन की विधि लिखकर दें। इसके बाद गस ने सारी विधियों को एक आकर्षक कुक बुक में छपवाया, जो उसने हर वर्तमान और संभावित खेरची ग्राहक को दी। कुक बुक से कर्मचारियों का गर्व बढ़ा और ग्राहकों को भी यह बहुत पसंद आई। कुक बुक की वजह से बहुत से धन्यवाद के पत्र आए, जिन्हें बुलेटिन बोर्ड पर प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया। क्या यह गर्व बढ़ाने का अद्भुत तरीका नहीं है? और क्या यह ग्राहकों के लिए सुखद नहीं है कि उन्हें उस कंपनी की तरफ़ से अच्छा उपहार मिले जिसके प्रोडक्ट वे बेचते हैं? कैलिफ़ोर्निया में एक कंस्ट्रक्शन मैनेजर ने मुझे बताया, हमारे पास जो सबसे महत्वपूर्ण औज़ार है, वह है गर्व। बिना गर्व के हर चीज़ औसत या औसत से कमतर होती है। मैंने उससे कहा कि इस बात को वह विस्तार से समझाए, क्योंकि कंस्ट्रक्शन कंपनियाँ बहुत महँगे औजारों का प्रयोग करती हैं। उसने कहा, कर्मचारियों का मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे पास इस तरह के बहुत सारे बिंदु नहीं है कि कौन से काम न किए जाएँ या कौन से काम किए जाएँ। हम हर समय सिर्फ़ इतना याद रखते हैं कि हमारी सफलता के लिए गर्व अनिवार्य है और फिर हम अपने गर्व बढ़ाने वाले विचारों पर कार्य करते हैं। जैसे मैंने पूछा छोटी छोटी बातें किसी बड़े प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले हम सारे कर्मचारियों को डिनर के लिए आमंत्रित करते हैं। इतने लंबे भाषण नहीं होते। हम सिर्फ़ यह याद दिलाते हैं कि हमारी कंपनी बड़ी है, परंतु प्रोजेक्ट की सफलता के लिए हर कर्मचारी महत्वपूर्ण है। गर्मियों में दो या तीन बार हम बेसबॉल मैचों में अपने लोगों वाली टी शर्ट और कैप पहनकर जाते हैं। जब हम कोई इमारत पूरी कर लेते हैं तो एक पार्टी देते हैं। इसके बाद सवैतनिक छुट्टी दी जाती है। जब शहर में परेड होती है तो आमतौर पर हमारे पास एक शोभायान होता है। ऐसा लगता है जैसे आपके कर्मचारी बहुत मज़े करते हैं, मैंने बीच में कहा। हम बहुत मज़े करते हैं और इससे लाभ भी होता है। देखिए, मुझे इस बारे में चिंता नहीं करना पड़ती कि लोग ऑफ़िस में शराब पीकर या मादक द्रव्य का सेवन करके आएँगे, बीमारी का बहाना बनाएँगे या नौकरी छोड़कर प्रतियोगी कंपनियों में चले जाएँगे और हमारे कर्मचारी एक दूसरे के औज़ार भी नहीं चुराते।
देखिए, लोगों को तनख्वाह व दीगर सुविधाओं से अधिक चाहिए। वे यह डींग हाँकना चाहते हैं कि वे एक बेहतर कंपनी के लिए काम कर रहे हैं। आप अक्सर सुनते हैं कि कई लोग अपनी कंपनी में गर्व का अनुभव इसलिए नहीं करते क्योंकि संगठन बहुत बड़ा हो गया है। यह बकवास है। व्यक्तिगत गर्व सिर्फ़ इसलिए कम नहीं होता क्योंकि संगठन बड़ा हो गया है और इसमें हज़ारों कर्मचारी काम करते हैं। आईबीएम, डेल्टा, डिज्नीलैंड और अन्य शीर्षस्थ कंपनियों की तरफ़ देखिए, बड़े होने से गर्व नष्ट नहीं होता, सिर्फ़ स्वार्थी, विचारहीन मैनेजमेंट की वजह से ऐसा होता है। अमेरिका अमेरिकियों का सबसे बड़ा संगठन है और हमेशा वे मौजूद अंदरूनी आलोचना के बावजूद गर्व गहरा और मनोबल ऊँचा है। क्यों? क्योंकि हमारी परंपराएँ याद की जाती हैं और नई पीढ़ियाँ तथा नए आने वालों को हस्तांतरित की जाती है। रहवासियों द्वारा किए गए त्याग, युद्ध से हुई मौत, विनाश और दर्द, असामान्य खोजें, आविष्कार और अभियान सबको यह याद दिलाते हैं कि वे एक बड़े संगठन के हिस्से हैं और सफल जीवन का सर्वशक्तिमान औज़ार यानी गर्व इसका परिणाम है। सबक, अगर आप लोगों को गर्व का अनुभव कराएँगे तो वे आपको 110 प्रतिशत देंगे। पैसे के कारण नहीं, बल्कि गर्व के कारण बच्चे लिटिल लीग में अपना सब कुछ दांव पर लगा देते हैं। पिछले साल मैंने 11-12 साल के बच्चों की दो टीमों के बीच में चैंपियनशिप लीग फुटबॉल मैच देखा। मैंने विश्व कप मैच देखे हैं। मैंने सुपर बॉल्स, बड़े गोल्फ टूर्नामेंट और अन्य विशेष मैच भी देखे हैं। परंतु छोटे छोटे बच्चों द्वारा खेला गया यह फुटबॉल मैच उन सभी प्रोफेशनल खेलों पर भारी पड़ा, क्योंकि इसमें पूरे दिल से प्रयास किया गया था। मैदान में खेल रहे हर बच्चे ने अपनी पूरी जान लगा दी। दोनों ही टीमों ने पूरे मौसम में चैंपियनशिप मैच में खेलने की जमकर तैयारी की थी। उन्होंने मैच के लिए प्रैक्टिस की थी, आत्म अनुशासन का अभ्यास किया था और जीतने के लिए प्रार्थना भी की थी। बहरहाल, ग्रीन टीम ने ब्लू टीम को चार तीन से हरा दिया। अब सवाल यह है कि ग्रीन टीम को जीतने का क्या मिला? तगड़ा नगद बोनस बिल्कुल नहीं, प्रोफेशनल फुटबॉल कॉन्ट्रैक्ट नहीं, स्कॉलरशिप नहीं, गिफ्ट सर्टिफिकेट नहीं। ग्रीन टीम को एक सस्ती सी ट्रॉफी मिली और मैकडोनाल्ड्स में एक हैमबर्ग, एक कोक और चिप्स मिले। ब्लू टीम को ट्रॉफी तो नहीं मिली, परंतु उसे भी हैमबर्ग स्टोर में विशेष पार्टी मिली। मैंने किसी भी उम्र के इंसानों को किसी भी गतिविधि में इतने दिल से मेहनत करते नहीं देखा और इसका पैसे से कोई संबंध नहीं था। दोनों टीमों के कोच शनिवार की सुबह और शाम को गोल्फ खेलने या जॉगिंग करने जा सकते थे, परंतु उन्होंने बच्चों को प्रशिक्षण देने में कई शनिवार लगाए। माताओं ने भी अपने समय और ऊर्जा का त्याग किया ताकि वे यह सुनिश्चित कर सकें कि साइड लाइन पर पर्याप्त रिफ्रेशमेंट रहे। मैच के बाद रेफरी और मैं जीतने वाली टीम को खुशियाँ मनाते देख रहे थे।
तथा पराजित टीम के सदस्य सच्चे भद्र पुरुषों की तरह विजेताओं को बधाई दे रहे थे। रेफरी एक सफल बिल्डर था और उसने मुझसे कहा, आप जानते हैं, मैंने अपने जीवन में काफ़ी पैसा कमाया है, परंतु मेरे जीवन में इससे अधिक संतुष्टिदायक शनिवार की सुबह कभी नहीं गुजरी। अगली बार जब आप किसी को इस तरह की कोई बात कहते सुने, जैसे इस समस्या को सुलझाने का तरीका है तनख्वाह बढ़ाना या धन ही सबसे प्रमुख प्रेरणा है तो जरा सोचें, लोगों को प्रेरित करने का सबसे प्रमुख तरीका चेकबुक या बैंक अकाउंट द्वारा नहीं, बल्कि दिल की भावना द्वारा है। क्या होता है जब मैनेजर अहं को तुष्ट नहीं करते? जब किसी संगठन में लोगों की कभी तारीफ़ नहीं होती, उन्हें कभी प्रोत्साहन नहीं दिया जाता और उनकी हर दिन आलोचना होती है तो हमेशा इसके नकारात्मक परिणाम मिलते हैं। इन तथ्यों को सुने। पहला, रिटेल स्टोर में ग्राहकों की तुलना में कर्मचारी ज़्यादा सामान चुराते हैं। क्यों? इसका प्रमुख कारण यह है कि कर्मचारी मैनेजर से नाराज़ होने के कारण उसके साथ बदला लेना चाहते हैं और वे चोरी करके बदला लेते हैं। दूसरा, उपेक्षित कर्मचारी प्रशंसित कर्मचारियों की तुलना में ज़्यादा बीमार पड़ते हैं। तीसरा, जिन कर्मचारियों को सिर्फ़ तनख्वाह मिलती है और कोई भावनात्मक प्रेरणा नहीं मिलती, वे कंपनी छोड़कर दूसरी कंपनियों में नौकरी करने ज़्यादा जाते हैं, बजाय उन कर्मचारियों के जिनकी कंपनी में भावनात्मक प्रेरणा पर ज़ोर दिया जाता है। याद रखें, तोड़फोड़ और मनोवैज्ञानिक आतंकवाद सिर्फ़ रिटेल स्टोर, ऑफिसों और फैक्ट्रियों तक ही सीमित नहीं है। अस्पतालों, कंप्यूटर कंपनियों, एयरलाइनों और विश्वविद्यालयों में भी प्रोफेशनल्स तब बदला लेने की सोचते हैं जब उन्हें लगता है कि उनकी सराहना नहीं हो रही है, उनका शोषण किया जा रहा है और मनोवैज्ञानिक रूप से उन्हें सताया जा रहा है। मैं एक विश्वविद्यालय को जानता हूँ, जिसके हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट ने दस लोगों के डिपार्टमेंट में से पाँच सबसे अच्छे प्रोफेसरों को बाहर जाने पर मजबूर किया, क्योंकि उसने उनके काम की जबरन निंदा की, उनकी गतिविधियों पर ज़रूरत से ज़्यादा निगरानी की और तारीफ़ की बजाय डर का इस्तेमाल किया। सबसे बुरी हड़तालें जो अक्सर लंबी चलती हैं और कई बार हिंसक हो जाती हैं, उन उद्योगों में होती है जहाँ मैनेजर कर्मचारियों को इंसान मानने से इनकार कर देते हैं, जिनमें अहं की प्रबल और गहरी आवश्यकताएँ होती है। इन उद्योगों के मैनेजर आमतौर पर अपने कर्मचारियों को उसी निगाह से देखते हैं जिस निगाह से वे स्टील, सीमेंट या किसी अन्य निर्जीव पदार्थ को देखते हैं। और रोचक बात यह है कि ज़्यादातर हड़तालें ऊँची तनख्वाह वाले उद्योगों में होती है, जिससे यह पता चलता है कि हड़तालों का प्रमुख कारण पैसा नहीं, बल्कि कर्मचारियों के अहम की मनोवैज्ञानिक अवहेलना है।
छोटे महत्वहीन लोग हर दिन बिज़नेस को चौपट करते हैं। प्रबल मंदी के दौरान मैं दक्षिणी फ्लोरिडा में एक राष्ट्रीय सम्मेलन में भाषण देने गया। जैसे ही मैं उस रिजॉर्ट होटल में पहुँचा, जहाँ मैं पहले ही कई बार ठहर चुका था, मुझे महसूस हुआ कि माहौल कुछ बदला हुआ था। उस होटल का माहौल निश्चित रूप से बदल गया था। रिसेप्शन काउंटर के कर्मचारी असामान्य रूप से धीमे काम कर रहे थे। कमरा लापरवाही से सजाया गया था, रूम सर्विस घटिया थी, होटल में रहना उतना मज़ेदार नहीं था और वह उतना बढ़िया नहीं था जितना पहले हुआ करता था। अगली सुबह अपना काम खत्म करने के बाद मैंने होटल की कार ली और हवाई अड्डे चल दिया। मैं अकेला यात्री था, इसलिए मैं युवा ड्राइवर से बातें करने लगा। मैंने उसे बताया कि मैं उस होटल से निराश हुआ। मैंने उससे कहा, यह वह होटल नहीं लग रहा था जहाँ मैं पिछली बार रुका था। ड्राइवर ने खुलकर मुझे बताया कि सिर्फ़ दो महीने पहले ही होटल का मैनेजमेंट बदला है। फिर उसने मुझे कुछ दुखद अनुभव सुनाई। रिसेप्शन काउंटर पर बैठने वाले दो कर्मचारियों को बुरी तरह लताड़ा गया, क्योंकि उन्होंने एक रात डिनर के लिए मैनेजर द्वारा निर्धारित रकम से दो डॉलर ज़्यादा खर्च कर दिए थे। बारह साल से वहाँ काम कर रहे सीनियर शेफ को बाहर निकाल दिया गया था, क्योंकि मैनेजर के विचार से वह भोजन बर्बाद कर रहा था। 25 प्रतिशत महिला कर्मचारियों को निकाल दिया गया और बची हुई महिला कर्मचारियों का काम उसी अनुपात में बढ़ गया। रूम सर्विस जो पहले 24 घंटे चालू रहती थी, अब सिर्फ़ आधी रात तक ही उपलब्ध थी। ड्राइवर ने आगे कहा, सबसे बुरी बात यह है कि मैनेजर हर दिन सुबह और शाम की शिफ्ट को इकट्ठा करता है और उन्हें फटकारता है कि वे कितना घटिया काम कर रहे हैं। अब कहीं कोई गर्व नहीं है। लोग अब सिर्फ़ यही चाहते हैं कि इस काम से मुक्ति मिले। मैंने कहा, ऐसा लगता है जैसे होटल में काम करना अब दर्दनाक अनुभव बन चुका है, परंतु कम से कम आप तो खुश नज़र आ रहे हैं। ड्राइवर थोड़ा हंसा और उसने कहा, सर, कोई बात सच में इतनी दूर नहीं हो सकती। यह इस होटल में मेरा आखिरी सप्ताह है। मैं सड़क पर दो ब्लॉक आगे एक दूसरी होटल के स्टाफ में जा रहा हूँ। क्यों? मैंने पूछा। अतिथियों के साथ सीधे संपर्क में आने वाले अधिकांश होटल कर्मचारी की तरह मैं भी अपनी अधिकांश आमदनी के लिए टिप पर निर्भर हूँ। होता यह है कि मैं जिन लोगों को हवाई अड्डे तक छोड़ने जाता हूँ, उनमें से ज़्यादातर आपकी तरह निराश होते हैं। जब वे जाते हैं तो वे उस होटल में हमेशा के लिए नाता तोड़ लेते हैं और इस वजह से मुझे कम टिप देते हैं। इसके बजाय बिज़नेस अब इतनी तेज़ी से कम हो रहा है कि यहाँ पर बहुत कम ऐसे यात्री आते हैं जिन्हें फ़्लाइट पकड़ना होती है। उस दिन घर की तरफ़ उड़ान भरते समय मैं इस घटना को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाया। महत्वहीन लोगों को अपमानित करके, उनकी निंदा करके, उन्हें शोषित करके होटल के नए मैनेजमेंट ने एक अच्छे खासे बेहतरीन होटल को बर्बाद कर दिया था। फिर मैं यह सोचने लगा कि महत्वहीन कर्मचारियों को बुरी तरह मैनेज करने के कारण कितने अन्य बिज़नेस चौपट हो रहे हैं। ऑटोमोबाइल कर्मचारियों को हालाँकि कई पीढ़ियों से बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती है, परंतु उनके साथ भी मशीनों की तरह ही बर्ताव किया गया। उन्होंने अपने मैनेजरों के साथ हिसाब बराबर करने का फैसला किया। नतीजा यह हुआ कि उन्होंने ज़्यादा गलतियाँ की, घटिया काम किए और समझौते के तहत जितनी छुट्टियाँ ली जा सकती थी, उतनी छुट्टियाँ ली। इस प्रक्रिया में उन्होंने अमेरिकी जनता को विदेशी कारें खरीदने पर विवश कर दिया। मैंने उन महत्वहीन कचरा इकट्ठा करने वालों के बारे में भी सोचा, जिन्होंने समय समय पर न्यूयॉर्क शहर को कूड़ेदान की तरह बदबूदार बना दिया। मैंने उन महत्वहीन स्कूल शिक्षकों के बारे में सोचा, जिन्होंने हड़ताल की। अगर आप इस बारे में सोचें तो आप पाएँगे कि हमारे समाज में महत्वहीन लोग, cashier, receptionist, telephone operator, store clerk, traffic police के सिपाही, यानी आगे की कतार के लोगों की शायद ही कभी प्रशंसा होती है। उनका अक्सर अपमान होता है और आमतौर पर उन्हें निरर्थकता का एहसास कराया जाता है। परंतु एक तरह से देखा जाए तो वे समाज में सबसे महत्वपूर्ण पदों पर बैठे हैं। ये छोटे लोग जनता से मिलते हैं और जनता उन्हीं के व्यवहार के हिसाब से कंपनी की छवि बनाते हैं। जनता शायद ही कभी मैनेजरों से मिल पाती है। कर्मचारियों का अपमान एक प्रमुख प्रबंधन अपराध है और इसका परिणाम हमेशा यह होता है कि कर्मचारी खराब प्रदर्शन करते हैं। कम मनोबल का कारण है छोटे कर्मचारियों के गर्व को चोट पहुंचाना। जो लोग यह अनुभव करते हैं कि उनके गर्व को चोट पहुंचाई गई है या उन्हें नष्ट किया गया है, वे हमेशा जवाब देने का तरीका खोज लेते हैं। अतीत में जहाज़ पर पलटकर लड़ने को विद्रोह माना जाता था। आज औद्योगिक कारखानों में इसे धीमे काम करना, कंपनी बदल लेना या हड़ताल करना कहा जाता है। जेलों में पलटकर लड़ने को विशिष्ट प्रकरणों में विद्रोह कहा जाता था। ऑफ़िस, अस्पतालों, विश्वविद्यालयों और अन्य प्रोफेशनल जगहों पर पलटकर लड़ने का मतलब है दूसरी कंपनी में चले जाना, गपशप करना, बीमार पड़ जाना और सिर्फ़ समय काटना। संदेश, लोगों को नीचे गिरने के बजाय उन्हें ऊपर उठाएँ। याद रखें, आपके संगठन में हर व्यक्ति के पास एक महत्वपूर्ण काम है। अगर काम महत्वपूर्ण नहीं है तो उस पद को खत्म कर दें। अगर आप लोगों को तंग करेंगे, उन्हें सजा देंगे, उन्हें अपमानित करेंगे तो उनका प्रदर्शन नीचे गिरेगा, ऊपर नहीं उठेगा। चाहे हार हो या जीत। किसी टीम को तब गर्व होता है जब उसे हवाई अड्डे पर प्रशंसक मिलते हैं। ऑटोमोबाइल कर्मचारियों को गर्व होता है जब उनमें से कोई पहले नए मॉडल को चलाकर बाहर लाता है। अभिनेताओं को अच्छा लगता है जब उनके उद्योग में कुछ व्यक्तियों को विशेष पुरस्कार देकर सम्मानित किया जाता है। नोबल पुरस्कार और पुलित्जर पुरस्कार वैज्ञानिकों और रचनात्मक लोगों को प्रोत्साहन देते हैं। विद्यार्थियों को ऐसे हीरो और हीरोइन चाहिए जिनका वे सम्मान कर सकें। हर व्यक्ति किसी महत्वपूर्ण, बड़ी, अच्छी और उपयोगी चीज़ का हिस्सा बनना चाहता है।
संक्षेप में, पहला, आपको जो पाना है उसे हासिल करने के लिए आप उसे अधिक महत्व दें, जिसे दूसरे लोग पसंद करते हैं। जब आप लोगों को यह दिखाएँगे कि इससे उन्हें किस तरह फ़ायदा होगा, किस तरह से अधिक आप धन कमा सकेंगे और जीवन का आनंद ले सकेंगे तो आपको अपने पुरस्कार आसानी से मिल जाएँगे। दूसरा, किसी व्यक्ति का नाम उसकी सबसे महत्वपूर्ण पहचान है। सामने वाले के नाम का सही उच्चारण करें, सामने वाले के नाम का बार बार प्रयोग करें, संक्षिप्त नामों का तब तक प्रयोग न करें जब तक कि लोग उन्हें पसंद न करते हों। तब तक आत्मीयता विकसित न हो जाए, तब तक लोगों को उनके सरनेम से ही संबोधित करें। लोगों के नाम की सही स्पेलिंग लिखें। तीसरा, मैं तुमसे बेहतर हूँ कि खेल में सामने वाले को हमेशा जीत जाने दें। लोगों को अपनी रुचियों के बारे में डींगे हाँकने दें। आपका लक्ष्य सामने वाले को प्रभावित करना है, यह साबित करना नहीं कि आप उससे बेहतर हैं। चौथा, अगर आप लोगों को गर्व का अनुभव कराएँगे तो वे आपके मनचाही काम में आपका सहयोग करेंगे। दूसरों को उनके और उनके काम के बारे में अच्छा अनुभव कराएँ। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय नौ की तरफ़, जो है लीडरशिप द्वारा सफलता पाने के पाँच विश्वसनीय कदम। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू। अध्याय नौ, लीडरशिप द्वारा सफलता पाने के पाँच विश्वसनीय कदम। यह रहा एक आश्चर्यजनक तथ्य। आज के तिरासी प्रतिशत मिलेनियर निम्न या मध्यम आय वाले परिवारों में पैदा हुए थे। कल्पना कीजिए, अधिकांश सफल कॉरपोरेट एग्जीक्यूटिव, उद्यमी, वकील, डॉक्टर, अभिनेता, संसद या विधानसभा सदस्य, अधिकांश शीर्षत लोगों ने महानता अर्जित की। लीडरशिप बाज़ार में नहीं बिकती, इसे विरासत में, किस्मत से या विवाह द्वारा हासिल नहीं किया जा सकता। और अगर शिक्षा का लीडरशिप से कोई संबंध होता भी है तो बहुत कम होता है। परंतु लगातार जुटे रहकर लीडरशिप विकसित की जा सकती है। यह अध्याय पाँच आसान और प्रैक्टिकल कदम बताएगा, जिनका आप तत्काल इस्तेमाल कर सकते हैं। उत्कृष्ट सोच रखें, विजयी उदाहरण प्रस्तुत करें, बोलें, दूसरे लोगों को अपनी मदद करने दें और जोखिम लें और प्रशंसा हासिल करें। कदम एक, अपने हर काम में औसत सोच के बजाय उत्कृष्ट सोच रखें।
मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण सबक बताने जा रहा हूँ। एक ऐसा सिद्धांत जो सफलता, दौलत और सुख हासिल करने में आपकी मदद करेगा। इस महत्वपूर्ण अवधारणा को समझने के लिए आप अपने मन में यह खेल खेलें। कल्पना कीजिए कि आप अभी अभी एक कमर्शियल हवाई जहाज़ पर चढ़े हैं। आप बैठते हैं, अपनी सीट का बेल्ट बांधते हैं और आराम से बैठ जाते हैं। तभी उड़ान भरने से पहले आप सुनते हैं कि कप्तान अपने सहयोगियों से कह रहा है, देखो, इस उड़ान को लेकर मैं आशंकित हूँ। मुझे नहीं लगता कि मैं इस हवाई जहाज़ को बहुत अच्छी तरह से उड़ा सकता हूँ। मैं सिर्फ़ एक औसत पायलट हूँ। आप क्या करेंगे? संभावना इस बात की है कि आप जितनी जल्दी हो सके तत्काल हवाई जहाज़ से उतर जाएँगे। आप जानबूझकर अपने जीवन को किसी औसत पायलट के भरोसे नहीं छोड़ेंगे। अब इस खेल को एक कदम आगे ले जाएँ। मान लीजिए आप किसी अस्पताल में हैं, जहाँ आपके ऑपरेशन की तैयारी चल रही है। जब एनेस्थीसिया का असर हो रहा हो, तब आप सुनते हैं कि मुख्य सर्जन अपने सहयोगियों से कह रहा है, मुझे विश्वास नहीं है कि मैं यह ऑपरेशन कर सकूँगा। कई बार मैं अच्छे ऑपरेशन करता हूँ, परंतु कई बार मैं बहुत ही घटिया ऑपरेशन करता हूँ। देखिए, मैं सिर्फ़ एक औसत सर्जन हूँ। अगर संभव होगा तो आप तत्काल ऑपरेशन टेबल से नीचे उतर जाएँगे। सबक यह है कि जीवन और मौत के मामलों में आप अपने जीवन को औसत लोगों के हाथ में नहीं छोड़ना चाहेंगे, और चाहे आपका जीवन दाव पर न भी हो तो भी आप यह नहीं चाहेंगे कि जीवन में औसत लोगों से आपका कोई संबंध हो। इन सवालों का जवाब दें। क्या आपकी पत्नी या पति औसत जीवन साथी चाहती या चाहते हैं? ज़ाहिर है नहीं। आपका जीवन साथी आपसे प्रेम करना चाहता है, आपके बारे में डिंगे हाँकना चाहता है, आपके बारे में क्षमा याचना नहीं करना चाहता। क्या आपके बच्चे एक औसत पिता चाहते हैं? एक बार फिर नहीं। आप अपने बच्चों के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। अगर बच्चा यह सोचता है कि मेरे मम्मी डैडी साधारण और औसत हैं तो यह एक तरह से बच्चे को सजा देना है। क्या आपके कर्मचारी किसी औसत मैनेजर के लिए काम करने में खुश होते हैं? नहीं। ऑफ़िस में आपके कर्मचारी आप पर गर्व करना चाहते हैं और यह विश्वास करना चाहते हैं कि उनका बॉस महान है। अगर पिछले साल मेरी आमदनी औसत थी तो क्या मुझे संतुष्ट होना चाहिए? सच कहा जाए तो नहीं। औसत आमदनी आपको याद दिलाती है कि आप अभी बीच में हैं। काम करने वाले आधे लोग आपसे ज़्यादा कमाते हैं। क्या मैं अपने आर्थिक मामलों के बारे में सलाह लेने के लिए किसी औसत सीपीए, वकील या आर्थिक सलाहकार को पसंद करूँगा?
इस सवाल का जवाब है जोरदार ना। हम नहीं चाहते कि जो लोग हमारे पैसे को मैनेज करने में हमारी मदद करते हैं, वे सिर्फ़ औसत हों। मैंने औसत की यह सर्वश्रेष्ठ परिभाषा सुनी है, जो आपको बताती है कि औसत होना कितना बुरा होता है। औसत सर्वश्रेष्ठ में निकृष्टतम और निकृष्ट में सर्वश्रेष्ठ होता है। औसत की अवधारणा में सर्वश्रेष्ठ या महानता सुझाने वाली कोई चीज़ नहीं होती। औसत का अर्थ है सिर्फ़ ठीक ठाक ओके, साधारण, काम चलाऊ या मुश्किल से स्वीकारने योग्य। हम उत्कृष्टता की परिभाषा इस तरह देते हैं, वह गुण जो सफलता पाने वाले लोग अपने हर काम में चाहते हैं, लगभग आदर्श, असामान्य अच्छा और सर्वश्रेष्ठ संभव। औसत सोच लोगों को पीछे रोक कर रखता है, क्योंकि इसमें उन्हें सुरक्षा और आराम का अनुभव होता है। विद्यार्थी सुरक्षित अनुभव करते हैं जब वे यह कह सकें, मेरे नंबर औसत आए हैं, इसलिए मैं ठीक ठाक हूँ। कारखाने के मैनेजर आरामदेह महसूस करते हैं जब वे यह रिपोर्ट देते हैं, हमारी उत्पादकता उद्योग की औसत उत्पादकता के बराबर है। और कई सेल्स मैनेजर सोचते हैं कि अगर उन्होंने अपने सेल्स के लक्ष्य को पूरा कर लिया है तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। उत्कृष्टता लक्ष्यों के आगे जाना है। आवश्यकता से बेहतर सेवा देना है। जब चाहे, हम चाहे जो कर रहे हो, उसमें अपने सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना है। चाहे हम नौकरी कर रहे हों, बच्चे पाल रहे हों, खेल रहे हों या दूसरों को मैनेज कर रहे हों। हर क्षेत्र में प्रोफेशनल लोग उत्कृष्टता के लिए प्रयास करते हैं और अगर परिणाम कम उत्कृष्ट होते हैं तो वे रचनात्मक रूप से स्वयं से दुखी होते हैं। जो कोच उतने ही मैच हारता है जितने वह जीतता है, अपने प्रदर्शन से दुखी होता है। इसी तरह से मनोरंजन करने वाला हर वह व्यक्ति भी दुखी होता है जिसे सिर्फ़ थोड़ी सी तालियाँ मिलती है, और वह मैनेजर भी दुख से असंतुष्ट होता है जो पिछले साल से बेहतर परिणाम नहीं दे पाता। देखिए, प्रोफेशनल व्यक्ति उत्कृष्टता को लेकर प्रतिबद्ध होता है। जीवन में विजेता इस पुरानी कहावत की बुद्धिमानी पर अमल करते हैं। अगर कोई काम करने काबिल है तो वह अच्छी तरह से करने काबिल है। बहुत से तथाकथित कारण दिए गए हैं, जिनसे यह समझाया गया है कि पिछले 20 सालों में मुक्त संसार के अन्य देशों की तुलना में अमेरिका में उत्पादकता क्यों कम हुई। इन कारणों में शामिल है कार्य नैतिकता में कमी, ऊर्जा की अधिक लागत, कल्याण का तंत्र, ऊँची ब्याज दरें, विदेशी प्रतियोगिता इत्यादि। परंतु यह बहाने दरअसल यह नहीं समझा पाते कि लाखों कंपनियाँ क्यों दिवालिया हुई, करोड़ों लोग क्यों बेरोजगार हैं और समाज का एक बड़ा हिस्सा हताशा तथा मोहभंग के दौर से क्यों गुजर रहा है।
आर्थिक उथल पुथल और इसकी वजह से उत्पन्न होने वाली सामाजिक समस्याओं के पीछे असली कारण है उत्कृष्ट सोच के बजाय औसत सोच के प्रति हमारा राष्ट्रीय प्रेम। औसत सोच के प्रमाण हर जगह है। इन उदाहरणों को देखें। उत्पादन कर्मचारी, यूनियन के समझौते में छह यूनिट प्रति घंटे लिखा है। मैं इतना ही उत्पादन करता हूँ। मैं औसत से अधिक उत्पादन क्यों करूँ? इसके अलावा, जब मैं उतना ही काम करता हूँ जितना कानून के हिसाब से ज़रूरी है तो यूनियन का बॉस मुझे पसंद करता है। अफसर, मैं अपने काम में सुरक्षित हूँ। मुझसे जितने न्यूनतम की उम्मीद की जाती है, मैं उससे ज़्यादा क्यों करूँ? एग्जीक्यूटिव, मेरा साल अच्छा रहा, हमने उद्योग के औसत लाभ की बराबरी कर ली। विद्यार्थी, मुझे पिछली तिमाही में सी यानी एवरेज ग्रेड मिला, यह बुरा नहीं है, क्योंकि इसका मतलब है कि मैं पास हो गया। बहुत कम लोग अपने काम में अतिरिक्त प्रयास करते हैं। इससे यह समझने में मदद मिलती है कि बहुत कम लोग अच्छे जीवन का असली आनंद क्यों नहीं ले पाते। साहस दिखाओ, उत्कृष्ट सोचो। आप उन लोगों को जानते होंगे जो औसत स्थिति में इसलिए शरण लेते हैं क्योंकि उन्हें प्रतियोगिता करने में डर लगता है। वे लोग तर्क देते हैं, मेरी वर्तमान नौकरी में मैं हर एक के लगभग बराबर हूँ। अगर मैं इस सुरक्षित जगह को छोड़ूँगा तो हो सकता है मेरी उपलब्धियाँ इससे भी कम हो और औसत होने के बजाय मैं औसत से भी कम काम कर पाऊँ या बिल्कुल ही असफल हो जाऊँ। मैं यह समझा दूँ कि ज़्यादा बड़े या चुनौतीपूर्ण काम का डर किस तरह काम करता है। मैं आर लेसी को बहुत कुशाग्र विद्यार्थी के रूप में जानता हूँ। वह एक स्टेट यूनिवर्सिटी में गया, जहाँ उसने टीवी और रेडियो कम्युनिकेशन में विशेषज्ञता हासिल की। ग्रेजुएशन के बाद लेस्ली के पास बहुत से टीवी स्टेशनों से नौकरी के प्रस्ताव आए। उसने अपने गृह नगर के प्रस्ताव को स्वीकार किया, जिसकी आबादी पिचहत्तर हज़ार थी। मैं लेस्ली से 25 साल बाद मिला। जब मैं उसके शहर में चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स में भाषण देने गया, मैंने उससे एक घंटे तक बातें की। उसने मुझे बताया कि सुरक्षित परंतु औसत करियर में जाने की वजह से वह कितना असंतुष्ट था। लेस्ली ने कहा, आप जानते हैं, जब मैंने अपने गृहनगर के स्टेशन में नौकरी शुरू की तो उसके कुछ साल बाद तक मेरे पास कई टीवी स्टेशनों से नौकरी के प्रस्ताव आए, जहाँ तनख्वाह बेहतर थी और नौकरी अधिक प्रतिष्ठित थी, परंतु मैंने हमेशा उन्हें ठुकरा दिया। मैंने पूछा, क्यों? मेरे पास बहुत से कारण थे, लेस्ली ने जवाब दिया।
मुझे लगता था कि किसी बड़ी नौकरी करने से पहले मुझे अधिक अनुभव की ज़रूरत थी या मैं कई तरह के काम करना पसंद करता था। समाचार पढ़ना, खेल का कवरेज करना, मौसम के हाल सुनाना, परंतु पीछे मुड़कर देखने पर मैं यह स्वीकार करना चाहता हूँ कि ये सब बहाने थे। अब जबकि मेरी उम्र अधिक हो गई है और मेरा अधिकांश टीवी करियर बीत चुका है तो मैं यह बताना चाहूँगा कि जिस कारण से मैंने उन अच्छे प्रस्तावों को स्वीकार नहीं किया, वह असली कारण था मेरा डर। मैं जानता था कि यहाँ पर अपने काम में मैं खासा अच्छा था, परंतु मैं बुरी तरह डरा हुआ था कि शायद मैं अधिक रफ्तार और अधिक काम वाले माहौल में सफल नहीं हो पाऊँगा। सर्वश्रेष्ठ स्टेशनों में नौकरी बनाए रखने के लिए आपको सचमुच श्रेष्ठ होना चाहिए, परंतु मैं उन लोगों में से हूँ जो यह सोचते हैं कि वे सिर्फ़ औसत है, इसलिए मैंने सुरक्षित तरीके से खेला और यहीं बना रहा। मुझे अपने आत्मविश्वास की कमी पर बहुत अफसोस होता है, लेस्ली ने आगे कहा। मेरा यकीन करें, सबसे दुखद शब्द सचमुच यही है, यह हो सकता था। मैं लेस्ली जैसे एक सर्जन को जानता हूँ, जो प्रतिभाशाली था, परंतु वह देश के कई अच्छे अस्पतालों में प्रैक्टिस करने से बचता रहा, क्योंकि वह मैं सिर्फ़ औसत हूँ कि घातक बीमारी के कारण मनोवैज्ञानिक रूप से पंगु हो गया था। देश भर में यात्रा करने के दौरान मुझे ऐसे कोच मिले जो महान हो सकते थे, ऐसे संगीतकार मिले जिन्हें शोहरत और दौलत मिल सकती थी, ऐसे लोग मिले जो अपने खुद के बिज़नेस में सफल हो सकते थे, ऐसे मैनेजर मिले जो सीईओ बन सकते थे और ऐसे उत्कृष्ट प्रोफेसर मिले जिन्होंने अपनी रोशनी को झाड़ी के पीछे छुपाकर रखा हुआ था। और यह सब सिर्फ़ इसलिए हुआ क्योंकि वे सब इस सोच के जाल में फंसे हुए थे, मैं सिर्फ़ औसत हूँ। सबक यह है, हमारी सोच ही हमें नियंत्रित करती है। जीवन का सर्वश्रेष्ठ आनंद लेने के लिए अपने कामों को औसत सोच द्वारा नियंत्रित न होने दें। स्वयं से प्रतियोगिता करें, उत्कृष्ट सोचें। दोषदर्शी लोग हमें बताते हैं कि ईश्वर को आम या औसत लोगों से प्रेम होगा, क्योंकि उसने ज़्यादातर लोगों को ऐसा ही बनाया है। परंतु सफलता चाहने वाले और सकारात्मक मानसिकता वाले लोग कहते हैं कि ईश्वर औसत लोगों को पसंद नहीं करता, क्योंकि उसने हर एक को किसी न किसी तरह अनूठा और खास बनाया है। क्योंकि हर व्यक्ति अनूठा है, इसलिए हर व्यक्ति किसी न किसी क्षेत्र में विश्व चैंपियन बनने के लिए गढ़ा गया है। उत्कृष्ट सोच वालों को पुरस्कार दें, औसत सोच वालों को हटा दें।
पिछली मंदी के सबसे निचले बिंदु के दौरान मैंने शिकागो की हवाई यात्रा से पहले लॉस एंजलिस हवाई अड्डे पर लंच किया। रेस्तरा में सर्विस बहुत बुरी थी। वेटर अशिष्ट, फूहड़ और अपमानजनक व्यवहार कर रही थी। वह मेरे लिए ऐसी चीज़ ले आई जिसका मैंने ऑर्डर नहीं दिया था। उसने मुझे गुस्से से घूरा और मुझे यह एहसास दिलाया कि मैं उसके जीवन को मुश्किलों से भर रहा था। जब वह मेरा बिल लेकर आई, उस समय भी वह बिल्कुल खुश नहीं दिख रही थी। उसने अपनी आवाज़ में बर्फ़ भरकर कहा, मुझे 20 प्रतिशत टिप की उम्मीद है। जब मैं बाहर निकला और अपना बिल चुकाया तो मैंने मैनेजर से कहा, आपने उस वेटर को काम पर क्यों रखा हुआ है? लॉस एंजलिस में एक लाख लोग बेरोजगार हैं, क्या आपको उससे अच्छी वेटर नहीं मिल सकती? गुस्से में मैं बिना जवाब सुने बाहर निकल आया और अपने हवाई जहाज़ की तरफ़ चल दिया। हवाई जहाज़ में मेरे चढ़ने के कुछ समय बाद ही मेरा पड़ोसी यात्री भी आ गया। कुछ मिनट बाद वह मुझसे बोला, मैंने देखा कि रेस्तरां में क्या हुआ था और मैंने मैनेजर से आपकी बातें भी सुनी। मैं आपसे सहमत हूँ। मुझे भी उसी वेटर ने खाना परोसा था और वह उतनी ही खराब सर्विस कर रही थी जितनी की संभव थी। परंतु मैं आपकी इस बात को नहीं समझ पाया कि लॉस एंजलिस में एक लाख लोग बेरोजगार हैं। इसके बाद भी इस वेटर के पास नौकरी क्यों है? शायद वह सीनियर हो या शायद उसे अपने दो बच्चे पालने हो और उसका पति न हो या उसका पति बेरोजगार हो। मैं जवाब देने से खुद को रोक नहीं पाया और मैंने अपने सहयात्री से कह दिया कि मैं सचमुच विश्वास करता हूँ कि सभी चीज़ें अच्छे के लिए होती है। मंदी का भी एक अच्छा पहलू होता है। मेरे सहयात्री ने कहा, मुझे यह समझ में नहीं आया कि मंदी में क्या अच्छाई हो सकती है। मैं शिकागो में कैटलॉग हाउस चलाता हूँ और मंदी से जुड़ी हर चीज़ से मेरे बिज़नेस को नुकसान पहुँचा है। ऐसे समय में कोई अच्छी चीज़ हो ही नहीं सकती। अगर आपको उसमें कोई लाभ दिखे, जिसे हम शिकागो में मंदी कहते हैं तो मुझे बता दें। मैंने कहना शुरू किया, देखिए, मेरा एक व्यवसाय दक्षिण पूर्व में पाइन वृक्षों को बड़ा करना है। लगभग हर दशक में एक बार बुरा बर्फीला तूफ़ान आता है। बर्फीले तूफ़ान का नकारात्मक पहलू यह है कि बिजली के तार टूट जाते हैं, सड़कों पर बर्फ़ जमा हो जाती है। कुछ परिवारों को दो एक दिन बिना बिजली के रहना पड़ता है और भी इसी तरह के कई कष्ट होते हैं। परंतु सकारात्मक पहलू से देखा जाए तो बर्फ़ वृक्षों को छांटने का काम करती है, मरे हुए या बीमार पेड़ गिर जाते हैं और बाकी पेड़ों के कमज़ोर अंग टूट जाते हैं। कुल परिणाम यह होता है कि जब बर्फ़ पिघल जाती है तो वृक्ष उगाने वाले किसानों के पास अधिक स्वस्थ जंगल होते हैं। मैं यह बात समझ सकता हूँ, मेरे सहयात्री ने कहा, परंतु इस उदाहरण का आर्थिक मंदी से क्या संबंध है?
मैंने इस व्यक्ति से कहा, मुझे स्पष्ट करने दे। बर्फ़ के तूफ़ान की तरह मंदी भी संगठन को छांटने का अवसर देती है। उन लोगों को हटाना जो अपने हिस्से का वज़न नहीं उठा रहे हैं। मेरे मित्र ने बीच में कहा, मेरी कंपनी में 300 कर्मचारी हैं और मैं उनमें से 50 को हर महीने के अंत में निकाल रहा हूँ। परंतु मैं सीनियरिटी या वरिष्ठता को इस बात का पैमाना बना रहा हूँ कि उनमें से कौन रुके और कौन बाहर जाए। मैं बोला, अगर आपकी कंपनी है और आप जो कदम उठाना चाहते हैं, उठा सकते हैं। परंतु अगर आप चाहते हैं कि मंदी के बाद आपके पास अधिक दृढ़, अधिक स्वस्थ और अधिक सफल संगठन हो तो आपको वर्तमान परिस्थितियों का प्रयोग इस तरह करना चाहिए कि आपके कमज़ोर कर्मचारी छंट जाएँ। लोगों को नौकरी से निकालने में किसी को खुशी नहीं होती, परंतु जब आपके पास विकल्प न हो तो यह स्मार्ट तरीका है कि अपने सबसे उत्पादक कर्मचारियों को रखा जाए। छह महीने बाद मेरे पास उस सहयात्री का फ़ोन आया। काफ़ी सोच विचार के बाद उसने यह फैसला किया कि सीनियरिटी के बजाय काम के आधार पर कर्मचारियों को हटाया जाए। उसने कहा कि यह एक मुश्किल निर्णय था, परंतु यह निर्णय सही भी था। आपको याद होगा कि मुझे पचास लोगों को हटाना था, उसने स्पष्ट किया। परंतु आश्चर्यजनक बात यह है कि अब हम 250 कर्मचारियों के साथ भी उतना ही काम कर रहे हैं जितना हम पहले 300 कर्मचारियों के साथ करते थे। मैंने एक बड़ा सबक सीखा, मेरे दोस्त ने कहा, हम अपने समाज में रोज़गार देने के प्रति तो जागरूक होते हैं, परंतु काम करवाने के प्रति जागरूक नहीं होते। कल जब आप ऑफ़िस या पोस्ट ऑफ़िस में जाएँ तो एक मिनट रुकें और खुद से पूछें कि अगर संगठन औसत काम चलाऊ, मुझे परवाह नहीं के नज़रिए वाले कर्मचारियों को सहन करना बंद कर दे तो सेवाएँ और सामान कितने अधिक प्रभावी और कम महँगे हो जाएँगे। सबक उन लोगों पर दांव लगाएँ जो उत्कृष्टता चाहते हैं, उन लोगों पर नहीं जो दोयम दर्जे का काम करते हैं। याद रखें, औसत निकृष्ट में सर्वश्रेष्ठ है और सर्वश्रेष्ठ में निकृष्टतम है। जब आप बेहतर, अधिक समृद्ध और अधिक संतोषजनक जीवन बनाने का प्रयास करें तो इन तीन बातों का ध्यान रखें। पहली, अपने हर काम में उत्कृष्टता का प्रयास करें। पुरानी कहावत की बुद्धिमत्ता को ध्यान में रखें। अगर कोई काम करने काबिल है तो वह अच्छी तरह से करने काबिल है। हर काम महत्वपूर्ण होता है और उसे सर्वश्रेष्ठ तरीके से किया जाना चाहिए। याद रखें, जब आप उत्कृष्ट कर्मचारी होते हैं तो आप ज़्यादा पैसे कमाते हैं और आपको अधिक संतुष्टि भी मिलती है, जो उस सच्ची दौलत का स्रोत है जिसे आप चाहते हैं।
दूसरी बात, औसत सोच से नफरत करें। औसत सोच कभी आपके सपने साकार करने में आपकी मदद नहीं करेगी। कोई भी बच्चा यह कहना पसंद नहीं करता, मेरे डैडी एक औसत डैडी हैं। कोई बॉस अपने सीनियर से यह नहीं कहना चाहता, जिम सिर्फ़ एक औसत सेल्समैन है। और अगर आप औसत व्यक्ति की तरह दिखेंगे, सोचेंगे, बात करेंगे और काम करेंगे तो कोई भी आपके बारे में डींगे नहीं आंकेगा। तीसरी बात, सर्वश्रेष्ठ के साथ प्रतियोगिता करने की इच्छा रखें। जब तक आप किसी बड़ी चुनौती का सामना नहीं करते, तब तक आप यह कभी नहीं जान पाएँगे कि आप में कितना दम है। औसत लोग दूसरों का साथ चाहते हैं। उन्हें यह देखने में बड़ा मज़ा आता है कि दूसरे लोग भी गिरकर उनके स्तर पर आ गए हैं। उन्हें इस दुष्ट आनंद से वंचित रखें। अपने औसत सहयोगियों को इस बात की इजाज़त न दें कि वे आपको नीचे खींचकर अपने प्रदर्शन के स्तर तक ले आएँ। विजेताओं से सलाह लें, अपने व्यवहार को सर्वश्रेष्ठ व्यक्तियों के व्यवहार के अनुरूप ढालें, उत्कृष्टता की तरफ़ कदम बढ़ाएँ और पुरस्कारों का आनंद लें। कदम दो, विजयी उदाहरण सामने रखें। अगर आप किसी से पूछेंगे, आपने भाषा बोलना कैसे सीखा? तो उसका जवाब शायद यह होगा, अपने माता पिता से। परंतु माता पिता तो सिर्फ़ स्रोत हैं, वह माध्यम नहीं है, जिसके द्वारा हम बोलना सीखते हैं। सीधे से कहा जाए तो हम दूसरों की नकल करके बोलना सीखते हैं। इस बात की काफ़ी संभावना है कि आपके जो दोस्त कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, यहूदी या बौद्ध धर्म अनुयायी या मुसलमान हैं, उनके माता पिता भी उसी धर्म के होंगे। हम में से अधिकांश लोगों के राजनीतिक विश्वास भी अपने माता पिता की तरह ही होते हैं। ज़्यादातर लोग धर्म, राजनीति, अर्थशास्त्र, विवाह, अनुशासन, नौकरी और सेक्स के बारे में अपना नज़रिया अपने माता पिता शिक्षकों, सुपीरियर और साथियों के उदाहरण की नकल करके बनाते हैं। लीडरशिप का अर्थ है उदाहरण प्रस्तुत करना। समय के साथ साथ लीडर की फिलोसॉफी और आदतें अनुयायियों की फिलोसफी और आदतें बन जाती हैं। किसी व्यक्ति का कम से कम नब्बे प्रतिशत व्यवहार उन उदाहरणों द्वारा निर्धारित होता है जिनकी नकल करके उसने दूसरों से सीखा है। इसलिए सही उदाहरण पेश करना सफल लीडर बनने का एक अनिवार्य हिस्सा है। अपना रोल मॉडल सावधानी से चुनें। एक एडवर्टाइजिंग एग्जीक्यूटिव ने मुझे एक अनुभव बताया, जिसने उसे लोगों के साथ सही व्यवहार करना सिखाया। मैं उस वक्त 22 साल का था और कॉलेज से निकला ही था। उसी समय मैंने एक महत्वपूर्ण सबक सीखा। मुझे एक एडवर्टाइजिंग कंपनी में अकाउंट एग्जीक्यूटिव के सहयोगी की नौकरी मिल गई।
मेरा बॉस बिल तुनक मिजाजी था। वह कलाकारों, कॉपीराइटर्स और अन्य रचनात्मक लोगों को ज़्यादा देर तक सहन नहीं कर पाता था। वह उन्हें फटकारता था, अक्सर उनके विचारों की खिल्ली उड़ाता था और उन्हें नीचा दिखाता था। यह मेरी पहली नौकरी थी। लोगों के साथ उसके व्यवहार के तरीके को मैं पसंद नहीं करता था। परंतु मैंने सोचा कि शायद यही सही तरीका होगा। आखिर वह अकाउंट एग्जीक्यूटिव था और उसका तरीका सही होना चाहिए। एक शुक्रवार को मैं एजेंसी के काम से ऑफ़िस से बाहर गया। ऑफ़िस लौटने पर मुझे यह संदेश मिला कि मैं senior vice president mister Campbell से जाकर मिलूं। मिस्टर कैम्पबेल सीधे मुद्दे की बात पर आ गई। फिलिप्स, हमने बिल को हटा दिया है। मिस्टर कैम्पबेल ने इसका एकमात्र कारण यही बताया कि बिल को रचनात्मक लोगों से सहयोग प्राप्त करने में मुश्किल आ रही थी। फिर मिस्टर कैम्पबेल ने कहा, आपकी नौकरी यथावत रहेगी और अब जैक ब्राउन आपके बॉस होंगे। मैंने पाया कि जैक बिल से बिल्कुल विपरीत था। जैक रचनात्मक लोगों को यह अनुभव कराते थे कि वे महत्वपूर्ण है और उन्हें उनकी ज़रूरत है। वे विनम्र और सहिष्णु थे। हमने एक के बाद एक सफल अभियान चलाए और काफ़ी सफलताएँ हासिल की। मैं अक्सर सोचता हूँ, मेरे दोस्त ने सोचते हुए कहा कि अगर मैं एक दो साल तक बिल के अधीन काम करता तो मेरा न जाने क्या होता। मैं युवा और अनुभवहीन था और कोरे कागज़ की तरह था। अगर मैंने बिल की आदतें सीख ली होती तो शायद मैं असफल हो गया होता, परंतु ऐसा लगता है जैसे कोई देवी शक्ति मेरा ध्यान रख रही थी, इसलिए मुझे जैक के साथ काम करने का अवसर मिला। वह मेरा रोल मॉडल बन गया और इससे मुझे सचमुच बहुत फ़ायदा हुआ। मेरे मित्र का अनुभव हमें दो बड़े सबक सिखाता है। पहला, जब आप सीढ़ी पर ऊपर चढ़ें तो खुद से पूछते रहें, क्या मैं अपने अधीनस्थों के लिए अच्छा या सकारात्मक उदाहरण पेश कर रहा हूँ? याद रखें, कंपनी की संपत्ति और धन को उसी तरह से उपयोग में लाएँ, जिस तरह आप अपनी संपत्ति और धन को लाते हैं। जब आप ऐसा करेंगे तो आपके कर्मचारी भी ऐसा ही करेंगे। जब आप अपना शत प्रतिशत प्रयास करेंगे तो आपके अनुयायी भी ऐसा ही करेंगे। जब आप अपनी कंपनी के बारे में अच्छा बोलेंगे तो आपके कर्मचारी भी ऐसा ही करेंगे। दूसरा, अपने व्यवहार के लिए सही रोल मॉडल चुनें। किसी नौकरी को करने से पहले खुद से पूछें, अगर मैं अपने बॉस की आदतें सीख लूँ, उनके नज़रिए को अपना लूँ तो क्या मैं सफल और संतुष्ट बनूँगा? यह सुनिश्चित कर लें कि आपके बच्चे सही उदाहरण सीखें। पिछले साल देश के कई हिस्सों में शिक्षकों ने हड़ताल की। उनमें से कुछ नकारात्मक और कटु थे। शिक्षक तख्तियाँ उठाए थे, जिन पर इस तरह के संदेश लिखे थे, स्कूल बोर्ड को फांसी पर लटका दो, हम आपके बच्चों की देखभाल करते हैं, हमें ज़्यादा पैसे दो और शिक्षकों का शोषण बंद करो।
शिक्षकों के इस आंदोलन से मैं चिंता में पड़ गया। शिक्षा को बच्चों को जो प्रमुख सिद्धांत सिखाना चाहिए, उनमें से एक है सत्ता का सम्मान करना। हड़ताल करने वाले शिक्षकों ने स्कूल बोर्ड की सत्ता के जिस तरह पूर्ण अवहेलना की, उसने विद्यार्थियों के मन पर एक अमिट छाप छोड़ी होगी। अब विद्यार्थी सत्ता का सम्मान क्यों करेंगे? जब वे लोग जिनके प्रति उनका सम्मान होना चाहिए, यानी कि शिक्षक, इस पर उंगलियाँ उठाते हैं। एक ज़िले में हड़ताल एक महीने से ज़्यादा समय से चल रही थी। वहाँ रहने वाली एक माँ ने अपनी समस्या के बारे में मुझसे बात की। मेरे पति और मैं सचमुच परेशान हैं। हमारे दो बच्चे शिक्षा से वंचित हैं। यह ठीक नहीं है। मैंने जवाब दिया, मैं आपकी इस बात से तो सहमत हूँ कि यह ठीक नहीं है, परंतु आप इस बारे में कुछ करती क्यों नहीं? आप उन्हें प्राइवेट स्कूल में क्यों नहीं भेजती? हम ऐसा कैसे कर सकते हैं? जिम और मैंने इस बारे में विचार किया था, परंतु हम प्राइवेट स्कूल का खर्च नहीं उठा सकते। इसके अलावा हम स्कूल टैक्स भी तो दे रहे हैं। मेरा जवाब सीधा और तत्काल था। मैं जानता हूँ कि इससे आप पर आर्थिक दबाव पड़ेगा और यह उचित नहीं है कि आप प्राइवेट तथा सरकारी दोनों स्कूलों को पैसे दें, परंतु अपने बच्चों को सर्वश्रेष्ठ शिक्षा दिलवाना आपका कर्तव्य है। अपनी एक कार बेच दें, अपने घर को दोबारा फाइनेंस करवा लें, सस्ता भोजन कर लें, चाहे आपको कुछ भी करना पड़े, परंतु अपने बच्चों को किसी ऐसे स्कूल में अवश्य भिजवाइए जहाँ के शिक्षक अच्छा उदाहरण पेश करें। मैंने यह संकेत भी दिया कि उनके बच्चों के लिए हड़ताली शिक्षकों से संपर्क में आना कितना बुरा था। ऐसे शिक्षक जिनकी मानसिकता इतनी घटिया थी कि वे पढ़ाने से सिर्फ़ इसलिए इनकार करते थे क्योंकि उनकी तनख्वाहें थोड़ी कम थी। मैंने अपनी मित्र को याद दिलाया कि अगर शिक्षक तनख्वाह के मुद्दे पर इतनी नकारात्मक भावनाएँ रख सकते हैं तो वे आपके बच्चों के सामने कितने अन्य दुखद उदाहरण पेश कर रहे होंगे। शिक्षकों को ज़्यादा तनख्वाह देने से हमारी पब्लिक स्कूल सिस्टम की समस्याएँ कभी नहीं सुलझेंगी। समाधान यह है कि उन्हीं को शिक्षक बनाया जाए जो बच्चों को सिखाने के प्रति समर्पित हो। पादरी की तरह ही शिक्षक बनने का आकर्षण आर्थिक पुरस्कार न तो कभी रहा है, न ही कभी होना चाहिए। टीचिंग के व्यवसाय की तरफ़ उन्हीं लोगों को आकर्षित होना चाहिए जो युवा मस्तिष्कों का विकास करना चाहते हो और बच्चों में परिवार, समाज तथा देश के प्रति मूल्यों को विकसित करना चाहते हो। बात मेरे मित्र के दिमाग में बैठ गई। तीन दिन बाद उसके बच्चे एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ने लगे। काम शब्दों से अधिक तेज बोलते हैं। यह पुरानी कहावत अभी अप्रासंगिक नहीं हुई है। चाहे हम जो करें, चाहे हम जिस तरह से व्यवहार करें, प्रतिक्रिया करें और परिस्थितियों का सामना करें, बच्चे हमारे कहे शब्दों के बजाय हमारे किए गए कामों से ज़्यादा सीखते हैं। इन तथ्यों की तरफ़ ध्यान दें।
आंकड़ों का प्रमाण पूरी तरह साबित कर देता है कि जिन बच्चों के माता पिता या दोनों में से एक शराबी होता है, उनके साथ शराब संबंधी समस्या होने की संभावना ज़्यादा है, बजाय उन बच्चों के जिनके माता पिता शराब नहीं पीते या बहुत कम पीते हैं। बच्चे जो देखते हैं, वही करते हैं। जो माता पिता अपने बच्चों को पीटते हैं, उन्हें उनके बचपन में पीटा गया था। अगर बच्चों को पीटा जाता है तो बड़े होने पर वे यह तर्क देते हैं कि अब पीटने की उनकी बारी है। गरीबी में रहने वाले अधिकांश वयस्कों ने बचपन में गरीबी भोगी है। गरीबी में जीवन गुजारने वाले लाखों वयस्क अमेरिकी इसे सामान्य मानते हैं। गरीबी का उदाहरण अक्सर गरीबी सिखा देता है। चर्च जाने वाले अधिकांश वयस्क अमेरिकी बचपन में भी चर्च जाते थे। इसका उल्टा भी सच है, चर्च न जाने वाले अधिकांश लोग बचपन में चर्च नहीं जाते थे। अपने बच्चों को छोड़ने वाले पिता आमतौर पर वे होते हैं जिनके पिता ने अपने बच्चों को छोड़ दिया था। जिन बच्चों के माता पिता लेबर यूनियन में विश्वास करते हैं और उसका समर्थन करते हैं, वे बच्चे आमतौर पर यूनियन का समर्थन करेंगे, बजाय उन बच्चों के जिनके माता पिता कंपनी को अपना सच्चा हितैषी मानते हैं। किसी भी तरह से देख लें, चेतन या अचेतन रूप से माता पिता की आदतें, नज़रिए और पूर्वाग्रह बच्चों के व्यवहार के मॉडल बन जाते हैं। संदेश, आपके बच्चे का अधिकांश प्रशिक्षण उदाहरण द्वारा होता है, शब्दों द्वारा नहीं, इसलिए अपने उदाहरणों को सकारात्मक और रचनात्मक बनाइए। इसे इस तरह से देखें। आप बच्चे को अपने उदाहरण द्वारा चलना सिखाते हैं, आप अपने बच्चों को चम्मच, छुरी या कांटा पकड़ना सिखाते हैं, भाषण देकर नहीं, बल्कि उदाहरण देकर। चार साल के बच्चे को सीट बेल्ट बांधना सिखाने के लिए आप उसे सुरक्षा पर भाषण नहीं देते, बल्कि अपना सीट बेल्ट बांधकर दिखाते हैं। जब तक बच्चा तीन साल का होता है, तब तक उसके अधिकांश जीवन की प्रोग्रामिंग हो चुकी होती है और इस प्रोग्रामिंग का शायद ही कोई हिस्सा उसके दिमाग में शब्दों द्वारा भरा जाता है। इस तरह दूसरे लोगों के उदाहरण हमारे जीवन को आकार देते हैं। हाल ही में मैंने देश की एक अग्रणी डिपार्टमेंटल स्टोर चेन के लिए भाषण दिया। यह मेरे लिए एक विशेष घटना थी, क्योंकि मैं अपने मेजबान को जानता था, आज वह कंपनी का चेयरमैन था। परंतु 25 साल पहले वह एक स्टॉक क्लर्क था, जो अपने रिटेलिंग करियर की शुरुआत कर रहा था। मैंने अपने दोस्त से कहा, आप काफ़ी दूर आ चुके हैं और आपको गर्व होना चाहिए कि आपने कितना कुछ किया है। मैं जानता हूँ कि आप में इतनी क्षमता थी, परंतु आपने कुछ खास किया होगा, कुछ बहुत ही खास, जिसकी वजह से आप आज चेयरमैन के पद तक पहुँच गए। मेरा मित्र हंसा और उसने कहा, मैंने मैनेजमेंट के उन सिद्धांतों को अपनाया था जो मैंने आपसे सीखा था। इसने मुझे बाकी किसी भी चीज़ से अधिक लाभ पहुँचाया। मेरी उत्सुकता तत्काल जाग गई और मैंने पूछा, वह कौन सा सिद्धांत था? आपने हम सभी प्रशिक्षण लेने वालों को एक छोटी सी कविता याद करवाई थी। हमारी दुनिया किस तरह की होती है? अगर इसमें सब लोग मेरी ही तरह व्यवहार करते, तब से मैं इसी पंक्ति के सहारे जिया हूँ। अब मैं पूछता हूँ, हमारा स्टोर किस तरह का स्टोर होता अगर हर मैनेजर मेरी तरह होता? इस पंक्ति ने मेरे करियर में चमत्कार कर दिया और उन सैकड़ों मैनेजरों के करियर में भी जो मेरे प्रति जवाबदेह हैं। हमारी कंपनी के हर मैनेजर को सिखाया जाता है कि वह अच्छे उदाहरण पेश करके अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षित करे। क्या यह उदाहरण किसी खास तरह के होते हैं? मैंने पूछा। मैं तीन क्षेत्रों पर ज़ोर देता हूँ। उसने जवाब दिया, पहला है ग्राहक की परवाह करने का उदाहरण। हमारे सभी मैनेजर हर दिन कुछ समय तक ग्राहकों की सेवा करते हैं। इससे कर्मचारियों को मदद मिलती है। आखिर इन लोगों को बेचने की कला में प्रशिक्षित करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि उन्हें यह सिखाया जाए कि किस तरह बेचा जाता है। इसके अलावा अगर कर्मचारियों के मनोबल के लिए भी बहुत अच्छा रहता है, जब वे देखते हैं कि मैनेजर, और मेरा मतलब है कि सभी मैनेजर, जिनमें मैं भी शामिल हूँ, सामान दिखा रहे हैं, क्रेडिट की समस्या सुलझा रहे हैं, पैकेट बाँध रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं, यह हमारे मैनेजरों के लिए भी अच्छा है, क्योंकि वे बिज़नेस से हर दिन सीधे जुड़े रहते हैं। अब दूसरा उदाहरण है, मेरे सीईओ मित्र ने आगे कहा, अपने सामान के प्रति सम्मान दिखाने का उदाहरण। इसका मतलब है हमारे सामान, धन, जुड़ी हुई वस्तुओं और यंत्रों के प्रति सम्मान दिखाना। जब कोई मैनेजर सामान को सावधानी से संभालता है और उसे सही तरीके से रखता है तो कर्मचारी भी ऐसा ही करेंगे। सामान को किस तरह से आकर्षक दिखाया जाए? इस बात का एक व्यवहारिक प्रत्यक्ष उदाहरण चार पेज के निर्देश से अधिक मूल्यवान साबित होता है। तीसरा उदाहरण क्या है, मैंने पूछा। मैं इसे प्रोफेशनल लुक का उदाहरण कहता हूँ, मेरे मित्र ने जवाब दिया। यह महत्वपूर्ण है कि हमारे कर्मचारी समझदार और प्रोफेशनल दिखें। हमारे मैनेजर एक ड्रेस कोड निर्धारित करते हैं ताकि प्रोफेशनल छवि बन सके, साफ़ सुथरी और सम्मानजनक छवि। आप सामान बेचने वाली टीम बनाने में ऐसे उदाहरण पेश करने में बहुत विश्वास करते हैं, जिनका पालन करवाना चाहते हैं, मैंने कहा। एग्जीक्यूटिव ने जवाब दिया, बिल्कुल, मेरे विचार से यह सही नज़रिए और योग्यताएँ सिखाने का एकमात्र तरीका है। ऐसा कोई तरीका नहीं है जिसके द्वारा मैं आपको यह सिखा सकूँ कि किस तरह जूते बांधे जाएँ, सिवाय इसके कि मैं आपको जूते बांधकर यह दिखाऊँ। और किसी को यह सिखाने का कोई तरीका नहीं है कि ग्राहक की सेवा कैसे की जाए, सिवाय इसके कि ग्राहक की सेवा करके दिखाई जाए।
कदम तीन, बोलो। नेतृत्व का संबंध बोलने से है। लीडर्स बोलते हैं। बहुत बड़े लीडर्स के बारे में सोचें। चर्चिल बोलने में प्रवीण थे। रूजवेल्ट बेहतरीन वक्ता थे। मार्टिन लूथर किंग जूनियर लाखों लोगों को मंत्रमुग्ध कर सकते थे। एडोल्फ हिटलर हालाँकि बहुत बुरे किस्म के शैतान थे, परंतु वे भी लीडर थे। अपनी पुस्तक मीन काफ में वे लीडरशिप से संबंध बोलने की कला के महत्व को समझाते हैं। वे कहते हैं, मैं जानता हूँ कि लिखे हुए शब्द की तुलना में बोले हुए शब्द से लोगों को जीतना ज़्यादा आसान होता है और इस दुनिया की हर महान मुहिम महान वक्ताओं के कारण खड़ी हुई है, न कि महान लेखकों के कारण। बिज़नेस सम्मेलनों और बैठकों में स्वेच्छा से बोलने वाले लोगों को ज़्यादा जिम्मेदारियों से भरे पद दिए जाते हैं, परंतु बहुत कम लोगों में अपने विचार व्यक्त करने का आत्मविश्वास होता है। मैंने हाल ही में एक दोस्त के साथ लंच किया, जो तीव्र प्रगति कर रही एक कंपनी का चेयरमैन है। उसने मुझे बताया, मेरे साथ एक समस्या है। मेरे बोर्ड में पंद्रह डायरेक्टर हैं, हम साल में चार बार मिलते हैं, परंतु सिर्फ़ तीन या चार डायरेक्टर ही बोलते हैं। बाकी लोगों का मुँह खुलवाने के लिए मुझे उनसे व्यक्तिगत रूप से सीधे सवाल पूछना पड़ते हैं, जैसे, जॉन, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? मैंने अपने मित्र को विश्वास दिलाया कि सहयोग का अभाव आमतौर पर सभी बैठकों में होता है। मैंने बताया कि अगर आपके पास 10 से 20 लोग होते हैं तो सिर्फ़ 25 प्रतिशत के लगभग ही अपनी तरफ़ से कुछ कहेंगे। बाकी पिचहत्तर प्रतिशत लोग वहाँ पर सिर्फ़ बैठे रहेंगे। मैंने अपने मित्र से एक और बात कही। किसी मीटिंग में चुप बैठने वाले लोग बाद में दो या तीन के समूह में अपनी बात कहते हैं। जो लोग औपचारिक बैठक में कुछ नहीं बोलते, उनके पास हमेशा ऑफ़िस की बैठकों के बाद लंच में या नौकरी के घंटों के बाद कहने को बहुत कुछ होता है। उस पिछली मीटिंग को याद कीजिए जिसमें आपने भाग लिया हो। शायद मैनेजरों या सेल्स मैनेजरों या सेल्समैनों या क्लब के सदस्यों की मीटिंग। शायद सिर्फ़ थोड़े लोगों ने अपने विचार व्यक्त किए होंगे और इसकी संभावना बहुत है कि बैठक में चुपचाप रहने वाले लोग बाद में दो या तीन के समूह में खड़े होकर इस तरह की बातें कर रहे होंगे। काश किसी ने यह सुझाव दिया होता या किसी ने बॉस को उस समस्या के बारे में क्यों नहीं बताया जो हमें नए सुरक्षा सिस्टम के साथ आ रही है, या काश किसी ने इस बारे में कुछ कहा होता। जिस वजह से ज़्यादातर लोग बोलने के लिए खड़े नहीं होते, उसे एक शब्द में बताया जा सकता है, डर। हँसी उड़ने का डर, मूर्ख दिखने का डर, कोई विवादास्पद बात कहने का डर, अपनी काल्पनिक कमियों के डर के कारण लोग खामोश रहते हैं। सबके सामने कुछ कहने के लिए साहस और आत्मविश्वास की ज़रूरत होती है।
कुछ लोग पुरानी कहावत में विश्वास करते हैं, यह बेहतर है कि आप चुप रहें और लोग आपको मूर्ख समझें, बजाय इसके कि आप अपना मुँह खोलें और आपकी मूर्खता साबित कर दें। परंतु यह कहावत हमें भ्रमित करती है। अगर आप चुप रहेंगे तो आप प्रभाव बढ़ाने के अपने अवसरों को बहुत कम कर देंगे। सफलता के लिए कोई और योग्यता उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी कि दूसरे लोगों के सामने बोलने की, उनका ध्यान खींचने की और उन्हें अपने दृष्टिकोण का विश्वास दिलाने की। हमारा शिक्षा तंत्र आमतौर पर सफलता की इस आवश्यकता की तरफ़ ध्यान नहीं देता। यह संभव है कि कोई व्यक्ति दर्जनों विषयों में पीएचडी की डिग्री ले ले, जिसमें बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन भी शामिल है और उसे कभी बोलने के संबंध में मार्गदर्शन न मिले। बहरहाल यह बात तय है कि जब तक आप अपनी बात को सकारात्मक तरीके से व्यक्त नहीं करते हैं, तब तक आप अपने क्षेत्र के शिखर पर नहीं पहुँच सकते हैं। यहाँ आगे छह मार्गदर्शक सिद्धांत बता रहा हूँ, जो बोलने की आदत डालने में आपकी मदद करेगी। पहला, बोलिए। जिस भी मीटिंग में आप भाग ले रहे हैं, उसमें सवाल करें, विचार व्यक्त करें, कोई व्यक्तिगत अनुभव बताएँ या किसी तरह से कुछ न कुछ कहें। बोलने से आपकी अलग पहचान बनेगी। आप खुद को उन पिचहत्तर प्रतिशत लोगों से अलग कर लेंगे जो मीटिंग में कुछ नहीं बोलते। जब उनसे कोई सीधा सवाल पूछा जाता है, वे सिर्फ़ हाँ, नहीं, मैं नहीं जानता, मुझे सब ठीक लगता है, जैसा कोई जवाब बुदबुदा देते हैं। मीटिंग का चेयरमैन विचारों, सुझावों और मदद करने वाली टिप्पणियों की तलाश में है। जब आप अपनी तरफ़ से अपने विचार रखते हैं तो आप लीडरशिप के गुण का प्रदर्शन करते हैं, जिसका आपको पुरस्कार मिलेगा। खुद से कहें, मैं जिस मीटिंग में भाग लूँगा, उसमें कुछ न कुछ ज़रूर कहूँगा। यह आसान नहीं होगा, परंतु याद रखें, बोलने के डर को जीतने का इकलौता तरीका यह है कि आप बोलें। दूसरा, अपनी टिप्पणियों को सकारात्मक तरीके से व्यक्त करें। अपनी बात के पहले इस तरह की कोई टिप्पणी करके उसे कमज़ोर न करें। मेरे पास एक विचार है, यह शायद काम नहीं करेगा, परंतु अपना सुझाव देने से पहले उसे महत्वहीन न बनाएँ। क्या आप उस सेल्समैन से कार खरीदेंगे जो कहता है, आपको शायद यह कार पसंद नहीं आएगी, परंतु फिर भी चलिए और इसे देख लीजिए। तीसरा, ईमानदारी से बोलें। जब चर्चिल ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन के लोगों को संबोधित किया था तो उन्होंने सच्चाई बताई थी। उन्होंने यह वायदा किया था कि जीतने के लिए खून, पसीने, मेहनत और आंसुओं की ज़रूरत होगी। महान कारपोरेट लीडर्स जब मुश्किल के समय में कंपनियों का नेतृत्व करते हैं तो वे भी यह वायदा करते हैं, दोबारा पटरी पर आने की राह मुश्किल होगी। कुछ भावी लीडर सफलता के लिए आसान राह का वायदा करते हैं, परंतु लोगों को सच्चाई जानना सबसे अच्छा लगता है। जो फुटबॉल कोच अपनी टीम को बताता है, इस मैच को जीतना केक खाने की तरह आसान होगा, वह निश्चित रूप से मुश्किल में पड़ने वाला है। एक बार आप अपनी विश्वसनीयता खो दें, एक बार अगर लोगों को यह महसूस हो जाए कि आप सच नहीं बोल रहे हैं तो वे आपकी हर बात में विश्वास खो देते हैं। चाहे आप अगली बार सच ही क्यों न बोल रहे हो। प्रथम विश्व युद्ध में जर्मन सैनिकों से कहा गया था कि ब्रिटिश सैनिक तो महिलाओं की तरह है और फ्रांसीसी सेना के दिमाग में तो सिर्फ़ औरतें और शराब के विचार ही भरे रहते हैं। जब युद्ध में जर्मन सैनिकों का सामना फ्रांसीसी और ब्रिटिश सैनिकों से हुआ तो उन्हें जल्दी ही यह मालूम चल गया कि उन्हें जो बताया गया था, वह सच नहीं था। जल्दी ही यह स्थिति आ गई कि वे हर बात पर अविश्वास करने लगे। पिछली मंदी के दौरान कई कंपनियों ने अपने कर्मचारियों से कहा कि वे कंपनी को बचाने में मदद करें और अपनी तनख्वाह में कटौती करें। जिन कंपनियों ने समझौते की मेज पर पूरे तथ्य रखे, उन्हें कम दिक्कतों का सामना करना पड़ा। सच बोलने वाली कंपनियों के कर्मचारियों ने तनख्वाह में कटौती या काम करने के कई घंटों को स्वीकार कर लिया, परंतु जिन कंपनियों ने आर्थिक आंकड़ों का गलत विश्लेषण करके अपने कर्मचारियों को मूर्ख बनाने की कोशिश की, उन्हें बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ा। सबक यह है, अगर आप लोगों को सच बता देते हैं तो वे आपका समर्थन करेंगे। अगर आप उनसे झूठ बोलते हैं तो लोग आपका साथ छोड़ देंगे। टीचर्स, अगर अगले हफ़्ते होने वाली परीक्षा में कठिन सवाल पूछे जा रहे हैं तो विद्यार्थियों को पहले से ही कठिनाई के स्तर के बारे में बता दें, ताकि वे बेहतर तैयारी कर सकें। सुपरवाइजर्स, अगर ओवरटाइम की ज़रूरत हो तो कर्मचारियों को बता दें कि अतिरिक्त काम क्यों आवश्यक है। तथ्य जानने के बाद वे आपका सहयोग करेंगे। एग्जीक्यूटिव्स, अगर कंपनी आर्थिक परेशानी में है तो शेयर होल्डरों और डायरेक्टरों को सच्चाई बता दें। हकीकत जानने पर वे आपकी आर्थिक सुधार संबंधी योजनाओं का समर्थन करेंगे। अगर आप उनसे झूठ बोलेंगे तो आपके प्रति उनका द्वेष बढ़ेगा और यह भी हो सकता है कि वे आपसे कंपनी छोड़ने को कहें। माता पिता जब आप अपने बच्चों को बताते हैं कि किसी महत्वपूर्ण काम में लगन, मेहनत और त्याग की ज़रूरत है तो आप लीडरशिप के सिद्धांत का प्रयोग करते हैं। चौथा, आलोचना का सामना सकारात्मक तरीके से करें। आलोचना होना या खिल्ली उड़ना किसी को भी पसंद नहीं आता। जनता के बीच गलतियाँ करना अपमानजनक होता है। मूर्ख दिखने के बड़े डर में बहुत से छोटे छोटे डर शामिल हैं। उच्चारण और व्याकरण की गलतियाँ करने का डर, क्या बोलना है यह भूल जाने का डर, किसी को चोट पहुँचाने का डर और बाद में लोगों द्वारा हमारी गलतियाँ बताई जाने का डर। हर व्यक्ति आलोचना को नापसंद करता है। आलोचना से निपटने का तरीका है आलोचना की उम्मीद करना। इसे तारीफ़ की तरह स्वीकार करें।
याद रखें, अमेरिका में जिस आदमी की सबसे ज़्यादा आलोचना होती है, वह कोई आतंकवादी या जनशत्रु नहीं है। जिस व्यक्ति की सबसे ज़्यादा आलोचना होती है, वह राष्ट्रपति होता है। न सिर्फ़ कुछ पत्रकार राष्ट्रपति की कही हर बात की बुराई करते हैं, बल्कि अज्ञानी और निकम्मे लोग भी उनकी जमकर आलोचना करते हैं, क्योंकि वह उन्हें कुछ नहीं के बदले में कुछ क्यों नहीं देते। बिज़नेस में कोई भी गेटकीपर की आलोचना नहीं करता, परंतु बहुत से लोग बोर्ड के चेयरमैन की बातों और कामों की खामियाँ निकालते हैं। इसलिए खुश हों कि आपकी आलोचना हो रही है। यह इस बात का प्रमाण है कि आप विश्वास कर रहे हैं। फायरिंग लाइन में वही रहते हैं जो मज़बूत होते हैं, इसलिए गर्व का अनुभव करें। नंबर पाँच, जानकारी दें, प्रेरित करें, परंतु कभी आक्रमण न करें। सकारात्मक परिणाम प्राप्त करने वाले भाषण में जानकारी और प्रेरणा का अच्छा समावेश होता है। अच्छा भाषण कभी किसी दूसरों के विचारों पर आक्रमण नहीं होता, चाहे किसी और वक्ता ने आपके विचारों के विपरीत कुछ कहा हो, परंतु कभी भी आक्रमण न करें या उसे गलत साबित करने की कोशिश न करें। रचनात्मक होने में लाभ होता है। एक एडवर्टाइजिंग एग्जीक्यूटिव ने मुझे बताया कि किस तरह उसकी एजेंसी ने कई लाख डॉलर का बीवरेज अकाउंट हासिल किया। तीन अन्य एजेंसियों को उनकी योजना प्रस्तुत करने के लिए आमंत्रित किया गया था। ग्राहक ने मुझे अपनी योजनाएँ बताई। उसने मुझसे कहा, अगर आपको लगता हो कि ऐसा करने से आपकी योजनाओं को बल मिलेगा तो आप अपने प्रतिद्वंदियों की रणनीतियों की अवहेलना करने के लिए स्वतंत्र हैं। क्या आपने ऐसा किया? मैंने पूछा। बिल्कुल नहीं, मेरे दोस्त ने जवाब दिया। मैंने अपनी प्रस्तुति की शुरुआत में सिर्फ़ इतना कहा, आप जिन दूसरी एजेंसियों के बारे में विचार कर रहे हैं, उनमें भी अच्छे और रचनात्मक कर्मचारी हैं, परंतु हमारी रणनीति अनूठी है, इसलिए मैं उनसे अपनी तुलना नहीं करूँगा। फिर मैं अपनी योजना बताने लगा। मेरी प्रस्तुति सबसे अलग हटकर थी। अगर मैंने यह साबित करने की कोशिश की होती कि हमारी एजेंसी सर्वश्रेष्ठ थी तो मैंने बहस का दरवाज़ा खोल लिया होता। अपने प्रतिद्वंदियों पर आक्रमण करने से इनकार करके मैंने विवाद को टाला और अकाउंट हासिल कर लिया। याद रखें, छोटी मानसिकता वाले लोग अपने मुक्कों और डंडों से लड़ते हैं। घटिया मानसिकता वाले लोग उनसे थोड़ा सिर्फ़ ऊपर होते हैं और अपने मुँह से लड़ते हैं। सचमुच बड़ी मानसिकता वाले लोग कभी नहीं लड़ते। जब आप कहते हैं कि आपकी योजना किसी दूसरे से बेहतर है या जब आप आक्रमण करते हैं तो निर्णय लेने वालों में से कुछ लोग आपके प्रतिद्वंदी के समर्थन में एकजुट हो जाएँगे। अपने प्रतिद्वंदियों को नीचा दिखाए बिना अपनी योजना को सकारात्मक तरीके और ईमानदारी से समझाएँ।
कभी भी, हाँ कभी भी, मंच का प्रयोग किसी दूसरे को नीचा दिखाने के लिए न करें। इससे सिर्फ़ युद्ध शुरू होता है, जिसमें आप हार भी सकते हैं। उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रपति रीगन का चुनावी अभियान इस बात का बेहतरीन उदाहरण है कि प्रतियोगिता का सामना किस तरह किया जाए। राष्ट्रपति ने अपने प्रतियोगी का नाम तक नहीं लिया। रीगन किसी के विपक्ष में नहीं लड़ रहे थे। उन्होंने अपनी सारी शक्ति सकारात्मक कार्यक्रम के पक्ष में लड़ने के लिए एकाग्र कर ली और उन्हें रिकॉर्ड संख्या में वोट मिले। चाहे विचार हो या प्रोडक्ट, किसी भी चीज़ को बेचने में आपका शत प्रतिशत प्रयास इस पर एकाग्र करें कि आप जो दे रहे हैं, उसमें क्या अच्छा है। कभी भी अपने प्रतियोगी के विचारों का या प्रोडक्ट की आलोचना न करें। जो टीवी विज्ञापन बताते हैं कि किस तरह प्रोडक्ट ए, प्रोडक्ट बी और प्रोडक्ट सी से बेहतर है, दरअसल वे बी या सी प्रोडक्ट का मुफ़्त विज्ञापन कर रहे हैं। नंबर छः, आसान शब्द बोलें। कन्फ्यूशियन ने कहा है, महान व्यक्ति कभी बचपन की सादगी नहीं खोता। राल्फ वाल्डो इमरसन ने कहा था, महानता से अधिक सादगीपूर्ण कुछ नहीं है। दरअसल सादगीपूर्ण होना ही महान होना है। जिस तरह किसी मशीन में एक भी अनावश्यक पुर्जा नहीं होता, उसी तरह आप जो कह रहे हैं, उसमें एक भी अनावश्यक शब्द नहीं होना चाहिए। बड़े शब्द, जटिल विचार लंबे लंबे वाक्यों से आपकी पुरातन पंथी और आडंबर प्रिय छवि बनती है। इसके बजाय सादगी से बोलें, ताकि कोई बच्चा भी आपकी बात का मतलब समझ सके। कभी भी मंच का प्रयोग यह दिखाने के लिए न करें कि आप कितने स्मार्ट या शिक्षित हैं। इमरसन के सिद्धांत पर चलें। अपने हर काम को आसान बना दें। ओलंपिक गोताखोर चैंपियन किसी जटिल गोते का प्रदर्शन करते समय अनावश्यक मांसपेशियों का इस्तेमाल नहीं करते। जादूगर अपने जादुई कारनामों को इतना आसानी से करते हैं कि हर बच्चे को लगता है कि वह भी इसे कर सकता है। पुरस्कार जीतने वाले अभिनेता इतनी ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं कि लगता ही नहीं है कि जैसे वे अभिनय कर रहे हैं। कदम चार, दूसरों को अपनी मदद करने दें। कैलिफ़ोर्निया में एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के प्रमुख ने बताया कि उन्होंने अपने करियर में प्रगति करने के लिए सहयोगी प्रबंधन का किस तरह प्रयोग किया। उनका अनुभव दूसरों का नेतृत्व करने का अच्छा उदाहरण है। नौसैनिक अकादमी से स्नातक होने के बाद मैंने एयरक्राफ्ट करियर में जूनियर इलेक्ट्रॉनिक्स ऑफिसर के रूप में पहली नौकरी की। तत्काल ही मुझे पता चल गया कि मैं तकनीकी पहलू के बारे में बहुत कम जानता था। परंतु मैंने यह भी जान लिया कि मेरे अधीन कई छोटे अफसर थे जो अनुभवी थे, इसलिए मैं हर दिन उनके साथ बैठता था, दिन भर की गतिविधियों की योजना बनाता था और फिर उनसे उनके विचार पूछता था कि किस तरह आगे बढ़ा जाए। उनकी प्रतिक्रिया ज़बरदस्त थी। बाद में मुझे पता चला कि मुझसे पहले जो आदमी जूनियर ऑफिसर था, वह कभी उनके विचार पूछता ही नहीं था।
सहयोग की मेरी शैली उन्हें बहुत पसंद आई। नौसेना से मुक्त होने के बाद मैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में नौकरी करने लगा। एक बार फिर मैंने जल्दी ही यह महसूस कर लिया कि मुझे अपने अधीनस्थों के विचारों और योग्यताओं की बहुत आवश्यकता है। एक बार फिर मैंने यह जान लिया कि योजना बनाने में उनकी मदद लेकर मैं यह सुनिश्चित कर सकता हूँ कि काम पूरा हो और अच्छी तरह से पूरा हो। मुझे बहुत जल्दी प्रमोशन मिले। दो साल पहले मुझे कंपनी का प्रेसिडेंट बनाया गया। तब मैं सैंतीस साल का था। मैं अपनी सफलता का श्रेय लीडरशिप के एक गुण को देना चाहता हूँ। चिंतन और योजना बनाने में लोगों को सहयोग देने के लिए प्रेरित करना। यह रहे कुछ मार्गदर्शक सिद्धांत जिनके माध्यम से आप दूसरों की मदद हासिल कर सकते हैं। पहला, प्रशंसा को धन की तरह माने, इसका निवेश करें। लीडर्स कभी प्रशंसा के भूखे नहीं होते। सच्चा लीडर प्रशंसा मिलने पर इसका निवेश हमेशा अपने समर्थकों में करता है। स्मार्ट फुटबॉल कोच जीत का श्रेय कभी खुद नहीं लेता, वह इसका श्रेय टीम को देता है। इससे टीम अगले सप्ताह और ज़्यादा मेहनत से खेलने की कोशिश करेगी। इसलिए जब आपको बधाई या पुरस्कार मिले तो हमेशा उस प्रशंसा को ग्रहण करें और फिर अपने समर्थकों का मनोबल बढ़ाने के लिए इसका निवेश करें। अगर आप सेल्स मैनेजर हैं और आपकी सेल बढ़ जाए तो इसका श्रेय स्वयं न लें, इसका श्रेय अपने सेल्समैनों को दें। अगर आप प्रोडक्शन मैनेजर हैं और आप अपने लक्ष्य से अधिक उत्पादन करते हैं तो काम करने वालों की प्रशंसा करें। अपने को मिलने वाली प्रशंसा से अधिक लाभ हासिल करें। लीडर्स कभी प्रशंसा के भूखे नहीं होते। जिस तरह समझदारी से किए गए धन के निवेश से अधिक धन मिलता है, उसी तरह सहयोगियों में प्रशंसा का निवेश करने से वे अगली बार बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होते हैं। नंबर दो, अगर गड़बड़ हो जाए तो सौ प्रतिशत ज़िम्मेदारी लें। लीडर स्पष्ट रूप से समझता है कि आप काम करने की सत्ता या शक्ति तो किसी दूसरे को सौंप सकते हैं, परंतु परिणाम की ज़िम्मेदारी दूसरों पर नहीं डाल सकते। उन्नीस सौ चौरासी में बेरूत में एक आतंकवादी ने 312 नौ सैनिकों को मार डाला। कमांडर इन चीफ होने के नाते राष्ट्रपति रीगन ने समझदारी का प्रदर्शन करते हुए इस त्रासदी की पूरी ज़िम्मेदारी ली। अगर उन्होंने मैरीन कॉर्प्स के कमांडर को दोष दिया होता तो उनका व्यवहार लीडरों जैसा व्यवहार नहीं होता और राष्ट्रपति पर गंभीर दोषारोपण भी किया जाता। वे ऑफ़ पिग्स एक दुर्घटना थी। राष्ट्रपति कैनेडी के कुछ सहयोगियों ने उन्हें सुझाव दिया कि वे असफलता के लिए आइजनहावर प्रशासन को दोष दे, क्योंकि ज़्यादातर योजना कैनेडी के राष्ट्रपति बनने से पहले बनी थी। परंतु कैनेडी ने लीडरशिप का प्रदर्शन किया और अमेरिकी जनता से कहा, मैं पूरी ज़िम्मेदारी लेता हूँ। इसके बाद असफलता की आलोचना बहुत कम हो गई।
राष्ट्रपति निक्सन ने वाटरगेट प्रकरण के दौरान ज़िम्मेदारी के नियम की अवहेलना की, इसलिए उनके सामने दो ही विकल्प थे, या तो इस्तीफा दें या फिर महाभियोग का सामना करें। कई लोगों का विश्वास है कि अगर निक्सन ने पूरी ज़िम्मेदारी ली होती, अगर उन्होंने अमेरिकी जनता से कहा होता, मैं घुसपैठ और घटिया चालों की ज़िम्मेदारी स्वीकार करता हूँ तो वे अपनी कुर्सी बचा सकते थे। परंतु हठधर्मिता का परिचय देते हुए उन्होंने दूसरों को दोष देने की कोशिश की और इसका परिणाम यह हुआ कि इतिहास उनके अच्छे कामों के बजाय उन्हें सिर्फ़ उनकी गलतियों के लिए याद रखेगा। जब स्थिति बिगड़ जाए तो अपने समर्थकों को दोष न दें। इससे आप छोटे और कमज़ोर नज़र आते हैं। इसके बजाय बड़प्पन का प्रदर्शन करें। यह स्वीकार करें कि आपके अधीनस्थों ने नहीं, बल्कि आपने लापरवाही की है। बड़प्पन का प्रदर्शन करके आप यह सिद्ध करेंगे कि आप लीडर हैं। नंबर तीन, दूसरे लोगों के मस्तिष्कों को संगठित करें। महान लीडर्स लोगों का अध्ययन करते हैं और लोगों का ज्ञान वह सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है जिसकी ज़रूरत आपको सफलता, दौलत और सुख हासिल करने के लिए होती है। काम का ज्ञान इतना महत्वपूर्ण नहीं है। आप कंप्यूटर को प्रोग्राम कर सकते हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि आप डिपार्टमेंट भी चला सकते हैं। हो सकता है आप जानते हो कि कैसे बेचा जाता है, परंतु हो सकता है इसके बावजूद आप सेल्स मैनेजर बनने के लिए अयोग्य हों। हो सकता है कि किसी को स्कूल में चार ग्रेड पॉइंट मिले हो, परंतु फिर भी वह लीडर न हो। देखिए, ज्ञान अपने आप में शक्ति नहीं है, यह शक्ति का कच्चा माल है और इसे सही रास्ते पर ले जाने की आवश्यकता होती है। इस बात की संभावना है कि आप बहुत ज्ञानी लोगों को जानते होंगे, जो किसी बॉय स्काउट ट्रुप का नेतृत्व न कर सके या किसी नागरिक क्लब के प्रभावी प्रेसिडेंट साबित न हो सकें। लीडरशिप दूसरों के ज्ञान का दोहन, संयोजन और सम्मिलन है। एक बार फिर, लीडरशिप का संबंध लोगों के मनोविज्ञान से है, काम या नौकरी के ज्ञान से नहीं है। इस उदाहरण पर विचार करें। मान लीजिए आप किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं। खुद को तैयार करने के लिए आप हर उस विषय को पढ़ाने का फैसला करें जो यूनिवर्सिटी पढ़ाती है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी तैयारी पूरी होने से पहले आप कम से कम ढाई हज़ार साल बूढ़े हो जाएँगे। या मान लीजिए आपका लक्ष्य जनरल मोटर का सीईओ बनना हो, सबसे ऊँचे पद की तैयारी करने के लिए आप फैसला करते हैं कि आप इस कंपनी में होने वाले हर काम में पारंगत हो जाएँगे। एक बार फिर आपकी तैयारी पूरी होने तक आप कम से कम ढाई हज़ार साल बूढ़े हो जाएँगे।
लीडर में यह योग्यता होना चाहिए कि वह ऐसे लोगों को मैनेज कर सके जिनमें उससे अधिक विशेषज्ञ ज्ञान होता है। प्रभावी लीडर बनने के लिए लोगों के अध्ययन पर अपना ध्यान एकाग्र करें, किस तरह उन्हें सहयोग देने, सर्वश्रेष्ठ प्रयास करने और व्यक्तिगत त्याग करने के लिए प्रेरित किया जाए। कदम पाँच, जोखिम लें और प्रशंसा हासिल करें। कुछ साल पहले क्लीवलैंड से कोलंबस की छोटी सी उड़ान में मेरे पास वाली सीट पर असाधारण ईसाई दार्शनिक डॉक्टर रॉबर्ट शुलर बैठे थे। उन्होंने एक विचारोत्तेजक बात कही, जिसमें एक महान लीडरशिप सबक छुपा है। उन्होंने कहा, ऐसा क्यों होता है कि जब अधिकांश लोग एक दूसरे से विदा लेते हैं तो वे कहते हैं, अपना ध्यान रखना। हमारा देश उन लोगों ने बनाया है जिन्होंने जोखिम लिया है। उन लोगों ने नहीं बनाया जिन्होंने अपना ध्यान रखा है। संभावनाओं को सच्चाइयों में बदलने के लिए हमेशा जोखिम उठाना पड़ता है। यह लीडरशिप का बेहद महत्वपूर्ण सिद्धांत है। हर बिज़नेस कोई ऐसा आदमी शुरू करता है जो जोखिम लेता है और किसी नए बिज़नेस को सफल बनाने के लिए और भी ज़्यादा जोखिम लेने की ज़रूरत होती है। क्या लोग हमारे प्रोडक्ट को पसंद करेंगे? क्या कर्मचारी ठीक तरह से काम करेंगे? क्या हमारा निवेश सफल होगा? यह जोखिम से जुड़े कुछ सवाल हैं जिनका सामना हर बिज़नेस शुरू करने वाले को करना पड़ता है। सभी महान उपलब्धियाँ जोखिम लेने वालों ने हासिल की हैं। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने जब प्रथम मानवीय हृदय का प्रत्यारोपण किया तो उन्होंने सर्जन के रूप में अपनी प्रतिष्ठा का जोखिम लिया। ली आयाकोका ने क्राइसलर कॉरपोरेशन को पुनर्जीवित करने के अपने सफल प्रयास में अत्यधिक जोखिम लिया और डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पील ने जब दुनिया को बदलने वाली पुस्तक the power of positive thinking लिखी तो उन्होंने चर्च से बर्खास्त होने का जोखिम उठाया था। दुर्भाग्य से शिक्षा का पूरा ज़ोर इस बात पर रहता है कि जोखिम से किस तरह बचा जाए, इस बात पर नहीं कि जोखिम लेकर किस तरह लाभ उठाया जाए। हमारे बिज़नेस स्कूलों से जितने जोखिम लेने वाले बिजनेसमैन बाहर निकलते हैं, उनसे पाँच गुना अधिक लोग कर्मचारी बनकर निकलते हैं। और मैंने खुद यह देखा है कि प्रोफेसर जोखिम लेकर सफलता पाने के बजाय जोखिम से बचने की पाँच गुना अधिक कोशिश करते हैं। एक फुटबॉल कोच ने स्पष्ट किया कि उसने एक रणनीति का प्रयोग करने का फैसला किया, जिसके परिणाम स्वरूप हमारी टीम मैच हार गई और कॉन्फ्रेंस चैंपियनशिप नहीं जीत पाई। हमने मैच शुरू होने के 30 सेकंड में ही स्कोर कर लिया था। इससे हम दूसरी टीम से सिर्फ़ एक पॉइंट पीछे थे। अब मुझे उस साल का सबसे बड़ा निर्णय लेना था। क्या हम लगभग निश्चित एक पॉइंट हासिल करें, जिससे हम मैच ड्रा कर लेते और कॉन्फ्रेंस चैंपियनशिप भी ड्रा कर लेते, या फिर हम अधिक जोखिम भरे दो पॉइंट की रणनीति की कोशिश करें। यह तय था, अगर दो पॉइंट वाली रणनीति सफल नहीं हुई तो हम मैच हार जाएँगे और कॉन्फ्रेंस चैंपियनशिप भी।
जहाँ तक मुझे याद है, आपने उस मैच में दो पॉइंट वाली रणनीति अपनाई, मैंने बीच में कहा हाँ और यह असफल हुई, इसलिए हम हार गए, कोच ने आगे कहा, परंतु मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है। रणनीति के असफल होने से ठीक पहले हमने टाइम आउट लिया और क्वार्टरबैक ने मुझसे कहा, मैदान में उतरा हर खिलाड़ी चाहता है कि हम दो पॉइंट जीतने की कोशिश करें, हम यहाँ जीतने के लिए आए हैं। मेरे उस निर्णय की काफ़ी आलोचना हुई, जिसकी वजह से हमारे हाथ से मैच और चैंपियनशिप चली गई। हज़ारों प्रशंसक दुखी थे, परंतु हर खिलाड़ी खुश था कि हमने कोशिश की और कोच होने के नाते मैं हमेशा खिलाड़ियों को पहले स्थान पर रखता हूँ। मैं उनका जीवन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। हमने वह मैच तेरह साल पहले खेला था और उन सालों में कई बार उस मैच में खेलने वाले खिलाड़ियों ने मुझे बताया कि उस दिन उन्होंने अपने जीवन का सबसे बड़ा सबक सीखा था। इससे उन्हें साहस का अर्थ समझने में मदद मिली। जरा सोचिए, आपने कितनी बार लोगों को यह कहते सुना है, काश मैंने अमुक कंपनी में निवेश किया होता, या काश मैंने फलां कंपनी में नौकरी कर ली होती, या काश मैंने अमुक काम कर लिया होता। सच तो यह है कि लोग जो कहते हैं, काश मैंने वह किया होता, जो मैंने नहीं किया, वे सब दुखी होते हैं। परंतु जो आदमी सफलता, दौलत और सुख चाहता है, वह अपने उस साथी से ज़्यादा जोखिम लेता है, जो औसत ज़िंदगी जीने का चुनाव करता है। जोखिम लेने से आपको यह जानने में मदद मिलती है कि आप में कितना दम है। याद रखें, बिना कोशिश के सफलता नहीं मिलती। एक शौकिया लेखक ने मुझे बताया, अरे, मैंने किसी प्रकाशक के यहाँ कभी कोई पांडुलिपि नहीं भेजी, शायद वह इसे छापने से मना कर देता। एक युवक ने बताया कि वह सेलिंग लाइन में क्यों नहीं गया। मुझे नहीं लगता कि मुझमें इस क्षेत्र में सफल होने की योग्यता है। उसने कोशिश करने का जोखिम नहीं उठाया। कई लोग बताते हैं कि उन्होंने अपनी नौकरियाँ क्यों नहीं बदली। नौकरी बदलने का अर्थ होता है जोखिम और अनिश्चितता। जोखिम लेने का अर्थ जुआ खेलना नहीं है। जब आप जोखिम लेते हैं तो परिणाम पर आपका थोड़ा बहुत नियंत्रण होता है। जब आप जुआ खेलते हैं तो परिणाम पर आपका कोई नियंत्रण नहीं होता। हाल ही में मैं डेट्राइट में जैक डब्ल्यू से मिला। जैक जनरल मोटर में सत्रह साल तक इंजीनियर के रूप में काम कर चुका है। मेरी नौकरी ठीक ठाक है, परंतु मैं इसमें अपना शत प्रतिशत नहीं दे पाया। मैं कई सालों से अपना खुद का बिज़नेस शुरू करने के बारे में सोच रहा हूँ, परंतु मुझे हमेशा एक न एक अच्छा कारण मिल जाता था कि मुझे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए। पर्याप्त धन का अभाव, असफल होने का डर, परिवार को आमदनी के सुनिश्चित साधन की आवश्यकता, इसी तरह के बहाने। आखिरकार मेरी पत्नी ने मुझसे छलांग लगाने को कहा, आप सुखी नहीं है, उसने मुझे विश्वास दिलाया कि मैं यह कर सकता हूँ, इसलिए मैंने नौकरी छोड़ दी और अपनी खुद की इंजीनियरिंग कंपनी शुरू की। दो साल तक स्टाफ के नाम पर सिर्फ़ मैं ही अकेला व्यक्ति था और मैंने अपनी सेवाएँ उन कंपनियों को बेची जो सामान्य रूप से सुसज्जित वैन और मनोरंजक वाहन चाहती थी। आज मैं बहुत अच्छी स्थिति में हूँ। मैंने उसे बधाई दी कि उसमें निश्चितता को छोड़कर अनिश्चितता को चुनने का साहस था, परंतु मैं आपको कुछ और ही बताना चाहता हूँ, जैक ने आगे कहा। मुझे अपने काम पर नया गर्व, नया विश्वास है। मैंने सचमुच अपने बारे में बेहतर महसूस किया। एक और लाभ यह हुआ कि मुझे अपनी पत्नी, बच्चों और मित्रों से अधिक सम्मान मिला। लोग जोखिम लेने और खुद के दम पर काम करने के लिए मेरी प्रशंसा करते हैं। जो लोग सफल होते हैं, वे अपनी प्राथमिकताएँ जानते हैं। वे जोखिम को पहले स्थान पर रखते हैं और सुरक्षा को दूसरे स्थान पर। वे जानते हैं कि अगर रचनात्मक तरीके, समझदारी और लगन से जोखिम लिया जाए तो समय के साथ साथ आदमी को अपनी मनचाही सुरक्षा मिल जाती है। नेतृत्व करने के लिए इन सिद्धांतों का प्रयोग करें। पहला, उत्कृष्ट सोचें। जब आप हर काम में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हैं तो बहुत संतुष्टि मिलती है। औसत प्रदर्शन कभी पर्याप्त अच्छा नहीं होता। दूसरा, दूसरे आपके हर काम की नकल करते हैं, इसलिए ऐसे उदाहरण पेश करें जिनका आप अनुकरण करवाना चाहते हैं। नंबर तीन, लीडरशिप के लिए बोलना अनिवार्य है। हर अवसर पर अपनी बात कहें, बोलने के डर को बोलकर जीतें। नंबर चार, आपको अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए दूसरों की मदद की ज़रूरत होती है, इसलिए उनका सहयोग हासिल करें। पांचवा, आपको जितनी भी तारीफ़ मिले उसका निवेश करें। छठा, जब चीज़ें गड़बड़ हों तो शत प्रतिशत ज़िम्मेदारी लें। सातवां, दूसरों के ज्ञान को संगठित करें। आठवां, जोखिम लेने का साहस रखें। जोखिम लेना सफलता के लिए उतना ही अनिवार्य है जितना कि जीवन के लिए सांस लेना। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याय दस की तरफ़, जो है सफलता और दौलत की पाँच कभी न भूलने वाली कुंजियाँ। आपका दिन शुभ हो। सफल सोच का सफल जादू, अध्याय दस, सफलता और दौलत की पाँच कभी न भूलने वाली कुंजियाँ। अगले 24 घंटों में 219 अमेरिका वासी मिलेनियर बन जाएँगे। सिर्फ़ 30 दिन में 6570 लोग आर्थिक रूप से मुक्त लोगों की श्रेणी में शामिल हो जाएँगे। अगले 12 महीनों में मिलेनियर्स की संख्या में अस्सी हज़ार लोगों की बढ़ोतरी हो जाएगी और अगले दशक में आठ लाख लोगों की। आज से दस साल बाद हर चौसठ परिवारों में से एक मिलेनियर होगा।
यह अनुमान डॉक्टर थॉमस स्टेनले के 12 साल के गहन शोध पर आधारित है, जो अमीरों और उनके अमीर बनने के तरीकों पर अग्रणी विशेषज्ञ है। नए मिलेनियर समाज के सबसे निचले तबके से लेकर सबसे ऊँचे तबकों से आते हैं। इनमें से कई निरक्षर होते हैं तो कई उच्च शिक्षित होते हैं, कई शारीरिक रूप से कमज़ोर होते हैं तो कई मज़बूत और स्वस्थ होते हैं। बहरहाल, सभी नए मिलेनियर्स में एक गुण साझा होता है, सफलता, दौलत और सुख का सपना, जिसे सच करने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की। सफल लोग स्वपनदर्शी होते हैं, जो अपने सपनों को साकार करने के लिए काम करते हैं। मिलेनियर साधारण लोग होते हैं, जो असाधारण परिणाम प्राप्त करने के अभियान में जुट जाते हैं। मिलेनियर्स कई क्षेत्रों से आते हैं, जैसे रिटेलिंग, कंप्यूटर्स, चिकित्सा, खेती, मनोरंजन, रियल एस्टेट, उत्पादन और फाइनेंस। कुछ लोग अब भी मानते हैं कि किसी की आर्थिक तकदीर किस्मत से तय होती है। मैं तो यही चाहूँगा कि आप किस्मत शब्द से नफरत करना सीख लें। दौलतमंद बनने की आपकी खुशकिस्मती के अवसर इतने कम हैं कि उन्हें गिना भी नहीं जा सकता। इसके बावजूद करोड़ों लोग हर दिन किस्मत पर विश्वास किए जाते हैं। हाल ही में मैंने जब एक श्रोता समूह को बताया कि नौ लोग हर घंटे मिलेनियर बन रहे हैं तो एक आदमी ने मुझसे कहा, मुझे नहीं पता था कि हमारे यहाँ इतनी लॉटरियाँ चलती है। बाकी लोग यह सोचते हैं कि दौलतमंद बनने का इकलौता रास्ता प्रदर्शनकारी संगठनों, व्यावसायिक खेलों, अभिनय और रचनात्मक क्षेत्रों से होकर गुजरता है। गलत। निन्यानवे प्रतिशत अभिनेताओं, कलाकारों और लेखकों को अपनी आजीविका कमाने के लिए दूसरे क्षेत्रों में काम करना पड़ता है। हाई स्कूल में फुटबॉल खेलने वाले बारह हज़ार युवकों में से सिर्फ़ एक को प्रोफेशनल टीम का कॉन्ट्रैक्ट मिल पाता है। अक्सर लोग पूछते हैं, दौलत किस तरह विभाजित होती है? आधिकारिक सरकारी आंकड़ों के अनुसार दौलत आज भी लगभग उसी तरह विभाजित है जिस तरह यह 40 साल पहले थी। दौलत और स्थायी समृद्धि की पाँच कुंजियाँ ये है। पहली, दौलत के संग्रह का दृढ़ संकल्प करें। दूसरी, अपनी आर्थिक स्वतंत्रता का कर चुकाएँ। तीसरी, अपनी अर्थव्यवस्था की बागडोर थामें। चौथी, स्मार्ट कर्ज का प्रयोग करें और मूर्खतापूर्ण कर्ज से बचें। पांचवी, आने वाले स्वर्ण युग में सहभागी बने।
कुंजी नंबर एक, दौलत के संग्रह का दृढ़ संकल्प करें। अक्सर कहा जाता है कि तीन चीज़ें रियल एस्टेट का मूल्य तय करती हैं, स्थान स्थान और स्थान। दौलत के संग्रह की आपकी योजना को सफलता कौन दिलाएगा? एक बार फिर तीन चीज़ें, संकल्प संकल्प और संकल्प। दौलत के संग्रह हेतु धन निवेश करने के लिए आपके पास कई तरीके हैं। रियल एस्टेट में पैसे कमाने के बेहतरीन अवसर हैं। ज़मीन जायदाद, किराए के घर, हाउसिंग प्रोजेक्ट आदि में निवेश, शेयर, म्यूचुअल फंड, आपका अपना बिज़नेस, प्रीफर्ड स्टॉक, बॉन्ड, तेल के कुएँ के अभियान, दौलत हासिल करने में पूंजी लगाने के कुछ अन्य संभावित उत्कृष्ट तरीके हैं। एक अवधारणा है जिसे आपको आर्थिक रूप से स्वतंत्र बनने के लिए समझ लेना चाहिए। आपकी दौलत की योजना का संकल्प निवेश की रणनीति से अधिक महत्वपूर्ण है। अपने धन का निवेश कहाँ करें, इसका तरीका खोजना आसान है, परंतु उस रणनीति को सफल बनाने के लिए आवश्यक आत्म अनुशासन रखना उतना आसान नहीं है। ज़्यादातर लोगों के अमीर न बन पाने का कारण निवेश की दोषपूर्ण रणनीति नहीं होती, बल्कि यह होता है कि उनमें योजना के प्रति संकल्प का अभाव होता है। इसका अंतिम परिणाम यही निकलता है, हमारा नज़रिया यानी संकल्प का आपका स्तर दौलत के संग्रह की कुंजी है। दुनिया की सर्वश्रेष्ठ निवेश रणनीति भी काम नहीं करेगी जब तक आप इसे कारगर न बनाना चाहें और लगन से इस दिशा में प्रयास करने के लिए संकल्पवान न हो। संकल्प आता है आत्म अनुशासन से। अनुशासन के लिए लक्ष्यों को हासिल करने की स्वचालित और सुनियोजित इच्छा की ज़रूरत होती है। दुर्भाग्य से बहुत कम लोग खुद को अनुशासित रख पाते हैं, क्योंकि उन्हें घर, स्कूल या नौकरी में इसका प्रशिक्षण नहीं मिला। कोई न कोई वरिष्ठ व्यक्ति उनके ऊपर अनुशासन बनाए रखने के लिए हमेशा मौजूद था। आत्म अनुशासन की परिभाषा से यह स्पष्ट है कि इसमें खुद पर नियंत्रण किया जाता है। जीवन की शुरुआत में ही हमारे माता पिता हमें बता देते हैं कि हमें क्या करना है और उसे कैसे करना है। जब हमारा व्यवहार हमारे माता पिता की अपेक्षाओं से मेल नहीं खाता तो वे इसे सुधारते हैं। फिर हम स्कूल जाते हैं और वहाँ हर शिक्षक हमारे व्यवहार को ढालने के लिए हमसे कुछ चीज़ें करवाते हैं और दूसरी चीज़ों से बचने की सलाह देते हैं। अगर हम पढ़ाई नहीं करना चाहते तो शिक्षक हमें बता देते हैं कि हमें पढ़ना चाहिए, वरना परीक्षा में हमारे नंबर कम आएँगे या सजा मिलेगी। अगर दौड़ते समय हम मैदान का एक और चक्कर नहीं लगाना चाहते तो कोच हमें बता देता है कि अगर हम टीम में जगह बनाना चाहते हैं तो हमें ऐसा करना ही पड़ेगा। जब तक ज़्यादातर लोग स्कूल पूरा करते हैं, तब तक उन्हें दूसरों द्वारा अनुशासित होने की आदत हो जाती है, इसलिए वे खुद को अनुशासित नहीं कर पाते।
कई लोग खुद को इतना ही अनुशासित नहीं कर पाते कि समय पर ऑफ़िस पहुँच जाएँ। इसलिए उनका अधिकारी उन्हें अनुशासित करने के लिए पंच इन क्लॉक का प्रयोग करता है। कई सालों तक अद्भुत रूप से सफल व्यवसायी जॉन जॉनसन, जिन्होंने एबोनी पत्रिका की स्थापना की, उन कर्मचारियों की ताक में रहते थे जो देर से आते थे या जिनमें सही कपड़े पहनने का आत्म अनुशासन नहीं होता था। चूँकि आत्म अनुशासन प्राय घर या स्कूल में नहीं सिखाया जाता, इसलिए कई लोग जीवन भर यह उम्मीद करते हैं कि दूसरे लोग उन्हें अनुशासित करते रहें। मुझे बता दें कि क्या करना है, कैसे करना है और कब करना है। यह बहुसंख्यक लोगों का तरीका है, जिसके द्वारा वे जीने का विकल्प चुनते हैं। इसलिए लोग एक ऐसे जीवन से संतुष्ट हो जाते हैं जिसमें महत्वपूर्ण निर्णय किसी दूसरे के द्वारा लिए जाते हैं। जनता ने अपने बुढ़ापे के इंतज़ाम के लिए उस अनुशासन पर विश्वास किया जो सरकार ने सामाजिक सुरक्षा के साथ ज़बरदस्ती लादा। सबक, दौलत के संग्रह में आपको अपना अनुशासन खुद पैदा करना होगा। आपको स्वयं से यह मांग करना होगी, मैं निवेश करूँगा, मैं किसी चीज़ को खुद को रोकने की अनुमति नहीं दूँगा। कोई भी व्यक्तिगत संकट या प्रलोभन इतना दृढ़ नहीं होगा कि वह मुझे दौलत के संग्रह की योजना को छोड़ने के लिए विवश करे। पैंसठ साल की उम्र तक पहुँचने वाले सत्तर प्रतिशत लोग अपने अस्तित्व के लिए सामाजिक सुरक्षा पर निर्भर हैं। इन लोगों ने सबसे पहले उत्पादक वर्ष विश्व इतिहास के सबसे समृद्ध कालखंड में बिताई। इसके बावजूद वे खुद को इतना अनुशासित नहीं कर पाए कि वे अपने बुढ़ापे के लिए दौलत इकट्ठी कर सके। मैं तब निवेश करना शुरू करूँगा जब मेरी तनख्वाह बढ़ जाएगी। यह वायदा शायद ही कभी काम करता है। तनख्वाह के आने से पहले ही ज़्यादातर लोगों को किसी चीज़ का ज़बरदस्त प्रलोभन दिख जाता है। बड़ा मकान, नई कार, ज़्यादा कपड़े, सपनों की छुट्टियाँ। जिन लोगों का खर्च मुश्किल से चलता है, अगर उनकी तनख्वाह दस प्रतिशत बढ़ जाए तो भी छह माह बाद उनका खर्च मुश्किल से ही चलेगा। ज़्यादातर लोग अपने खर्च के थर्मामीटर को इतना ऊपर कर देते हैं कि वे अपनी बढ़ी हुई तनख्वाह की पाई पाई खर्च कर देते हैं। चूँकि उनमें आत्मानुशासन का अभाव होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग हमेशा मुश्किल से खर्च चला पाते हैं। इस समस्या का हल यह है कि आप स्वयं को जितना अनुशासित कर सकते हो, कर लें। जब तनख्वाह बढ़े तो आय का और अधिक प्रतिशत निवेश करें। उस बड़ी संतुष्टि का आनंद लें जो आपको अपना नेटवर्थ स्टेटमेंट देखने पर मिलेगी। अपने कर्ज का नवीनीकरण करके मुश्किल से खर्च चलाने से आप सुखी नहीं होंगे।
परंतु मेरे पास निवेश करने के लिए बहुत कम है। इतनी कम राशि का निवेश करना मूर्खता है। आप कितनी राशि से निवेश करना शुरू कर रहे हैं, यह इतना महत्वपूर्ण नहीं है, जितना यह है कि आप निवेश की आदत डाल रहे हैं। जिस तरह वृक्ष उगाने वाला किसान जानता है कि छोटे पौधे समय के साथ साथ विशाल वृक्ष बन जाएँगे, उसी तरह समझदार निवेशक जानता है कि लगातार निवेश की जाने वाली छोटी राशियाँ समय के साथ बड़ी राशि में बदल जाएगी। एक हज़ार डॉलर की संभावना और शक्ति पर विचार कीजिए। 18 प्रतिशत सालाना ब्याज दर पर एक हज़ार डॉलर का एक बार किया गया निवेश 20 साल में बत्तीस हज़ार डॉलर हो जाएगा। 30 साल में दस लाख चौबीस हज़ार डॉलर और 60 साल में तीन करोड़ सत्ताईस लाख अड़सठ हज़ार डॉलर और एक बार किया गया दस हज़ार डॉलर का निवेश 18 प्रतिशत ब्याज की सालाना दर से 20 साल में तीन लाख बीस हज़ार डॉलर हो जाएगा। इन उदाहरणों में टैक्स का कोई प्रावधान नहीं किया गया है, परंतु अच्छी सीपीए सलाह से आप टैक्स में कटौती कर सकते हैं। मुद्रास्फीति पर भी विचार नहीं किया गया है, क्योंकि अच्छी तरह से चुने गए निवेश मुद्रास्फीति से बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हैं। परंतु धन लोगों को भ्रष्ट करता है। मैं धन नहीं चाहता, क्योंकि यह लोगों के लिए बुरा है। विश्वास नहीं होता, परंतु दौलत के संग्रह से बचने के लिए इस बहाने का प्रयोग अब भी किया जाता है। कई लोग अब भी तर्क देते हैं कि दौलत लोगों को बिगाड़ती है, उनके जीवन मूल्यों को नष्ट करती है, पारिवारिक समस्याएँ उत्पन्न करती है, मादक द्रव्यों की ओर ले जाती है, अपराध का माहौल बनाती है और लोगों को धोखाधड़ी सिखाती है। नैतिकता एक जटिल समस्या है, परंतु दौलत को दोष न दें। बहुत अधिक पैसा बुराई की जड़ नहीं है, बहुत कम पैसा बुराई की जड़ है। अधिकांश सामाजिक समस्याओं के लिए गरीबी को दोष दें, इन तथ्यों पर विचार करें। पहला, किसी इलाके में आमदनी जितनी कम होती है, अपराध की दर उतनी ही ज़्यादा होती है। देश भर में पुलिस अपना तिरासी प्रतिशत समय सबसे गरीब सात प्रतिशत इलाकों में लगाती है। दूसरा, लोग जितने गरीब होंगे, शराबखोरी और मादक द्रव्यों का सेवन उतना ही ज़्यादा होगा। सबसे गरीब 20 प्रतिशत लोग सबसे अमीर 20 प्रतिशत लोगों की तुलना में तीन गुना ज़्यादा शराब पीते हैं। तीसरा, ज़्यादातर वेश्याएँ गरीब होती हैं, वे धन कमाने के लिए पेशा करती हैं। चौथा, अधिकांश मारपीट चाहे वह बच्चे के साथ हो, जीवन साथी के साथ हो या बूढ़े माता पिता के साथ, धन की समस्याओं से संबंधित होती है।
पांचवा, अधिकांश पारिवारिक कठिनाइयाँ और तलाक किसी अन्य कारण के बजाय आर्थिक समस्याओं से ज़्यादा संबंधित होती हैं। इन बातों में कुछ तो दम है। इस समय जितने लोग धन के बारे में झगड़ रहे हैं, उतने बाकी सब समस्याओं को मिलाकर भी नहीं झगड़ रहे हैं। कुंजी दो, अपनी आर्थिक स्वतंत्रता का कर चुकाएँ, यह अमीरी का बीज है। जो लोग दौलत हासिल करते हैं, उनमें अपनी कमाई का एक हिस्सा निवेश करने की आदत होती है। दौलतमंद लोग इसलिए अमीर बनते हैं क्योंकि वे अपने कुछ धन को काम पर लगा देते हैं ताकि वह अधिक धन कमा सके। यहाँ एक योजना है जो काम करेगी और दौलत संग्रह करने में आपकी मदद करेगी। यह उतनी ही विश्वसनीय है जितना कि सूर्य का उगना। स्वयं के फाइनेंशियल फ्रीडम टैक्स का हिसाब लगाएँ, चाहे आपकी आमदनी जो भी हो, खुद पर कुछ प्रतिशत टैक्स लगाएँ। मैं पंद्रह प्रतिशत का सुझाव देता हूँ, परंतु यह कम से कम दस प्रतिशत होना चाहिए। इस टैक्स को अपनी सकल आमदनी पर लगाएँ, न कि कटौतियों के बाद वाली उस तनख्वाह पर जो आप घर लाते हैं। इसमें सरकार के उदाहरण का अनुसरण करें। अगर आपकी सकल आमदनी 2000 डॉलर प्रति माह है तो स्वयं पर 200 डॉलर का टैक्स लगाएँ। अगर आमदनी 8000 डॉलर प्रति माह है तो अपनी दौलत की योजना के लिए 800 डॉलर अलग रख लें। फिर अपने एफएफटी धन को अपने भावी लाभ के लिए निवेश कर दें। इसे अपनी दौलत बढ़ाने के लिए सीड मनी की तरह समझें। पूंजी वह धन है जिसका प्रयोग अधिक धन कमाने के लिए किया जाता है। आपकी एफएफटी योजना का अर्थ यह है कि आप खुद को भुगतान करते हैं। कोई भी टैक्स देना पसंद नहीं करता, परंतु सबको ऐसा करना पड़ता है, क्योंकि कानून के हिसाब से ऐसा करना अनिवार्य है। जिस तरह का अनुशासन सरकार आप पर रखती है, उसी तरह का अनुशासन अगर आप खुद पर रखते हैं तो आप उस टैक्स का भुगतान करने के लिए धन निकाल लेंगे, जो आपको सौ प्रतिशत लाभ पहुंचाता है। पिछले साल आपने कितना इनकम टैक्स दिया? इस बात की काफ़ी संभावना है कि लोग इसका जवाब देंगे। मुझे सचमुच नहीं पता। मुझे लगता है कि मैं इस रेंज में हूँ, परंतु मैं आपको निश्चित राशि का आंकड़ा नहीं दे सकता। फिर यह पूछें कि उन्होंने एफआईसीए में कितना धन दिया। आपने राज्य के इनकम टैक्स में कितना भुगतान किया? शहर के इनकम टैक्स में, सेल्स टैक्स में, प्रॉपर्टी टैक्स में, गैसोलीन टैक्स में, हवाई जहाज़ के टिकट के टैक्स में। करदाता इंटरव्यू में इस तरह की बात करेगा। देखिए, मैं नहीं जानता कि मैं कितना टैक्स देता हूँ। मैं तो सिर्फ़ इतना जानता हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा टैक्स देता हूँ और महीने के आखिर में दिवालिया हो जाता हूँ।
खुद पर टैक्स लगाने के इन लाभों की तरफ़ देखिए। स्वयं को शत प्रतिशत लाभ। एफएफटी ही वह इकलौता टैक्स है जिसे चुकाने में आपको खुशी होगी। इसका शत प्रतिशत लाभ आपको और आपके परिवार को मिलता है। आपके एफएफटी का जरा सा भी हिस्सा उन लोगों को लाभ नहीं पहुंचाता जो काम नहीं करते या जिन्होंने कल्याणकारी योजनाओं को अपना करियर बना लिया है। और एक पाई भी उन टैक्स कलेक्टर्स के भुगतान में नहीं जाती जो आपसे धन इकट्ठा करने के अपने अधिकारों का इस तरह प्रयोग करते हैं जिसके लिए आप उनके प्रति कृतज्ञ नहीं होते। इसके अलावा अपने निवेश किए हुए एफएफटी डॉलर्स का उपयोग आप स्वयं कर पाएँ। इसके पहले ही अगर आपको कुछ हो जाए तो यह निवेश आपकी संपदा में जुड़ जाएगा। अगर आप अविवाहित हैं और आपकी मृत्यु हो जाती है तो सामाजिक सुरक्षा में आपने जितना भी भुगतान किया है, वह सब चला जाता है। परंतु आपका पूरा एफएफटी आपके और आपके प्रियजनों के लिए बेहतर जीवन बनाने में लगता है। समय के पूरे नियंत्रण में आप ही यह निर्णय लेते हैं कि आपके एफएफटी का प्रयोग किस तरह किया जाए। आप अपने धन को म्यूचुअल फंडों, घर, ज़मीन, बॉन्ड या शेयर में निवेश कर सकते हैं। आपके लिए अन्य निवेश साधन भी मौजूद हैं। शुरू करने का एक अद्भुत तरीका बचत खाता है, जिस दौरान आप अपने टैक्स के डॉलरों से कमाने के उन तरीकों के बारे में अधिक सीख सकते हैं जिनमें लाभ और जोखिम दोनों ही ज़्यादा है। याद रखें, आप अपने एफएफटी डॉलर्स सरकार को नहीं दे रहे हैं, जो इसे उस तरह से खर्च करेगी जिस तरह से सांसद इसे खर्च करना चाहते हैं। सांसद एक तरह से खुद को दोबारा चुनवाने के लिए यह धन खर्च करेंगे, यानी कि वोट पाने के लिए कल्याणकारी योजनाओं में, वोट पाने के लिए शिक्षा में सहायता देने में, या वोट पाने के लिए अनावश्यक रूप से कर्मचारियों की बड़ी फौज खड़ी करने में। संसद और सीनेट के अधिकांश सदस्यों के दिमाग में सिर्फ़ एक ही लक्ष्य होता है, दोबारा चुनाव जीतना। इसलिए वे अधिक सरकारी कर्मचारियों को नौकरी देने में अपना धन खर्च करते हैं और ऐसी सरकारी सेवाएँ उपलब्ध कराते हैं जिन्हें आप पसंद नहीं करते या जिनकी आपको आवश्यकता ही नहीं है। इसे वसूलने में कुछ भी खर्च नहीं होता। जरा एक मिनट के लिए सोचें कि आप जितने सरकारी टैक्स चुकाते हैं, संघीय सरकार टैक्स, राज्य आयकर, विक्रय कर, संपत्ति कर, कैपिटल गेन टैक्स, उन्हें आपसे वसूल करने के लिए सरकार को काफ़ी खर्च करना पड़ता है।
एफएफटी में आप अपना टैक्स खुद वसूल करते हैं, इसलिए यहाँ पर फिजूल खर्ची का कोई सवाल ही नहीं है। सरकार अक्सर इस बात पर गर्व का अनुभव करती है कि आपके धन को आपसे छीनने के लिए उसे कितनी कम लागत पड़ती है, परंतु सरकार जनता को हकीकत नहीं बताती। आपके नियोक्ता को ऐसे लोगों को पेरोल डिपार्टमेंट में नियुक्त करना होता है जिनका मुख्य काम टैक्स वसूल करना है। और अगर आपका स्वयं का व्यवसाय है तो आप सरकार के टैक्स कलेक्टर हैं। आप अपना या अपने कर्मचारियों का समय स्वयं से धन इकट्ठा करने में लगाते हैं ताकि सरकार इसे अपने मनचाहे तरीके से खर्च कर सके। बेहद संतोष का स्रोत। आपका एफएफटी आपको आर्थिक स्वतंत्रता प्रदान करता है। नियमित रूप से इकट्ठा किए जाने और सावधानी से निवेश किए जाने पर आर्थिक स्वतंत्रता का आपका लक्ष्य प्राप्त किया जा सकता है। आप अपने मनचाहे लक्ष्यों, छुट्टियों, दूसरी विदेश यात्राओं, मनचाहे भोजन और घर का आनंद ले सकते हैं। इसके साथ ही आप अपने मनचाहे तरीके से लोगों की मदद भी कर सकते हैं। परोपकार सरकार द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। आपका एफएफटी पैसा कमाएगा। आपका एफएफटी आपके पैसे से अधिक धन कमाएगा। इनकम टैक्स विभाग आपके लिए अधिक धन नहीं कमाता। सरकार तो इतना भी इकट्ठा नहीं कर पाती कि आय और व्यय का बजट बराबर हो। इसे अपने वायदों का भुगतान करने के लिए धन उधार लेना पड़ता है। आप सरकार को जो टैक्स चुकाते हैं, वे एक खिड़की पर इकट्ठे किए जाते हैं और दूसरी खिड़की से खर्च कर दिए जाते हैं, परंतु आपके एफएफटी का पैसा आपके लिए काम करता है और बढ़ता रहता है। सामाजिक सुरक्षा प्रणाली के समस्याग्रस्त बने रहने का कारण यह है कि आप इसमें जो धन देते हैं, उसे अधिक धन कमाने में निवेश नहीं किया जाता। आप जिस महीने इसका भुगतान करते हैं, उसी महीने में इसे खर्च कर दिया जाता है, जबकि आपका एफएफटी आपके निवेशों में लगता है और चक्रवर्ती ब्याज के मान से आपके लिए धन कमाता है। जब आप अपने एफएफटी फंड को नगद में बदलने का निर्णय लेते हैं तो जितना आपने खुद से लिया है, उससे अधिक धन आपको वापस मिलेगा। अपने एफएफटी का भुगतान करने के लिए आप पैसे जुटा सकते हैं। कई लोग सोचते हैं, मुझे एफएफटी का विचार पसंद है, परंतु महीने के आखिर में कुछ बचता ही नहीं है। मैं खुद को एफएफटी का भुगतान कर ही नहीं सकता, चाहे इसे सिर्फ़ मुझे ही लाभ क्यों न हो रहा हो। परंतु आप ऐसा कर सकते हैं। मान लीजिए सरकार आपके इनकम टैक्स को पंद्रह प्रतिशत और बढ़ा दे, जैसा सरकारी योजना बनाने वाले कई लोग चाहते हैं। क्या आप इसका भुगतान करेंगे? निश्चित रूप से। आप नहीं चाहेंगे कि इनकम टैक्स विभाग आपकी जायदाद बेच दे।
या मान लें, सामाजिक सुरक्षा प्रशासन निर्णय लेता है कि यह लोगों को खुश करने के लिए और अधिक धन खर्च करेगा। इसलिए यह आपकी आमदनी पर सामाजिक सुरक्षा कर की राशि को साढ़े सात से बढ़ाकर साढ़े आठ प्रतिशत कर देता है। आप सोचते हैं, अरे, यह तो मेरे कमाए गए हर डॉलर पर एक पेनी ही है। मैं इतना भार उठा सकता हूँ, परंतु साढ़े सात से साढ़े आठ प्रतिशत की वृद्धि दरअसल बारह प्रतिशत वृद्धि है। पैंतीस हज़ार डॉलर की आमदनी पर यह रकम साढ़े तीन सौ डॉलर है। एक बार निवेश किए जाने पर यह साढ़े तीन सौ डॉलर अट्ठारह प्रतिशत चक्रवर्ती ब्याज पर बीस साल में ग्यारह हज़ार दो सौ डॉलर बन जाएँगे और चालीस साल में तीन लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ डॉलर। या मान लीजिए, आप रेस्तरां में कैशियर से कहते हैं, देखिए, मैं सेल्स टैक्स को पसंद नहीं करता, कृपया इसे बिल में मत जोड़िए। वह आपकी तरफ़ ऐसे देखेगा, मानो कह रहा हो, इस मूर्ख का दिमाग चल गया है और टैक्स जोड़ देगा। या अपने नियोक्ता से कहें, मेरे सामने अभी बहुत सी समस्याएँ हैं, कुछ बिल अचानक ही आ गए हैं, बच्चा बीमार हो गया था, किराया बढ़ गया था, कार खराब हो गई है, कृपया इस महीने मेरे वेतन से इनकम टैक्स न काटें। आपका नियोक्ता सिर्फ़ इतना ही कहेगा, माफ़ कीजिए, यह कानून है, मुझे आपका इनकम टैक्स काटना ही होगा। इसके अलावा टैक्स काटने के लिए कंप्यूटर में पहले से ही प्रोग्रामिंग की हुई है। या एफआईसीए के टैक्स प्रतिनिधि को बताएँ, मैं 20 साल तक सामाजिक सुरक्षा पाने की उम्मीद नहीं करता, कृपया तब तक मुझसे एफआईसीए वसूल न करें। वह कहेगा, पैसे दो वरना जेल जाओ। सचमुच जिद पकड़ लें और अपने घर पर प्रॉपर्टी टैक्स देने से इनकार कर दें। कुछ समय बाद ही टैक्स वाले आएँगे और आपका घर बेचकर अपना टैक्स वसूल कर लेंगे। अपनी कड़ी मेहनत का लाभ पाने और आर्थिक गुलामी से खुद को बाहर निकालने के लिए आपको एफएफटी उसी तरह चुकाना चाहिए जिस तरह आप दूसरे टैक्स चुकाते हैं। याद रखें, एफएफटी ही आपके द्वारा दिया जाने वाला वह इकलौता टैक्स है जो आपके और आपके प्रियजनों के काम आता है। बाकी सभी टैक्स उन लोगों को चुकाए जाते हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते कि वे आपके धन को आपके द्वारा अनुमोदित लक्ष्यों के लिए खर्च करेंगे या नहीं। जो लोग आपसे I R F, F I C A, city tax, state tax या काउंटी टैक्स वसूल करते हैं, वे आपकी समस्याओं के बारे में सुन सकते हैं, परंतु इसके बावजूद वे आपसे टैक्स वसूल करेंगे।
इसलिए इससे पहले कि आप तनख्वाह को घर ले जाएँ, सबसे पहले खुद के नाम एक चेक काटें। सच्ची आर्थिक सफलता के सभी कदमों की ही तरह फाइनेंशियल फ्रीडम टैक्स आसान है, परंतु शुरुआत में इस पर अमल करना मुश्किल होता है। जो लोग सोचते हैं, मुझसे मुश्किल से खर्च चल रहा है, मैं इस महीने खुद को एफएफटी नहीं दूँगा, मैं इसे अगले महीने से दूँगा, वे खुद को मूर्ख बना रहे हैं। सबक, आप अपने एफएफटी के साथ तालमेल बिठाना सीख लेंगे। तीन से छह महीने बाद आपको उस धन की याद नहीं आएगी जो आप अपने आर्थिक भविष्य को सुदृढ़ करने के लिए खुद को चुका रहे हैं। दौलत इकट्ठी करने के आगे आने वाले कदमों का अध्ययन करें ताकि आप देख सकें कि आप अपनी कमाई के हिस्से को अपने लाभ के लिए किस तरह निवेश कर सकते हैं और करेंगे। कुंजी तीन, अपनी आमदनी को अधिकतम करें। हर साल हज़ारों प्रकरण बताते हैं कि किस तरह बहुत अधिक धन कमाने वाले लोगों ने उस धन को गंवा दिया जिसे पाने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की थी। जो लुई शायद अब तक के सबसे अच्छे प्राइज फाइटर रहे हैं, परंतु अब उनकी मौत हुई तो वे लास वेगास के एक कैसीनो में बाउंसर के रूप में नौकरी कर रहे थे। राष्ट्रीय संपत्ति के प्रतीक इस आदमी को विशेष श्रद्धांजलि देते हुए संसद ने एक विशेष कानून पारित किया, ताकि इनकम टैक्स विभाग को उनके पुराने टैक्स वसूल करने से रोक दिया जाए, जो लुई सरकार के पुराने टैक्स नहीं चुका पाए थे। यह असामान्य नहीं है कि कभी लखपति रहे फुटबॉल खिलाड़ी, फ़िल्म अभिनेता, मनोरंजन के क्षेत्र के लोग और मीडिया पर्सनैलिटी 40 या 50 साल की उम्र में बुरी तरह कर्ज में डूब जाएँ। मैंने 32 लाख डॉलर कमाई और मेरे पास इस समय सिर्फ़ इकतीस हज़ार डॉलर हैं। आमदनी को दौलत न माने। आमदनी वह है जो आप कमाते हैं, दौलत वह है जिसके आप स्वामी होते हैं। ज़्यादा आमदनी खुद ब खुद आपको दौलतमंद नहीं बना देती। हाल ही में मैं 45 साल से ज़्यादा उम्र के एक आदमी से मिला। उसने मुझे बताया कि उसने अपने जीवन में 32 लाख डॉलर कमाए, परंतु इस समय उसके पास सिर्फ़ इकतीस हज़ार डॉलर की रकम है। उसने बताया, मैंने बहुत सा धन कमाया, परंतु मैंने कुछ मूर्खतापूर्ण निवेश किए और दो शादियाँ की। फिर बारह साल पहले मेरी इनकम टैक्स विभाग से झंझट हो गई और वे तब से मेरे पीछे पड़े हुए हैं। मैंने खुद से कहा, अगर इस आदमी ने फाइनेंशियल फ्रीडम टैक्स चुकाया होता तो आज इसके पास बहुत बड़ी रकम होती। मेरे एक दोस्त ने एक दशक तक हर साल पाँच लाख डॉलर कमाई। वह एक महीने पहले मुझसे मिलने आया।
यह सच है कि जब मैं बहुत अधिक धन कमा रहा था तो मैं और मेरा परिवार बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहा था, परंतु मैं अपनी बची हुई सारी रकम बिज़नेस में लगाता रहा, जब तक बहुत देर नहीं हो गई। तब तक मुझे यह पता नहीं चला कि मेरा पार्टनर कंपनी के पैसों का इस्तेमाल अपने लाभ के लिए कर रहा था। अब हमारे पास कुछ नहीं है। बैंक हमारे घर को भी नीलाम करने वाला है। हर आदमी अपने जीवन में बहुत सा धन कमाता है, परंतु जब लोग रिटायर होते हैं तो बहुत कम लोगों के पास प्रचुर दौलत होती है। इस पर विचार करें, हम दुनिया के सबसे अमीर और दौलतमंद देश में रहते हैं। हर नागरिक के पास मुफ़्त शिक्षा की गारंटी है, हर एक के पास समान अवसर है। फिर भी पिछले दशक में 31 लाख लोग दिवालिया हुए और पैंसठ की उम्र तक पहुँचने वाले आधे से ज़्यादा लोग जीने के लिए सामाजिक सुरक्षा पर निर्भर है। सबक, अपनी अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए कदम उठाएँ। अगर आप अपनी पंद्रह प्रतिशत आमदनी को चक्रवृद्धि ब्याज पर चलने दें तो आप किसी भी तरह के आर्थिक तूफ़ान को झेल सकते हैं। पुरस्कार के बारे में सोचें तो त्याग में आनंद आएगा। दौलत का संग्रह वह सबसे चुनौतीपूर्ण और रोमांचक खेल है जिसे आप खेल सकते हैं। अपनी ऊर्जा और अनुशासन धन कमाने पर केंद्रित करें। धन कमाना त्याग करना नहीं है, यह सिर्फ़ एक अच्छे लक्ष्य को हासिल करने का आपका तरीका है। आर्थिक स्वतंत्रता। एक युवा दंपति गेल और विक ने मुझे बताया कि आर्थिक स्वतंत्रता की उनकी योजना शुरू करने में उनका पहले वर्ष का अनुभव क्या था। गेल ने कहा, हमारी दो पुत्रियाँ हैं, जिनकी उम्र तीन और छह साल है, इसलिए मैं नौकरी नहीं करती। विक की सकल वार्षिक आय इकतीस हज़ार दो सौ पचास डॉलर है। हमारे पास एक छोटा सा घर है और एक साल पहले तक हम अपना पूरा पैसा खर्च कर देते थे, परंतु अब हम दौलत इकट्ठी करने की राह पर हैं। मैंने पूछा, आप अब अलग क्या कर रहे हैं? विक और मैं अपनी आर्थिक स्थिति से दुखी थे। हम कहीं नहीं पहुँच पा रहे थे, इसलिए हमने एक योजना बनाने का फैसला किया। हमने खुद से पूछा, क्या बारह हज़ार डॉलर की चमचमाती हुई नई कार तीन साल पुरानी तीन हज़ार डॉलर की अच्छी कार से चार गुना ज़्यादा मूल्यवान है? हम किसे प्रभावित कर रहे हैं? कितने समय तक? क्या दूसरे लोगों को सचमुच इस बात की परवाह है कि हमारी कार कितनी नई है? क्या दो हज़ार डॉलर की छुट्टियों में हमें दुगना मज़ा आएगा और दुगनी संतुष्टि मिलेगी, जबकि अच्छी तरह से कम शानो शौकत से पास में ही एक हज़ार डॉलर की छुट्टियाँ मनाने में हमें सिर्फ़ आधा मज़ा ही आएगा? क्या हमें सचमुच दूसरे टीवी की ज़रूरत है? क्या जीवन बीमा ज़रूरी है? हमने सीखा कि जब तक समय पूरा नहीं होता, तब तक हम अपने पैसे से सिर्फ़ बीमा कंपनी को अमीर बना रहे हैं।
विक और मैंने हर वह चेक देखा जो हमने पिछले साल काटा था। हमने उस एक एक डॉलर पर ध्यान दिया जो हमने खर्च किया था। मैंने पूछा, अपनी आर्थिक स्वतंत्रता के लिए अधिक धन जुटाने के लिए आपने कौन से दूसरे तरीके खोजे? हमने पाया कि हम मैगजीन खरीदते तो हैं, परंतु उन्हें कभी पढ़ते नहीं हैं। गेल ने आगे कहा, और हम कुछ प्रोडक्ट सिर्फ़ इसलिए खरीदते थे क्योंकि वे सेल में बिक रहे थे। हम काफ़ी सारा जंक फ़ूड खरीदते थे और दूसरे तरीकों से पैसे को अपने हाथ से फिसल जाने देते थे। इसलिए गेल ने आगे कहा, हमने अपने बजट में हो रही बर्बादी की तरफ़ देखा और निवेश करने के लिए पैसा बचाने के कई छोटे बड़े तरीके खोजे। हमारे दिमाग में कुछ और विचार भी आई, ताकि दौलत इकट्ठी करने के लिए हम पैसे को अलग रख सकें। जैसे मैंने पूछा, जैसे सिगरेट पीना, गेल ने जवाब दिया, विक बरसों से हर दिन दो पैकेट सिगरेट पी रहा था। मैं उससे कहती थी कि सिगरेट पीना उसकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है, परंतु इसका उस पर कोई असर नहीं हुआ। अब जब विक को यह एहसास हुआ कि वह हर महीने सिगरेट पर पचहत्तर डॉलर खर्च कर रहा था, जिन्हें अगर 12 प्रतिशत के चक्रवृद्धि ब्याज पर अगले 32 साल के लिए निवेश किया जाए, यानी जब वह पैंसठ का होगा तो यह रकम पाँच लाख डॉलर के करीब होगी। तो उसने सिगरेट पीना छोड़ दिया। मैंने कहा, यह स्पष्ट है कि आपने खर्च करने और बजट बनाने में काफ़ी विचार किया। निवेश करने में आपने अपने नज़रिए को किस तरह बदला? हमने सचमुच योजना बनाई। दौलत इकट्ठी करने के अपने पहले साल में हमने ग्रोथ म्यूचुअल फंड्स में छियालीस सौ डॉलर जमा किए और यह विक के आईआरए के अतिरिक्त है। मुझे बताएँ, मैंने पूछा, क्या यह सचमुच भारी त्याग साबित हुआ? गेल ने एक पल के लिए सोचा, फिर गंभीरता से कहा, यह कोई त्याग नहीं है। हम सिर्फ़ ज़्यादा समझदारी से जी रहे हैं और इसमें मज़ा भी आ रहा है। अब हमें महसूस होता है कि हम सचमुच बेहतर भविष्य की ओर बढ़ रहे हैं। कुंजी चार, स्मार्ट कर्ज का इस्तेमाल करें और मूर्खतापूर्ण कर्ज से बचें। स्मार्ट कर्ज वह धन है जिसे आप और अधिक धन कमाने के लिए उधार लेते हैं। मान लीजिए आप 10 प्रतिशत ब्याज पर धन उधार लेते हैं और आपके पास उस धन पर 15, 20 या 25 प्रतिशत अतिरिक्त धन कमाने की एक अच्छी योजना है तो आप स्मार्ट कर्जदार हैं। आमतौर पर अपने घर और दूसरे रियल एस्टेट को लंबे समय के मॉर्गेज पर फाइनेंस करवाना स्मार्ट कर्ज होता है।
बुरा कर्ज वह होता है जब आप क्रेडिट कार्ड पर धन उधार लेते हैं और कार, सामान या फर्नीचर को फाइनेंस करवाने के लिए किस्तों में भुगतान की योजनाओं में फंसते हैं। जब आप छुट्टियों, मनोरंजन, कपड़ों और शानो शौकत के दिखावे के लिए धन उधार लेते हैं तो आप मूर्खतापूर्ण कर्ज ले रहे हैं। आप जो ब्याज दर चुकाते हैं, वह धन की मूल लागत से कम से कम 50 प्रतिशत अधिक होती है और आप अपनी भावी आमदनी में कटौती भी कर रहे हैं। हाल ही में मैंने 28 साल की एक अविवाहित महिला को अपनी डाक खोलते देखा। वह खुशी से चीखी, मुझे मिल गया, मुझे मिल गया। आपको क्या मिल गया? मैंने पूछा, क्योंकि मैं हैरान था कि मेरी मित्र किस बात पर इतनी खुश हो रही थी। मेरा अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड, यह आ गया। इसकी तरफ़ देखें, अब मैं चुनिंदा लोगों में शामिल हो गई हूँ। अब मैं लगभग हर जगह सामान उधार खरीद सकती हूँ। मैं अपनी युवा मित्र की भावनाओं को समझ सकता था। लोग स्टेटस चाहते हैं। लोग उन चीज़ों के स्वामी बनना चाहते हैं जो हर एक के नसीब में नहीं होती। इस महिला के लिए अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड का अर्थ है, आपके पास एक अच्छी नौकरी है, आप अच्छी तरह से रहती हैं, आपकी साख अच्छी है। अब आप आर्थिक समुदाय में विश्वास पात्र समझी जा रही है। परंतु तभी मैंने खुद से पूछा, क्रेडिट कार्ड एक वरदान है या अभिशाप? धन हासिल करने की राह में क्रेडिट कार्ड इस युवती की मदद करेगा या बाधा बनेगा? मेरे मन में दूसरी चीज़ें भी आई, जो कभी स्टेटस सिंबल समझी जाती थी, जैसे सिगरेट। धूम्रपान के स्वास्थ्य संबंधी तथ्य पता चलने से पहले सिगरेट निर्माताओं ने वायदा किया था कि सिगरेट पीने से लोग आकर्षक दिखते हैं, उनका प्रभाव ज़्यादा होता है और लोग उन्हें ज़्यादा पसंद करते हैं। कैमल सिगरेट के निर्माता ने लोगों से वायदा किया कि सिगरेट तनाव कम करती है और पाचन सही रखती है। विज्ञापन में लोगों को यह कहते दिखाया गया था, मैं कैमल की सिगरेट के लिए एक मील पैदल चलकर जा सकता हूँ। आज हालत यह है कि जिन लोगों ने तब कैमल सिगरेट पीना शुरू किया था, उनमें से कुछ तो सौ कदम भी पैदल नहीं चल सकते। सिगरेट पीने के कारण एम्फीसेमा, कैंसर, हृदय रोग और सामान्य बुरी सेहत वह बड़ी कीमत है जो सिगरेट पीने वाले चुकाते हैं, जिसके बारे में उन्होंने सोचा था कि यह स्टेटस सिंबल है। शराब को बेचते समय कहा जाता है कि इसमें आपको अलग हटकर बनाने की शक्ति होती है। आप ज़िंदा दिल बन जाते हैं और लोग रोल मॉडल के रूप में आपकी प्रशंसा करते हैं। क्रेडिट कार्ड एक आर्थिक बंदूक है। इसका इस्तेमाल कई लोग अपनी भावी समृद्धि की हत्या करने में करते हैं।
यह नशे के आदि व्यक्ति के लिए नशीली वस्तु की तरह है। कार्ड तत्काल आनंद देता है, परंतु बाद में बहुत ज़्यादा कष्ट उठाने पड़ते हैं। अगर हमारे यहाँ सर्जन जर्नल की तरह फाइनेंशियल जर्नल होता तो उसने हर क्रेडिट कार्ड पर यह सूचना लगा दी होती। चेतावनी, इस कार्ड का प्रयोग आपके आर्थिक स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो सकता है। इसका परिणाम अधिक खर्च, आर्थिक समस्याएँ या आर्थिक मृत्यु हो सकती है। क्रेडिट कार्ड की अच्छाइयाँ हम सब जानते हैं। यह आसान है, यह बहुत सी जगहों पर स्वीकार किया जाता है और हम ढेर सारी नकदी ले जाने से बच जाते हैं, जिसके कारण हमारे लूटने का खतरा नहीं होता और यह रिकॉर्ड भी बताता है कि हमने कितना खर्च किया, कब किया और कहाँ किया। बिज़नेस में क्रेडिट कार्ड के बिना काम नहीं चल सकता। परंतु क्रेडिट कार्ड का नकारात्मक पहलू यह है कि यह आपके दौलत इकट्ठी करने के कार्यक्रम में बाधा बन सकता है। इसका कारण यह है, कार्ड में आपको सालाना सेवा शुल्क देना पड़ता है। सामान्य रूप से जो ब्याज दर होती है, क्रेडिट कार्ड कंपनियाँ आपसे उसके दुगुनी ब्याज दर वसूल करती हैं। और सबसे बुरी बात यह है कि क्रेडिट कार्ड से अत्यधिक और फिजूल खर्च को बढ़ावा मिलता है। अभी खरीदो, बाद में पैसे दो, एक आकर्षक प्रलोभन होता है, जिससे बच पाना अधिकांश लोगों के लिए मुश्किल होता है। रेस्तरा मैनेजर भी क्रेडिट कार्ड वाले ग्राहकों को पसंद करते हैं, क्योंकि वे नगद पैसे देने वाले ग्राहकों की तुलना में औसतन 40 प्रतिशत ज़्यादा खर्च करते हैं और ज़्यादा बड़ी टिप भी देते हैं। बाइबल का यह वाक्य कर्ज के बारे में पूरी तरह सही है। आपने जो बोया है, आपको वही काटना पड़ेगा। आप अपने कर्ज की बहुत ज़्यादा कीमत चुकाते हैं। कर्ज मुफ़्त में नहीं मिलता, इसमें हमेशा खर्च होता है। क्रेडिट कार्ड लोगों को फिजूल खर्ची के लिए प्रोत्साहित करता है। प्लास्टिक कार्ड की वजह से आप सावधान रहना बंद कर देते हैं। आपको सुरक्षा का झूठा एहसास होता है और आप यह सोचने लगते हैं, मैं यह सोच लूँगा कि बाद में भुगतान कैसे किया जाए। गलत तरह से इस्तेमाल किए गए क्रेडिट कार्ड की वजह से आप अपनी आर्थिक कब्र अपने ही हाथों से खोदते हैं। हमारी संस्कृति में कई कहावतें हैं जो बताती है कि आपको अपनी कमाई का एक एक पैसा तत्काल खर्च कर देना चाहिए। अच्छी तरह जियो, जवानी में मरो और सुंदर लाश बनकर दिखाओ। खाओ, पियो और मौज करो, क्योंकि कल आपकी मौत हो सकती है। आज के लिए जियो और जो लिखा है वह होकर रहेगा। सुख के कुछ अकाल्पनिक नुस्खे हैं। क्या यह समझदारी नहीं है कि जीवन के बारे में ज़्यादा लंबी, सकारात्मक और रचनात्मक योजना बनाई जाए?
माइक्रो इकोनॉमिक्स सोचें सोचें, मेरे लिए क्या सर्वश्रेष्ठ है। दशकों से मैं एक सुपर मिलेनियर से गहराई से जुड़ा हूँ। सतासी साल की उम्र में उनकी संपत्ति 40 करोड़ डॉलर से ज़्यादा है। इतनी प्रचुर दौलत के बावजूद उनकी जीवन शैली असाधारण रूप से सादगीपूर्ण है। याट भी नहीं, प्राइवेट हवाई जहाज़ भी नहीं है, सिर्फ़ 24 घंटे की एक नौकरानी। उनका प्रमुख आर्थिक लक्ष्य पैसा कमाना है, क्योंकि मुझे इसमें आनंद आता है और मैं जितना अधिक कमाता हूँ, मैं दूसरों की उतनी ही ज़्यादा भलाई कर सकता हूँ। वे परोपकार के कामों में उदार हैं और बहुत से लोगों की मदद करते हैं, ज़्यादातर बार उनका श्रेय लिए बिना। मेरे यह दौलतमंद मित्र एक गरीब परिवार में पैदा हुए थे, इसलिए उन्होंने प्रचुर दौलत हासिल करने का सफ़र शून्य से शुरू किया, परंतु वे अक्सर मुझसे कहते हैं, मेरे माता पिता ने मुझे धार्मिक सिद्धांत सिखाए और मुझे पैसे कमाने के जितने अच्छे विचार बाइबल से मिले, उतने बाकी सब पुस्तकों को मिलाकर भी नहीं मिले। मेरे दोस्त और मैंने दौलत इकट्ठी करने के रहस्य पर घंटों तक चर्चा की। यहाँ पर एक सलाह दी जा रही है, जो आज लागू होती है। आप जानते हैं, उन्होंने कहा, मैं 45 साल का हो गया था, तब जाकर मुझे पता चला कि माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक शब्दों का क्या अर्थ होता है। परंतु जब मैंने उनका मतलब जाना तो मैं समझ गया कि मैं इतनी अच्छी स्थिति में क्यों था। मैं अपनी पूरी ज़िंदगी अनजाने में ही माइक्रो इकोनॉमिक्स के सिद्धांतों का प्रयोग कर रहा था। देखिए, अधिकांश लोग हेडलाइन पढ़ते हैं। वे हर दिन बिज़नेस न्यूज़ सुनते हैं। वे सोचते हैं कि दिन प्रतिदिन के उतार चढ़ाव महत्वपूर्ण है। मेरे साथ ऐसा नहीं है। लोग सोचते हैं कि उनका आर्थिक भविष्य देश की तस्वीर से जुड़ा हुआ है। अगर अर्थव्यवस्था मंदी में जा रही है तो वे मान लेते हैं कि उनकी व्यक्तिगत अर्थव्यवस्था भी मंदी में जाएगी। या अगर अर्थव्यवस्था में उछाल आ रहा है तो वे सोचते हैं कि उन्हें इसका लाभ मिलने वाला है। यह मूर्खतापूर्ण है, मेरे मित्र ने आगे कहा। मैं अमेरिकी अर्थव्यवस्था, यूरोपियन अर्थव्यवस्था या विश्व अर्थव्यवस्था की चिंता नहीं करता। मैं अपनी अर्थव्यवस्था की चिंता करता हूँ। मैंने डाउ जोन्स स्टॉक औसत की तरफ़ कभी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। मैं हर स्थिति के तर्क को देखता हूँ। तर्क ने मुझे पचास के दशक में बता दिया था कि बीसवीं सदी का उत्तरार्ध दक्षिण और दक्षिण कैलिफ़ोर्निया का है। इसलिए मैंने अटलांटा, डलास और सैन डिएगो में रियल एस्टेट में निवेश किया। उन दिनों मैंने काफ़ी यात्राएँ की और मैं यह कह सकता हूँ कि कई बड़े उत्तरी शहरों में वास्तविक समस्याएँ थी।
देखिए, उन्होंने आगे कहा, चाहे अर्थव्यवस्था की हालत कैसी भी हो, समझदार लोग पैसे कमा लेते हैं और मूर्ख अच्छे से अच्छे समय में भी अपना पैसा गंवा देते हैं। सिर्फ़ इसलिए कि दूसरे लोग आर्थिक रूप से बीमार हैं। यह ज़रूरी नहीं है कि आप भी बीमार होने वाले हैं। बुरी से बुरी महामारी में भी सिर्फ़ कुछ प्रतिशत लोग ही मरते हैं। यही मंदी के बारे में सही है। अधिकांश कंपनियाँ बच जाती है और सर्वश्रेष्ठ कंपनियाँ हमेशा बेहतर हो जाती है। स्वर्ण के बारे में क्या? मैंने पूछा। मेरे दोस्त ने जवाब दिया, मैं आपको ठीक ठीक तो यह नहीं बता सकता कि सोना अगले साल कितना कमा कर देगा या अगले पाँच साल में भी कितना कमाएगा। परंतु मैं यह बात जानता हूँ, लंबे समय में हमारे यहाँ हमेशा मुद्रास्फीति रही है और स्वर्ण की कीमत हमेशा सस्ते धन के साथ बढ़ी है। मुझे याद है, मैंने पढ़ा था कि हमने मैनहट्टन के लिए इंडियंस को 25 डॉलर मूल्य के मनके दिए थे। मैं इसे जिस निगाह से देखता हूँ, उस हिसाब से इंडियंस के लिए यह फ़ायदे का सौदा था। अगर मैंने इन 25 डॉलरों को 1626 में, यानी जब हमने यह टापू खरीदा था, तब निवेश किया होता और मुझे इस पर 15 प्रतिशत का ही चक्रवर्ती ब्याज मिलता तो मेरे पास इतना अधिक धन होता जितनी आज इस टापू की कीमत भी नहीं है। आपने स्वर्ण के बारे में पूछा था। जब रूजवेल्ट ने हमें स्वर्ण मानदंड से बाहर निकाला था तो इसकी कीमत 35 डॉलर प्रति औंस रखी गई थी। जब मुद्रास्फीति हम पर दोबारा कसकर प्रहार करेगी तो सोने में एक बार फिर उछाल आएगा। आप यह कह रहे हैं कि मुद्रास्फीति जारी रहेगी, मैंने पूछा। अरे हाँ, उन्होंने स्पष्ट किया, यह तो सोना ही है, परंतु यह हमेशा झटकों में आती है। यह कभी पाँच या ग्यारह प्रतिशत प्रतिवर्ष की तरह स्थिर नहीं रहती। कुछ कालखंडों के दौरान यह बिल्कुल भी नहीं होगी या बहुत कम होगी, शायद डिफ्लेशन भी हो, परंतु हर दशक में एक बार उछाल आएगा। बहरहाल, मुद्रास्फीति की मुझे कोई चिंता नहीं होती। अच्छे निवेश हमेशा मुद्रास्फीति की दर से अधिक धन कमाते हैं। किसी वस्तु में निवेश करने से पहले मैं हमेशा कम से कम दो, कई बार तीन या चार लोगों की राय लेता हूँ। मैं सुनता हूँ, परंतु मैं हमेशा अपने निर्णय खुद लेता हूँ। मैं सोचता हूँ कि यह मेरा पैसा है और यही काम करने में मुझसे ज़्यादा रुचि किसी दूसरे की नहीं हो सकती। सबक माइक्रो इकोनॉमी के संदर्भ में सोचें सोचें कि आपके लिए क्या सर्वश्रेष्ठ है। कभी भी कोई काम, खासकर धन का निवेश, सिर्फ़ इसलिए न करें क्योंकि दूसरे लोग ऐसा कर रहे हैं। सलाह लें, परंतु अपने निर्णय खुद लें। कुंजी पाँच, आने वाले स्वर्ण युग में सहभागी बने।
हर युग अवसर से भरा होता है, परंतु भविष्य कभी इतने अधिक लोगों के लिए इतना आशापूर्ण नहीं था। हम सच्चे स्वर्ण युग के लॉन्चिंग पैड पर खड़े हैं। संसार उन घोड़ों की तरह है जो रोमांचक और इनामी दौड़ के लिए तैयार है। इसके कारण ये है। विश्व स्तरीय आर्थिक सहयोग। देश अब आर्थिक रूप से एक दूसरे पर अधिक निर्भर होते जा रहे हैं। वस्तुओं और सेवाओं के बढ़ते विश्व व्यापार का मतलब यह है कि देश अपनी योग्यताओं, जलवायु, तकनीकी या संसाधन के मान से प्रोडक्ट के उत्पादन में विशेषज्ञता का लाभ उठा सकते हैं। विश्व अर्थव्यवस्था के सहयोग का एक महत्वपूर्ण परिणाम यह होगा कि उत्पादकता बहुत बढ़ जाएगी। अच्छी चीज़ें ज़्यादा होंगी जिनका लोग आनंद ले सकेंगे। बढ़ती आर्थिक अंतर्निर्भरता का एक और लाभ होगा युद्ध की आशंका में कमी। जिस तरह एक दूसरे की ज़रूरत होने पर लोग आपस में नहीं लड़ते, उसी तरह एक दूसरे पर निर्भर देश भी युद्ध नहीं करेंगे। जनसंख्या में वृद्धि होती रहेगी। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वृहद आर्थिक विस्तार का प्रमुख कारण जनसंख्या वृद्धि थी। 1945 से पिचासी के दौरान अमेरिकी जनसंख्या में 10 करोड़ की वृद्धि हुई। अधिक लोगों का मतलब था अधिक स्कूल, अधिक घर, चर्च, सड़कें, पुस्तकें, मनोरंजन, मेडिकल सुविधाएँ, वे सभी प्रोडक्ट जिनकी लोगों को आवश्यकता होती है। कुछ लोग महसूस करते हैं कि जनसंख्या वृद्धि गलत है। निराशावादी, पराजयवादी और दोषदर्शी कहते हैं कि अमेरिका पहले से ही अति जनसंख्या का शिकार है। उनके अनुसार हमारी भूमि, जल, भोजन, वायु और अच्छे जीवन के लिए आवश्यक तत्व धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। इन ओछे नकारात्मक विचारों को अपने मस्तिष्क को दूषित न करने दें। 40 से 50 करोड़ लोगों की जनसंख्या होने पर भी अमेरिका को तीन या चार दशकों में कोई समस्या नहीं आएगी। इन तथ्यों पर विचार करें। पहला, अठारह में जनसंख्या 9 करोड़ थी और उन्नीस में यह 24 करोड़ हो गई। फिर भी पहले से कम एकड़ ज़मीन पर खेती की गई और लोगों को बेहतर कपड़े, बेहतर भोजन और बेहतर आवास मिले। आज भूख का अस्तित्व एक राजनीतिक समस्या है। भूख अब उत्पादन, अर्थशास्त्र और टेक्नोलॉजी की समस्या नहीं है। दूसरा, हर अमेरिकी पुरुष, महिला और बच्चे के लिए 10 एकड़ से अधिक भूमि उपलब्ध है। तीसरा, अगर लोग अधिक जनसंख्या घनत्व वाले इलाके में रहते हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वे वहाँ रहना चाहते हैं, इसलिए नहीं क्योंकि उनके पास कहीं और रहने की जगह नहीं है।
चौथा, दुनिया की पिचहत्तर प्रतिशत भूमि पानी से ढकी है। अगर हमें इसकी ज़रूरत पड़े तो हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी उपलब्ध है, जिसके द्वारा हम नमक और अन्य अशुद्धियाँ दूर करके उस पानी का उपयोग कर सकते हैं। उन लोगों के लिए महान अवसर उपलब्ध है, जो जनसंख्या वृद्धि को सकारात्मक रूप से देखते हैं। टेक्नोलॉजी में विस्तार होगा। टेक्नोलॉजी पहले से ही एक प्रमुख उद्योग है, परंतु इसकी संभावना के संदर्भ में यह अब भी एक शिशु है। जेनेटिक इंजीनियरिंग, सौर और वायु ऊर्जा, रोग उन्मूलन तथा बचाव व गहन अंतरिक्ष दोहन जैसे क्षेत्रों में करियर, बिज़नेस और निवेश की महान संभावनाएँ तेज़ी से बढ़ रही है। टेक्नोलॉजी की मदद से हम अंतर्राष्ट्रीय हाईवे सिस्टम बना पाएँगे। औसत जीवन आयु पिचानवे वर्ष या इससे अधिक हो जाएगी। इतना ही नहीं, आने वाले दशकों में और भी बहुत कुछ है, वे दशक जो आपके भविष्य को सीधे प्रभावित करेंगे। मानवीय इच्छाएँ तब भी संतुष्ट नहीं होगी। एडम स्मिथ ने दो सदी पहले हमें यह अवधारणा दी थी, सभी मानवीय इच्छाएँ संतुष्ट नहीं की जा सकती। यह आज भी उतना ही सच है जितना कि यह भविष्य में होगा। यात्रा पर विचार करें, जो अवसर के दर्जनों क्षेत्रों में से एक है। लोग देश के अलग अलग प्रांतों या दूसरे देशों में भ्रमण की अपनी इच्छाओं को संतुष्ट नहीं कर पाते। सौ में से सिर्फ़ एक अमेरिकी ने पिछले साल अमेरिका से बाहर की यात्रा की और जितने ज़्यादा लोग यात्रा करते हैं, वे उतनी ही ज़्यादा यात्रा करना चाहते हैं। हालाँकि अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन ने पिछले साल सबसे ऊँचा रिकॉर्ड बनाया, परंतु यह संभव है कि अगले दो दशकों में यह कम से कम पाँच गुना बढ़ जाएगा। सोचिए, पर्यटन उद्योग किस तरह दूसरे उद्योगों को प्रभावित करेगा, जैसे हवाई यातायात और होटलों को। स्वर्ण युग हमारे सामने है, इसे देखिए, इसका लाभ उठाइए, इसका आनंद लीजिए, परंतु याद रखिए, जिस तरह लोग 40 साल पहले अवसर सामने खड़ा होने के बावजूद उसके प्रति अंधे थे, उसी तरह अधिकांश लोग आज भी स्वर्ण युग को नहीं देख पाएँगे, जब तक कि लाभ उठाने के लिए बहुत देर न हो जाए। किसी बच्चे को यह समझाना मुश्किल है कि पिछले 40 सालों के प्रचुर आर्थिक विकास और सामाजिक बेहतरी के बाद आज कोई गरीब कैसे हो सकता है। भविष्य में व्यक्तिगत गरीबी को समझाना और भी ज़्यादा कठिन हो जाएगा। अभी हाल निर्णय लें कि आप अपने प्रियजनों और अपने लिए एक अद्भुत भविष्य बनाएँगे। समृद्धि की इन कुंजियों का इस्तेमाल करें। पहला, दौलत इकट्ठी करने का पूर्ण संकल्प करें। शुरुआत करने का समय अभी है, तब नहीं जब आपकी तनख्वाहें बढ़ेंगी या जब आपका खर्च बहुत कम होगा। इसी समय शुरुआत करें। दूसरा, अपनी आर्थिक स्वतंत्रता का टैक्स दें। टैक्स चुकाकर खुद को दौलत का पासपोर्ट दिलाएँ।
तीसरा, जो भी आप कमाते हैं, उसे अधिकतम कर दें, फिजूल खर्ची न करें। यह सोचें कि पुरस्कार और त्याग में आनंद है। चौथा, स्मार्ट तरीके से कर्ज लेना सीखें और मूर्खतापूर्ण कर्ज से बचें। पांचवा, यह सोचें कि आप किस तरह समृद्ध होंगे। यह न सोचें कि अर्थव्यवस्था किस तरह समृद्ध होगी। छठा, आने वाले स्वर्ण युग में सहभागी बने। सर्वश्रेष्ठ समय आने ही वाला है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।